हेलो गाइस, हमारा मेल लीड छोटा बच्चा दिखाया जाता है जिसका नेम विकी होता है, पर सभी उसको निकनेम से वी बुलाते हैं। ये अपनी मॉम के साथ पार्क में आया होता है। वहाँ पर उसने एक राइड लेने के लिए जाना होता है। अपनी मॉम को कहने लगता है कि मैं राइड लेने के लिए जा रहा हूँ, पर मॉम आप यहीं पर रहना। उसकी मॉम कहती है कि हाँ ध्यान से जाना, गिरना नहीं, मैं तुम्हारा यहीं पर खड़े होकर वेट कर रही हूँ। ये बात कहने के बाद वो वी को वहाँ से भेज देती है। वी जो राइड ले रहा होता है पहले राउंड पर अपनी मॉम को देखता है, हाई भी करता है। दूसरे राउंड में भी अपनी मॉम को देखता है, हाई भी करता है, पर उसकी मॉम के दिमाग में पता नहीं क्या चल रहा होता है, वहाँ से गायब हो जाती है। थर्ड राउंड में वी को अपनी मॉम नहीं नजर आती। ये देखकर तो वो परेशान हो जाता है कि मॉम कहाँ पर गई। मॉम को आवाजें देने लगता है कि मॉम मुझे ये खेल नहीं खेलना, अब जहाँ भी वो बाहर आ जाओ। पर राइड के एंड होने के बाद वो अपनी मॉम को ढूंढ रहा होता है, पर उसकी मॉम उसको कहीं पर भी नहीं मिल रही होती। आसपास के लोग उससे पूछने लगते हैं कि तुम्हारी मॉम कहाँ गई, पर इसको तो किसी के फेस ही नहीं नजर आ रहे होते, क्योंकि मॉम के जाने के बाद इसको फेस ब्लाइंडनेस हो चुकी थी। अब ये वहीं पर लोगों के सामने बेहोश हो जाता है। और वैसे हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि वी को उसके ग्रैंडपा हॉस्पिटल में लेकर आया होता है डॉक्टर से उसकी आंखें चेक करवाने के लिए। पर आईसाइट चेक करवाते हैं, पर आईसाइट को कोई भी इशू नहीं होता। पर डॉक्टर कहने लगते हैं कि अगर इसे लोगों के फेस नजर नहीं आते तो इसको प्रोसोपेग्नोसिया हो चुका है, मतलब फेस ब्लाइंडनेस हो जाना, क्योंकि शायद इस पर किसी बात का गहरा असर हुआ है। तो ग्रैंडपा बताने लगते हैं कि इसकी मॉम जब से छोड़कर इसे गई है तब से इसे लोगों के फेस नजर नहीं आते। और फिर काफी साल गुजरने के बाद दिखाया जाता है कि वी बड़ा हो चुका था और वो अपने ग्रैंडपा की कंपनी को संभाल रहा था। कंपनी में आता है तो सभी उसका welcome करते आगे जाकर उसको IT department की एक लड़की मिलती है जो उसको डिटेल्स के बारे में बता रही होती है। पर ये आगे से कहने लगता है कि मुझे अभी कुछ भी नहीं सुनना, सबसे पहले मुझे हॉट चॉकलेट वाली कॉफी चाहिए, उसके बाद ही मैं किसी की बात सुनूंगा। ये कहकर ये ऑफिस में तो आ जाता है, पर इसकी कॉफी अभी तक ऑफिस में नहीं पहुंची थी, इसलिए ये अपने फ्रेंड चेनॉन को कॉल करता है, कहने लगता है कि मेरी कॉफी कहाँ पर है। पर वो भी आगे से इसे कह देता है कि तुम्हें अब जल्दी अपनी असिस्टेंट ढूंढनी होगी, क्योंकि मैं तुम्हें रोज रोज कॉफी बनवा कर नहीं पिला सकता, और जैसी तुम्हें कॉफी चाहिए वैसी कॉफी तुम्हें तुम्हारी असिस्टेंट ही बना कर देगी, और ये मैं बस आज ही कॉफी दूंगा, उसके बाद तुम्हें कॉफी नहीं मिलेगी। इस कॉल के बाद चेनॉन जब उठकर बैठता तो उसकी मामा उसके पास आते हुए कहने लगती कि फिर से क्या तुम्हें वी ने काम दे दिया, क्या वो सारा काम तुम्हें दे देता, कभी भी खुद काम नहीं करता। मैं तो चाहती हूँ कि उसके ग्रैंडपा उसके कामों को देखे कि वो कंपनी में बैठकर क्या कर रहा है। पर चेनॉन अपनी मॉम को समझाने लगता है कि जैसे उसकी असिस्टेंट उसे मिल जाएगी तो वो सारा काम करेगी, मुझे उसका कोई भी काम नहीं करना पड़ेगा। पर उसकी मॉम तो वी की बातों से काफी गुस्सा हो रही होती है। तो चेनॉन कहता है कि मॉम इतना गुस्सा तो मुझे वी पर नहीं आ रहा जितना आपको आ रहा है, इससे मुझे पता लग रहा है कि आप उसे कितना प्यार करती है। तो वह कहती है कि बेटा मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और मैं नहीं चाहती कि तुम ज्यादा काम करो। तो उसके बाद चेनॉन फ्रेश होने के लिए चला जाता है और हमारी फीमेल लीड लिरमफन दिखाई जाती है जिसका निकनेम मिरन होता है। वो डिलीवरी का काम करती होती है और लास्ट में जिस घर में डिलीवरी देने के लिए जाते हैं वहाँ पर उसे ब्राउनी देनी होती है। पर उससे पहले उसे पता होता है कि इस आंट ने मुझे ये ब्राउनी टेस्ट करवानी है कि कहीं इसमें जहर ना हो। ये अभी बातें कर ही रही होती तो पीछे की तरफ मुड़कर देखती तो वो तो वहीं पर आकर खड़ी हुई थी। तो ये उनका ऑर्डर उन्हें पकड़ाने लगते तो वो भी आगे से इसे कहती कि टेस्ट करो कि उनके सामने उनकी ब्राउनी खाकर दिखाते और फिर उन्हें भी देती है कि इसमें कोई भी जहर नहीं है, उन्हें ब्राउनी अच्छी लगती है। फिर इससे पूछने लगती है कि तुम्हें अभी तक कोई जॉब नहीं मिली क्या। ये सुनते उसको खांसी आने लगती है। वो तो समझने लगती है कि शायद ब्राउनी में जहर थी। पर वो कहती है कि नहीं नहीं आपकी बात से आ गई, ब्राउनी को कुछ भी नहीं है। तो वो कहने लगती है कि तुम्हें फिर जॉब क्यों नहीं मिली, तुमने इतनी अच्छी मार्क्स से ग्रेजुएट किया है और तुमने टॉप भी किया तो तुम्हें फिर भी जॉब नहीं मिली। वो कहने लगती कि मुझे डिलीवरी से काफी अच्छे पैसे आ जाते तो जॉब की क्या जरूरत है। वो तो आंट को ये बात कहकर टाल रही होती है, पर आंट भी उसको बातें सुनाई जा रही होती है। ये भी उनकी बातें सुनने के बाद वहाँ से जाते हुए कहने लगते हैं कि आपकी चीज में कभी भी जहर नहीं हो सकता क्योंकि आपके ऊपर जहर ने असर ही नहीं करना। ये कहकर वहाँ से चली जाते पर आंट को बिल्कुल भी इसकी बात पर गुस्सा नहीं आता, बल्कि सोचने लगते कि इसको क्या हो गया है। और मीरन की मॉम और ग्रैंडमा दिखाई जाती है जो घर पर काम कर रही होती है किचन का, क्योंकि इन्हीं से उनका घर चल रहा होता है। वो मीरन के बारे में बात कर रही होती है कि मीरन बहुत सी जॉब्स में इंटरव्यू देने के लिए गई है पर कहीं पर भी उसको जॉब नहीं मिली और आज भी उसने इंटरव्यू देने के लिए जाना, अगर आज भी उसको जॉब नहीं मिलती तो हम उसको जॉब नहीं करवाएंगे, बार बार हम अपनी बेटी को नहीं भेज सकते। ये सब उसकी ग्रैंडमा कह रही होती है। मीरन भी पीछे से आकर सारी बातें सुन रही होती है और इनकी बातों को सुनने के बाद अपने रूम में जब जाती है तो ग्रैंडमा उसके पास आती है, उसके लिए न्यू ड्रेस लेकर आई थी और साथ में एनर्जी ड्रिंक भी लेकर आई थी। ये सब देखने के बाद मीरन कहने लगती है कि ग्रैंडमा आपने इतने प्यार से मुझे ये ड्रेस दिया तो मैं इसी को इंटरव्यू में पहन कर जाऊंगी और देखना मेरा लक भी बहुत अच्छा होगा, आखिर आपने इतना प्यार जो मुझे दिया है। और ये दिखाया जाता है जो अपने मोबाइल में लगा होता है तो उसकी कॉफी आ जाती है, पर कॉफी को देखते ही वो कह देता है कि मुझे ये वाली कॉफी नहीं चाहिए, मैंने कुछ और बोला था। पर वो कहने लगती है कि जैसा कि बॉस चेनॉन ने कहा था मैंने उन्हीं इंस्ट्रक्शंस पर चलते हुए इस कॉफी को बनाया है। पर वो कहता है कि इसके स्मेल से मैं पहचान जाऊंगा कि मुझे कौन सी वाली कॉफी चाहिए थी और ये कौन से वाली है, इसको अभी यहाँ से ले जाओ और मुझे मेरी असिस्टेंट जल्दी चाहिए, आज इंटरव्यू होने वाले हैं ना, तो उनको कहो कि वो जल्दी आए, मुझे एक घंटे बाद उनका इंटरव्यू नहीं करना। मीरन को भी ये बात पता चल जाती है कि इंटरव्यू एक घंटा पहले हो गए हैं। ये सुनते वो वहाँ से भागने लगते, सबसे पहले बाइक पकड़ती कंपनी की तरफ जाने के लिए और चेनॉल भी कंपनी में पहुंच गया था। उसकी असिस्टेंट एविस उसके पास आती है और आकर बता रही होती है कि इंटरव्यू की सभी लड़कियां पहुंच चुकी है और वी इंटरव्यू जल्दी करवाए, उसे अपनी असिस्टेंट जल्दी चाहिए, पर सभी लड़कियां आ चुकी, एक लड़की नहीं आई। तो चेनॉल जब उसका नाम पूछता है तो उसके नाम को सुनते ही वो जैसे पहले से उसे जानता हो ऐसे रिएक्ट करता कहने लगता है कि वी को और भी वेट करवाओ इस लड़की के आने तक। वो कहने लगती है कि वी बिल्कुल भी वेट नहीं करेगा, वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में है। पर चेनॉन कहता है कि जैसी लड़की असिस्टेंट वी को चाहिए वो यही हो सकती है, इसलिए वेट तो करवाना होगा क्योंकि मुझे पूरा यकीन है। अब मीरन भी कंपनी में पहुंच जाती है और भागते भागते रूम तक आती जहाँ पर इंटरव्यू देने के लिए सभी लड़कियां आकर बैठी होती हैं। वहाँ पर आते हुए डोर भी ओपन कर देती है और चीजें भी उसके हाथ से गिर जाती है। ये देखते साथ ही चेनॉन तो सर पकड़ लेता है कि इसका क्या होगा। अब मीरन जो सॉरी करते हुए चीजों को उठा रही होती है तो सामने से वी आ जाता है और वी इसकी शर्ट को देखते हुए कहने लगता है कि इसके लिए मुझे इतना वेट करवाया। वो कहती है कि मैं आज ही लेट हुई, आइंदा कभी भी लेट नहीं होंगी और वैसे भी आपने तो मीटिंग जल्दी करवा दी थी ना, तो आने में भी तो टाइम लगता है। वी को तो इस पर गुस्सा आ जाता, वो तो इसके ड्रेसिंग सेंस को देखकर इसको रिजेक्ट कर देता है। पर ये भी किसी से कम नहीं थी। वी कोई उल्टा बातें सुनाने लगते है कि तुम किसी को ड्रेसिंग से किस तरह जज कर सकते हो। पर वी भी इसका पूरा पूरा मुकाबला करने लगता, कहने लगता है कि तुम्हें पता भी है कि मुझे कितनी क्वालिफिकेशन वाली अपनी असिस्टेंट चाहिए। अब इस बात पर तो वो चुप हो जाती क्योंकि उसकी इतनी भी अच्छी क्वालिफिकेशन नहीं थी, बस वो अपनी यूनिवर्सिटी में टॉपर थी और ज्यादा एक्सपीरियंस भी नहीं था और ना कहीं उसने ऐसी जॉब की थी। वी की ये वाली बातें सुन सुनकर बाकी जो इंटरव्यू देने के लिए लड़की आई थी वो तो खुश हो रही होती कि इसका मतलब हमारा नंबर लग जाएगा।
और फिर से वो चेनॉन को कहने लगता है कि तुमने किस तरह की लड़की को ले आए हो। तो आगे से मिरन भी उसको अपना नेम बता देती है कि मेरा नेम निरमफन फिसमफिसाई है, तो आप मुझे मेरे नेम से बुला सकते हैं। ये कहकर वहाँ से जा रही होती है तो वी उसको वहीं पर रोक लेता है, कहने लगता है कि तुम मुझसे आकर ऑफिस में मिलना। जैसे कि वी भी इस नेम से अट्रैक्ट हो गया और इसको पहले से जानता हो या जानना चाहता हो। अब मीरन भी ऑफिस में आ जाती है जहाँ पर वी भी आ जाता है और चेनॉन भी आ जाता है। अब वहाँ पर आने के बाद वी उसे कहने लगता है कि अगर मैं तुम्हें अपनी सेक्रेटरी रख भी लेता हूँ तो तुम्हें ऐसी क्या खास बात है जो मैं तुम्हें रखूँ। तो वो बताने लगती है कि मैं चीजों को बहुत जल्दी से याद कर लेती हूँ और समझ भी लेती हूँ, मुझे काम बहुत जल्दी सीखना आता है, इसलिए आप मुझे रख सकते हो। तो वो भी कहने लगता है कि मैं तुम्हें रख तो लूँ पर तुमने अपनी ड्रेसिंग को चेंज करना होगा। ये बात चेनॉन को भी कह देता है कि इसकी ड्रेसिंग को चेंज करवाओ, पर वो तो फौरन से मना कर देती है और कहने लगती है कि तुम्हें पता भी है कि मेरे लिए इस ड्रेस की क्या वैल्यू है। पर वो भी कह देता है कि अगर तुम अपना ड्रेस चेंज नहीं करोगी तो ठीक है, मैं भी तुम्हें फायर कर देता हूँ। और साथ में उसको काम याद करने को भी दे देता है कि मिस टॉपर आपने ये सारा काम याद करके आना है, अगर आप ये याद करके आ गई तो आप हायर हैं वरना आप फायर हैं। अब इसके पास तो कोई दूसरा ऑप्शन नहीं बचा था, पर ये इतने से काम को देखकर कहने लगती है कि, कि आपकी प्रिंटर मशीन खराब हो गई थी। अब ये सुनकर तो वी को गुस्सा आ जाता है, पर चेनॉन वहाँ के माहौल को ठंडा करने की ट्राई कर रहा होता है, पर वी तो उसको और भी फाइल्स पकड़ा देता है और कहने लगता है कि ये काफी या और भी दूं, ये सब आपको कल के दिन तक याद करके आना है। अब वो भी इन बातों को एक्सेप्ट करने के बाद वहाँ से चली जाती है। चेनॉन भी उसके साथ साथ जा रहा होता है। चेनॉन को देखकर लड़कियां स्माइल कर रही होती है। देखकर मीरन कहने लगती है कि आप तो लगता है काफी अच्छे बॉस हैं जो सभी देखकर आपको स्माइल कर रही हैं। तो वह कहने लगता है कि मैं इतना भी अच्छा नहीं हूँ जितना तुम मुझे समझ रही हो, अगर मैं गुस्से में आ जाऊँ तो मैं वी से भी ज्यादा गुस्सा करता हूँ। इधर बेचारा वी मिरन के जाने के बाद सोचा होता है कि क्या मैं बैड बॉय बन चुका हूँ, पता नहीं वो लड़की मुझ पर बॉस क्यों बन रही थी, पर उसमें ऐसी क्या बात है, उसे तो मुझे भी चुप करवा दिया और लगता है मैंने भी उसको कुछ ज्यादा ही बातें सुना दी। ये सारी बातें तो वी को बाद में फील हो रही होती है। और चेनॉन जो मिरन के साथ जाते हुए उससे बातें वगैरह तो कर रहा होता है और उसे कहने लगता है कि तुम्हें अपने हेयर स्टाइल और चीजों को चेंज करना होगा, क्योंकि अगर वो तुम्हें रख लेता है तो बाकी लोगों को क्या बताएगा कि तुम्हें ऐसा क्या देखा जिसकी वजह से तुम्हें रख लिया, क्योंकि तुम्हें ज्यादा एक्सपीरियंस भी नहीं है, उन लोगों को ज्यादा एक्सपीरियंस है। मिस मिरन वो तो अपना रियल नेम सुनने के बाद बिल्कुल शॉक हो जाती है। अभी पूछने वाली होती है कि आपको मेरा नेम रियल कैसे पता चला, तो वो बताता है कि तुमने इस कंपनी में बहुत ही बार अप्लाई किया है और तब से मुझे तुम्हारा नेम और तुम्हारी शक्ल याद हुई हुई है, पर तुमने अपने नेम को चेंज क्यों कर दिया। पर चेनॉन ने अपने असिस्टेंट को उसकी फाइल्स पहले से दे दी थी कि कार में जाकर रख लो, क्योंकि ये हायर हो चुकी है और किसी और का इंटरव्यू लेने की जरूरत नहीं है, इस चीज की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, मुझे पूरा यकीन है। और उसको भी न्यू ड्रेस डलवाने के लिए ले जाता है। वो न्यू न्यू ड्रेस पहनकर उसको दिखाने के लिए आ रही होती है, पर चेनॉन को एक भी ड्रेस उस पर अच्छा नहीं लग रहा होता और लास्ट में जो वो ड्रेस ट्राई करती है वो चेनॉन को बहुत ही अच्छा लगता है, यहाँ तक कि वो उसकी तरह के और भी ड्रेसेस पैक करवाने को बोल देता है और कहता है कि अब तुम्हारे हेयर स्टाइल की बारी है। उसको सैलून में ले जाता है जहाँ पर उसको न्यू हेयर लुक दी जाती है। अब ये जब वापस घर पर आती है तो इसकी माँ पहले तो इसको नहीं देखती, जब देखती है तो इसके बालों को देख के पूछने लगती है कि तुम्हारे बालों को क्या हुआ और इतने ज्यादा शॉपिंग बैग कहाँ से लेकर आ रही हो। तो वो बताने लगती है कि मॉम ये सारे कपड़े हैं। तो उसकी मॉम कहती है कि ये ज्यादा खर्चा नहीं हो गया। तो मीरन कहती है कि ये मेरी तरफ से नहीं है बल्कि ये कंपनी वालों ने मुझे दिए हैं। ये सुनकर तो उसकी मॉम शॉक हो जाती है कि क्या मतलब इसको कंपनी में जॉब मिल गई है और उसके लिए इतना खुश हो रही थी। पीछे से ग्रैंडमा भी आ जाती जो पूछने लगती कि क्या हुआ, तो वो बताती कि कंपनी वालों ने मुझे रख लिया है। ये सुनकर तो उसकी ग्रैंडमा के हाथ से भी चीज नीचे गिर जाती है और उनके साथ खुश होने लगती है। पर वह कहने लगती है कि अभी तो उन्होंने मुझे परमानेंट नहीं रखा, पर मुझे यकीन है कि मैं परमानेंट भी हो जाऊंगी।
और फिर जो उसको काम मिला हुआ था वो रात तक याद करने के लिए बैठ जाती है। सारी फाइल्स को अच्छे से पढ़ने के बाद जब फ्री बैठती है तो उसकी मॉम कहती है कि अब तुम जाकर सो जाओ। पर वो अपनी मॉम से पूछती है कि मॉम आप किचन में क्या काम कर रही है। वो बताती है कि मुझे ऑर्डर आया हुआ है एप्पल पाई का, बस वही बना रही हूँ। तो मिरिन भी कहती है कि मॉम मैं आपके साथ हेल्प करवाती हूँ, पर उसकी मॉम मना कर देती है कि तुम्हें जाकर सोना चाहिए, कुछ घंटे नींद पूरी कर लो और फिर तुमने कंपनी भी तो जाना है। पर वो कहती है कि मॉम मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ, मुझे ये सारा काम याद भी हो गया और मैंने कंपनी में भी जाना, पर उससे पहले मैं आपकी हेल्प भी करवाना चाहती हूँ। ये कहकर खुद ही किचन में चली जाती है मॉम की हेल्प करवाने के लिए। अब नेक्स्ट डे जब कंपनी में आते तो चेनॉन तो इसे देखते का देखता रह जाता है क्योंकि वो इस ड्रेस में काफी अच्छी लग रही थी और इस हेयर कट में भी, यहाँ तक कि असिस्टेंट भी कहने लगते हैं कि ये तो बहुत अच्छी लग रही है। तो चेनॉन कहता है कि तुमने बहुत अच्छे से कवर किया है और अब बस तुम्हें वी के पास जाकर हेलो करना है, देखते हैं कि वो तुम्हें अप्रूव करता है या नहीं करता। तो ये भी उसके बाद वी के ऑफिस में पहुंच जाती है, जहाँ पर जाने के बाद वो बताती है कि मैं आपकी असिस्टेंट मिरेन हूँ। ये नाम सुनते ही वो जैसे उसकी तरफ देखने लगता है तो देखते का देखता रह जाता है और उसकी तरफ आकर उसको स्मेल कर रहा होता है कि इसके अंदर से कैसी स्मेल आ रही है। तो बताने लगता है कि उस दिन जब तुम आई थी तो तुम्हारे अंदर से ट्रैफिक की और खाने पीने की बहुत सी चीजों की स्मेल आ रही थी, पर आज तो ऐसा नहीं है, बल्कि आज तो तुम डिलीशियस लग रही हो। ये सुनते ही वो तो गिरने वाली होती है तो भी उसे पकड़ लेता है और फिर से उसे जब स्मेल कर रहा होता है तो कहता है कि आज तुम्हारे पास से एप्पल पाई की स्मेल आ रही है। ये सुनकर तो वो बिल्कुल शॉक हो जाती है और फिर भी उसे काम देते हुए कहने लगता है कि आज का तुम्हारा पहला काम ये है कि तुम मेरे लिए चॉकलेट टी बना कर लेकर आओगी। ये सुनते ही वो चॉकलेट टी बनाने के लिए जाती तो है, पर फिर से इसके ऑफिस में आती है तो वे कहता है कि तुम तो मुझसे पूछ कर भी नहीं गई थी कि तुमने कैसे बनानी है, पर उस फाइल में लिखा हुआ था जो मैंने तुम्हें दी थी। तो वह कहती है कि जी मुझे पता है और जैसी आपको चाहिए उसके लिए आपको वेट करना होगा। वो कहता है कि मैं वेट क्यों करूँ, इस बात पर गुस्सा करने लगता है। तो मीरन कहती है कि मुझे पता है कि आप कॉफी पीते होगे, पर आपको वैसी कॉफी नहीं मिलती होगी जैसी आप चाहते हो और मैं बिल्कुल वैसी बना कर दूंगी, पर उसके लिए वेट करना होगा क्योंकि उस कॉफी को बनने में टाइम लगता है। ये कहकर वहाँ से चली जाती। बेचारा वी भी कुछ नहीं बोल पाता उसे और ये कह देता है कि अगर तुमने अच्छी ना बनाई तो तुम्हें अभी के अभी फायर कर दूंगा। अब वो भी मार्केट से चीजें लेने के बाद जब वापिस आ रही होती है तो चेनॉन और उसके असिस्टेंट देख रही होती है कि ये कितना टाइम यहाँ पर निकाल लेगी, पर चेनॉन कहता है कि मुझे यकीन है देखना ये वी को कितने अच्छे से हैंडल करती। अब मीरन भी कॉफी का काम स्टार्ट कर देती है। चॉकलेट्स वगैरह डालने के बाद उसके सामने लाकर कॉफी रखती है। अब जब ये कॉफी को देखता है तो उसको देखता रह जाता और पकड़कर उसकी स्मेल भी करता है। ऐसे लग रहा होता है कि वो कॉफी को देखकर बहुत ज्यादा शौक है कि इसने इतनी अच्छी कैसे बना ली और टेस्ट करने के बाद तो और भी ज्यादा शौक हो जाता है। पर मीरन तो वहाँ से भागने लगती क्योंकि उसे लग रहा होता है कि वी उसको निकालने वाला है। पर वी जब उसको पीछे से आवाज देकर रोकता है तो वो बहुत डर जाती है। और एक एक्स्ट्रा सीन में ये भी दिखाया जाता है कि वी की मॉम भी उसके लिए सेम ऐसी कॉफी बनाया करती थी। वी दिखाया जाता है जो एक जगह पे बैठकर अपनी मॉम को याद करते हुए रो रहा होता है तो उसके पास चेनॉन आता है और आकर अपनी आइसक्रीम शेयर कर रहा होता है। कहने लगता है कि हम हर चीज शेयर करेंगे, तो मेरी मामा को भी अपनी मामा समझ लेना, मैं अपनी मामा को भी तुम्हारे साथ शेयर करने के लिए तैयार हूँ, जैसे मैं हमेशा तुम्हारे साथ हर चीज शेयर करता हूँ। इस बात से वी खुश हो जाता है, उसके साथ बैठकर चॉकलेट खाने लगता है। प्रेजेंट वाला वी जो कॉफी को पिए जा रहा होता है और मीरिन उसको देखते देखकर खुश हो रही होती है कि मतलब इसको पसंद आ गई, पर वो उसको स्माइल करते हुए देख लेता है और जल्दी से उसके पास जाकर पूछने लगता है कि तुम्हें ये कैसे बनानी आती है, तुमने ये कहाँ से सीखी? तो वह कहती है कि क्या मतलब, मुझे आती थी, कहाँ से सीखने की जरूरत पड़नी थी। पर वह कहने लगता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तुम मुझे बताओ तुमने कहाँ से सीखी है। वो कहती है कि बस मुझे आती थी और मैंने बना ली। पर वी को तो यकीन ही नहीं आ रहा होता, कहने लगता है कि तुमने बोला था कि ठीक है यहाँ पर चीजें भी नहीं है तो तुम्हें लेने जाना पड़ा, पर तुम्हें ये कैसे पता था कि इस ट्री में ये वाली चीजों की जरूरत है। इस तरह उस पर क्वेश्चनिंग पर क्वेश्चनिंग किया जा रहा होता है और ये भी बताता है कि मैं कौन कौन से कंट्रीज में होकर आया जहाँ पर हॉट चॉकलेट बहुत फेमस थी, पर वहाँ की भी ये वाली हॉट चॉकलेट नहीं थी। किसी को नहीं आती तो तुम्हें कैसे आ सकती है, मैंने इतनी ज्यादा सेक्रेटरीज रखी पर किसी को भी नहीं आती थी। तुम ये को जिसको आती है तो वो भी कह देती कि मेरी मॉम ने सिखाई थी, अब मुझे नहीं पता कि मॉम ने कहाँ से सीखी, और अगर मैं ही सिर्फ बना सकती तो इसका मतलब मुझे ये रेसिपी किसी को भी नहीं बतानी चाहिए, मैं क्यों बताऊं, मेरी जॉब चली जाएगी, इसी के सहारे तो मेरी जॉब रहेगी ना। पर वो कहने लगता है कि तुम्हें ये सारे स्टाफ को सिखानी होगी। पर वो कहते हैं कि मैं क्यों सिखाऊं, मुझे नहीं सिखानी। तो वो भी कहता है कि एक और कॉफी बना कर लेकर आओ, बिल्कुल सेम ऐसी होनी चाहिए क्योंकि ये तुम्हारी लक से भी बन सकती है, अगर ऐसी ना हुई तो मैं तुम्हें फायर कर दूंगा। अब फायर वाली धमकी सुनने के बाद फिर से मिरन बनाने के लिए तो चली जाती है, पर जब जा रही होती तो आगे से चेनॉन मिल जाता है। चेनॉन उससे पूछने लगता है कि क्या हुआ, तो वो सारी बात उसे बता देती है। तो चेनॉन उसकी बात को सुनने के बाद जो उसके साथ दो लोग होते हैं उनसे मिलवाने लगता है। एक का नाम सुनकर वो कहने लगती है कि ये तुम्हारा जापानीज नेम है ना, और इसका मतलब पैकनिक कैट है ना। ये कहकर वो हंसने लगती है और वो भी आगे से छोटी स्माइल दे देता है। अब इसके बाद तो वो अपना काम करने के चली गई थी और चेनॉन भी वी के ऑफिस में जाता वी को तो लग रहा होता है कि वापिस मिरन आ गई होगी, पर चेनॉन की आवाज सुनकर वो जल्दी से खड़ा हो जाता, पूछने लगता है कि ये कौन लोग है, तो वो लोगों से मिलवाता और उसका नाम सुनकर ये भी वही सेम बात करता है कि तुम्हारा जापानीज नेम है, और उससे आगे कैट वाली बात भी बोलता है। अब ये सुनकर वो लड़का कहने लगता है कि आपके सिस्टर ने भी यही बात बोली थी। ये सुनकर तो उसके दांत वैसे के वैसे अंदर चले जाते हैं और उनसे काम के बारे में बात कर रहा होता है। काम के बारे में बात करने के बाद उन लोगों को जैसे यहाँ से भेजता है तो वो लोग उसके ऑफिस के बाहर आने के बाद उसके बारे में बुराइयां कर रहे होते हैं कि वो कैसा इंसान है। उसकी सारी बातें मेरन भी सुन लेती है। वो तो इसको देखकर शौक हो जाते हैं और परेशान भी हो जाते हैं कि ये वहाँ पर जाकर क्या बोलेगी, पर मीरन उन्हें स्माइल करके दिखा देती है और कुछ भी नहीं कहती। और इधर वीजो मीरन के लिए प्लानिंग बना रहा होता है कि मैं उसको एक फील्ड वाली ट्रिप पर लेकर जा रहा हूँ, वहाँ पर देखूंगा कि ये हर चीज को कैसे हैंडल करती है। इतने में वहाँ पर मीरन आ जाती है जो उसके लिए कॉफी बना कर ले आई थी और उसको देखकर चनौन भी कहने लगता है कि मैं इसको ड्रेसिंग करवा कर ले आऊंगा, इसके लिए न्यू ड्रेस ले आऊंगा, पर वो उसे मना कर देता है कि मैं खुद जाऊंगा इसका ड्रेस सेलेक्ट करने के लिए। तो मीरन पूछने लगती है कि क्या बात है, मुझे कहाँ पर लेकर जाया जा रहा है। तो वो बता देता है कि तुमने ये सारी फाइल याद करी, ये गेस्ट लिस्ट है और तुम मेरे साथ पार्टी पर जा रही हो। ये सुनकर तो वो फौरन से मना कर देती कि मैं पहले कभी पार्टी पे नहीं गई तो मैं आपके साथ पार्टी पर कैसे जा सकती हूँ। पर वे भी कहता है कि अगर तुम मेरे साथ ना गई तो इस कंपनी से भी जाओगी। ये सुनकर उसे मानना पड़ता है। अब कॉफी देने के बाद वो जैसे वहाँ से चली जाती है तो इन दोनों के आपस में कॉफी को लेकर लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। चैनल कहता है कि मुझे भी तो टेस्ट करवाओ, पर वे तो उसको कॉफी टेस्ट ही नहीं करवा रहा होता। कहने लगता है कि अगर तुमने बनवानी है तो खुद बनवा लो ना, मेरे पीछे क्यों पड़ गए हो। और मीरन जो बाहर आकर अपना रेस्ट कर रही होती है तो उसके सामने से ही चनौर और वी की शर्ट्स जा रही होती है। देखकर भी वो पूछे वाली होती है तो अंदर से चनौर और वी निकल आते हैं जिनके ऊपर कॉफी गिरी हुई थी। ये देखकर वो उससे पहले कुछ पूछती पर वो लोग तो वहीं पर अपनी शर्ट उतार कर चेंज करने लगते हैं। ये देखकर वो उन्हें देखता रही होती है पर समझ नहीं आ रहा होता कि मैं क्या करूं कि ये दोनों क्या पागल हो गए, मेरे सामने अपनी शर्ट्स को उतार कर दूसरी शर्ट्स पहन रहे हैं और बोलने लगते हैं कि ये तुम लोग क्या कर रहे हो। तो वो दोनों कहते हैं कि तुम तो काफी लकी हो कि हमने तुम्हारे सामने शर्ट चेंज की, क्योंकि हमें तो तुम्हारा भूल ही गया था कि तुम भी यहाँ पर हो। तो ये भी आगे से कहने लगते हैं कि अभी तो कर लिया पर आइंदा से कभी भी मत करना, ये गलत बात होती है, तुम लोगों को मुझसे सॉरी करनी चाहिए। अब दोनों इससे सॉरी कर लेते हैं पर वी ने तो अभी भी शर्ट नहीं लगाई थी। शर्ट के बटन बंद करने के बाद वो उससे कहने लगता है कि अभी मैं तुम्हें लेकर जा रहा हूँ, तुम्हें अगली डकलिंग से सामान बना दूंगा। ये कहकर वहाँ से जाने लगता है पर इसको समझ नहीं आता कि वो क्या रिएक्ट करे। तो दोबारा से मुड़कर वो उसे कहता है कि तुमने मेरे साथ आना या नहीं आना। ये सुनते साथ ही वो वी के पीछे पीछे भागने लगती है। अब वी जो इसके लिए पार्टी का ड्रेस सेलेक्ट करने के लिए आ गया था और ये भी बैठकर ड्रेस को देख रही होती है तो एक एक करके वो उसको पहना कर भी देख रहा होता है पर कोई भी उसे पसंद नहीं आ रहा होता। इसे में भी अपना भी एक ड्रेस सेलेक्ट कर रहा होता है और जैसे ही वो अपने वाला ड्रेस पहनकर देख रहा होता है तभी पीछे से मिरिन भी आ जाती है। मिरिन को देखकर वो देखते का देखता रह जाता है उसकी तरफ जाते हुए उसके फेस पर भी हाथ लगा रहा होता है। अब इसका फेस तो नजर नहीं आ रहा होता पर ये चीजों के क्लोज जाकर चीजों को देखता है और इसके भी क्लोज जाकर ये अंदाजा लगाता है इसको मैथनी के इयरिंग्स पहनने चाहिए, उन्हीं की कलेक्शन मंगवाता है। अब पार्टी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सभी लोग आए हुए थे। वी भी मिरिन के साथ आ रहा होता है और उसको रास्ते में ये भी बताता है कि हमें उस पार्टी में तो जाना और, और इन्वेस्टर भी ढूंढना अपनी कंपनी के लिए, इसीलिए मैं तुम्हें साथ में लेकर जा रहा हूँ ताकि तुम अच्छे से हर चीज को हैंडल कर पाओ। ये सब कहते हुए वो पार्टी में पहुंच जाता है जहाँ पर पहुंचने के बाद वो सबसे पहले स्टेज पर जाकर सबके सामने स्पीच करता है। वहाँ पर एक लड़की बोलती है कि तुम बहुत अच्छा काम करते हो। अब इसको तो पता नहीं लग रहा होता है कि किसने बोला है, तो उसको याद आता है कि ये काम तो मैंने मिरन को दिया हुआ है कि तुमने लोगों के बारे में मुझे बताना है। तब इसने यही क्वेश्चन किया था कि क्या तुम्हें लोगों के फेस याद नहीं रहते, तो इसलिए कहा था कि जो तुम्हारा काम है बस तुम वही करो। तो मिरन भी अपना काम करने के लिए आ जाती है और आकर बता देती है कि ये मिस तनाया है जिन्होंने आपको ऐसा बोला। तो ये भी इसकी बात सुनने के बाद मिस तनाया से कहता है कि thanks, आपने मुझे इतना कम्प्लीमेंट दिया। और स्पीच की एंड होने के बाद वी जब खड़ा होता है तो उसके पास फिर से तनाया आ रही होती है। देखकर मिरन बताने तो चाहती थी कि ये कौन आ रही है, पर उससे पहले ही तनाया उसके पास पहुंच जाती है, उसको साइड में करके वी के पास खड़ी हो गई थी, यहाँ तक कि वी का बाजू भी पकड़ लिया था और उससे कहने लगती है कि तुम कब तक मुझे मिस तनाया कहते रहोगे, तनाया भी तो कह सकते हो ना। और फिर उसे और भी ज्यादा फ्री होने की ट्राई कर रही होती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, कुछ काम वगैरह है तुमसे, पर वो तो उसे मना कर देता है कि आप मेरी असिस्टेंट मिरन से बात कर सकते हो, उससे कॉन्टेक्ट कर सकती है, अगर मेरे पास टाइम हुआ तो ये आपको बता देगी कि मेरे शेड्यूल में टाइम है, अगर ना हुआ तो मैं आपसे नहीं मिल सकता। पर वो कहती है कि अपॉर्चुनिटी तो खुद बनानी होती है ना, तो तुम सैटरडे वाले दिन इतने बजे आ जाना, मुझे तुमसे बिजनेस की बात करनी है। पर वी तो उसे ये कह देता है कि तुम्हारी परफ्यूम की स्मेल से मुझे अजीब फील हो रहा है, ये कहकर वहाँ से चला जाता है। अब उसकी बात से तो तनाया भी शौक होगी, तो उसके बाद चेनॉल भी उसको सेम यही बात करता है। ये सुनकर तो मिरन को हंसी आ जाती है, वो भी मिरन को हंसते हुए देख लेते और कहने लगती है कि तुम अपना काम ये कैसे कर रही हो और कल वी को बता देना कि उसने मुझसे मिलने के लिए आना है। तो वो कहती है कि मैं उनका शेड्यूल देखकर आपको बता दूंगी। पर आगे से तनाया भी वैसी थी, वो कहती है कि मुझे शेड्यूल देखकर नहीं बताना बल्कि शेड्यूल में जगह बनानी है, चाहे जो भी काम तुम्हें रीशेड्यूल क्यों ना करने पड़े, मुझे उससे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात करनी। ये कहकर वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद ये सोची होती है कि वो क्या यूनिकॉर्न बनना चाहती, क्योंकि वी की कंपनी का नाम यूनिकॉर्न था। पर पीछे से Ewes आकर उसे कहने लगते हैं कि यूनिकॉर्न्स के हॉर्न्स के अलावा कोई और भी हॉर्न्स होते हैं। ये बात कहकर वो भी मीरन के साथ हंसने लगती है। मीरन कहती है कि क्या तुम्हें भी तनाया नहीं पसंद, मुझे तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। वो कहती है कि नेक्स्ट टाइम जब तुम मुझसे मिलोगी ना तो तुम मुझसे ये वाला क्वेश्चन नहीं करोगी, और मैं तुम्हें ये बात बता दूं कि उसने बिजनेस के बारे में कोई भी बात नहीं करनी क्योंकि उसकी फैमिली बहुत ही ज्यादा रिच है, तो उसको अपनी अगली नस्लों के लिए कमाने की कोई जरूरत नहीं है। और वी के ग्रैंडपा दिखाए जाते जो लोगों से बात कर रहे होते, उनके जाने के बाद चेनॉन की माम उनके पास आ जाते और वी के बारे में बातें बता रही होती कि सारा बर्डन उसने चेनॉन पे डाला हुआ है। चेनॉन पूरी पूरी रात उसके दिए हुए काम करता है, पर आगे से ग्रैंडपा भी कहने लगते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं होगी, उसका अलग काम है उसका अलग काम है, दोनों बस अपना अपना काम करते, इसलिए दोनों को आपस में मिलाने की जरूरत नहीं है। ये कहकर ग्रैंडपा वहाँ से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद चेनॉन की मॉम के पास तनाया आ जाती है। तनाया का मुंह लटका देखकर वो पूछ लेती है कि क्या तुम्हें वी ने मना कर दिया? तो वो कहती है कि हाँ, वो तो किसी के हाथ ही नहीं आता। तो कहती है कि अगर वी ने तुम्हें मना कर दिया तो तुम चेनॉन से भी तो बिजनेस की एडवाइस ले सकते हो ना, क्योंकि वो भी कल को अपना बिजनेस बना लेगा इलादा और उसका काम सबसे ज्यादा अच्छा चलेगा। ये सुनकर तो तनाया भी कहती कि चलो ठीक है। और ग्रैंडपा जो कुछ लोगों से बात कर रहे होते तो वहाँ से चेनॉन गुजर रहा होता है। चेनॉन को बुलाकर वो उसे पूछ ही रहते कि क्या तुम ज्यादा काम कर रहे हो, क्या तुम पर वी का भी बर्डन होता है? तो वो कहता है कि नहीं नहीं ग्रैंडपा ऐसी कोई बात नहीं है। तो वो कहने लगता है कि तुम्हारी मॉम ऐसा कह रही थी, पर वो बताता है कि मॉम को मेरी ज्यादा फिक्र होती है ना इसलिए। तो ग्रैंडपा कहते हैं कि मुझे भी सेम यही आस की उम्मीद थी तुमसे, इंसान को इस उम्र में ज्यादा ही काम करना चाहिए, आगे जाकर तो आपसे काम नहीं होता, पर तुम ज्यादा काम भी मत करना। और इधर वी दिखाया जाता है जो लोगों से छुप कर खड़ा होता है क्योंकि उसकी मिरन तो गायब हो गई थी। मिरन भी उसको ढूंढते ढूंढते यहाँ तक आ जाते, पूछने लगते है कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो वो कहते हैं कि तुम्हें बोला था ना कि तुमने हर टाइम मेरे साथ रहना है, तुम कहाँ पर चली गई थी? तो बताते हैं कि जो तुम पीछे पटाखा मेरे पास छोड़कर आए थे ना, मैं उसको संभाल रही थी। ये सुनकर वो चुप हो जाता है, कहने लगता है कि मुझे उसके साथ कोई भी बात नहीं करनी, ना ही उसके साथ कोई बिजनेस की बात करने के लिए जाना है, तो मुझे उससे दूर ही रखना, तुमने बस मेरे शेड्यूल के बारे में उसे नहीं बताना। तो वह कहती है कि चलो ठीक है, अब क्या हम बाहर चले? तो वह कहते हैं कि चलो ठीक है अब चलते हैं। पर मीरा कहती है कि उससे पहले स्माइल करनी होगी, तो वो हल्की सी स्माइल करके उसे दिखाता दोबारा से अपनी स्माइल को छुपा लेता है, सीरियस फेस लेकर बाहर चला जाता है। अब बाहर जाने के बाद मीरन उसको एक लड़की के बारे में बता रही होती है कि वो हमारी इन्वेस्टर है मिथावी। अब ये भी जाकर मिथावी को हाय हेलो करता है। मिथावी उनसे उनके प्रोजेक्ट्स के बारे में पूछे होते तो चेनॉन बताता है कि एक प्रोजेक्ट तो वो है जो आप हमारे प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर रही है और दूसरे वाला कीप अप है। तो मिथावी कहने लगते हैं कि सुनने में तो काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है, इसके बारे में बताओ। तो चेनॉन बताने वाला होता है पर वी उसे रोक लेता है, कहने लगता है कि आपको मेरी सेक्रेटरी मिरन बताएगी। अब मिरन भी उनसे ग्रीटिंग करने के बाद उनको बताने लगती है कि इस प्रोजेक्ट में क्या क्या है और उसके काफी फायदे भी बताती है। अब ये लोग उसको बाहर तक छोड़ने के लिए भी आते हैं और वो इनके काम में इन्वेस्ट करने के लिए भी तैयार थे और यहाँ तक कि मिरन की भी तारीफ करते हैं कि ये तो बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड लड़की है और स्मार्ट भी। उसके इयरिंग्स की भी तारीफ करते हैं पर वो तो कहने लगते हैं कि ये तो बहुत ही ज्यादा हैवी है, अगर ये मुझे दूसरे ब्रांड के ले देते तो वो बहुत ज्यादा हल्के से होते, इतने भारी ना पहनने पड़ते। अब इसको इस बात का तो पता नहीं होता कि ये जिस इयरिंग की बात कर रही है वो किसी और के नहीं है बल्कि इसकी सिस्टर के हैं, क्योंकि वही इन इयरिंग्स को डिजाइन करती थी। अब सुनकर तो उसको गुस्सा आ जाता है, वो कहने लगते हैं कि तुम्हें तो ब्रांड्स के बारे में पता ही नहीं है, तो तुम्हें अच्छे से और कलेक्शन देखनी चाहिए। अब उनकी बात सुनकर उसको याद आ जाता है कि वी ने मुझे किसी और के नहीं बल्कि मैथरीन के ही इयरिंग्स लेकर दिए थे, ये बात मैं कैसे भूल सकती हूँ, और ये उनकी सिस्टर है। ये सुनकर तो उसे पता लग चुका था कि अब तो उसकी खैर नहीं, इसलिए उनके जाने के बाद उसे सॉरी करने लगता है। पर वी तो उसको सेपरेट में लेकर जाकर बहुत ज्यादा डांट रहा होता है। चनोन उसे रोकता भी है कि उसने बहुत ज्यादा अच्छा काम किया है, तुम्हें इस तरह इसको डांटना नहीं चाहिए। पर वो कहता है कि कल किसने देखा, इसलिए कल तो ये आएगी नहीं, मतलब वी ने तो इसको फायर कर दिया था। और कहने लगता है कि तुम्हें तो ब्रांड्स के बारे में भी नहीं पता। तो वो कहते हैं कि मेरी पुअर फैमिली को फिर से अंदर लेकर आया जा रहा है ना, कि मुझे ब्रांड्स के बारे में कुछ भी नहीं पता। तो उसकी बातों से उसकी डांट से रोते हुए मीरन तो वहाँ से चली जाती है। चेनॉन कहने लगता है कि अगर तुमने इसको फायर कर दिया तो मैं तुम्हारे लिए न्यू असिस्टेंट नहीं ढूंढूंगा, वो तुम खुद ढूंढोगे। ये कहकर चेनॉन भी वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद वी को एहसास होता है कि उसने बहुत ज्यादा गलत बोल दिया, उसको इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी। पर यह भी पछता रहा होता है कि इसको हर चीज बाद में क्यों याद आती है। अब चेनॉन जो बाहर जाकर उसको ढूंढ रहा होता है, आवाजें दे रहा होता है, पर कहीं पर भी उसे मीरन नजर नहीं आ रही होती। पर मीरन तो पैदल चलते हुए खुद ही जा रही होती है और कहने लगती है कि मैं अपनी मामा ग्रैंडमा को क्या जवाब दूंगी कि मेरे साथ क्या हुआ और मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी। यही सब सोच सोच कर रो रही होती है। अब वी भी जो वहाँ से जाने लगता है तो उसको हो तो रहा होता है कि मीरन कहाँ पर होगी, पर अपनी कार ड्राइव करके जा रहा होता है। और इधर चेनॉन भी उसको ढूंढ रहा था और वी को जाते जाते मीरन नजर आ जाती है। उसे देखकर कार वहीं पर रोक लेता और सोचा होता है कि ये यहाँ पर क्या खुदकुशी करने वाली है। यही सोच कर उसकी तरफ भागता है, पर आगे से पता लगता है कि वो तो इसको बुरा भला कह रही थी, बहुत ही वी को बातें सुना रही होती। वी की तो ये सुनकर हालत खराब हो जाती कि ये क्या कर रही है और मैंने क्या समझा था। वो उसे हर वो एनिमल कहती है जो जहरीला होता है। आगे भी कुछ कहने वाली होती है तो वी कहता है कि आगे क्या। वी की आवाज सुनकर शौक हो जाती है और वी को देखने के बाद तो गिरने वाली होती, जल्दी से जाकर वी उसे पकड़ लेता है। आवाज से गुजरते हुए चेनॉन भी उन्हें देख लेता और मीरन को आवाज देता है। मीरन को आवाज देते हुए उसके पास आता है। अब उसने मीरन को मीरन के नेम से बुलाया था, जबकि वी तो उसको उसके दूसरे नेम से बुलाता था, उसको तो मीरन का नेम भी नहीं पता था। तो वो चेनॉन से पूछने लगता है कि तुम्हारा इससे क्या ताल्लुक है जो तुम इसको मीरन कह रहे हो। अब दोनों शौक होते हैं कि हम इसको क्या बताएं। वी की मॉम दिखाई जाती है जो दोबारा से अम्यूजमेंट पार्क में आती है। वहाँ पर आने के बाद अपने बेटे को याद कर करके रो रही होती है और उसे भी ढूंढ रही होती है कि वो कहाँ पर होगा। एक बच्ची उसके पास आती है और वो कोई और बच्ची नहीं होती बल्कि मीरन होती है और आकर कैंडी दे रही होती है कि आप इसको खाने के बाद ठीक हो जाएंगी। पर उनको तो मीरन में अपना बेटा नजर आ रहा होता है और और भी ज्यादा रोने लगती है। ये देखकर मीरन की मम्मी वहाँ पर आ जाते पूछने लगती है कि बेटा ये कौन है और तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। पर उन्हें रोते हुए देखकर पूछने लगती है कि आपको क्या हुआ है। आगे से वी की मॉम तो कुछ बोल ही नहीं पा रही होती। वहाँ की कुछ सिक्योरिटी वगैरह भी आ जाती पूछी होती है कि आपका क्या गुम गया, आप बताएं तो सही। पर वो आगे से कुछ भी नहीं बोल पा रही होती। ये तो था एक्स्ट्रा सीन। और दोबारा से वी दिखाया जाता है जिसको मीरन का रियल नेम पता लग चुका था। अब चेनॉन दोबारा से जब मीरन को बुला रहा होता है कि तुम मेरे साथ चलो, ये तुम्हें फाइन नहीं करेगा। पर वो उससे पहले पूछता है कि ये बताओ कि इसका नेम मीरन कहाँ से आया। तो मीरन यहाँ पर बोल देती है कि ये मेरा निकनेम है। पर वी को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता। वो कहने लगता है कि ऐसा निकनेम तुम्हारा नहीं हो सकता क्योंकि तुम्हारे नेम से ये निकनेम बनता ही नहीं है। पर फिर भी उनके कहने की वजह से वी मान तो लेता है और चेनॉन वी की बात सुने बगैर उसको काफी ज्यादा डांटने लगता है। कहने लगता है कि अगर तुम इसको फायर करना चाहते हो ना तो फायर करो, मैं इसे फिर भी रखूंगा, तुम्हें अपने लिए एक न्यू सेक्रेटरी खुद ढूंढ ली होगी। अब ये तो ये सुनकर हो जाता है, कहने लगता है कि तुम इस लड़की के लिए मुझे ऐसे बोलोगे और इस तरह की बात सुनोगे, तुम मेरे कजन हो और ये तुम्हारी क्या लगती है और ये मेरी सेक्रेटरी है तो मेरे पास रहेगी। तो वह कहता है कि हर इंसान तुम्हारा मोहताज नहीं है, वो तुम्हारे पास क्यों रहेगी। ये कहकर मीरन को वहाँ से लेकर जा रहा होता है, पर वी कहाँ जाने देने वाला था, वो भी मीरन को दूसरे हाथ से उसे पकड़ लेता है। दोनों मीरन को खींच होते ये देखकर मीरन तो तंग आ गई थी, चीख मारकर अपने आप को छुड़वा लेती है और उन लोगों से कहने लगती है कि एक्सक्यूज मी, तुम दोनों आपस में ये मामला क्यों नहीं सॉल्व कर लेते, मुझे अंदर क्यों लेकर आ रहे हो? अगर तुम लोगों ने मेरे लिए लड़ना ही है तो मेरी स्किल्स पर लड़ो ना, इस तरह बगैर वजह के लड़ क्यों रहे हो?
अगर तुम लोग मुझे कहोगे कि मैं चली जाऊँ तो मैं चली भी जाऊंगी, मुझे कोई मसला नहीं है, कम से कम आप लोगों में लड़ाई तो नहीं होगी ना। और मुझे पता है कि मैंने बहुत बड़ी गलती की और मुझे माफ करना बहुत मुश्किल है, इसलिए मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए कहकर मीरन वहाँ से जा रही होती है। पर चेनोन उसको जाते हुए देखकर वी से कहने लगता है कि तो पता नहीं अपने बच्चों वाली हरकतें कब छोड़ोगे। ये कहने के बाद मीरन को आवाजें देकर रोक रहा होता है, उसे जाकर कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ा होता तुम्हारे घर तक। पर वो कहने लगती कि नहीं मैं खुद चली जाऊंगी। पर चेनोन कहता है कि इस टाइम पर तुम्हें कोई भी टैक्सी नहीं मिलेगी, इसलिए मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ। मीरन कहने लगती है कि मैं उनसे सॉरी करना चाहती हूँ, पर चेनोन कहता है कि अब लेट हो गई हो और देखो तुमने ड्रेस कैसा पहना, तो इसलिए मैं ही तुम्हें छोड़ आता हूँ। ये बात सुनने के बाद मीरन मान जाती है कि मैं आपके साथ ही चली जाती हूँ। अब चेनोन उसको घर तक छोड़ने के लिए आता है और जैसे ही मीरन उसकी कार से निकलने लगती है तो चेनोन उसे सॉरी करता है कि हम दोनों में लड़ाई हो रही थी, पर मैं और वे बिल्कुल भी तुम्हें अनकंफर्टेबल फील नहीं करवाना चाहते थे, बस किसी न किसी तरह तुम लड़ाई में आ गई। मैं उसका बड़ा कजन और वो मुझसे छोटा है, मैं कंपनी की इंपॉर्टेंट चीजें संभालता और वो कंपनी को संभालता और समझता है कि बहुत ऊंचा है, पर मुझे ये पता है कि हम दोनों बस इडियट्स हैं, हम कहीं पर भी लड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। ये सारी बातें सुनने के बाद मीरन कहती है कि मुझे लगता है कि आप दोनों काफी ज्यादा सीरियस लड़ाई वगैरह कर लेते हो, पर जहाँ तक मैंने आप दोनों की लड़ाई सुनी है मुझे तो लगता है कि वी आपके इर्द गिर्द घूमता है, क्योंकि वो सुबह में उठता है तो आपको कॉल करता है और अगर लंच में कोई काम हो तो आपको कॉल करता है और उसके बाद वो कोई चीज डिसाइड करता है तो आपकी अप्रूवल का वेट करता है। ये बात सुनने के बाद चेनॉन भी सोच में डल जाता है कि हाँ ये बात तो सच है। तो मीरन कहती है आप जाकर रेस्ट करो और वी भी ठीक हो जाएगा और मेरे बारे में भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं अपना ख्याल रख लूंगी और जितना कुछ आपने मुझे सिखा दिया उससे मैंने बहुत कुछ सीखा है, अब बहुत ही ज्यादा अमेजिंग हो। ये कहने के बाद उसकी कार से निकल जाते है और चेनॉन भी वहाँ से खुश होकर चला जाता है। अब मीरन जो अपने घर के सामने खड़े होकर सोची होती है कि उसने क्या क्या बोल दिया था वी को, पर उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था, अब क्या होगा, वो उसे कैसे माफ करेगा। अब इन्हीं बातों को सोचने के बाद अपने घर में चली जाती है और चेनॉन दिखाया जाता है जो घर पर पहुंचता तो पहले से उसके घर पर आकर वी बैठा होता है। वी को वो देखकर पूछने लगता है कि तुम मेरे घर पर क्यों आकर बैठे हुए, तुम्हें तो जाकर रेस्ट करनी चाहिए घर पर। पर वो उसे कहता है कि एक बात मुझे बहुत ही ज्यादा परेशान कर रही है कि तुम सच में मीरन की वजह से मुझसे नाराज हो और उसने तो हमारा इतना बड़ा नुकसान करवा दिया। मिथावी हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है और ये सब उसी की वजह से हुआ, उसने बहुत बड़ी गलती की है इस बार। पर चेनॉन कहने लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं, उसने कोई गलती नहीं की, तुम भी बहुत बड़ी गलतियां करते आए हो, क्या तुम्हें मैंने ठीक नहीं किया तो उसको भी तो हम ठीक कर देंगे ना, एक गलती की वजह से किसी को ऐसे निकाला थोड़ी ना जा सकता है। पर वे कहने लगता है कि उसका कंपैरिजन मेरे साथ क्यों किया। तो चेनॉन इस बात पे कहता है कि क्यों ना करूं, तुम तो इसका मतलब मुझे भी एक दिन फायर कर सकते हो ना, अगर मैं एक छोटी सी गलती करूंगा, चाहे वो बड़ी गलती क्यों ना हो। तो वह कहता है कि मैं ऐसा क्यों करूंगा, मैं एक न्यू एम्प्लॉय मीरन की बात कर रहा हूँ जिसका नाम मीरन है। तो चेनॉन कहता है कि एटलीस्ट वो तुम्हारे लिए वही वाली हॉट चॉकलेट कॉफी तो बना देती है ना, जैसी तुम्हारी मॉम बनाया करती थी, इसी बात से खुश हो जाओ, तुम्हारी माँ तो तुम्हें यहाँ पर छोड़ के चली गई ना। तो वे कहता है कि ओए मेरी मॉम अंदर से कहाँ से आ गई, तो मेरी मॉम को बार बार अंदर क्यों लेकर आ रहे हो। अभी भी ये बात ही कर रहा होता है तो इतने में वहाँ पर चेनॉन की मॉम आ जाती जो कहने लगती है कि वी तो मेरे बेटे पर आकर इतनी रात में क्यों बोल रहे हो, उसे रेस्ट करने का टाइम भी दोगे या नहीं। पर चेनॉन कहने लगता है कि मॉम आप चले जाएं, बस ये भी पाँच मिनट में यहाँ से जाने वाला है। पर उसकी मॉम कहाँ पर जाने वाली थी, वो भी कहने लगती है कि तुम्हें मेरा फेस तो नजर आता नहीं होगा, पर मैं तुम्हें ये बता दूं मैं तुम पर बहुत ज्यादा गुस्सा हूँ, तुम्हें बिल्कुल भी मैनर्स नहीं है, पर तुम्हें मैनर्स आते भी कहाँ से, तुम्हारी मॉम तो तुम्हें छोड़कर चली गई ना। ये बात सुनकर चेनॉन अपनी मॉम को चुप करवा रहा होता है। वी से कहने लगता है कि हम इस बारे में कल बात करेंगे। ये कहने के बाद चेनॉन अपनी मॉम को वहाँ से लेकर चला जाता है। चेनॉन जब अपने रूम में आकर बैठा होता है तो उसकी मॉम दोबारा से उसके पास आ जाती है और आकर यही बात करने लगती है कि मुझे पता लगा कि उसकी सेक्रेटरी ने कुछ किया है और अच्छा ही हुआ उसके साथ, और अगर तुम्हें वो सेक्रेटरी इतनी अच्छी लगती है ना तो तुम उसको अपने लिए बचा कर रखो क्योंकि वो तुम्हारी बात मानेगी अगर तुम अच्छे रहोगे उसके साथ, और हमें वी के बारे में बातें बताती रहेगी अगर वो वी के पास काम करती है। चेनॉन कहते हैं कि मॉम आप किस बारे में बात कर रही हैं, तो उसकी मॉम कहती है कि हमें भी अपनी एक कंपनी बनानी चाहिए जहाँ पर मैथीना भी तुम्हारी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहती है। उससे मैंने बात की कि अगर तुम वी के कंपनी में सच में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो कुछ टाइम के लिए रुक जाओ ताकि मेरा बेटा कंपनी बना लेगा और फिर तुम उसमें इन्वेस्ट कर देना। और तनाया भी वी से मिलना चाहती थी तो तनाया की फैमिली भी बहुत ही ज्यादा अमीर है, वो भी तुम्हारी कंपनी में इन्वेस्ट कर सकती है। यही सारी बातें वो चेनॉन से कर रही होती है। चेनॉन को वी की तरफ से हटाने का सोच ही होती है। चेनॉन भी उनकी बातों में आ तो रहा था और उसकी मॉम ये सब बातें करने के बाद वहाँ से चली जाती है। और मीरिन दिखाई जाती है जो घर पर बैठकर सोच रही होती है कि उसे क्या करना चाहिए। फिर उसे याद आता है कि उसे क्यों ना वी के लिए अपोलॉजी केक बनाना चाहिए। यही सोचकर केक बनाने के लिए चली जाती है। और नेक्स्ट डे कंपनी में केक लेकर आ रही होती तो आगे से एविस उसको आते हुए देख लेती है और पूछने लगती है कि क्या हुआ, तुम ठीक तो हो। तो वो बताती है कि मैंने अपोलॉजी केक बनाया है वी के लिए। पर एविस तो उसे बताती है कि अभी तक तो वी आया ही नहीं। तो वो कहती है कि आ जाएगा कुछ टाइम में। पर एविस कहती है कि अगर वो अभी तक नहीं आया तो इसका मतलब वो नहीं आएगा क्योंकि उसका आज स्किप डे होगा। ये सुनकर वो पूछती है कि क्या मतलब स्किप डे। तो एविस उसको सारी बात बताती है कि हमने उनका इस डे का नाम स्किप डे रख दिया है क्योंकि वो कभी भी गायब हो जाते, चाहे उनकी बड़ी से बड़ी मीटिंग क्यों ना हो, और किसी को पता भी नहीं होता कि वो कहाँ गए और ना ही किसी को मिलते हैं। अगर उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करो वो भी कांटेक्ट नहीं होता। और मीरन उसकी सारी बातें सुनने के बाद कहने लगती है कि इसका मतलब मेरा केक वेस्ट हो जाएगा, पर फिर भी मैं उसके आने का वेट करूंगी, क्या पता वो आ जाए। तो एविस कहती है कि हाँ तुम उसका वेट कर लो। अब मीरन जो उसका वेट कर रही होती है हर इंसान को आते हुए देख रही होती है कि अभी भी आ जाएगा, अभी भी आ जाएगा, पर भी नहीं आता। इतने में वहाँ पर चेनॉन जरूर आ जाता है जो आकर पूछने लगता है कि क्या तुम वी का वेट कर रही हो। तो वो बताती है कि हाँ मैं वी का वेट कर रही हूँ। तो चेनॉन बताता है कि वो अभी तक नहीं आया तो वो नहीं आएगा और ना ही उसके जाने का कुछ पता होता है कि वो कहाँ पर गया। मैंने उसको हर जगह पर जाकर चेक किया हुआ है पर वो मुझे कभी भी उन जगहों पर नहीं मिला। और फिर ये भी बताता है कि मुझे भी भूख लग गई है। अमीर कहती है कि एक सेकंड के लिए रुके और जल्दी से प्लेट और स्पून लेकर आ जाती है। उसको केक काट कर दे देती है कि आप ये खाएं और खुद के लिए भी निकाल लेती है। सबसे पहले अपना केक खुद ही टेस्ट करने के बाद कहते हैं कि जिसने भी ये बनाया वो बहुत ही अच्छी और बहुत ही प्यारी लड़की है। ये सुनकर चेनॉन उसकी बातों से स्माइल कर रहा होता है और फिर उसे कहती है कि तुम भी टेस्ट करो और तुम्हें सिर्फ तारीफ करने का हक है और कोई हक नहीं है। वो उस केक को टेस्ट करने के बाद बताता है कि ये तो बहुत ही ज्यादा अच्छा है और बहुत ही मजे से खाते हुए बता रहा होता है कि वे मुझे कहीं पर भी कभी भी नहीं मिला जब भी मैं ढूंढने के लिए उसे जाता हूँ। और जगहों के नाम भी बताता है। मीरन जैसे ही इतनी जगहों के नाम सुनती है तो उसे पता लग जाता है कि मुझे वी कहाँ पर मिलेगा और ये कहकर जाती है कि मैं वी को ढूंढ लूंगी और वहाँ से भाग जाती है। उसके जाने के बाद चेनॉन अभी तक वहीं पर खड़ा हुआ था। वहाँ पर एविस आ जाती है जो आकर पूछने लगती है कि बॉस आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं। अब चेनॉन तो उसकी आवाज सुनने के बाद बिल्कुल शौक सा हो जाता है और कहने लगता है कि केक खा रहा था और बाकी का केक मीरन तुम्हारे लिए देकर गई है, पर वो केक को एक्सेप्ट नहीं करते, कहती कि मेरे पास खाने के लिए ये है तो मेरा भी दिल नहीं है केक खाने का। अब ये सुनने के बाद चेनॉन भी वहाँ से चला जाता है और मीरन दिखाई जाती है जो अम्यूजमेंट पार्क में पहुंच गई थी। वहाँ पर जाने के बाद वी को ढूंढ रही होती है। वी उसे एक राइड पर बैठे हुए नजर भी आ जाता है जो कोई और राइड नहीं होती, उसके बचपन वाली वही राइड होती है जिसके बाद उसकी माम उसको छोड़कर ही चली गई थी और भी अपने ख्यालों में होता है। तो वहाँ पर भागते हुए मीरन आ जाती है और आकर कहने लगते हैं कि बॉस आप यहाँ पर हैं। तो वो कहते हैं कि तुमने मुझे यहाँ पर कैसे ढूंढ लिया, क्या तुमने मेरे ऊपर कोई ट्रैकर लगाया हुआ है? ये कहकर अपने आप को चेक करने लगता है पर कोई भी ट्रैकर उसके ऊपर नहीं होता और फिर अपने आप को सेट कर लेता है कि ये मैं क्या हरकतें कर रहा था। वी जो मीरन से कहने लगता है कि मेरी राइड से उतर जाओ क्योंकि ये मेरी प्राइवेट राइड है, इसे मैंने बुक करवाया हुआ है और उसे बोल देता है कि इसे दोबारा से चला दो। पर मीरन भी कहीं पर जाने वाली नहीं थी, वो भी वहीं पर उसके सामने बैठ जाते हुए कहती है कि यहाँ पर ये तो नहीं लिखा कि एक ही इंसान बैठ सकता है, तो मैं भी इसका मतलब तुम्हारे साथ बैठकर इस राइड को ले सकती हूँ। पर उसकी बात को सुनकर वी कहने लगता है कि यहाँ पर तो मेरे होने का सिर्फ zero point zero zero one percent लोगों को ही पता हो सकता है, पर तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ पर हूँ? तो मीरन भी कह देती है कि तुम समझो कि मैं उन्हीं zero point zero zero one percent में से हूँ। तो वह कहता है कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ये तो इम्पॉसिबल है। पर वह कहती है कि देखो पॉसिबल तो हो गया, मैं तुम्हारे सामने हूँ और तुम्हें ढूंढ भी लिया। तो वह कहता है कि बताओ तुमने कैसे ढूंढा? वो कहने लगती है कि अगर तुम्हें रीजन चाहिए तो मैं तुम्हें रीजन भी दे सकती हूँ कि मैंने तुम्हें कैसे ढूंढा। और कहने लगती है कि मैंने मिल्की वे को फॉलो किया और वहाँ से मुझे पता चला कि यूनिवर्स तो सिर्फ एक ही चीज के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रहा है और पता लग गया कि वो कोई और चीज नहीं बल्कि तुम हो, इसलिए मैं तुम्हें ढूंढते हुए यहाँ तक आ गई। उसकी इतनी सिली सी थ्योरी सुनने के बाद वो कहने लगता है कि तुम्हारी थ्योरी बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होता, पर भी, भी मैं तुम्हें माफ कर दूंगी। सुनते साथ ही वो तो इतना खुश हो जाती है, उसे thanks कहने लगते हैं कि आपने मुझे फायर नहीं किया। अब इतना ऊंचा बोरी होती है तो वो भी कह देता है कि तुम बिल्कुल स्टूपिड पर्सन हो, क्या तुम मुझे बहरा करना चाहती हो? अब ये सुनते वो बिल्कुल चुप हो जाती है और उसके बाद वी भी अपनी स्माइल को कंट्रोल कर रहा होता है, वो भी उसे देखकर अपनी स्माइल को कंट्रोल कर रही होती है। यहाँ तक कि वी तो उसको स्माइल करते हुए देख भी रहा होता है और फिर वी राइड के सामने बैठकर उसे बताने लगता है अपनी फुल स्टोरी के माँ मुझे यहाँ पर कैसे छोड़कर चली गई थी, मैंने तो बस उन्हें वेट करने को बोला था, राइड भी बिल्कुल छोटी सी होती है, पर मैंने जैसे ही दो तीन राउंड लिए उसके बाद मुझे मेरी मॉम नजर ही नहीं आई। मैंने अपनी मॉम को बहुत ढूंढा पर वो तो मेरा वेट ही नहीं कर पाई। उसकी सारी बातों को सुनने के बाद मीरन कहने लगती है कि अगर तुम्हें तुम्हारी मॉम मिल जाती है तो तुम उनके साथ क्या करोगे, उनसे क्या बात करोगे? तो वह कहता है कि मैं भी उन्हें मैरी गो राउंड पर बिठाने के बाद सेम उन्हीं की तरह गायब हो जाऊंगा ताकि उन्हें भी तो पता लगे कि मुझे कैसा फील हुआ था। उसकी सारी बातें सुनने के बाद तो मीरन भी इमोशनल हो जाते और वी को जब आवाज देती तो वी तो वैसे डर जाता, कहने लगता है कि तुमने तो मुझे डरा दिया। पर मीरन कहते हैं कि अब मैं दिल लगा कर काम क्या करूंगी, बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करूंगी, आपको किसी भी चीज की जरूरत हो तो आप बगैर कुछ सोचे मुझसे कह सकते हैं, मैं आपके लिए हर विश पूरी करूंगी, मैं हमेशा आपका साथ दूंगी। अब उसकी बातों को सुनने के बाद भी कहने लगता है कि अभी मैंने सोचा नहीं कि मैं तुम्हें फायर करूंगा या नहीं करूंगा। वो कहती है कि फिर आप कब सोचोगे? तो वे खड़े होते हुए कहता है कि तुम्हें चीजें याद करने की अब जरूरत नहीं है, बल्कि बस अपने हॉट चॉकलेट पर ही फोकस करो, वही तुम्हें टॉप पर लेकर जाएगी। ये सुनकर मीरन समझ चुकी थी कि वी ने उसे नहीं निकाला बल्कि रख लिया है और उसे फिर से thanks कहने लगती है। और फिर जाते हुए उसे कहने लगता है कि जो भी मैंने अभी तुम्हें बातें बताई वो पता नहीं मैंने कैसे बोल दी, पर बस मैंने तुम्हें बता दी, पर ये बात हम दोनों के दरमियान टॉप सीक्रेट रहेगी, तुमने ये किसी को भी नहीं बतानी। तो मीरन भी फौरन से हाँ कर देती कि मैं किसी को नहीं बताऊंगी। इस बात का प्रॉमिस दोनों में आइसक्रीम से हो रहा होता है। इसी में आइसक्रीम गिरने वाली होती है तो दोनों जल्दी से अपने अपने आइसक्रीम को बाइट कर लेते हैं। इसी वजह से दोनों एक दूसरे के काफी ज्यादा क्लोज आ जाते हैं। दोनों एक दूसरे से नर्वस तो हो जाते हैं और मीरन भी उससे दूर हो जाती है। उसे देखते हुए वी कहने लगता है कि मेरी ब्यूटी ने तुम्हें दूर कर दिया ना, पर मीरन कहने लगती है कि ऐसी कोई बात नहीं है। तो वी उससे पूछने लगता है कि तुमने बोला था कि तुम अच्छे से काम करोगी, तो कहते हैं कि हाँ मैंने बोला था मैं मीरन हूँ, अपने वर्ड से पीछे नहीं हटती। तो कहता है कि चलो ठीक है फिर देखते हैं। ये कहकर वहाँ से चला जाता है। मीरन भी उसके पीछे जा रही होती है और भी दिखाया जाता है जो कार में बैठकर जूस को पी रहा होता है और जूस को देखकर स्माइल भी कर रहा था। ये देखकर उसका ड्राइवर जब उसे देख रहा होता है तो भी कहता है कि तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो, तो वो बताता है कि आप स्माइल कर रहे थे और मैंने आपको काफी टाइम बाद इस तरह स्माइल करते हुए देखा है, मुझे खुशी हुई कि आपने स्माइल की। वी कहने लगता है कि ऐसी कोई बात नहीं, मैं तो इस जूस को पीते हुए स्माइल कर रहा था, शायद ये काफी अच्छा है। पर इतने वहाँ पर मीरन भी आ जाती है और आकर कहने लगती है कि क्या आप स्लो नहीं चल सकते थे, मुझे इतना भाग भाग कर आना पड़ा। तो वह कहता है कि तुम्हारी टांगे छोटी हैं तो मैं क्या करूं, और अगर तुमने मेरे साथ काम करना तो इन चीजों का ध्यान तुम्हें खुद ही रखना होगा, वो तुम खुद ही सोच लो कि तुम्हें क्या करना है। और तुम्हें एक और बात बता दूं कि किसी चीज का यूज करो जिसकी वजह से तुम्हारी चीक ज्यादा रेड ना हो, क्योंकि तुम मेरे हैंडसमपन को बर्दाश्त नहीं कर पा रही हो। ये सुनकर तो मीरन जल्दी से अपनी चीक को हाथ लगाकर देखने लगती है कि क्या मैं सच में वी को देखने के बाद ब्लश कर रही हूँ। अब जब दोनों जा रहे होते तो अभी तक ये अपनी चिक्स पर हाथ रखकर बैठी हुई थी। ये देखकर वी उसे फिर से कोई बात करने लगता है तो वो उसे कहते हैं कि ये मेरे कंट्रोल में नहीं है और मैं इसको कैसे कंट्रोल कर सकती हूँ। वो कहता है कि ये मेरा मसला नहीं है और तुम्हें इस चीज की आदत डालनी होगी क्योंकि ये चेहरा तुम्हें रोज देखने को मिलेगा। ये सुनते हुए मीरन कहने लगते हैं कि यस मुझे आपकी बात अच्छे से समझ आ चुकी है मिस्टर हैंडसम। ये बात कहते साथ ही कोई और बात करने के लिए मीरन उसकी तरफ देखती है तो आगे से पता लगता है कि वी तो सो गया है। ये देखकर सोचने लगते है कि अभी तो इसने मुझे बात लगाई तो इतनी जल्दी सो भी गया। पर इतने में ही वी का सर उसके कंधे पर आ जाता है जिस पर मीरन कुछ भी नहीं बोल पाती और बस उसे देखने लगता है। वैसे ही मीरन का जब घर आ जाता है तो वी भी इतने टाइम में उठ गया था और मीरन भी उसको thanks करने के बाद वहाँ से निकल जाती है। पर उसके जाने से पहले वो मीरन नीचे करने के बाद मीरन को बताने लगता है कि कल तुमने मेरे साथ जाना है। पर मीरन कहती है कि कल तो सैटरडे है ना, तो इसका मतलब मेरा ऑफ हुआ। वो कहता है कि तुमने कहा था ना कि तुम अच्छे से काम करोगी तो इसका मतलब तो मेरी हर एक बात मानोगी। तो वो कहती है कि हाँ हाँ मैंने बोला था, पर कल तो आपने तनाया से मिलने के लिए जाना है ना। तो कहता है कि हाँ तनाया से मिलने के लिए जाना है तो क्या हुआ, तुम कल रेस्टोरेंट में आ जाना अच्छे से कपड़े पहनकर और तुम्हारे पास ही ये ट्रैफिक की स्मेल नहीं आनी चाहिए। अब ये बातें कहने के बाद वो चला तो जाता है, पर उसके जाने के बाद मीरन को उस पर इतना गुस्सा आ रहा होता है और वैसे ही वो कार रिवर्स में लेकर आ जाता है। कहने लगता है कि तुम मुझसे बहुत ही छोटे हो हाइट में, तो तुम्हें हील वाले शूज पहनने चाहिए, उसका पे मैं डबल कर दूंगा और तुमने हील वाले शूज पहन कर आने हैं ताकि तुम मेरी हाइट के बराबर आ पाओ और मुझे तुम्हारे लिए नीचे ना झुकना पड़े, मेरी कमर में दर्द होने लगा है। अब ये बात कहने के बाद वो तो वहाँ से चला जाता है, पर मीरन को इतना गुस्सा आ रहा होता है, कहने लगता है कि ये बहुत ही बदतमीज इंसान है, आगे मेरे पाँव और पता नहीं कहाँ कहाँ मुझे इस हील्स की वजह से दर्द हो रहा है और ये दोबारा से मुझे बोल रहा है कि मुझे हील्स ही पहननी पड़ेंगी। और फिर कहने लगते हैं कि तुम अगर लंबे हो तो क्यों ना तुम एक बार आसमान को भी छू कर देख लो। और वैसे ही हमें नेक्स्ट दिखाया जाता है कि तनाया मीरन को साथ में देखकर गुस्से से उसे देख रही होती है और विकेट से कहने लगती है कि तुम ये साथ अपनी सेक्रेटरी को क्यों उठा कर ले आए हो। तो कहता है कि इसने बोला था कि वो अच्छे से काम करेगी इसलिए मैं इसको अपने साथ ही ले आया। बाबा कहती है कि ये तो हमारी प्राइवेट डेट थी ना, तो किसी को साथ में लाने की क्या जरूरत थी। पर वे इस बात का भी कोई भी आंसर नहीं देता और उसको कॉल आ जाती, इसलिए वो कॉल सुनने के लिए वहाँ से बाहर चला जाता है। उसके जाते ही तनाया भी मीरन को देखकर शुरू हो जाती है, उसको काफी ज्यादा बातें सुना रही होती है और कहने लगती है कि तुम तो बहुत अच्छी बनती हो ना कि मुझे अच्छे से काम करना है, तो इसलिए तुम मेरी डेट खराब करने के लिए भी आ गई। तुम अपने बॉस से ये नहीं बोल सकती थी कि मुझे नहीं जाना, पर तुम्हें क्या, तुमने तो साथ में आना था क्योंकि तुम्हारा ओनर एक न्यू गर्लफ्रेंड जो लेकर आ रहा था, इसलिए तुमने बोला कि उसको गर्लफ्रेंड कैसे मिल जाए। तो वो कहने लगती है कि हाँ तुम ठीक कह रही हो, मुझे तुमसे अवॉइड करके घर पे बैठना चाहिए ना, पर मैं ऐसा नहीं करूंगी क्योंकि मैं वी के लिए काम करती हूँ। अगर वो मुझे जहाँ पर भी जाने का बोलेगा मैं वहाँ पर जाऊंगी, चाहे मुझे तुम्हारे पास क्यों ना आना पड़े, क्योंकि मैं तुमसे तुम्हारे कहने की वजह से अवॉइड नहीं कर सकती। और मुझे तो पता लग रहा है कि तुम्हारी एजुकेशन क्या है। तो वो कहने लगती है कि तुमने खुद को समझ के क्या रखा है, निरंपम तुमसे बहुत बहुत अच्छी लड़कियां भी होती हैं। ये बात सुनने के बाद मीरन कहने लगती है कि किसी ने नहीं सोचा होगा कि इस चेहरे के पीछे इस तरह का इंसान भी छुपा हुआ है जो लोगों को बस नीचा दिखाने का सोचता और उसे बुरा भला कहता है। तो आगे से वो भी कहने लगती है कि तुमने मुझे ऐसा कहा, मैं तो बस तुम्हें देख रही थी कि तुम किस तरह की बात करते हो, अगर मैं तुम्हें कुछ भी कहती हूँ, पर देखो तुमने भी अपनी औकात दिखा दी। और ये पीछे से आकर सारी बातें वी भी सुन रहा होता है, वहीं पर खड़े होकर इनकी डिस्कशन को सुनने लगता है, जबकि अंदर नहीं आता। और वो उसे कह रही होती है कि ये मेरे और उसके दरमियान डेट थी जिसे मैं लाइक करती हूँ, पर तुम तो बगैर इनवाइट के ही आ गई, ये तो बहुत ही गंदे मैनर्स हैं और ऊपर से यहाँ पर आने के बाद भी मुझसे लड़ाई कर रही हो। और देखना नेक्स्ट इनोवेशन जो बनने वाली है ना, वहाँ पर मैं तुम्हें फायर करवा दूंगी क्योंकि उसमें मैं बहुत से लोगों को जानती हूँ। ये बात सुनने के बाद वो कहते हैं कि अगर तुम मुझे फायर करवा सकते हो तो फायर करवा दो, कोई मसला नहीं, और तुम मेरे बॉस को लाइक करती हो तो कोई बात नहीं, तुम करती रहो लाइक और मैं भी अपनी जॉब करती रहूंगी। ये कहने के बाद मीरन वहाँ से चली जाती है। उसको जाते हुए वी भी देख रहा होता है वी को, तनाया भी देख लेती है। अब तनाया बिल्कुल चुप हो गई थी। वी आकर पूछने लगता है कि यहाँ पर क्या बात हो रही थी और तुम मीरन से क्या बात कर रहे थे। तो वो कहती है कि मैं तो उससे कोई बात नहीं कर रही थी, और मीरन कौन है? तो वो कहता है कि जिसके बारे में तुम बात कर रही हो ना वही मीरन है और ये उसका निकनेम है। तो वो कहने लगती है कि मैं तो बस तुम्हारी एम्प्लॉय को सिखा रही थी कि उसको किस तरह रहना चाहिए और उसको क्या काम करने चाहिए। तो वो कहता है कि मेरी सेक्रेटरी को पहले से पता है कि उसको कहाँ पर बोलना चाहिए कहाँ पर नहीं बोलना चाहिए, अगर तुमने उसे कुछ बोला है तो वो आगे से जवाब देकर गई है तो बहुत अच्छी बात है। तो तनाया कहते हैं कि तुम उसकी वजह से क्या मुझे भी एम्बेरस फील करवा रहे हो? तो कहता है कि हाँ ऐसा ही समझो, क्योंकि जैसा तुम मेरे बारे में सोचते हो मैं वैसा बिल्कुल भी नहीं हूँ। ये कहने के बाद वीवी वहाँ से चला जाता है, बाहर आकर देखता है कि एक जगह पर मीरन बैठी हुई थी। मीरन के पास आता है और वो उसे पूछती है कि क्या तुम मुझे फायर करने वाले हो? तो वो कहता है कि तुमने ऐसा कैसा सोच लिया, अगर कोई तुम्हें नीचा दिखाना चाहता है तो तुम्हें उसको उसकी औकात दिखानी चाहिए, और मैं तुम्हें फायर क्यों करूंगा क्योंकि मुझे तो तुम्हारी स्किल्स का पता, उन लोगों को तुम्हारी स्किल्स का नहीं पता। और ये सब बातें करने के बाद उससे पूछ रहा होता है कि मैं क्यों लगा हूँ ना, और सारी बातें पीछे से आकर तनाया भी सुन रही होती है कि इन दोनों के दरमियान कितनी अच्छी केमिस्ट्री है। और फिर वो उससे पूछने लगता है कि तुमने मेरे लिए अपोलॉजी केक बनाया था, वो कहाँ पर है? जिस पर वो बताते हैं कि वो तो मैंने और चिनौन ने खा लिया था। तो वो कहता है कि तुम मेरा अपोलॉजी केक कैसे खिलवा सकती हो किसी और को? तो मीरन उसके गुस्से को देखते हुए कहते हैं कि वो एक केक ही था, मैं आपके लिए दोबारा बना दूंगी। तो वही कहता है कि अभी बनाओ, ये कहते हुए उसे भेज रहा होता है। और इधर चनौन दिखाया जाता है जो तनाया के पास आता है, तनाया से पूछता है कि तुम्हारी डेट कैसी रही? तो वो बताती है कि बहुत बुरी रही क्योंकि वो अपनी सेक्रेटरी को भी साथ में ले आया था मीरन को।
और वी और मिरन के बारे में सारी बात बता रही होती है कि उन दोनों के दरमियान कितनी अच्छी केमिस्ट्री है। ये सुनकर चेनॉन कहता है कि क्या तुम्हें उस लड़की से डर लग रहा था? वो कहती है कि डर नहीं लग रहा, मुझे तो हो रहा है कि वो लड़की क्या चीज है, मैं उससे डरूंगी क्यों। पर चेनॉन उसकी बातों को सुनने के बाद चुप हो जाता है कि वी और मिरन में क्या चल रहा है। और इधर वी और मिरन दिखाए जाते हैं। मिरन वी को अपने घर पर ले आती है क्योंकि उसने अर्जेंट केक बनाने का बोला था और उसको घर में लाते हुए बताते हैं कि तुमने बोलना नहीं है क्योंकि मॉम और ग्रैंडमा सो रही है। पर वो अंदर आते साथ कहता है कि लाइट्स को जलाओ। ये सुनकर वो कहते है कि मैंने बोला था ना कि यहाँ पर ऊंची आवाज में बात नहीं करनी। ये बात कहने के लिए वो जब वी को अपनी तरफ करती है तो वी उसके ऊपर गिर जाता है, जिसकी वजह से दोनों में किस होने वाली होती है पर किस नहीं होती। पर इतने में वहाँ पर ऊपर से ग्रैंडमा जरूर आ जाती है मीरन की चीख को सुनने के बाद और एक लड़की को साथ में देखकर उसे तो मारने पे पड़ जाती है, जबकि मीरन की मॉम भी उन्हें छुड़वा रही होती कि क्या हुआ है, बात तो सुनने दो। वो भी कह रहा होता है कि मैंने आपकी ग्रैंड डॉटर के साथ कुछ भी नहीं किया। ग्रैंडमा कहती है कि मेरी ग्रैंड डॉटर बहुत ही ज्यादा प्यारी है, तुम उसके बारे में ऐसा कैसे बोल सकते हो। और दोबारा से उसको मारने लगती है तो मीरन की मॉम अंदर आकर उन दोनों को रोकती है, जहाँ पर मीरन बताती है कि ये मेरे बॉस हैं। ये सुनने के बाद तो वो शौक हो जाती है और वी का नेम भी पूछती है। वी का नेम मीरन बताने के बाद वी उन्हें ग्रीटिंग करता है और आगे से वो भी उसे ग्रीट करती है। अब वी को उनके फेस तो नजर नहीं आ रहे होते। वी की मॉम दिखाई जाती है जिन्होंने चर्च में रहने का सोच लिया था, इसलिए वो जगह के बारे में मीरन और उसकी मॉम को भी बता देते हैं कि अब मैं यहीं पर रहूंगी, आप लोगों ने जब भी मिलने के लिए आना है तो मुझे यहीं पर मिलने के लिए आना। पर मीरन की मॉम तो परेशान हो जाती कि क्या तुमने इसी चर्च के बारे में मुझे बताया था जहाँ पर तुम रहोगी? तो वो कहती है कि हाँ, इस बारे में किसी को नहीं बताना, ये सीक्रेट है। ये कहने के बाद वो वहाँ से चली जाती है चर्च की तरफ और चर्च में जाने के बाद वो मीरन और उसकी मॉम से बातें वगैरह करने लगती हैं। पर उससे पहले मीरन की मॉम उनको एक न्यूज़पेपर दिखाने लगती है जहाँ पर उनकी मिसिंग न्यूज आई हुई थी कि हमारी डॉटर इन ला गायब हो गई है, अगर किसी को पता हो तो प्लीज बताना। ये न्यूज वो वी की मॉम को भी दिखा रही होती है कि आपको ढूंढा जा रहा है, अगर आप अपने बेटे को मिस करती हैं तो आपको वापस जाना चाहिए। पर वो बताती है कि मेरी कंडीशन ठीक नहीं है और दिन ब दिन ये कंडीशन और भी ज्यादा खराब होती जाएगी। मुझे नहीं लगता कि मैं कब लोगों को भूल जाऊँ, यहाँ तक कि मैं आप लोगों को भी भूल जाऊंगी और मैं ये भी भूल जाऊंगी कि मैं कौन हूँ। और पहले से विकेट को बहुत ही ज्यादा मुश्किल देखनी पड़ी है, तो मैं ये नहीं चाहती कि वापस जाने के बाद उसको और भी मुश्किलों का सामना करना पड़े क्योंकि मुझे डिमेंशिया हो गया है। मीरन को प्यार करते हुए कहने लगती है कि उसके डैड पहले ही गुजर गए, पर मुझे आप दोनों से एक फेवर चाहिए, मीरन तुमसे भी एक फेवर चाहिए कि मेरे बारे में आप लोगों ने किसी को भी नहीं बताना कि मैं कहाँ पर हूँ, क्या कर रही हूँ, यहाँ तक कि वी को भी नहीं बताना। अब उनको भी आगे से हाँ करना पड़ता उनकी कंडीशन को देखते हुए। और प्रेजेंट में आ जाते जहाँ पर मीरन की माँ मीरन को खींचते हुए लेकर आ रही होती है और पूछने लगती है कि क्या ये वही लड़का है। ये सुनकर मीरन कहती है कि मॉम ऐसा बोले वो ना सुन ले क्योंकि उसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता, वो तो यहाँ पर बस केक बनाने के लिए आया है। पर वो कहने लगती है कि नहीं नहीं मीरन, उसको यहाँ पर आने के बाद सब पता लग जाएगा। पर मीरन कहती है कि मॉम उसको कैसे पता लगेगा अगर हम उसे कुछ भी नहीं बताते, वो तो यहाँ से केक बनाने के बाद चला जाएगा और उसको कौन बताएगा कि उसकी मॉम को हम जानते हैं। ये सुनने के बाद उसकी मॉम थोड़ा रिलैक्स हो जाती है और हमें मीरन दिखाई जाती है जो वी को भी अपने साथ किचन में ले आई थी केक बेक करने के लिए। पर वो कहते हैं कि मैं तो तुम्हारे साथ आया हूँ कि तुम मुझे केक बनाकर खिलाओगे, पर तुम तो मुझे अपने साथ ले आई हो। तो मीरन कहने लगती है कि अगर आप केक खाना चाहते हो तो आपको बनाना भी आना चाहिए, इसलिए आपको मेरे साथ हेल्प करनी होगी और ऐसी चीजें भी बनाना सीखना चाहिए। ये कहकर वी को भी अपने साथ काम पर लगा देती है। और फिर मीरन दिखाई जाती है जो वी की मॉम से मिलने के लिए आई थी, उसके लिए केक भी लेकर आई थी। वो जाकर उन्हें बुलाती है कि आंट। और वी की मॉम भी उसकी तरफ देखने के बाद उसे पहचान लेते हैं कि मीरन तुम आई हो। ये सुनकर तो मीरन खुश हो जाती है कि आपने मुझे पहचान लिया। उनके पास भी बैठ कर उनसे बातें करने लगते हैं तो वह कहते हैं कि मुझे तो लगा था कि तुम मुझसे मिलने के लिए नहीं आओगी इस हफ्ते। तो मीरन कहती है कि मैं आपसे हर वीक मिलने के लिए आती हूँ तो मैं आपसे कैसे ना मिलने के लिए आती। ये सुनकर तो वो खुश हो जाती है। फिर मीरन बताती है कि मैं आपके लिए स्पेशल केक लेकर आई हूँ। ये कहकर उन्हें बाहर ले आती है। अब वो केक को तो खाने लगते हैं पर उससे पहले पूछते हैं कि इस केक में क्या स्पेशल है। तो यहाँ पर मीरन सोचने के बाद बता देती है कि ये आपके बेटे वी के हाथ से बना हुआ है। ये सुनने के बाद तो वो एकदम से शॉक हो जाती है और फिर रोने लगती है कि वो अपने बेटे के हाथ से बनी हुई चीज खा रही है और कहती है कि बहुत मजे का है। और फिर जल्दी से पूछने लगते हैं कि क्या उसे पता है कि मैं यहाँ पर हूँ। तो मीरन बताते हैं कि नहीं, उसे कुछ भी नहीं पता कि आप कहाँ पर और क्या कर रही हैं और ना ही मैंने उसे कुछ बताया है। वो कल के दिन मेरे घर पर केक बनाने के लिए आया था और मैंने उसको काम पर लगा दिया ताकि वो आपके लिए केक बना पाए और ये बात उसको भी नहीं पता कि उसका बनाया हुआ केक कौन खा रहा है। तो वो पूछने लगती है कि वो कैसा है और आजकल क्या कर रहा हो, तुम उसको कैसे जानती हो। मीरन एक सेकंड के लिए तो चुप होती है और फिर उन्हें बताने लगती है कि मैंने काफी बार उसकी कंपनी में अप्लाई किया था नेक्स्ट इनोवेशन के लिए, पर मुझे कभी कॉल भी नहीं आया था, ना ही कभी इंटरव्यू के लिए बुलाते थे। तो काफी टाइम अप्लाई करने के बाद मैंने सोचा कि मुझे आपके नेम का यूज करना चाहिए ताकि आपके नेम को देखते साथ ही वो मुझे बुला ले और सच में ऐसा ही हुआ। आपके नेम का यूज करने के बाद उन्होंने मुझे जॉब पर बुला लिया। यहाँ तक कि मैंने आपकी बताई रेसिपी की हॉट चॉकलेट भी उसे बनाकर पिलाई, जिसके बाद उसने मुझे जॉब पर रख लिया क्योंकि वी अभी तक आपको मिस करता है। ये सुनकर तो वो खुश हो जाते फिर पूछने लगते हैं कि उसके आसपास के लोग उसको किस तरह का ट्रीट करते हैं और क्या उसको कोई किसी तरह की डिजीज तो नहीं है। तो मीरन बताती कि वो बहुत अच्छा कर रहा है और उसके आसपास के लोग भी बहुत ज्यादा अच्छे हैं, हर कोई उससे प्यार और केयर करता है, उसको किसी भी किस्म की कोई भी डिजीज नहीं है। ये सुनकर तो उसकी मम खुश हो जाती है, कहने लगती है कि मीरन क्या तुमसे मैं एक फेवर मांग सकती हूँ। तो मीरन पूछती कि कैसी फेवर। तो वो कहने लगती कि क्या तुम मुझे वी की पिक्स बनाकर लाकर दिखा सकते हो क्योंकि मैं वी को हर एंगल से देखना चाहती हूँ कि वो कैसा हो गया है, मैं अपने बेटे को देखना चाहती हूँ। ये सुनते फौरन से मीरन मान जाती है कि आंटी आपको कोई भी काम हो वी के लिए, मैं आपका हर काम करने के लिए तैयार हूँ, आपने बस मुझे कहना है। तो वह कहते हैं कि वी को ये भी बता देना कि वो स्माइल करना ना भूले क्योंकि उसकी स्माइल बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है। मीरन कहती है कि मैं आपकी बताई हुई हर बात करूंगी और उससे जाकर ये भी कह दूंगी, पर उससे पहले आप अपना ये केक खा लें, आखिर वी ने अपने हाथों से बनाया, अपनी जान लगाई है तो आपको ये खाना चाहिए। ये बात कहने के बाद मीरन को याद आता है कि वी ने बोला था कि जो भी मेरे हाथ का केक बना हुआ खाएगा वो बहुत ही ज्यादा लकी होगा। ये कहते हुए साथ में केक बना रहा होता है पर उसे वहाँ पर बीटर नजर आ जाता है। ये देखकर वो मीरन से कहने लगता है कि ये क्या है, पर मीरन तो जानबूझकर उसके हाथ का यूज करवा रही थी और कहने लगता है कि ये तो आयरन है। तो कहता है कि तुम किसको पागल बना रही हो, तुम मुझे पागल बना रही हो, ये अगर बीटर थी तो तुमने मेरे हाथ का यूज क्यों करवाया, अब तो मेरे बाजू भी दर्द कर रहे हैं। अपने हाथ बाजू को जब देख रहा होता तो मीरन तो देख कर हंसने लगती है। तो ये देखकर वो कहने लगता है कि मीरन तुम हंस रहे हो, तो वो कहती है कि नहीं नहीं मैं क्यों हंसूंगी। और इधर वी की मॉम दिखाई जाती है जो केक खाते हुए खुश हो ही रही होती है। तो अभी पता लगता है कि वी की मॉम को सब कुछ भूल चुका था, यहाँ तक कि वो अपने आप को भी भूल चुकी थी और पूछने लगती है कि तुम कौन हो, मैं कौन हूँ और ये केक कहाँ से आया। यहाँ से मीरन को पता लग जाता है कि ये सब कुछ भूल चुके, इसलिए वो जल्दी से आंट को अपने गले लगा लेते और कहने लगती है कि कुछ भी नहीं हुआ और ये केक भी अच्छा है, इसमें कुछ भी नहीं मिलाया हुआ और ना ही मैं आपके लिए बुरी हूँ। इस तरह की बातें करने के बाद मीरन उन्हें रिलैक्स कर लेती है और मीरन के घर पर उसकी ग्रैंडमा के पास आंट नॉइस का वेट कर रही होती है। जैसे मीरन आती है तो आंट नॉय कहने लगती है कि आज तो वीकेंड है, तुम कहाँ पर गई हुई थी, मैं कब से तुम्हारा वेट कर रही थी। अब मीरन भी उनके पास आकर बैठ जाती है। वहाँ पर आने के बाद मीरन को पता लगता है कि आंट नॉय तो उससे ब्राउनी की फरमाइश लेकर आई थी कि मुझे ब्राउनी चाहिए, वो भी बहुत ज्यादा, और मैंने ज्यादा का ऑर्डर करवाना है। पर मीरन आगे से कहते हैं कि आज तो संडे और आज हमारी शॉप बंद है। पर वो कहते हैं कि संडे हो या जो भी हो, अगर मैंने ब्राउनी खानी है तो खानी है, और वो भी मुझे लो शुगर वाली खानी है, और वैसे भी मुझे और किसी शॉप पर यकीन नहीं है, बस तुम लोगों पर और तुम लोगों ने मुझे बना कर देनी है, और टाइम भी बहुत कम देती इतना ज्यादा ब्राउनी के ऑर्डर पर, इसलिए मीरन तो मना करने वाली होती पर ग्रैंडमा उसकी फौरन से हाँ कर देती, इसलिए मीरन को भी हाँ करनी पड़ती है। वो ग्रैंडमा को कह रही होती है कि मुझे तो रात में सोने को भी नहीं मिलेगा अगर मैं इनकी ब्राउनी बनाती हूँ। तो ग्रैंडमा कहती है कि तो क्या हुआ, तुमने बनानी है तो इसका मतलब बनानी है। अब यहाँ पर मीरन को भी हाँ करनी पड़ती है। वहाँ से जैसी उठकर जाती है तो उसके जाने के बाद आंट नॉय पूछने लगती है कि ये कहाँ पर जॉब करी, मैंने सुना है कि इसको जॉब मिल गई है, कंपनी का नाम तो बताओ। ग्रैंडमा को नेम तो याद होता है पर बताते हुए वो भूल जाती है कि उसकी कंपनी का नेम क्या था। पर कहने लगती है कि ठीक से याद नहीं है, पूछ कर बता दूंगी। अब इसके बाद वो थोड़ी सी ब्राउनी पैक करवाने के बाद अपने साथ लेकर जा रही होती है, साथ में ये भी बता देती है कि ट्यूसडे तक मुझे कितनी ज्यादा ब्राउनीज चाहिए। यहाँ पर मीरन तो मना करती है पर ग्रैंडमा हाँ करती है। अब मीरन यहाँ पर चुप हो गई थी और वो मीरन को समझाने लगती है कि अगर तुम्हारा कोई कस्टमर तुमसे कोई चीज कहता है तो तुम्हें उसको पूरा करना होता है, ना कि उस पर मना करना होता है। तो मीरन भी उनकी बातें सुनने के बाद उन्हें हाँ बोल देती है और फिर वो अपना लेक्चर सुनाने के बाद वहाँ से जब चली जाती है तो मीरन को इतना गुस्सा आ रहा होता है कि ये क्या बात हुई। और हमें एविस दिखाई जाती है जो अपना खा पी रही होती है और पास में जो उसके कुलीग्स वगैरह होते हैं वो उसे देखकर कहने लगते हैं कि तुम कितना खाती हो। तो कहती है खाओ ना, क्योंकि मीटिंग में मुझे अपना सरदर्द करवाना होता है। और वैसे उसे याद आता है कि मीटिंग का तो टाइम ही हो गया, तो जल्दी से वहाँ से भाग जाती है मीटिंग के लिए। और मीटिंग में हमें चेनॉन और वी और उनके सेक्रेटरीज, यहाँ तक कि चेनॉन की मॉम दिखाई जाती हैं, जिनकी मीटिंग किसी और के साथ नहीं बल्कि वी के ग्रैंडपा के साथ हो रही होती है। वो इन्वेस्टर के बारे में पूछे होते हैं कि उसकी इन्फॉर्मेशन बताओ, पर यहाँ पर चेनॉन की मॉम बताती है कि इन्वेस्टर तो यहाँ से भाग गई है और वो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट भी नहीं करना चाहती, वो किसी और की वजह से नहीं बल्कि वी की सेक्रेटरी की वजह से। अब ये सुनकर तो ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि इतने इंपॉर्टेंट काम में तुम अपनी सेक्रेटरी को कैसे लेकर जा सकते हो और किसने परमिशन दी थी उसको लेकर जाने की। यहाँ पर वी बोल देता है कि मैं लेकर गया था और मुझे लगा कि अगर ये मेरी सेक्रेटरी बन सकती है तो मेरे काम भी कर सकती है, इसलिए मैं इसको अपने साथ ले गया, पर आइंदा से ऐसी कोई भी गलती नहीं होगी। ग्रैंडपा कहते हैं कि ये तो अच्छी बात है। अब उनकी बातों को सुनने के बाद चैनॉन की मॉम कहने लगती है कि आप चैनॉन के बारे में क्यों नहीं सोचते, चैनॉन भी तो अच्छा काम करता है, बहुत से इंपॉर्टेंट काम इसके हाथ में होते हैं, तो क्यों ना इसको भी इन्वेस्टर ढूंढने की परमिशन दी जाए ताकि ये भी कंपनी के लिए कुछ अच्छा कर पाए। और अगर जो भी इन दोनों में से पहले इन्वेस्टर ढूंढ कर ले आता है तो वही इन्वेस्टर इस कंपनी में काम करेगा और इस कंपनी में इन्वेस्ट भी करेगा। ये सुनकर ग्रैंडपा भी एग्री कर जाते हैं और पास में बैठे बाकी लोग भी एग्री करते हैं इस बात से, इसलिए ग्रैंडपा को ये बात माननी पड़ती है। तो ग्रैंडपा भी कहते हैं कि इन्वेस्टर जो भी लेकर आए पर अच्छा लेकर आए और मुझे इस चीज से जरा फर्क नहीं पड़ता और मैं चाहता हूँ कि इस बार भी कोई गलती ना हो। ये कहने के बाद ग्रैंडपा वहाँ से चले जाते हैं। अब ग्रैंडपा के जाने के बाद चेनॉन की मॉम चेनॉन से कहने लगती है कि मेरी नजर में एक इन्वेस्टर है, पर चेनॉन कहता है कि मॉम मैं अपना काम खुद करना चाहता हूँ। पर चेनॉन की मॉम तो वी को हमेशा नीचा दिखाना चाहती थी, इसलिए कह देती है कि वी की चाहे मॉम ने जो उसकी हेल्प करे, मैं तो हूँ ना तुम्हारे साथ, इसलिए मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ।
ये सुनने के बाद तभी को गुस्सा आ जाता है, वो वहाँ से उठकर चला जाता है। उसके पीछे पीछे मीरन भी जाने लगते तो मीरन की आईडी पर चनौन की मॉम उसका नेम निरंपन पढ़ लेती है और पूछने लगती है कि तुम्हारा ये नेम किसने रखा, तो वो आगे से चुप हो जाती है। ये सारी बातें चनौन भी सुन रहा होता है तो वो आगे से बात को बदलते हुए कहने लगती है कि ये नेम तो यूनिक नहीं है। तो चनौन कहता है कि मॉम आप उसको जाने देना, वो भी इन्वेस्टमेंट की इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने जा रही है। ये सुनने के बाद वो जाने देती है वहाँ से मीरन को और मीरन भी वहाँ से चली जाती है। मीरन के जाने के बाद वो चनौन से कहने लगती है कि इसका नेम सेम वी की मॉम जैसा कैसे हो सकता है, ये कोई इत्तेफाक तो नहीं है और मैंने इतने सालों से इस नेम के बारे में ढूंढने की ट्राई किया पर कोई भी मुझे उस टाइम पर इस नेम का पर्सन नहीं मिला। चनौन कहता है कि मॉम आप इन बातों को छोड़े ना, ये तो एक सेक्रेटरी है। उसकी मॉम कहती है कि इन्फॉर्मेशन रखना अच्छी बात होती है। ये कहने के बाद उसकी मॉम तो वहाँ से चली जाती है, पर उनके जाने के बाद चनौन को याद आता है कि जब उसने मीरन को यही सेम क्वेश्चन किया तो उसने यही कहा था कि मेरी मॉम की क्लोज फ्रेंड का नेम था, इसलिए मेरा नेम यही रख दिया मेरी मॉम ने। अब इस बात से उसे थोड़ा थोड़ा डाउट तो हो रहा होता है। वे दिखाया जाता है जो अपने ऑफिस में आकर बैठा हुआ था, ये देखकर जैसे वहाँ पर मीरन आती है तो उसे पूछने लगती है कि बॉस आप ठीक तो हैं? तो वह कहता है कि कोई ना कोई रास्ता मेरी आंट ढूंढ लेती है मुझे हर्ट करने का, हर बात में मेरी मॉम को ले आती है। पर मीरन कहने लगता है कि ये मेरी गलती है कि मैंने अपना काम ठीक से नहीं किया और मेरी वजह से आपको डांट पड़ी। तो वो कहता है कि ये तुम्हारी गलती नहीं है, अगर तुम कुछ भी ऐसा गलत ना करती तब भी मेरी आंट कोई और बहाना ढूंढ लेती मुझे इस तरह की बात सुनाने का। तो ये सारी बातें सुनने के बाद मीरन कहने लगती है कि क्यों ना आप अपने काम से ऑफ ले लें और हम कहीं पर चलते हैं ना। ये सुनने के बाद तो वो खुश हो जाता है, कहने लगता है कि दोबारा से पार्क में नहीं जाऊंगा बल्कि हम कहीं और जाएंगे। तो वो पूछते हैं कि हम कहाँ जाएंगे, तो वे कहता है कि हमें इन्वेस्टर की जरूरत है ना, तो हम इन्वेस्टर को ढूंढने के लिए जाएंगे क्योंकि मुझे एक इन्वेस्टर का पहले से पता है। अब मीरन भी उससे पूछने लगती है कि आप उसके बारे में कुछ बताएं तो हम उसको इस तरह कैसे ढूंढेंगे। तो वो बताता है कि मेरे पास उनको ढूंढने का सबसे बड़ा क्लू यही है कि उनका नाम नॉय है और वो नेचर को बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं, तो हमें बस नेचर की तरफ जाना होगा ताकि हम वहाँ पर जाने के बाद मिस्टर नॉय को ढूंढ सकें। तो मीरन कहती कि मैं इसके बारे में सर्च करके आती हूँ, पर वो उसको जाने नहीं देता बल्कि उसके हाथ से पकड़कर अपनी तरफ ले आता है और कहने लगता है कि हम दोनों साथ में जाएंगे ना, वो भी मेरी कार में। अब यहाँ पर तो मीरन उसे कुछ भी नहीं कहती हाथ पकड़ने पर, बल्कि उसकी बात को सुनकर उसके साथ जाने लगती है। इतने में वहाँ आगे से चनौन आ जाता है जो पहले तो वी को देखता है कि उसने मीरन का हाथ पकड़ा हुआ था। ये देखकर उसे गुस्सा तो आता है पर वी से पूछने लगता है कि तुम कहाँ पर जा रहे हो। तो वो बताता है कि मैं इन्वेस्टर को ढूंढने के लिए जा रहा हूँ क्योंकि मुझे अपनी इस प्लेस पर पीसफुल माहौल चाहिए और इस चीज के लिए मैं तुम्हारा फुल मुकाबला करूंगा। तो चनौन उसकी बात को सुनकर कहता है कि मुझे नहीं पता जो भी तुम करो पर मेरी हर टाइम नजर तुम पर होगी। और फिर उसे यही बात करता है कि तुम्हें इस बात का पता होना चाहिए कि एक बॉस और सेक्रेटरी का क्या रिलेशन होता है, इस तरह बॉस अपनी सेक्रेटरी का हाथ नहीं पकड़ सकता। ये बात सुनने के बाद भी ज्यादा रिएक्ट नहीं करता बल्कि कहता है कि तुम्हारी आवाज को सुनकर ऐसा लग रहा है कि तुम अपसेट हो गए हो। इसके आगे से चनौन कुछ कहता पर इससे पहले ही मीरन अपना हाथ भी से छुड़वा लेते। अभी भी कहने लगता है कि ठीक है मैं बात को समझ गया पर उसको मेरे हाथ अच्छे लगते होंगे ना। ये कहने के बाद चनौन की तरफ अपना हाथ करता कहने लगता है कि मैं अपना बेस्ट दूंगा। तो वह कहता है कि हाँ तुम देना, मुझे जरा फिक्र नहीं है। अब ऐसे वी मीरन के साथ दिखाया जाता है जो मीरन को एक जगह पर ले आया था। वहाँ पर मीरन आंस ढूंढने की ट्राई कर रही होती है कि किसी न किसी तरह और किसी क्लू का पता चल जाए और हम जल्दी से अंकल नॉय को ढूंढ ले, पर उसे किसी भी बात का वी से पता नहीं लग रहा होता है क्योंकि वी बताता है कि वो सोशल मीडिया से दूर रहते हैं और लोगों से भी कम मिलते हैं, जिन लोगों से मिलते हैं उनको भी ठीक से उनका फेस नहीं याद और वो हमें बताएं भी तो कैसे बताएं और ना ही उनकी किसी जगह या रहने का कुछ पता है। अगर पता है तो बस ये पता है कि उन्हें नेचर पसंद है, नेचर की तरफ जाना है पर खुद मिल जाएंगे। ये सारी बातें करते हुए वी जा रहा होता है, साथ ही साथ मीरन भी उसके जारी होती है और वी कहता है कि लक हमें गाइड करेगा कि हमें किस तरफ जाना चाहिए। इन्हीं बातों का भी कह रहा होता है तो वहाँ पर कुछ लोग भागते हुए जा रहे होते हैं जो कह रहे होते हैं कि गेम एंड होने वाली है, हमें जल्दी ही वहाँ पर पहुँचना होगा। ये सारी बातें वी भी सुन रहा होता है, कहने लगता है कि देखो हमें भी इनके पीछे जाना चाहिए कहकर उनके पीछे भाग जाता है। अमीरन को भी उसके पीछे भाग कर जाना पड़ता है। वहाँ पर पहुँचता है तो देखता है कि एक पर्सन कुछ लोगों के साथ चेस खेल रहा होता है, पर चेस तो वो खेल रहा था। वी नोट करता है कि उसके बाजू पर एक टैटू बना हुआ था। ये देखकर उसे पता लग जाता है कि ये कोई और नहीं बल्कि अंकल नॉय है, क्योंकि उनका नेम भी नॉय था। ये बात वो मीरन को भी बताता है। मीरन से पूछता है कि दिखने में कैसा है। अब मीरन उसके फेस के बारे में बता रही होती है और उसके बाद जैसे वो गेम जीत जाता है तो नेक्स्ट प्लेयर कोई और नहीं बल्कि वी आकर बैठता है। वी को देखते साथ ही वो कहने लगता है कि तुम्हें जो चाहिए मैं तुम्हें नहीं दे सकता, ये कहकर वहाँ से जाने लगता है। अब वी भी उन्हें रोककर बताने लगता है कि मैं यहाँ पर आपके साथ चेस खेलने के लिए नहीं आया, बल्कि यहाँ पर आपके साथ किसी और बारे में बात करने के लिए आया हूँ। पर वो तो उनकी बात समझने को तैयार ही नहीं हो रहे होते। वी उनसे काफी ज्यादा रिक्वेस्ट कर रहा होता है कि आपको मेरी बात माननी होगी, पर वो तो उनकी बातों को इग्नोर करने के बाद वहाँ से चले जाते हैं और कुछ लोगों के साथ किसी चीज की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, बिल्कुल साथ उनकी तरह करने की ट्राई कर रहे होते हैं। ये देखकर वी कहने लगता है कि मुझे समझ आ गया है कि अब मुझे क्या करना है, तो वो भी उनको ज्वाइन कर लेता है और बिल्कुल साथ साथ सेम उनकी तरह करने की ट्राई कर रहा होता है ताकि वो किसी न किसी तरह अंकल नॉय से बात कर ले। और हमें इधर तनाया दिखाई जाती है जिसको चनौन की कॉल आती है और चनौन उसे पूछते है कि क्या तुम बिजी हो, तो वो कहते है कि नहीं अभी मैं बिजी नहीं हूँ। तो वो भी उसे कहता है कि ठीक है मुझसे आकर मिलो। तो वो बता रही होती है कि मैं अपने डैड की न्यू कार को ड्राइव कर रही हूँ और मुझे उन्हें बताने के लिए भी जाना है कि ये कार कैसी है। पर वो कहता है कि जल्दी से जल्दी आओ मुझसे बात करो। तो ये चनौन की कॉल के बाद कार को वापस देने के लिए जाते और ये भी बताते हैं कि डैड को बता देना कि ये कार पहली वाली कार से काफी अच्छी है, अगर वो चाहे तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये बात कहने के बाद वो चनौन की तरफ आ जाती है और पूछने लगती है कि तुमने क्यों मुझे आज बुला लिया। तो वो बताता है कि मैं तुम्हें अपना इन्वेस्टर बनाना चाहता हूँ नेक्स्ट इनोवेशन में। तो वो कहते हैं कि तुम मुझे अपना इन्वेस्टर क्यों बनाना चाहते हो और मैं तुम्हारे काम में इन्वेस्ट क्यों करूँ, मेरे पास तो पहले ही बहुत पैसा है, मैं जितना खर्च करूँ उतना कम है, तो मुझे और कमाने की क्या जरूरत है। पर चनौन कहने लगता है कि तुम्हारे पास पैसा जरूर है और तुम हर चीज को बाय कर सकते हो, पर कभी भी वी के टाइम को बाय नहीं कर सकते। अगर तुम यहाँ पर इन्वेस्ट करती हो तो तुम्हें वी से मिलने का मौका मिलेगा और उससे बात करने का, और ये तुम्हारे लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा चांस है। क्या तुम इस चांस को ऐसे ही वेस्ट करना चाहती हो? ये सुनने के बाद तो तनाया कहने लगती है कि तुम्हारी बात तो मुझे अच्छी लगी, पर मुझे एक बात की समझ नहीं आई कि तुम कौन से वाले रियल हो। एक तो तुम वी के कजन हो और उसे बहुत ज्यादा प्यार करते हो, और दूसरे वी के कजन तो हो पर अपने काम को निकालते हो, जहाँ पर अपना काम नजर आए वहाँ पर वी के बारे में नहीं सोचते। तो चनौन कहता है कि जैसा कि तुम दूसरा मेरे बारे में समझती हो, बिल्कुल मैं वैसा हूँ, जहाँ पर मुझे अपना काम नजर आता है वहाँ पर सिर्फ मैं अपने बारे में सोचता हूँ और मुझे अब अपनी कंपनी बनानी है। और इधर वी दिखाया जाता है तो थक कर वापस आ जाता है। उसे देखकर मीरन उसे पूछने लगती है कि क्या हुआ। वी उसे अभी कुछ भी नहीं बताता, पर इतने वहाँ पर अंकल नॉय आ जाते हैं जो आकर कहने लगते हैं कि मुझे तुम लोग काफी अच्छे लगे, इसलिए मैं तुम लोगों के साथ डील करने के लिए तैयार हूँ। तुम लोगों की ऑफर कहाँ है जिस इंश्योरेंस को मैंने लेना है। ये सुनकर तो वी कहने लगता है कि हम कोई इंश्योरेंस नहीं करते, और अच्छे से मीरन भी बात को एक्सप्लेन कर रही होती है, पर वह कहने लगता है कि जो भी तुम लोग बात कह रहे हो वो भी बात और ये वाली बात सेम ही है, तो तुम लोग इंश्योरेंस के लिए तो आए हो और तुम लोग मुझे अच्छे लगे इसलिए मैं तैयार हो गया, वरना मैं किसी भी इंश्योरेंस वालों के साथ तैयार नहीं होता, वरना बहुत से लोग मुझे पूछने के लिए आए थे। अब यहाँ पर वी को समझ आ जाता है कि उसे कौन से वाला क्वेश्चन करना चाहिए, इसलिए वो पूछता है कि क्या आप नॉय नहीं, आपका निकनेम बिग नॉय नहीं है।
तो वो कहता है कि नहीं, मेरा ऐसा कोई नेम नहीं है, बल्कि मेरा नेम तो ये है। अब यहाँ पर इन्हें पता लग चुका था कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। जिस इंसान के पीछे वो लोग थे वो इंसान तो रियल है भी नहीं था। वी तो इसी सदमे में जाकर कार में बैठा होता है, जबकि मिरन हर जगह पर बिग नोई के बारे में पता करी होती है, पर कहीं पर भी उसे कुछ भी पता नहीं चल रहा होता। और वी जो सोचा होता उसके ग्रैंडपा ने एक दफा पार्टी में अंकल नोई के बारे में बताया था कि तुमने इसका फेस याद रखना है, ये बहुत ही अच्छे इन्वेस्टर हैं, बहुत से लोगों में इन्वेस्ट करते हैं और इनके जैसे इन्वेस्टर कहीं पर भी नहीं होगा। पर वी अपने ग्रैंडपा को कहने लगता है कि ग्रैंडपा आप भूल गए हैं कि मैं लोगों के फेस नहीं देख सकता तो किसी को कैसे याद रख सकता हूँ। ये कहने के बाद वी वहाँ से भाग जाता है। इतने में कार में आकर मीरन भी बैठ जाती जो बताने लगती है कि मुझे अपनी फ्रेंड से पता लगा है कि बिग नॉय सच में इस दुनिया में है और वो रियल पर्सन है, तो बस हमें पता करना है कि वो कौन है। पर वी कहने लगता है कि हमें कोई प्राइवेट इन्वेस्टर ही ढूंढना होगा क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम किसी को ढूंढ पाए। तो मीरन कहते हैं कि अब तो ये हमें करना ही होगा। तो वी कहता है कि मैं ऐसा करना नहीं चाहता क्योंकि मैं अपनी कंपनी किसी और के हाथों में नहीं दे सकता। और हमें चेनॉन दिखाया जाता है जिसने वीडियो कॉल तनाया को की हुई थी। उससे वीडियो कॉल पे बात तो कर रहा होता है, अपनी शर्ट को भी उसके सामने उतार देता है। ये देखकर तनाया कहने लगती है कि तुम ऐसा मेरे सामने कैसे कर सकते हो, आखिर मैं एक लड़की हूँ। तो वह कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई भी फीलिंग्स नहीं है, तो मैं तुम्हारे सामने कुछ भी कर सकता हूँ, तो तुम्हें इस चीज से फर्क नहीं पड़ना चाहिए। वैसे भी मैं अपना फेस वॉश करने वाला था। तो तनाया कहती है कि जल्दी से मेरे पास इन्वेस्टर वाली फाइल ले आना, इससे पहले मेरा इरादा बदल जाए। तो चेनॉन कहता है कि हाँ मैं ले आऊंगा, क्योंकि तनाया मान चुकी थी उसकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए। चेनॉन की मॉम दिखाई जाती जिन्हें पता लगता है कि अभी तक वी की मॉम का कुछ भी पता नहीं चला और पिछले दो सालों से तो बिल्कुल भी कुछ पता नहीं है कि वो अब कहाँ पर है, क्या कर रही है। ये सुनकर वह कहने लगती कि मुझे अभी के अभी उनके बारे में पता करवाना है कि वो कहाँ पर है, क्योंकि जब मैं इस नाम की लड़की को ढूंढ रही थी तब तो मुझे कोई लड़की नहीं मिली, अब ये लड़की कहाँ से आ गई, इसके बैकग्राउंड के बारे में अच्छे से पता करो। और हमें मीरन दिखाई जाती है जो ब्राउनी बनाकर आंट नोई को देने के लिए आती है, पर आंट नोई तो तैयार वगैरह होकर कहीं जाने वाली होती है। उसकी ब्राउनी को देखकर कहने लगती है कि तुम देने के लिए आ गई, मुझे तो लगा था कि तुम आओगी नहीं क्योंकि मैंने तुम्हें पहले का टाइम दिया था। अब आगे से मीरन सॉरी करने लगती है कि मैं लेट हो गई, पर वो भी मीरन के पैसे उसको दे देती है और इतने में उनकी कार आ जाती है जो आंट नोई को लेने के लिए आई थी। आंट नोई कार में बैठे तो लगते है पर बताने लगते हैं कि ये ब्राउनी शुगर फ्री है और मैंने ये हेल्थ केयर सेंटर पे भेजने के लिए बनवाई है, तो ध्यान रहे कि हर कोई इसे खा ले। ये कहने के बाद कार में बैठ जाती है। अब उसकी बातें और उनके नेम को सुनने के बाद मीरन सोची होती है कि ये नेम उसने कहाँ पर सुना है, क्योंकि सभी उसको बिग नोई कह रहे होते हैं। और फिर कार में बैठकर वो कहने लगती है कि तुम किस तरह का बिहेव कर रही हो, जल्दी से ब्राउनी दो, और ब्राउनी पकड़ कर भी कार में रख लेती है। अब जैसे ही वो वहाँ से जाने लगती है तो मीरन को याद आ जाता है कि ये नेम किसका था। जल्दी से कार के पीछे भागने लगती है और उन्हें रोक रही होती है कि मुझे आपसे बात करनी है आंट नॉय। ये सुनते ही वो अपनी कार रोक लेती इसके पीछे भागने की वजह से। और वैसे हमें दिखाया जाता है कि वी के ग्रैंडपा किसी और से बात नहीं कर रहे होते बल्कि आंट नॉय से ही उस टाइम पर बात कर रहे थे और इसी से वी को मिलवाना चाहते थे, पर वी को तो लगता है कि वो किसी आदमी की बात करने पर ये तो एक औरत थी। अब मीरन जब अपनी बात बताती कि मेरे बॉस को आपकी इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, ये सुनने के बाद वो कहने लगते हैं कि तुम मेरा टाइम को वेस्ट कर रही हो। ये कहकर वहाँ से जाने लगते हैं, पर मीरन भी उनके पीछे भाग भाग कर बता रही होती है कि हमने कौन सी वाली एप्लीकेशन बनाई है जो हेल्थ और किन किन चीजों को मुहैया करके बताती है। ये सुनने के बाद वो अपनी कार को रोक लेते हैं और उसे कहने लगते हैं कि तुम अपने बॉस से कहना कि मुझसे दो दिन बाद मिलने के लिए आए। ये सुनने के बाद तो मीरन खुश हो जाती है और वो भी वहाँ से चली जाती है। अब मीरन भी आकर वी को सारी बात बताती है। वी भी खुश हो रहा होता है कि तुमने रियल वाली नोई को ढूंढ लिया और पूछता है कि उन्होंने मिलने के लिए कब बुलाया, तो वो बताती है कि दो दिन बाद। तो वह कहता है कि इसका मतलब तुम यहीं पर सोगी। तो वह कहती है कि क्या मतलब? मीरन तो कुछ और ही समझ रही होती है, पर वी कहता है कि तुम जैसे समझ ऐसा कुछ भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर तुमने बहुत ही ज्यादा काम करना है तो तुम्हें यहीं पर सोना पड़ेगा। मैंने तो बस यही बात बोली, हमें अपने प्लान को बहुत अच्छा बनाना चाहिए ताकि वो हमारे प्लान को देखते साथ ही हमारे काम को एक्सेप्ट कर ले। और तुम्हें याद नहीं कि तुम हॉट चॉकलेट कॉफी मुझे बना कर देती हो, जाकर वो बनाओ ना। ये सुनते साथ ही मीरन भागकर कॉफी बनाने के लिए तो चले जाते, पर कॉफी बनाते हुए काफी खुश हो रही होती कि मुझे बिग नोई मिल चुकी है, अब तो मुझे वी से डांट नहीं पड़ेगी काम बिगाड़ने की वजह से। ये सारी बातें उसकी आकर चेनॉन भी सुन रहा होता है। चेनॉन सोचने लगता है कि क्या वो सच में दुनिया में एग्जिस्ट करती भी थी। हमें चेनॉन की मॉम दिखाई जाती जिन्हें और भी इन्फॉर्मेशन वगैरह मिली होती है और पता लगता है कि वो तो मिसिंग है, वो तो मिल ही नहीं रही। ये सुनकर वो कहने लगते हैं कि वो मिसिंग नहीं है बल्कि इस दुनिया में है और मुझे उससे क्यों ना फर्क पड़े, वो वी की मॉम है और मैं नहीं चाहती कि वी की कोई भी साइड ले और कोई भी उसको सपोर्ट करने के लिए आए। वी जो मीरन के साथ बैठकर उसको काम समझा रहा होता है कि तुमने इस तरह नहीं करना, इस तरह करना, पर मीरन तो काम समझने की बजाय बस वी को ही देखी जा रही होती है कि ये कितना हैंडसम लगता है जब इतना सीरियस फेस बनाकर काम समझा रहा होता है, कितना ज्यादा कूल लगता है और बहुत ज्यादा काइंड भी लगता है। और ये हमेशा बात करने से पहले अपने सामने एक दीवार बनाकर रखता है जिसकी वजह से कोई भी वी की ये वाली साइड देख ही नहीं पाता। अभी इसी तरह की बातें वी के बारे में सोच ही रही होती तो वी इसकी तरफ देखकर पूछने लगता है कि क्या तुम मेरी बात सुन भी रही हो या नहीं। तो कहती है कि हाँ मैंने सुनी है। तो वी पूछता है कि मैंने क्या बताया, तो वो जो भी बात करती है वो तो वी ने बताई भी नहीं होती। अभी उसके क्लोज जाकर कहने लगता है कि मैंने इस तरह की कोई भी बात नहीं की। अब इतना ज्यादा वी को क्लोज देखकर वो कहने लगती है कि हाँ हाँ मैंने सुन लिया है, पर वी तो उससे दूर हो ही नहीं रहा था। ये देखकर मीरन सोचने लगती है कि अगर ये और भी मेरे ज्यादा क्लोज आया तो मैं वैसे यहाँ पर बेहोश हो जाऊंगी। पर वी तो इसके क्लोज में आकर इसके फेस को देखने की ट्राई कर रहा होता है, पर उसे तो फेस नजर ही नहीं आते होते, इसी वजह से उसको ये बात रियलाइज ही नहीं होती कि वो कितना क्लोज चला गया है। और मीरन भी कहने लगती है कि आप बहुत ही ज्यादा क्लोज आ गए हो मेरे। तो वो कहता है कि अगर आ गया हूँ तो क्या हुआ, मैं तुम्हें बुरा लग रहा हूँ। तो वो कहती है कि नहीं नहीं आप मुझे बुरे नहीं लग रहे, बल्कि मैं आपको देखकर ब्लश कर रही हूँ। ये सुनकर तो वी के फेस पे स्माइल आ जाती है और कहने लगता है कि ब्लश कर रही हो, पर मैं ये बात कैसे मान लूँ कि तुम मुझसे ब्लश कर रही हो या मुझे क्लोज में देखकर तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा था। तो वो कहती है कि आपको मेरे फेस से नजर नहीं आ रहा कि मैं ब्लश कर रही हूँ। ये सुनने के बाद भी उसके क्लोज जाने लगता है और मीरन उससे पीछे हटने लगता है, पर वी कहता है कि यहीं पर रुक जाओ और उसके फेस को हाथ लगाने लगता है, जिसकी वजह से मीरन और भी ज्यादा ब्लश करने लगते हैं। तो वी को भी फील हो जाता है कि उसके चिक्स कितने गर्म हो गए हैं। तो कहने लगता है कि अरे तुम तो सच बोल रही हो, तुम्हारी चिक्स तो सच में काफी गर्म हो गए। तो वो कहती है कि मैं झूठ क्यों बोलूंगी, वहां से उठकर जाने लगते हैं। तो वी दोबारा से रोक लेता, पूछने लगता है कि तुम कहाँ पर जा रही। तो वो कहती है कि मैं पानी पीने के लिए जा रही हूँ। पर वी उसको ग्लास दिखाते हुए कहने लगता है कि तुम्हारा पानी तो अभी भी यहाँ पर पड़ा हुआ है। पर मीरन कहने लगती है कि वो असल में मैं कुछ फ्रेश खाने या पीने जा रही हूँ। ये कहकर वहाँ से भाग जाती है, पर वी तो उसे रोक रहा होता है। जूस देने लगते तो वो तो उससे पहले वहाँ से भाग जाते है और वी को खुद ही वो जूस पीना पड़ता है। सोचा होता है कि क्या ये फ्रेश नहीं था। और वैसे हमें नेक्स्ट सीन में चेनॉन दिखाया जाता है जिसने अपनी मॉम को बिग नॉय के बारे में बता दिया तो उसकी मॉम तो सुनकर कहने लगती है कि इस नेम का कोई भी पर्सन यहाँ पर नहीं है और न ही मुझे लगता है कि कोई एग्जिस्ट करता होगा। पर चेनॉन बताने लगता है कि वी तो उनसे मिलना चाहता है और साथ ही साथ अपने प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट भी करवाना चाहता है, कहीं वो जीत ना जाए। पर उसकी मॉम कहती है कि तुम बिग नॉय से डर रहे हो जिसका तो ना किसी को पता है ना कुछ और ना ही कोई उसकी हिस्ट्री है इन्वेस्ट करने की, पता नहीं उसने कितने सालों से इन्वेस्ट भी नहीं किया, ना ही उसकी कोई इंटरव्यू हिस्ट्री है, तो वो उसको कैसे ढूंढ सकता है अगर वो दुनिया में एग्जिस्ट भी करता है। मैं तुम्हें बता रही हूँ उससे तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो तुम्हारे सामने कुछ भी नहीं कर पाएगा और तनाया तुम्हारे लिए बेस्ट ऑप्शन है और तुमने उसी पर रहना है, जिसके बाद तुम्हें कंपनी मिल जाएगी और वी उस कंपनी से बाहर होगा। पर वो बताता है कि ग्रैंडपा ने तो एक दफा पार्टी में उनका नेम लिया था, वो भी वी के सामने, तो मुझे लगता है कि वी को पता होगा। पर उसकी मॉम कहती है कि तुम्हारे ग्रैंडपा भी उसके साथ मजाक ही कर रहे होंगे और देखना अगर वी बिग नॉय को ले भी आता है तो तुम्हारे ग्रैंडपा हमें साथ में हंसने का मौका मिलेगा क्योंकि ऐसा कोई पर्सन है ही नहीं। अब चेनॉन अपनी मॉम की बातों में आकर बिलीव कर लेता है उन पर और उसकी मॉम कहती है कि बस तुमने अपने प्लान और प्रेजेंटेशन पर फोकस रखना और किसी चीज पर फोकस करने की जरूरत नहीं है। पर चेनॉन तो रूम में आने के बाद फिर भी बिग नॉय पर सर्च वगैरह कर रहा होता है, पर फिर भी उसे इस नाम का कोई भी पर्सन नहीं मिलता। ये देखने के बाद सोचने लगता है कि मॉम ने जैसा कहा है कि ग्रैंडपा ने भी उसके साथ इस तरह का झूठ ही बोला होगा तो ऐसा ही होगा। और फिर अपने फ्रेंड को कॉल करता है, उससे बिग नॉय के बारे में पूछता है पर उसे भी कुछ भी पता नहीं होता। और फ्रेंड के सामने बैठा उसका फ्रेंड उसे पूछा होता है कि क्या हुआ, तुम्हें चेनॉन ने कॉल क्यों की, तो वो बताता है कि वो बिग नॉय पर्सन के नाम को कुछ ढूंढ रहा है और मुझे तो उस पर्सन का नाम भी नहीं पता और वो कौन है ये भी नहीं पता। पर वो कह रहा था कि वो फेमस इन्वेस्टर है पर मैंने तो उसके बारे में कभी भी नहीं सुना। तो उसका फ्रेंड कहता है कि तुम हमेशा उसकी बात क्यों सुनते रहते हो, तो वो बताता है कि अगर मैं इसकी बात मान लेता हूँ और इसके साथ साथ चलता हूँ तो तुम्हें पता है कि कंपनी का अगला सीईओ यही बनने वाला है। ये सुनकर वो कहने लगता है कि वी का क्या होगा, तो वो बताता है कि वी का कुछ भी नहीं होगा, वो तो बिल्कुल बच्चा है और देखना वो कुछ भी नहीं कर पाएगा और ना ही कोई अच्छा इन्वेस्टर ढूंढ पाएगा क्योंकि अभी तक तो वो बिग नॉय जैसा मजाक कर रहा है। और इधर हमें वी और मिरन दिखाए जाते हैं जो दोनों साथ में बैठकर एप्लीकेशन पर काम कर रहे होते हैं, उसके बारे में हर चीज डिटेल में सब कुछ लिख रहे होते हैं। और वहीं पर काम करते करते मिरन जब सो भी जाती है तो वी उसको देखकर उसके पास आकर बैठ जाता है, उसके फेस को देखने लगता है और फिर उसके फेस को हाथ लगाकर फिर कर रहा होता है कि इसकी आंखें कैसी होंगी, फेस कैसा होगा। और फिर उसके फेस को देखते हुए कहने लगता है कि अगर मैं देख पाता होता तो मैं तुम्हें सिर्फ स्माइल करते हुए देखना चाहता हूँ। ये बात कहने के बाद वहाँ से उठकर साइड में जाकर दूसरी तरफ फेस करके खड़ा हो जाता और मिरन ने भी उसकी सारी बात सुन ली थी और फिर सोच रही होती है कि मैं तो ज्यादा स्माइल भी नहीं करती और ये मेरी स्माइल क्यों देखना चाहते हैं, क्योंकि मिरन को तो उसकी फेस ब्लाइंडनेस का पता ही नहीं होता। अब नेक्स्ट डे आ जाता है जहाँ पर मिरन वी के आने का वेट कर रही होती है, पर वहीं पर चेनॉन भी आ जाता है और उसे देखकर मिरन बात तो नहीं करना चाहती, उसे पता होता है कि मैं कोई ना कोई बात कर दूंगी यहाँ पर। पर चेनॉन उसे पूछ लेता है कि तुम कहाँ पर जा रही हो, तो वो बताने वाली होती है कि मैं बिग नॉय से मिलने के लिए जा रही हूँ, पर यहाँ पर रुक जाती है और उसे अभी कुछ भी नहीं बताती। और चेनॉन उसे कहने लगता है कि तुम यहाँ पर वी का वेट कर रही हो, पर वी तो अभी तक घर से भी नहीं निकला। यह सुनकर तो उसे गुस्सा आ जाता, कहने लगती है कि आज तो उसे पता है कि कितना इंपॉर्टेंट डे है और हम बिग नॉय से मिलने के लिए जा रहे हैं। अब ये बात कहने के बाद उसे एहसास हो रहा होता है कि उसने गलत बोल दिया, उसे यहाँ पर ये बात नहीं करनी चाहिए थी। अब चेनॉन ने तो जो निकलवाना तो उसके मुंह से निकलवा लिया और फिर उसकी फाइल्स को भी पकड़ लेता है जो पहले तो मीरन नहीं दे रही होती और उसे कहता है कि मैंने तो मजाक किया था, वो तो घर से निकल आया है। ये सुनने के बाद मीरन से लगती है कहने लगती है कि अच्छा ऐसी बात है, चले फिर ये फाइल्स मुझे दे दे। उसे फाइल्स पकड़ी होती है, पीछे से आकर भी, भी देख लेता है और उसे तो मीरन पर काफी गुस्सा आ रहा होता है कि वो चैनोन से इतनी हंस हंस कर बातें क्यों कर रही है, इसीलिए गुस्से से उसके पास आता कहने लगता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तो वो बताती है कि मैं यहाँ पर आपका वेट कर रही थी। तो वे उसे कहने लगता है कि अभी जाकर कार में बैठो। ये कहकर उसको तो वहाँ से भेज देता है। उसके जाने के बाद चैनोन से बात करने लगता है, कहने लगता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं यहाँ पर क्या खेलने कूदने आता हूँ इतने कंपनी के क्रिटिकल टाइम में, और वैसे भी मेरे पास टाइम नहीं है तुमसे बात करने का, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ। ये कहकर जैसे वो वहाँ से जाने लगता है तो चैनोन पीछे से कहने लगता है कि तुम्हारा मतलब ये है कि बिग नोई के पास टाइम नहीं है। ये सुनते साथ ही वे वहीं पर रुक जाता और वापिस से आकर उसे कहने लगता है कि तुमने क्या मीरन से सारी बात निकलवा ली? तो वह कहता है कि नहीं, मैंने कोई भी बात नहीं निकलवाई, मैं तो बस छोटी सी बात की थी और उसे सब कुछ खुद ही बता दिया। तो वे कहने लगता है कि तुम मेरी सेक्रेटरी से दूर क्यों नहीं रहते, मैं क्या तुम्हारी Ewes के पास आता हूँ, क्या मैं उससे पूछता है कि तुम कहाँ पर जा रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे, इसलिए मेरी मीरन को भी अकेले छोड़ दो। तो वह कहने लगता है कि तुम्हें क्या अपना डाटा लीक होने की फिक्र हो रही है या मीरन की? तो आगे से वी भी बोल देता है कि दोनों की। ये कहने के बाद वहाँ से जाने लगता है। अब मीरन जो कार में डर कर बैठी होती है और वी के आने का वेट कर रही होती है कि वहाँ पर पता नहीं क्या चल रहा होगा। जैसे ही वी आता है तो उसे सारी बात एक्सप्लेन करने लगती है कि वहाँ पर क्या हुआ था। तो वी कहता है कि मुझे फर्क नहीं पड़ता कि तुमने उसे क्या बात की, पर काम की बात आए तो तुमने उसे कोई भी काम की बात नहीं बतानी, ये मैं तुम्हें अलाउ नहीं करता, बाकी मुझे फर्क नहीं पड़ता किसी भी चीज से। पर मीरन हर चीज क्लियर करना चाह रही होती है, पर वी तो उसकी बात सुनने को भी तैयार नहीं होता और बस पूछता है कि लोकेशन बताओ, हमने वहाँ पर बिग नॉय से मिलने के लिए जाना, मैं जरा भी लेट नहीं होना चाहता। ये कहकर कार ड्राइव करने को बोल देता है। अब मीरन फिर से उससे बात करने की ट्राई कर रही होती है, पर वी कहता है कि मैंने तुम्हें पहले भी बोला है ना कि मुझे तुम्हारी बातों से और उसकी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम मेरे कजन के साथ क्या बातें कर रही हो। अब मीरन भी ये बात सुनने के बाद चुप हो जाती है और फिर वहाँ उस जगह पर पहुंच जाते जहाँ पर बिग नॉय ने इनसे मिलना था। जल्दी से जाकर मीरन बिग नॉय को बुलाती, इस बार आंट नॉय नहीं कहती, यहाँ तक कि उनके लिए घर से चीज भी बनाकर लेकर आई थी। तो वह कहने लगती कि क्या तुम मेरे लिए ब्राउनी लेकर आई हो और मुझे ये एक लालच देना चाहती। तो वो कहती कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मैंने तो एक न्यू रेसिपी ट्राई की थी, मैंने सोचा कि आपको भी टेस्ट करवानी चाहिए, इसीलिए बस मैं बनाकर आपके लिए ले आई। ये बातें सारी सुनने के बाद वो कहने लगती है कि मेरा आगे तुम लोगों ने टाइम वेस्ट कर दिया, अब आगे बोलो क्या बात करने के लिए आए हो। अभी उन्हें बताने लगता है कि हमने डिसेबल लोगों के लिए एप्लीकेशन बनाई है। अभी भी आगे का कुछ बताता उससे पहले वो कहने लगते हैं कि तुमने एप्लीकेशन तो बना ली, पर तुम्हें क्या लगता है कि मैं अगर इन्वेस्ट करती हूँ तो उनको क्या कोई फायदा होगा। अब वो तो यहीं पर चुप हो जाते और आगे कुछ भी नहीं बोल पा रहे होते, क्योंकि वी को समझ ही नहीं आ रहा होता कि वो आगे क्या बोले। तो बिग नॉय भी कह देती है कि मैं इस बात में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ। ये कहकर मीरन के हाथ से वो ब्राउनी भी पकड़ कर लेकर जाने लगते हैं, पर मीरन भी उन्हें कहाँ जाने देने वाली थी। वो उन्हें रोकने के बाद उनके हाथ से दोबारा से अपनी ब्राउनी पकड़ लेती है और कहने लगती है कि आपने बोला था कि आप हमें टाइम देंगे और हमारी बात को भी सुनेंगे, आप किसी को भी इस तरह कैसे मुंह पर मना कर सकते जब आपने किसी की बात ही न सुनी हो। अब वो बात सुनने के लिए तैयार हो जाते हैं और वी को भी कहा जाता है कि बोलो, पर वी को समझ नहीं आ रहा होता कि मैं अभी बोलूं या ना बोलूं, क्योंकि उसे बिग नॉय के एक्सप्रेशन का पता नहीं लग रहा था, इसलिए वो कुछ बोल ही नहीं पाता। और जैसे ही बिग नॉय कहती कि बोलो मैं तुम्हारे बोलने का वेट कर रही हूँ, तो वो बताने लगता है कि लोग किस तरह इस ऐप का यूज कर सकते हैं। तो वो सुनने के बाद कहते हैं कि जो डिसेबल लोग होंगे तुम्हें क्या लगता है कि उनके पास इस तरह के स्मार्टफोन होंगे तुम्हारी ऐप का यूज करने के लिए। पर वी बताने लगता है कि मैं किसी को जानता हूँ जिसकी वजह से मैंने ये ऐप बनाई। तो कहते हैं कि तुम कितना जानते हो मुझे भी बताओ, तुम तो इतने यंग हो, तुम्हें तो किसी के एक्सप्रेशन और चीजों का भी पता नहीं होगा कि उसको ऐप में क्या चीज चाहिए, तो मैं इसमें कभी भी इन्वेस्ट नहीं करूंगी। ये बात कहने के बाद वहाँ से जाने लगते हैं। मीरन के हाथ से भी वो अपनी ब्राउनी लेकर जाने लगती है, पर मीरन उन्हें रोकने लगती है कि प्लीज हमें इस तरह छोड़कर नहीं जाए। अब वी भी उन्हें बता देता है कि डिसेबल मैं खुद हूँ। ये सुनकर तो बिगनोई भी रुक जाती है और बीरन भी वहीं पर बिल्कुल चुप हो जाती कि क्या मतलब। ये जो अपने बारे में उन्हें बता देता है कि मैं फेस ब्लाइंडनेस हूँ, मैं सिर्फ लोगों के कपड़े और उनके हुलियों को देखकर पहचान सकता हूँ कि ये कौन है, वरना मुझे नहीं पता कि उसका फेस कैसा दिखता होगा। मैं भी लोगों को देखना चाहता हूँ कि वो लोग कैसे नजर आते हैं और किस तरह मुझे देख रहे हैं और क्या सोच रहे हैं मेरे बारे में, कि वो मुझ पर गुस्सा है कि उन्हें मुझ पर तरस आ रहा है। ये बात सुनते साथ ही मीरन तो बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाते हैं और बिग नॉय भी उसकी बात गौर से सुन रही होती है और मीरन से पूछने लगती है कि क्या तुम्हें इस बात का पता था, जिस पर भी बताता कि मेरी फैमिली के अलावा किसी को भी इस बात का नहीं पता और मेरी ये कंडीशन तब हुई जब मैं दस साल का था और मेरी माँ मुझे छोड़कर चली गई। उसके बाद मुझे लोगों के फेस नजर आना बंद हो गए। मीरन तो उसकी बातें सुन सुनकर रोने लगती है और भी बता रहा होता है कि मैंने एप्लीकेशन को इसलिए बनाया था कि मैं भी लोगों की तरह इस चीज को यूज कर पाऊँ और जो लोग मेरे जैसे हैं वो भी इस चीज को यूज कर पाए, चाहे उन्हें किसी भी तरह की डिसेबिलिटी हो। और मैं इसी उम्मीद में हूँ कि कभी ना कभी तो ये एप्लीकेशन बन ही जाएगी ना। उसकी बातों को सुनने के बाद तो मीरन भी रोने लगती है। उसे रोता देखकर आंट नोई पूछने लगती है कि तुम क्यों रो रही हो, तो वो जल्दी से अपने फेस को दूसरी तरफ कर लेती है और अपने आंसू को साफ कर रही होती है। तो वी भी उसके पास आकर उसे पूछने लगता है कि तुम रो रही हो क्या, और उसके फेस को हाथ लगाकर देखने लगता है कि क्या ये सच में रो रही है। तो रोने की वजह से उसके चिक्स काफी ज्यादा ठंडे हो जाते हैं। तो वे कहने लगता है कि तुम्हारे ठंडे चिक्स मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते और तुम ना रोया करो। तो आगे से मीरन कहने लगती है कि नहीं नहीं मैं रो नहीं रही, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। पर फिर और भी ज्यादा रोने लगती है तो वे उससे पूछ ही लेता है कि तुम किस वजह से रो रही हो, तो वो बताती है कि मुझे पता लग गया है कि जब कोई भी आपकी तरफ आता था तो मुझे आपको क्यों बताना पड़ता था और आप क्यों नहीं बता पाते थे कि मैं किस तरह का फील कर रही हूँ। और कहने लगते हैं कि हम कोई ना कोई तरीका ढूंढ लेंगे कि हमने इस एप्लीकेशन को कैसे बनाना, मैं हमेशा आपका साथ दूंगी। और वैसे नेक्स्ट में दिखाया जाता है कि आंट नोई उसका काम देखने के लिए तैयार हो गई थी और कहने लगती है कि अगर मुझे तुम लोगों की एप्लीकेशन अच्छी लगी तो मैं इसको एक्सेप्ट कर लूंगी, वरना मैं इसको बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करूंगी और ना ही मुझे कोई इन्वेस्ट करने की जरूरत है। ये सब कहने के बाद वो वहाँ से चली जाती है कि मैं तुम लोगों से खुद ही कॉन्टेक्ट करूंगी। उनके जाने के बाद भी पूछने लगता है कि उनके एक्सप्रेशन कैसे थे, तो मीरन बता देती है कि उनके एक्सप्रेशन ऐसे थे जैसे वो आप पर तरस खा रही है। ये सुनकर भी कहने लगता है कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि जब लोग मुझ पर तरस खाएं और तुम्हें भी क्या मेरी बात समझ में आ गई है कि तुमने भी मुझ पर तरस नहीं खाना। तो मीरन कहने लगती है कि मैं इस वजह से नहीं रो रही थी कि मुझे आप पर तरस आ रहा था, मैं तो बल्कि इस वजह से रो रही थी क्योंकि मुझे ऐसा फील हो रहा था कि पता नहीं आप कितनी चीजों से गुजरे होगे, आपको कितना कॉल बिहेव करना पड़ता है लोगों के सामने अपनी डिजीज को छुपाने के लिए ताकि लोगों को आपकी वीकनेस का ना पता चल जाए। और फिर अपने एक्सप्रेशन के बारे में बताने लगते हैं कि मैं आपकी तरफ अभी स्माइल कर रही हूँ ताकि मैं आपका पूरा पूरा साथ दे पाऊँ। अब वे उसकी ये बात सुनकर उसके फेस की तरफ देखने लगता है तो ये भी साथ में स्माइल करने लगता है। और फिर कहने लगता है कि अब इतनी इतनी बात पर रोया ना करो। ये कहने के बाद वहाँ से चला जाता है। पर उसके जाने के बाद ये सोचने लगती है कि मैं ट्राई करूंगी, क्योंकि उसे तो अब ये पता चला था कि उसकी माम के छोड़ने के बाद ही उसके साथ ये हुआ और इसी वजह से उसे बुरा लग रहा था। वी जो कार ड्राइव करके साथ में जा रहा होता है, मीरन भी उसके साथ तो बैठ कर जा रही होती है, बस अपने मोबाइल पर लगी होती है। देखकर भी पूछने लगता है कि तुम अपने मोबाइल पर क्या कर रही हो, तो वो बताती है कि मैं आपके लिए कुछ ना कुछ ढूंढ रही हूँ ताकि मैं आपकी हेल्प कर पाऊँ। तो वो पूछता है कि तुम क्या ढूंढ रही हो, तो मीरन उसको कुछ भी नहीं बताते और कहने लगती है कि जब मुझे मिल जाएगा तब आपको मैं बता दूंगी। और फिर जब उसकी तरफ देखकर स्माइल कर रही होती है तो अपने एक्सप्रेशन के बारे में भी उसे बताती है कि मैं आपकी तरफ देखकर स्माइल कर रही हूँ क्योंकि मुझे पता लग गया है कि मैंने आपकी हेल्प कैसे करनी है। ये बात सुनने के बाद वी भी उसे देखने लगता है। फिर जब स्माइल करने लगता है तो मीरन उसकी स्माइल को देखकर कहने लगता है कि तुम स्माइल करते हुए काफी प्यारे लगते हो। ये सुनकर वो उससे पूछने लगता है कि तुमने क्या कहा। मीरन कहने लगती है कि मुझे भूख लगी, हम कब तक पहुंचेंगे। पर वी तो बात को बदलने नहीं दे रहा होता, पूछने लगता है कि क्या तुमने मुझे प्यारा कहा। पर मीरन तो इस बात को मान ही नहीं रही होती। तो वी भी उसके फेस पर हाथ रख देता है जिसकी वजह से वो ब्लश करने लगते हैं, उसकी चिक्स गर्म हो जाती है। तो कहने लगता है कि मुझे अच्छा लगता है जब तुम इस तरह ब्लश करती हो। अब ये बात सुनकर वो स्माइल करने लगते हैं तो वो कहता है कि तुम अब स्माइल कर रही हो ना क्योंकि तुम्हारे चिक्स मूव कर रहे हैं, चलो दोबारा से स्माइल करो ना। पर अब की बार मीरन स्माइल नहीं कर रही होती बल्कि उसके हाथ को हटा देती है कि वी ड्राइविंग पर फोकस करो ना। और वी से तो अमीरन काफी ज्यादा शाई फील करने लगते हैं। अमीरन का घर आ गया था और घर के लिए उतरने तो लगते हैं पर जाते हुए कहने लगते हैं कि थैंक्स आपने मुझे घर तक छोड़ा, मैं आपकी तरफ अब स्माइल कर रही हूँ काफी खुश होकर। ये सुनते साथ ही वी भी स्माइल करने लगता। फिर आठ नौ की बात करने लगते हैं कि अब हमने उनके कॉन्टेक्ट का वेट करना है, अगर वो तीन दिन में कॉन्टेक्ट कर देते हैं तो ठीक है, अगर वो नहीं करती तो आपने इसके बारे में कुछ और सोचा है। तो वो कहने लगता है कि मैंने इसके बारे में कुछ भी नहीं सोचा क्योंकि अगर उन्होंने मेरी इस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लिया तो इसका मतलब मेरी एप्लीकेशन बिल्कुल ठीक है, अगर उन्होंने ना किया तो मेरी एप्लीकेशन में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है जिसकी वजह से उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। तो मुझे अपनी एप्लीकेशन को इम्प्रूव करना होगा और मुझे अपनी एप्लीकेशन पर यकीन है कि वो एक्सेप्ट कर लेंगी। ये बात सुनने के बाद मीरन जाने तो लगती है पर कहते हैं कि जब मुझे आपके लिए कोई ना कोई टूल मिल जाएगा कल के दिन तब आप और भी ज्यादा स्माइल करने लगोगे। ये कहकर वो वहाँ चली जाती है। अब मीरन घर पर तो आ गई थी पर खाना खाते हुए भी अभी भी स्माइल करी होती है। उसकी माँ उसको स्माइल करते देखकर कहने लगती है कि लगता है मीरन को अभी भी घर पर जल्दी आने की आदत नहीं हुई क्योंकि घर पर आने के बाद भी तुम खाना नहीं खा रही बल्कि पिछले आधे घंटे से बस हाथ में चम्मच को पकड़ के बैठी हुई हो। अब ये बात सुनने के बाद मीरन को होश आती है और उसकी माँ कहने लगती है कि मीरन की आंखों को देखकर लग रहा है कि या तो ये डेट करने लगी या इसको कोई पसंद आ गया है, कोई ना कोई तो ऐसी बात जरूर है। ये बात सुनकर मीरन कहने लगती है कि मॉम आपकी बातों को सुनकर मुझे हंसी आ रही है। और उसकी ग्रैंडमा कहते हैं कि हमें डेट से कोई भी इशू नहीं है पर इस बात से जरूर इशू है कि तुम घर पर दो दिन तक आओ ही ना। तो मेरे कहने लगती है कि मैं दो दिन इसलिए नहीं आई क्योंकि मुझे काम था, वरना मैंने क्यों नहीं आना था और वो भी आपकी फेवरेट क्लाइंट का काम था। तो वो कहती है कि क्या तुम आठ नौ की बात कर रही हो। तो वो बताती है कि हाँ मैं आठ नौ की बात कर रही हूँ और वो बहुत ही ज्यादा फेमस है, वो लोगों की कंपनीज में इन्वेस्ट करती है, हमें जितनी वो टिपिकल नेबर लगती है वो ऐसी है नहीं। तो ग्रैंडमा कहने लगती है कि इसलिए तो मैं कहती होती थी जैसा वो कहती है वैसा करो। तो ये सुनकर मेरे कहने लगती है कि क्या मतलब आपको इस बात का पहले से पता था। तो वो बताती कि हाँ हमें तो इस बात का पहले से पता था। तो मैंने कहती है कि आप लोगों ने मुझे क्यों नहीं बताया। तो वो कहने लगती है कि तुमने कभी पूछा नहीं तो हम कैसे बताते, और तुम्हें क्या पता नहीं कि मॉम और वो एक दूसरे को काफी टाइम से जानते और एक दूसरे की अच्छी दोस्तें भी हैं। ये सुनने के बाद तो मीरन और भी ज्यादा शौक हो जाती है। और फिर मेरे से कहने लगती है कि अपना खाना खाओ। और जब मीरन अपनी माम के साथ हेल्प करवा रही होती तो उसकी माँ पूछने लगती है कि तुम्हारा बॉस कैसा है और तुम उसके कितने क्लोज हो। तो वो कहती है कि मॉम वो मेरा बॉस है। तो उसकी मॉम कहती है कि अगर बॉस है तो ठीक है, वरना उसके ज्यादा क्लोज जाने की जरूरत नहीं है। पर मेरे कहते हैं कि मॉम वो जितना रिच है आपको लगता है कि वो मुझे अपने पास भी आने देगा या उसकी कोई भी इंटेंशन होंगी मेरी तरफ, क्योंकि वो इतना अमीर है। तो उसकी मॉम कहने लगती है कि तुम फिर उसके पास क्यों काम कर रही हो और क्या तुम्हें पता है कि तुमने किसका नाम यूज किया है? अगर उसको तुम्हारा रियल नेम पता चल जाता है, उसके बाद ये भी पता चल जाता है कि तुमने उसकी मॉम का नेम यूज किया, तो तुम्हें पता है ना कि वो तुम्हारे साथ क्या करेगा और फिर वो तुमसे पूछेगा कि मेरी मॉम कहाँ पर है, पर तुम उसको कैसे बताओगे कि उसकी मॉम कहाँ पर है? वो अमीर चाहे पर वो कभी भी अपनी मॉम को नहीं ढूंढ पाया। तो मीरन अपनी मॉम की सारी बातों को सुनने के बाद कहने लगती कि मॉम आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं और मैं इस जॉब को भी जल्दी छोड़ दूंगी, बस उसकी थोड़ी बहुत हेल्प करने के बाद। बस मुझे उस पर तरस आता है, मैं उसकी हेल्प अच्छे से करना चाहती हूँ। और नेक्स्ट डे जब कंपनी के लिए तैयार होते हैं तो शीशे में देखकर अपने आप से कहने लगते हैं कि मैं जितना टाइम भी कंपनी में जॉब कर रही हूँ मुझे अपना अच्छा और बेस्ट देना होगा ताकि आगे जाकर मेरी इतनी जरूरत ना हो। और अपने आप को मोटिवेट करने के बाद कंपनी में पहुंच जाती है, जहाँ पर वो असल में वी के लिए आज टूल भी लेकर आई थी। और वी उसे देखते साथ ही कहने लगता है कि ये तो डॉग के लिए यूज होता है ना, और तुमने क्या मुझे डॉग समझा हुआ है? और उसको बातें सुनने लगता है कि मैं तुम्हारा बॉस हूँ ना कि डॉग हूँ, तुम एक डमी हो, तुम डॉग हो, तुम सब कुछ हो। ये बातें सुनकर मीरन कहने लगती है कि आप बिल्कुल ठीक कहना है, पर मेरी बात तो सुन ले, अगर आपको इस तरह का कोई भी क्लिकिंग साउंड ना सुनाई दे तो आप उस टाइम पर क्या करोगे, स्माइल करोगे या नहीं करोगे? आप इतना अच्छा सुनते हो, आपको जैसे ही ये क्लिक करने की आवाज आई तो आपने स्माइल करना फौरन से स्टार्ट कर देना है। देखो अगर कोई आपकी तरफ स्माइल करता है और आप उसको स्माइल करके नहीं दिखाते तो कितना ऑकवर्ड फील होगा ना, और ये चीज आपकी बिजनेस को भी नुकसान दे सकती है। इसीलिए तो मैं आपके लिए ये टूल लेकर आई हूँ, आप इसको डॉग वाला ना समझो। तो वो उससे पूछने लगता है कि मुझे लोगों का कैसे पता लगेगा कि कौन कहाँ पर है और कौन कौन है? तो वो कहती है कि वो डायरेक्शन हर चीज मैं बताऊंगी, बस ये स्माइल करने के लिए यूज होगा। तो वो पूछता है कि अगर दो बार क्लिक हुआ तो इसका क्या मतलब हुआ? तो वो बताते हैं कि एक बार का मतलब है कि आपने स्माइल करनी है और दूसरी बार का मतलब है कि सेम उसका ऑपोजिट, मतलब आपने स्माइल नहीं करनी। उसकी सारी बातों को सुनने के बाद भी इसके बारे में कुछ टाइम सोचने लगता है, फिर कहने लगता है कि अगर तुम मुझे छोड़कर चली जाते, एकदम से डिसअपियर हो जाती हो तो मैं क्या करूंगा, मुझे तो तुम्हारी आदत हो जाएगी ना तुम्हारे आसपास होने की। ये बात सुनते मीरन वहीं पर चुप हो जाती क्योंकि उसने तो पहले से सोचा हुआ था कि वो यहाँ से छोड़कर चली जाएगी। और वे इसे कहने लगते हैं कि अगर मैं छोड़कर चली भी जाती हूँ उससे पहले मैं आपको हॉट चॉकलेट भी बनाना सिखा दूंगी और ये काम तो कोई भी कर सकता है आपको क्लिक करके बताने वाला। अगर आप मुझे फायर भी कर देते हो तो आपको हर चीज पहले से आती होगी। तो वे खड़े होकर उसको देखने लगता है तो मीरन भी बिल्कुल चुप हो जाती है कि अब पता नहीं ये क्या बोलेगा। तो वह कहता है कि मुझे किसी और को रखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी और मैं तुम्हें फायर क्यों करूंगा, और वैसे भी यहाँ से अब तुम जाने वाली नहीं हो। अभी कहता है कि चलो आज ये ट्राई भी करते हैं और बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा कि मैं हॉट चॉकलेट अपने लिए खुद बनाऊं क्योंकि तुम बनाओगे हमेशा मेरे लिए। ये सुनने के बाद तो मीरन बिल्कुल चुप हो जाती है और वी भी उसके हाथ से वो क्लिकर पकड़ कर देखने लगता है और फिर पूछता है कि तुम्हें बात समझ में आ गई ना। चनौन दिखाया जाता है जिसने उन्हीं दो लड़कों को बुला लिया था अपने पास। असल में वो यहीं पर इंटर्न की जॉब करते थे और इसी को चनौन ने काम दिया हुआ था कि बिग नॉय के बारे में पता लगवाना। अब वो लोग भी कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह कलेक्ट करके तो लेकर आए थे पर अभी भी बिग नॉय का कुछ पता नहीं होता क्योंकि उनकी इन्फॉर्मेशन में बस यही पता होता है कि छह सात सालों में किसी ने उन्हें नहीं देखा और ये पता लगा है कि बिग नॉय कोई लड़का नहीं है बल्कि एक लड़की है। तो चनौन कहता है कि thanks इतना सब कुछ बताने के लिए। और वो लोग कहते हैं कि आपको कभी भी हमारी हेल्प की जरूरत हो तो हम हमेशा आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हैं। ये कहने के बाद वहाँ से चले जाते हैं। अब उनके जाने के बाद चनौन सोचने लगता है कि विकेट के साथ जो है वो कौन है और हमें भी दिखाया जाता है जो मीरन के साथ आ रहा होता है। मीरन उसकी हेल्प करवा रही होती है सभी कोलीग्स वगैरह से हंस कर बात करवाने में और सबकी नेम बता रही होती है और वे भी उसकी बात को सुनते हुए उन्हें हाई वगैरह कर रहा होता है, उनके काम को भी अच्छा कह रहा होता है, साथ में एक स्माइल भी देता है। मीरन जैसे ही क्लिक करती है, इसी तरह वो सभी कंपनी के एम्प्लॉय से काफी अच्छे से बात कर रहा होता है। वो लोग तो बिल्कुल शौक होते हैं कि वी को क्या हो गया, उन्होंने तो कभी हमसे इस तरह बात ही नहीं की और ना ही कभी हमें बुलाया और ना कभी इस तरह की स्माइल करके दिखाई। पर वो इस बात से काफी खुश होते हैं कि वी हमें स्माइल करके दिखा रहा है और हमसे बात भी कर रहा है। और हमें चेनॉन के वही दो लड़के भी दिखाए जाते हैं जिन्हें भी बुलाकर भी बुला रहा होता है। चेनॉन भी ये सब देख रहा होता है और उसके साथ एविस उसकी असिस्टेंट भी देख रही होती है और कहने लगती है कि पहली बार मैंने वी को स्माइल करते हुए देखा है। वो तो ये सब देखकर काफी खुश हो रही होती है कि मीरन की वजह से वो स्माइल करने लगा और मीरन ने उसको स्माइल करना भी सिखा दिया। पर चेनॉन को कुछ बात समझ में नहीं आ रही होती। इतने में एविस बताती है कि साइड से तनाया आ रही है। तनाया को देखते ही चेनॉन उससे बात वगैरह करने लगता। तनाया ने अभी तक वी को बात करते हुए नहीं देखा था। वो तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की बात करने के लिए आई थी कि मैं कंफर्म करने के लिए आई हूँ मीटिंग से पहले। तो चेनॉन भी अपनी असिस्टेंट से कह देता है कि सभी चीजें वगैरह तनाया को दिखा दो। अब जैसे तनाया चेनॉन के साथ जाने लगती है तो वो वहाँ पर वी को स्माइल करते हुए देख लेती है। ये देखकर तो वो भी शौक होते हैं, कहते हैं कि वी क्या स्माइल भी कर रहा और हंस भी रहा है। यही सोचकर कि वी उसकी तरफ भी देखकर स्माइल करेगा तो जाने लगती है, पर आगे से वी उसे ठीक से बुला भी नहीं रहा होता। जैसे उसको तनाया का पता लगता है कि ये तनाया आ रही है, स्माइल तो दूर की बात है। तनाया उससे बातें वगैरह कर रही होती है कि मैंने अभी तुम्हें स्माइल करते हुए देखा, तो वो कहता है कि हाँ तो क्या हुआ। असल में तनाया का मतलब था कि तुम मुझे भी स्माइल करके दिखाओ ना, पर वो उसे स्माइल करके नहीं दिखाता बल्कि बहुत ही ज्यादा स्ट्रेट फेस रखता है। तो चेनॉन टाइम को देखते हुए कहता है कि खाने का टाइम हो गया, क्यों ना हम खाना खा लेते हैं। पर भी साफ मना कर देता है कि मुझे खाना नहीं खाना, मैं बहुत ही ज्यादा बिजी हूँ अपने एम्प्लॉयज को हेलो हाई करने में और मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है। उसकी ये बात सुनकर तनाया कहने लगती है कि आजकल तुम काफी स्माइल कर रहे हो, तो वो मीरन की तरफ इशारा कर देता है कि ये सब इसी की वजह से हुआ है। ये कहकर वहाँ से जाने लगता है, पर जाते जाते तनाया कहती है कि इन्वेस्टमेंट मीटिंग में ही हम एक दूसरे से मिलेंगे। ये सुनकर भी वहीं पर रुक जाता और वापस से आ जाता है। तो तनाया कहती है कि मुझे नहीं लगता कि तुम्हारी इन्वेस्टमेंट इतनी अच्छी होगी कि मैं उसका अच्छे से मुकाबला भी कर पाऊँ। तो वह कहता है कि हाँ मुझे पता है कि अगर तुम दोनों टीम में आ गए हो तो तुम दोनों की टीम बहुत अच्छी होगी। तनाया तो अभी भी बातें करने से बाज नहीं आ रही होती उसकी बातों को सुनकर और कहता है कि ऑल the best और हमारी टीम भी बहुत अच्छी होगी, हम भी अपना बेस्ट देंगे। ये कहकर मीरन का हाथ पकड़कर वहाँ से उसे लेकर जा रहा होता है। ये सब देखकर तनाया को तो बहुत गुस्सा आ रहा होता है। कहने लगती है कि मुझे जितने भी पैसे लगाने पड़े इस इनोवेशन में मैं उतने पैसे लगाऊंगी, क्योंकि मुझे सबसे पहले इसकी सेक्रेटरी को निकालना है, मैं इसको यहाँ पर बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये सब बातें कहकर चली जाती है। चनौन को तो बोलने का मौका भी नहीं देती। अब मीरन जो ऑफिस में जाने के बाद बहुत ही ज्यादा परेशान हो रही होती है कि हमारी इन्वेस्टमेंट का क्या होगा, तनाया और चनौन तो एक साथ हो गए हैं और मुझे नहीं लगता है कि हम कुछ कर पाएंगे, क्योंकि जैसे ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इन दोनों को साथ में देखेंगे तो फौरन से मान जाएंगे, तो वहाँ पर हमारा क्या होगा। क्यों ना मैं आठ नौ को कॉल करती हूँ। पर भी बताता है कि मैंने उन्हें कॉल पहले की थी पर उन्होंने मेरी कॉल अटेंड नहीं की, मुझे नहीं लगता कि वो हमसे कांटेक्ट करेंगी या हमें उनके कांटेक्ट करने का वेट करना होगा, क्योंकि मुझे बिग नॉय के अलावा कोई भी इन्वेस्टर नहीं चाहिए, मुझे बस वही चाहिए। अब उसने तो मीरन को ऑर्डर दे दिया था, मीरन को भी चुप होना पड़ता है। और हमें मीरन और वी के पास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर मीरन पहली बार वी से टकरा गई थी और वी उसे कहता है कि तुमने मुझे नीचे गिराया इसलिए सॉरी करो। तो वह कहती है कि मैंने तुम्हें जानबूझकर नहीं गिराया, बल्कि तुम भी तो मेरे साथ आकर लगे हो ना, तो तुम्हें भी मुझे सॉरी करना होगा। अब दोनों बच्चे बिल्कुल जिद पर आए होते हैं, दोनों एक दूसरे से सॉरी नहीं कर रहे होते। अब दोनों की मॉम्स वहाँ पर आ जाती हैं, जो आते साथ अपने बच्चों को नीचे गिरे उठाती हैं और वी की मॉम कहने लगती है कि इस तरह मुझसे दूर नहीं भागा करो, मैं परेशान हो जाती हूँ। तो कहता है कि जी मॉम, मैं आपसे दूर नहीं जाऊंगा। अब वी की मॉम उनसे सॉरी करती है, पर मिलन की मॉम कहती है कि ये मेरी बेटी भी भाग रही थी, चलो दोनों एक दूसरे से सॉरी करो। अब दोनों की माँ के कहने पर सॉरी करनी पड़ती है। अब दोनों की मामा उन्हें वहाँ से लेकर जा रही होती है, पर दोनों एक दूसरे को नहीं पसंद करते होते, इसीलिए एक दूसरे को जुबान निकाल कर दिखा रहे होते हैं। और हमें प्रेजेंट में भी दिखाया जाता है जो सुबह में शॉवर ले रहा होता है, फिर चनौन दिखाया जाता है जो सुबह में एक्सरसाइज कर रहा होता है अपनी। और दोनों लड़कियां जिन्होंने आज मीटिंग के लिए आना होता है, दोनों ही तैयार हो रही होती हैं और अपने आप को बेस्ट ऑफ लक कह रही होती है कि आज बहुत अच्छी मीटिंग जाएगी। पर मीरा को अंदर ही अंदर बिग नॉय की भी टेंशन हो रही होती है कि वो पता नहीं मीटिंग में आएगी या नहीं आएगी, हमारी इन्वेस्टमेंट का क्या होगा। और इधर से दोनों लड़के भी घर से निकल आते हैं आज की मीटिंग के लिए और मीरन भी भागकर बिग नॉय के घर पर जाती है, पर वो तो डोर ओपन नहीं करी होती और ये उनके लिए ब्राउनी भी बनाकर लेकर आई थी जो वहाँ लटकी बास्केट में रख देती है। और फिर से डोर नॉक वगैरह करने लगती है, पर डोर तो वो ओपन नहीं करी होती। इतने वहाँ पर भी आ जाता है और वी से वो पूछने लगती कि तुम्हें कैसे पता लगा कि मैं यहाँ पर होंगी। तो वी कहता है कि ये गेस करना कौन सा मुश्किल काम है, जब बिग नोई हमारे से कॉन्टेक्ट ही नहीं करी तो तुम जाहिर सी बात है ना यहीं पर मिलोगी। पर मीरन तो अभी भी कार में नहीं आ रही होती। वी कहता है कि कार में आकर बैठो। अब ये भी कार में आकर बैठ जाती है और बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस में होती है और अपने आईब्रोज के बारे में बताती है कि मेरे फेस के एक्सप्रेशन कैसे हैं। तो वी कहता है कि मैं खुद चेक करता हूँ। उसके आईब्रोज पर हाथ लगाकर देखने लगता है, पर मीरन उसका हाथ पीछे कर देती है और फिर उसे बताने लगती है कि मुझे कितनी टेंशन हो रही है, अगर हमारी इन्वेस्टर ना आई तो आपका मीटिंग में क्या होगा, क्या आपको इस बात की टेंशन नहीं हो रही। आगे से भी कहता है कि तुम टेंशन नहीं लिया करो और ना मुझे इस बात की टेंशन हो रही है। तो कहती कि मेरे तो स्टमक में पेन होने लग गया है इतना स्ट्रेस लेते हुए। तो वे भी कार ड्राइव करने के बाद कंपनी के बाहर पहुंच जाता, तभी वहाँ पर चनौन और तनाया भी आ जाते हैं। अब तनाया चनौन दोनों इन दोनों को बातें करने लगते हैं और मीरन तो बार बार क्लिक करके बता रही होती है कि आपने स्माइल करना, पर वो तो स्माइल ही नहीं कर रहा होता क्योंकि उसे तनाया बहुत ही बुरी लगती होती है। और चनौन पूछने लगता है कि तुम्हारे इन्वेस्टर कहाँ पर है, जिस पर भी कुछ भी नहीं बोल पाता। तो वह कहता है कि मुझे लग रहा है कि तुम काफी कॉन्फिडेंट हो। वी कहता है कि तुम बिल्कुल गलत समझ रहे हो, मैं बिल्कुल भी कॉन्फिडेंट नहीं हूँ बल्कि बहुत ही ज्यादा नर्वस हूँ और वैसे भी तुम दोनों साथ में हो तो अच्छी टीम हो, पर मैं और मीरन साथ में होते तो हम भी बहुत अच्छी टीम है और बहुत ही ज्यादा कूल लगते हैं एक दूसरे के साथ। ये कहकर वहाँ से जाने लगता है। मीरन भी चुप करके उसके पीछे जा रही होती है और तनाया को तो उसकी बातों से बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है। अब ये दोनों भी मीटिंग रूम में पहुंच जाते हैं जहाँ पर ग्रैंडपा दोनों से पूछता है कि आप दोनों के इन्वेस्टर कहाँ पर है। अभी तो बिल्कुल चुप होता है अपने इन्वेस्टर न आने की वजह से। पर चनौन की मॉम कहाँ पर चुप रहने वाली थी, वो कहने लगते हैं कि आज लगता है तुम्हारे साथ चनौन नहीं था जिसकी वजह से तुम कुछ भी नहीं कर पाए। और फिर चनौन अपने इन्वेस्टर तनाया के बारे में सबको बताने लगता है। अब तनाया का इंट्रोडक्शन तो सबके साथ हो जाता है। तनाया भी वी से कहने लगती है कि अगर तुम्हारे पास कोई भी इन्वेस्टर नहीं है तो मैं तुम्हारे साथ भी इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हूँ क्योंकि मैं दोनों की ऐप में इन्वेस्ट कर सकती हूँ। वी उसकी बात सुनकर कहने लगता है कि अच्छा ऐसी बात है, लगता है तनाया ने चनौन की सभी पॉलिसीज को मान लिया है। पर पर मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि मैं कोई ना कोई इन्वेस्टर इसके बाद ढूंढ लूंगा। पर चेनॉन की मॉम कहती है कि आज तो तुम्हारी साथ वाली सीट खाली है, क्या पता आगे भी ये वाली सीट खाली हो तुम्हें कोई भी इन्वेस्टर ना मिले। अभी ये बात कहने के बाद हंसी रही होती तो इतने पीछे से बिग नॉय की एंट्री हो जाती है जो सभी को सॉरी करने लगती है कि मैं लेट हो गई। उन्हें देखकर सभी शॉक हो जाते हैं और वो बताने लगती है कि मैं सुबह में जब उठी थी तो मेरे बैक में पेन हो रहा था इसलिए मैं लेट हो गई। पीछे से एक लड़की आकर बताने लगती है कि इस वुमेन को मैंने रोका था पर ये नहीं रोकी और कह रही थी कि मुझे मीटिंग रूम में जाना है। ये देखकर ग्रैंडपा कहते हैं कि नहीं रहने दो, तुम जा सकती हो। अब आंट नोए मिरन को देखकर कहने लगती है कि मिरन वहाँ पर क्या बैठी हो, यहाँ पर आकर मेरी हेल्प करो ना। मिरन भागकर उनके पास जाती है और उनको सहारा देकर ले आती है और अपने साथ बिठा लेती है। अब ग्रैंडपा भी कहने लगते हैं कि अपने इन्वेस्टर को सबसे इंट्रोड्यूस करवाओ। ये सुनकर जल्दी से भी उनका इंट्रोडक्शन सभी से करवाने लगता है, जैसे बताता है कि ये बिग नॉय है। ये सुनकर तो चेनॉन की मॉम बिल्कुल शॉक हो जाती है। अब भी जैसे उनका इंट्रोडक्शन सभी से करवा देता है तो वो भी कहने लगती है कि क्या आप लोग यहाँ से जा सकते हैं क्योंकि मैं कुछ प्राइवेट बात करना चाहती हूँ। ये सुनते ही सभी वहाँ से जाने लगते हैं, पर चेनॉन की मॉम जब वहाँ से नहीं जा रही होती तो बिग नॉय उन्हें देखने लगती जिसकी वजह से उन्हें भी उठकर वहाँ से जाना पड़ता है। अब ये चारों जो मीटिंग रूम के बाहर आकर खड़े हो जाते हैं और बाहर आने के बाद ही आपस में लड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। चेनॉन कहने लगता है कि तुम तो सच में ही बिग नॉय को ले आए। तो वह कहता है कि इसका क्रेडिट मैं किसी और को नहीं बल्कि मिरन को देता हूँ, उसी की वजह से ये पॉसिबल हो पाया है। ये सुनकर तनाया कहने लगती है कि तुम अपना क्रेडिट किसी और को कितने आराम से दे देते हो, क्या तुम्हें इसके बारे में ज्यादा कुछ पता है कि ये क्या है, कौन है जो इसकी इमेज को जल्दी से क्लियर करने लगते हो? मैंने तुम्हें देखा है कि तुम कितनी जल्दी इसकी हेल्प करने के लिए तैयार हो जाते हो। वी को तो उसकी बातों से गुस्सा आ रहा होता है। तनाया जो मिरन को बातें सुनाई जा रही होती है कहने लगती है कि क्या तुम एज अ मेड इसके पास काम करती हो। ये सुनकर तो वी को भी गुस्सा आ जाता है, कहने लगता है कि तनाया, और चनो भी कहता है कि तनाया तुम्हें ऐसी बात करने की जरूरत नहीं है। तो तनाया भी कहने लगती है कि वो एक बूढ़ी औरत के लिए मुझे भी मीटिंग रूम से बाहर निकाल दिया, क्या मैं इन्वेस्टर नहीं थी, क्या वो इकलौती थी जो यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहती है? और उनसे कहने लगते है कि मेरे पास भी बहुत पैसे इन्वेस्ट करने के लिए। तो उसको इस तरह देखकर मिरन कहने लगते है कि काम डाउन हो जाए। पर वो आगे से कहती है कि मिरन तुम तो अपनी जुबान बंद रखो। वी कहता है कि मेरी सेक्रेटरी को इस तरह ऑर्डर देने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है। अब चनौन भी मिरन को प्रोटेक्ट कर रहा होता है तो ये देखकर तनाया कहने लगते हैं कि तुम दोनों तो इसको बहुत ही ज्यादा प्रोटेक्ट करते हो, मिरन तुम्हें तो काफी अच्छी सपोर्ट मिली हुई है ना, और तुम भी अपने बॉस के साथ फ्लर्ट करती हो, छोटा भाई समझते हो या बड़ा भाई। ये सुनकर वो उसे कहने लगती है कि तनाया अब बस कर दो। इतने में ग्रैंडपा पीछे से बुलाने के लिए आ जाते कि चेनौन और वी दोनों अंदर आ जाओ, आप लोगों से बात करनी है। ये कहकर ग्रैंडपा उन दोनों को तो वहाँ से अंदर ले जाते हैं। अब ये दोनों पीछे लड़कियां रह गई थी और वी ने मिरन को ऑर्डर दिया था कि तुम ऑफिस में चली जाओ, इसलिए वो ऑफिस की तरफ जाने लगती है। पर तनाया भी उसे कहाँ पर छोड़ने वाली थी, उसके पीछे जाकर उसे दोबारा से रोक लेती है और तनाया उसे कहने लगती है कि तुम अब इस तरह भागो नहीं। तो वह कहती है कि मैं भाग नहीं रही हूँ, बल्कि मैं ऐसी यूजलेस चीजों को कैरी नहीं करना चाहती। तनाया कहने लगती है कि ये ना सोचो कि वी हमेशा तुम्हारी साइड लेता रहेगा। तो वह कहती है कि मैंने कभी ऐसी सोच रखी भी नहीं। तो तनाया भी उसे बोल देती है कि यहाँ से सेक्रेटरी से रिजाइन दे दो। तो वह कहती है कि आप कौन होती है मुझे ऑर्डर देने वाली। तो तनाया भी कहते थे कि ठीक है, मैं भी हर वो काम करूंगी जो तुम्हें तंग कर दे, तुम्हें हैरास भी करूंगी, हर वो काम करूंगी जिसके बाद तुम यहाँ से बिल्कुल यूजर की तरह निकलोगी। आप खुद ही सोच लो कि तुमने क्या करना है। ये कहने के बाद वो वहाँ से चली जाते और मिरन को तो उस पर काफी गुस्सा आ रहा होता है। इधर मीटिंग रूम में दिखाया जाता है जहाँ पर नेक्स्ट इनोवेशन में इन्वेस्टमेंट की बात चल रही होती है और कहा जाता है कि बिग नॉय वी की एप्लीकेशन में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है और साथ ही साथ चेनॉन की भी एप्लीकेशन में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है। पर चेनॉन को तो ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, इसलिए वहाँ से एक्सक्यूज करने के बाद उठकर चला जाता है और वी भी उसको जाते हुए देख रहा होता है उसके लिए थोड़ा परेशान भी हो जाता है कि वो कितना सैड होकर यहाँ से गया है। और बिग नॉय को भी thanks करने लगता है कि आपने मेरी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लिया और साथ ही साथ इसमें इन्वेस्ट भी कर रही हैं, तो इसका मतलब मेरी एप्लीकेशन अच्छी हुई। तो वो कहती है कि तुम्हें किसी भी चीज की हेल्प चाहिए हो तो, तो मेरे पास आ सकते हो, मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए अब तैयार हूँ। और मीरन दिखाई जाती है जो रूफ टॉप पर आकर तनाया पर सारा गुस्सा निकाल रही होती है। इतने पीछे से चनौन भी आ जाता है, कहने लगता है कि तुम यहाँ पर, तो वो चनौन को देखकर कहती है कि आप यहाँ पर कैसे? तो चनौन बताता है कि ये मेरा सीक्रेट प्लेस है, मैं यहाँ पर अक्सर आ जाया करता हूँ जब भी मुझे सांस लेने की जरूरत पड़ती है, पर तुम बताओ तुम यहाँ पर कैसे आई? तो वो बताने लगते है कि मैं बहुत ही ज्यादा गुस्सा थी इसीलिए यहाँ पर आकर अपने आप को काम डाउन कर रही हूँ। और चनौन ने जो सांस लेने की बात की थी उस पर वो सॉरी करने लगते हैं कि मैं आपकी जगह पर आ गई। तो वह कहते हैं कि कोई बात नहीं, मैं अभी ज्यादा टाइम यहाँ पर नहीं आता। और जहाँ तक रही तनाया की बात, उसकी बातों को बस इग्नोर किया करो, दिल पर लेने की जरूरत नहीं है। तो मैंने कहते हैं कि हाँ मैं उनकी बातों को इग्नोर करने की कोशिश करती हूँ और मुझे ये भी पता है कि आप दोनों के दिल में मेरे लिए कोई भी फीलिंग्स नहीं है। ये सुनकर चनौन कहने लगते हैं कि किसने बोला कि हमारे दिल में तुम्हारे लिए फीलिंग्स नहीं है? तो वह कहती है कि क्या मतलब? तो कहता है कि क्या तुम श्योर हो इस बात से कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई भी फीलिंग्स नहीं होंगी? ये सुनकर तो मीरन वहीं पर बिल्कुल चुप हो गई थी। और भी दिखाया जाता है जो खुश होकर अपने ऑफिस में आता है, खाता पीता है। फिर उसको मीरन का याद आता है कि उसको तो मैंने ऑफिस में आने को बोला था, वो कहाँ पर है। उसको जब कॉल करता है तो देखता है कि मोबाइल भी वो यहीं पर छोड़ गई। और वैसे उसका मोबाइल देखने के बाद ऊंची सी मीरन को आवाज देता है, जिसकी आवाज सुनकर मीरन वहाँ से भागने की करती है कि मुझे जल्दी नीचे जाना चाहिए। जैसे ही भागते हुए वहाँ से जा रही होते तो डोर उसे ओपन नहीं होता क्योंकि डोर बाहर से लॉक हो गया था। अब मीरन उससे पूछने लगती है कि क्या आपने डोर लॉक किया? तो वो कहते हैं कि गलती से डोर बंद हो गया। तो वह कहता है कि मैं एविस को कॉल करता हूँ, वो बाहर से डोर ओपन कर देगी। और जैसे एविस को कॉल करता है तो एविस कॉल अटेंड करती है, उसे बताने वाला होता है पर इससे पहले ही उसके मोबाइल की बैटरी खत्म हो जाती है और कॉल भी खुद ब खुद कट हो गई थी। तो वो बताता है कि मेरे मोबाइल की बैटरी लो हो गई, तुम अब कॉल करो एविस को। पर वो बताती है कि मैं तो मोबाइल ही नहीं लेकर आई। ये सुनकर वो कहते हैं कि क्या मतलब तुम मोबाइल नहीं लेकर आए, इसका मतलब हम यहाँ पर फंस चुके हैं और क्या पता कौन कब आए हमें यहाँ से निकालने के लिए। इधर भी दिखाया जाता है जो एविस के पास आकर उससे पूछने लगता है कि क्या तुमने मीरन को देखा? तो वो बताती कि नहीं मैंने नहीं उसे देखा। तो वो चेनॉन के बारे में पूछने लगता है तो वो बताती है कि मुझे चेनॉन का भी नहीं पता। तो कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि वो कहाँ पर होगा? तो कहती है कि I think, जिस पर भी कहता है कि सोचने की जरूरत नहीं है, बस बताओ कि वो कहाँ पर होगा। तो वो भी कह देती है कि मुझे लगता है कि टॉप फ्लोर पर होगा क्योंकि उनकी कॉल मुझे आई थी और वैसे कॉल कट हो गई। इधर मीरन जो बहुत ही ज्यादा टेंशन ले रही होती है कि हम यहाँ से कैसे निकलेंगे, अब दोनों के पास कोई भी रास्ता नहीं बचा था, इसलिए एक दूसरे से बातें वगैरह करने लगते हैं। और मीरन उनसे पूछते कि क्या तुम अक्सर यहाँ पर आ जाया करते हो? तो आगे से चेनॉन बताता है कि उतना नहीं आता जितना यहाँ पर भी आया करता है, मैं बस यहाँ पर सांस लेने के लिए आता हूँ, वो भी ज्यादा टाइम के लिए नहीं। अगर मुझे ट्वेंटी मिनट्स यहाँ पर लग जाए तो वो मेरे लिए बहुत लंबा टाइम हो जाता है, इसलिए मैं कुछ ही टाइम बाद यहाँ से नीचे वापस चला जाता हूँ। मीरन उसके लिए फिक्र कर रही होती है तो वो उसे कहने लगता है कि तुम्हें मेरे लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो वो उससे पूछने लगता है कि तुम्हारा वी के साथ कैसा जा रहा है? तो वो बताती है कि बहुत अच्छा जा रहा है। तो चेनॉन कहता है कि तुम तो उसको काफी अच्छे से समझने लग गई हो। तो मीरन उन्हें thanks कहती है और वो कहने लगता है कि अगर तुम मेरी सेक्रेटरी बन भी जाती हो तब भी तुम कभी नंबर वन पे नहीं हो सकती क्योंकि एविस हमेशा नंबर वन पर रहेगी। तो कहती है कि मैं किसी की जगह भी नहीं लेना चाहती क्योंकि वो अपनी जगह पे बहुत अच्छी है। तो वो वी की बात करने लगता है कि वी बहुत ज्यादा लकी है कि उसके पास तुम हो, तुम उसकी हर बात मानती हो, उसकी हर चीज हर विश को पूरा करने की पूरी कोशिश करती हो।
और वी ने सभी स्टाफ वालों से बातें भी की थी और उसके बात करने की वजह से सभी बहुत ज्यादा खुश थे। फिर मीरन को तो अभी भी चनौन की टेंशन हो रही होती, इसी वजह से चनौन उससे दोबारा से कहता है कि मैंने बोला ना तुम्हें मेरे लिए फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मुझे बस अपने फीलिंग्स पर कंट्रोल रखना है। ये सुनकर मीरन उसको जब देखने लगती है तो पीछे से इतने में वी की आवाज आ जाती है, जिसकी आवाज को सुनकर वो भी बोलने वाली होती है। वी इससे पहले डोर ओपन कर देता है, पर वी तो इन दोनों को साथ में देखकर पूछने लगता है कि चनौन तो मेरी सेक्रेटरी के साथ क्या कर रहे हो। तो चनौन उसे बताता है कि मैं तो बाद में आया था, तुम्हारी सेक्रेटरी पहले से यहाँ थी। पर वी तो अभी भी कहता है कि तुम मेरी सेक्रेटरी को मुझसे लेना चाहते हो ना। पर चनौन की बातों को सुनकर चुप हो जाता है और मीरन से पूछने लगता है कि तुम बताओ तुम यहाँ पर पहले क्या कर रही थी। अब मीरन को तो समझ ही नहीं आ रहा होता कि वो क्या बोले, तो वी उसे कहता है कि जल्दी नीचे चलो मेरे साथ। ये कहकर उसको पकड़कर वहाँ से नीचे ले जाता है और चनौन वहाँ पे खड़ा कुछ भी नहीं कर पाता और वो भी चुप करके वहाँ से वापस नीचे चला जाता है। और ऑफिस में आने के बाद भी उससे पूछा होता है कि तुम दोनों में क्या बात हुई और वहाँ पर, पर क्या कर रहे थे। तो वह कहते हैं कि कुछ भी नहीं, टिपिकल बातें हुई थी। तो वे कहता है कि कैसी बातें। तो मीरा कहती है कि वो बातें जो मैं आपको बता नहीं सकती, चनौन की कुछ सीक्रेट्स वगैरह हैं। तो वे कहने लगता है कि मेरे और उसके कोई भी सीक्रेट्स नहीं है, तो तुम आराम से मुझे बता सकती हो। पर मीरन जब उसे नहीं बता रही होती तो ये भी मीरन को लेकर बैठ जाता है और उसे पूछने की फुल कोशिश कर रहा होता है। पर मीरन भी उसको जब नहीं बताती तो वो भी मीरन को बहुत ज्यादा काम दे देता है कि तुम्हें ये सारी फाइल्स वगैरह चेक करनी है। मीरन फिर से उसे कुछ बोलने लगती तो कहता है कि अभी और फाइल्स चाहिए, मैं और भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह दे देता हूँ, अब ये बताओ कि तुमने ये काम करना है या मुझे बात बतानी है। पर वो तो मीरन को डॉक्यूमेंट्स पर डॉक्यूमेंट्स दिया जा रहा होता है, जिसकी वजह से मीरन को वहीं पर चुप होना पड़ता है, क्योंकि वो चेनॉन के बारे में भी उसे कुछ नहीं बताना चाहती थी। और चेनॉन जो अपने ऑफिस में होता है तो अपने आप से कहता है कि वी मैं तुमसे तुम्हारी सेक्रेटरी को लेकर रहूंगा। और चेनॉन के दोनों वर्कर दिखाए जाते हैं जो काम कर रहे होते हैं और आपस में ये भी बात कर रहे होते हैं कि आज चेनॉन की मीटिंग कैसी रही। तो वो यही कह रहा होता है कि मुझे चेनॉन के फेस से यही लग रहा था कि उसकी मीटिंग अच्छी नहीं गई, क्योंकि कुछ ना कुछ तो हुआ है उसकी मीटिंग में। ये सब बातें करने के बाद उसको प्रिंटर का काम देकर चला जाता है और ये भी प्रिंटर का काम तो करने लगता है, पर सोचता है कि शुक्र है कि ये अभी की प्रिंटर है और मुझे इसको यूज भी करना आता है। फिर दिखाया जाता है जो सोया होता है और मीरन काम कर रही होती है, काम करते ही सोई होती है। ये देखकर वो मीरन के पास जाकर बैठ जाता तो देखने लगता है कि क्या ये काम कर रही है सोई हुई है। अभी ये सब सोच ही रहा होता है तो मीरन सोई सोई इसके ऊपर गिर जाती है, जिसकी वजह से वी भी उसको पकड़ तो लेता है पर समझ नहीं आ रहा होता है कि अब मैं इसको साइड में कैसे करूं और इतने ज्यादा क्लोज से उसे देखने लगता है। अभी उसको देख ही रहा होता है सोए हुए, तभी वहाँ पर मेड आ जाती जिन्हें देखते साथ ही वो मीरन को अपने से दूर कर देता है। मीरन का सर भी इसी वजह से लग गया था। अब मीरन उसे कहने लगती कि तुमने मुझे धक्का क्यों दिया। वी तो चाहता था कि मीरन कुछ भी ना बोले, वो किसी वर्कर के सामने उसको इस तरह बातें सुना रही है और उसे भी पूछने लगता है कि तुम यहाँ पर क्यों आई। तो कहती है कि लाइट्स ऑन देखी तो मैंने सोचा कि शायद कोई लाइट भूल गया है, इसलिए मैंने कहा कि मैं लाइट्स को ऑफ कर दूं, पर अब मैं चलती हूँ। ये कहकर वहाँ से चली जाती है। और भी उसके जाने के बाद मीरा को डांटने लगता है कि तुम किसी के सामने मुझे ऐसे बातें नहीं सुना सकती, कोई भी मेरे बारे में क्या सोचेगा और हम दोनों के बारे में क्या बातें करेगा। तो मीरन भी कह देती है कि तुमने मुझे बहुत जोर की पुश किया था तो मैं क्यों ना बोलती, और मुझे क्या फर्क पड़ता है जो भी हो पास में, और आपने अगर मुझे ज्यादा बातें सुनाई तो मैं आपको सू करूंगी। तो कहते कि कर लो, हाँ कोर्ट में मिलेंगे ज्यादा बोलने वाली। तो कहती है कि हाँ अपनी सेक्रेटरी को बता देना कि मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाली हूँ। तो भी उसे बताता है कि मेरी सेक्रेटरी तुम ही हो। ये सुनकर तो मीरन बेचारी वहीं पर चुप हो जाती है कि अब वो क्या ही बोले। अब मीरन जिसको इतनी बातें वी को सुनाने के बाद भी वी के साथ ही जाना पड़ रहा होता है, पर आगे से इनका सामना चेनॉन से हो जाता है। चेनॉन इनको देखकर कहता है कि तुम लोग अभी जा रहे हो, तो वी भी बोल देता है कि हाँ हम दोनों अभी ही उठे। ये सुनकर मीरन तो शौक होती होती है, चेनॉन भी शौक होता है। तो मीरन ये बात क्लियर करने लगती है कि जैसा आप समझो वैसे वाला सोना नहीं है, बल्कि एक तो बहुत आराम से सो रहा था और एक काम करते हुए सो गई। ये बात सुनने के बाद चेनॉन को हौसला होता है, कहने लगता है कि ये काम तो सिर्फ वी ही कर सकता है, वो तो इस काम में एक्सपर्ट है। ये सुनकर तो मीरन भी हंसने लगते है। वी कहता है कि ओए अब लिफ्ट आ जाती तो तीनों लिफ्ट में आ जाते हैं। लिफ्ट में आते साथ ही लिफ्ट खराब हो गई थी। ये सब देखने के बाद वी कहने लगता है कि तुम जहाँ पर भी जाते हो वहीं पर जाने के बाद हर चीज खराब हो जाती है, जैसे कि तुम रूफटॉप पर गई वहाँ पर जाकर तुम फंस गई थी, अब यहाँ पर आई हो तो यहाँ पर ये लिफ्ट ही खराब कर दी। तो मीरन भी उसकी बात सुनकर कहती है कि यहाँ पर सिर्फ मैं अनलकी नहीं हूँ बल्कि आप ही हो, क्योंकि हम तीनों साथ में फंसे हुए हैं। अगर हम में से कोई भी लकी होता तो हम यहाँ से निकल ना जाते। अब ये सुनकर तो वी भी चुप हो जाता है। इतने में चेनॉन भी कॉल कर देता है कि लिफ्ट खराब हो गई है। ये सुनकर वो लोग कहने लगते हैं कि हम अभी ही किसी न किसी को भेज रहे हैं लिफ्ट को ठीक करने के लिए। वी जो मीरन को मारता है कि तुम्हारी वजह से फंस गए और मीरन वी को मारी होती, इसी में दोनों की मजाक मजाक वाली फाइट स्टार्ट हो जाती है। ये देखकर चेनॉन कहने लगता है कि मुझे लगता है कि मैं थर्ड व्हील हूँ। तो वी भी किसी से कम नहीं था। वो कहने लगता है कि तुम्हें क्या ऐसा फील हो रहा है, जिस पर चेनॉन कुछ भी नहीं बोलता बल्कि वी और मीरन को देखने लगता है। अब मीरन को भी समझ नहीं आ रहा होता कि वो यहाँ से कैसे निकले, इन दोनों की तो यहीं पर खड़े खड़े लड़ाई स्टार्ट हो जाएगी। पर इतने में लिफ्ट की लाइट चल जाती है और लिफ्ट भी ठीक हो गई थी। वी फिर भी पूछ रहा होता है कि तुमने मेरे क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया। चेनॉन तो अभी भी नहीं बोलता। इतने में एलिवेटर ग्राउंड फ्लोर पर आ गई थी। मीरन तो जल्दी से पहले निकल जाते है, वी भी उसके पीछे निकल जाता है, पर चेनॉन जो पीछे से आता है वो कहने लगता है कि हाँ मुझे फ्रस्ट्रेट फील हो रहा है। ये बात क्या है कि चेनॉन तो वहाँ से चला जाता है, पर उसके जाने के बाद वी मीरन से पूछने लगता है कि उसका साउंड तो काफी सीरियस लग रहा था, उसके एक्सप्रेशन कैसे थे। तो मीरन भी बता देते हैं कि वो सच में सीरियस था। ये सुनकर तो वी परेशान हो जाता है कि क्या मतलब वो सच में सीरियस हो गया। इधर हमें वो वाला पर्सन दिखाया जाता है जिसको चेनॉन की मॉम ने मीरन के पीछे लगाया हुआ था। वो मीरन के बारे में इन्फॉर्मेशन निकालने की ट्राई कर रहा होता है और उसको मीरन की बिल्कुल ठीक वाली इन्फॉर्मेशन मिल भी जाती है, जिससे उसे पता लग जाता है कि मीरन का रियल नेम मीरन है, ना कि वी की मॉम का नेम है। अब मीरन जब वापस घर पर आती है तो काफी थकी होती है। उसकी मॉम उससे पूछने लगती है कि काम कैसा जा रहा है, तो वो बताती है कि मॉम आपको पता है कि आंट नोई बिल्कुल लास्ट मिनट में ऐसे आई कि सब उन्हें देखते के देखते रह गए और उनकी बातों के बाद तो सभी लोग बहुत ही ज्यादा सेटिस्फाई हो गए और उन्हीं को नेक्स्ट इनोवेशन की इन्वेस्टर बना दिया। अब ये सब बातें मीरन की मॉम सुनने के बाद कहती है कि अब तुम चुप करके यहाँ से रिजाइन दे दो। ये सुनने के बाद तो मीरन के फेस से स्माइल ही चली जाती है। तो उसकी मॉम कहती है कि अब तुम्हें हो रहा है ना कि तुम कैसे छोड़ोगी, पर मैं तुम्हें एक बात याद करवा दूं कि तुमने अपने नेम को यूज नहीं किया बल्कि उसकी मॉम का नेम यूज किया है। कल को अगर उसके सामने सारा सच आ जाता है तो तुम क्या जवाब दोगी, तुम क्या बताओगी उसकी मॉम कहाँ पर है। ये सब बातें सुनकर मीरन कहती है कि मॉम मैं आंटनी को भी बताना चाहती हूँ कि मैं उनके बेटे की जॉब से रिजाइन दे रही हूँ, क्योंकि वो हमेशा अपने बेटे के बारे में पूछती रहती है, इसलिए मैं उन्हें ये बात बताना चाहती हूँ। पर मीरन की मॉम कहती है कि बता तो देना, पर ये याद रखना कि अगर तुमने इस जॉब को ना छोड़ा तो तुम बहुत ही बड़ी ट्रबल में आ जाओगी। यहाँ पर तो वो अपनी मॉम से कह देती है कि ओके मॉम, और नेक्स्ट डे आंटनी से मिलने के लिए निकल जाती है। उसका पीछा वही वाला आदमी कार से कर रहा होता है। अब मीरन भी आंटनी के पास पहुंच जाती है उनके लिए केक लेकर। वो खुश होकर केक को साइड पर रख लेते हैं और मीरन भी वी की पिक्स वगैरह दिखाने लगते हैं कि ये मैंने उसकी कुछ पिक्स वगैरह लिए हैं। वो भी अपने बेटे की पिक्स को बहुत ही अच्छे से देख रही होती है। अब यहाँ पर मीरन बता देते हैं कि मैं और ज्यादा पिक्स नहीं ले पाऊंगी। तो वो पूछते है कि क्यों? तो मीरन बताते हैं कि मैं रिजाइन देने वाली हूँ। तो वो पूछने लगती है कि क्या मेरे बेटे ने तुम्हारे साथ बुरा किया है, मुझे बताओ। तो वो कहती है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं, मैं अपनी वजह से दे रही हूँ, मुझे लगता है कि मैं आपके बेटे को डिजर्व नहीं करती और इसी वजह से मैंने सोचा कि मुझे रिजाइन दे देना चाहिए, और वैसे भी आपको पता है कि मैंने आपका नेम यूज किया था। पर वो कहने लगती है कि मुझे नहीं पता कि तुम दोनों कितने क्लोज थे, पर मैं तुम्हें एक ही बात कहना चाहती हूँ कि प्लीज वहाँ से रिजाइन नहीं देना, तुम मेरे बेटे को ऐसे नहीं छोड़ सकती जैसे मैं उसे छोड़कर आ गई थी। अब मीरन तो यहाँ पर चुप हो जाती है कि वो क्या ही बोले, उसे तो रिजाइन देना था ना, आखिर उसकी मॉम भी उसको फोर्स कर रही थी। इधर हमें भी दिखाया जाता है जिसने किसी को काम पर लगाया हुआ था उसकी मॉम को ढूंढने का मिसिंग पर्सन में, पर उसकी मॉम का कुछ भी पता नहीं चल रहा होता। पर वी की उनसे यही बात होती है कि मंडे को हम इसके बारे में अच्छे से डिस्कस करेंगे। और यहाँ वी की मॉम अभी तक मीरन को मना रही होती है कि प्लीज तुम मेरे बेटे की जॉब को नहीं छोड़ना, मेरी तरह से नहीं छोड़ना, मैं भी उसे छोड़कर आ गई थी और मेरे बेटे के लिए बहुत ही मुश्किलें बन गई, इसलिए मैं नहीं चाहती कि तुम भी उसको इसी तरह छोड़ दो और दोबारा से उसकी मुश्किलात क्रिएट हो जाए। घर जाकर रेस्ट करो, सो और इसके बारे में अच्छे से सोचना, पर छोड़ने का बिल्कुल नहीं सोचना। और देखो तुम्हें या तुम्हारी मॉम को ये बात पता है कि मैं यहाँ पर हूँ और किसी को नहीं पता और किसी को पता भी नहीं लगेगा। और पता लगता है कि वही आदमी इनकी पिक्स वगैरह भी ले लेता है, उन्हीं पिक्स को लाकर चनौन की मॉम को भी दिखा देता है और ये सब भी बता देता है कि मीरन का जो निकनेम है मीरन, वही उसका रियल नेम है और जो उसने नेम यूज किया वो उसका रियल नेम नहीं है। उसने काफी बार इस जॉब के लिए अप्लाई किया था पर कभी भी उसे बुलाया नहीं गया था। जब उसने इस नेम को यूज किया तो उसे बुला लिया गया इंटरव्यू के लिए। और फिर बताता है कि मुझे इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज मिली है। ये कहकर अपनी पॉकेट से निकाल कर पिक दे देता है जो चर्च की होती है और बताता है कि वो क्रिश्चियन भी नहीं है पर फिर भी वो चर्च आती है हफ्ते में एक बार तो जरूर। और मीरन और वी की मॉम के साथ में पिक देखकर वो पूछने लगती कि क्या दोनों ये एक दूसरे को जानती हैं। तो वो बताता है कि मैंने उनकी क्लोज जाने की ट्राई तो की थी कि उनकी बातों को सुन लूं, पर मैं उनके क्लोज नहीं जा पाया और ना ही उनकी बातों को सुन पाया। तो वो कहते हैं कि जल्दी जाओ और भी ज्यादा इन्फॉर्मेशन वगैरह कलेक्ट करो कि वी की मॉम वहाँ पर जाकर क्यों छुपी हुई है और ये जो वी की सेक्रेटरी है ये उससे मिलने के लिए क्यों गई, मुझे हर चीज की इन्फॉर्मेशन चाहिए और इन पिक्स को भी मैं सबको दिखा दूंगी जब वी बहुत ही बड़ी गलती करेगा और मैं इन्हीं पिक्स का यूज करूंगी। यही सोच सोच कर वो तो बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है कि मुझे फिर से वी को नीचा दिखाने का मौका मिल गया। अब नेक्स्ट डे दिखाया जाता है जहाँ पर मीरन आ तो जाती है काम करने के लिए, वहाँ पर सभी के साथ काम करवा रही होती है और वी को भी काम करने में बहुत ही मजा आ रहा होता है क्योंकि पहली बार उसे लोगों के एक्सप्रेशन और चीजों के बारे में पता लगा था और ये काम भी तो नेक्स्ट इनोवेशन का था ना, इसलिए बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा होता है। मीरन तो उसको देखकर परेशान हुई होती है कि मैं कैसे इसकी जॉब को छोड़कर जाऊं और उसको स्माइल करके दिखा रही होती है जो उसे नजर तो नहीं आएगी बट फिर भी उसे स्माइल दे रही होती है। अब मीरन जो वी के लिए हॉट चॉकलेट कॉफी बना रही होती है तो वहीं पर चनौन भी आ जाता है जो उसको इस तरह देखकर आकर उसे डरा देता है जिससे मीरन काफी ज्यादा डर जाती है और फिर कहती है चनौन आप हैं, आपने तो मुझे डरा दिया, आपको पता है ना मैं किचन में हूँ, अगर कोई गर्म चीज मेरे ऊपर गिर जाती तब। तो चनौन उसे सॉरी करने लगता है कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो फिर पूछता है कि तुम क्यों परेशान हो, क्या हुआ है? पर मीरन उन्हें कुछ भी नहीं बताती बल्कि वहाँ से लेकर अपनी कॉफी को जा रही होती है। पर दोबारा से चनौन उसे रोककर कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे माइंड में कुछ ना कुछ चल रहा है, मुझे नहीं पता वो क्या है, पर इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचना। ये बात सुनकर मीरन वहाँ से चली जाती है। अब मीरन जो वी के लिए हॉट चॉकलेट कॉफी बनाकर लाते हैं मीटिंग में और वहीं पर चनौन भी आकर बैठा हुआ था। सभी लोगों में एप्लीकेशन की बात वगैरह चल रही होती है और वी जिससे अपना काम करवा रहा था वो बताता है कि ये जो एक एप्लीकेशन है मिसिंग पर्सन को ढूंढने वाली, ये हमें ठीक नहीं लग रही और मुझे लगता है कि हम इस एप्लीकेशन को ठीक कर भी नहीं पाएंगे और I think इस एप्लीकेशन को बनने में ज्यादा टाइम लगेगा।
अब वी बस उनके चुप करके बातें सुन रहा होता है। दूसरे वाला कहता है कि हाँ ये बिल्कुल ठीक कह रहा है, और क्या पता कुछ लोग ऐसे गायब होते हो जो अपनी मर्जी से गायब हुए हैं, कुछ लोगों की सेफ्टी के लिए। ये सुनकर तो वी को गुस्सा आ जाता, कहने लगता है कि वो गायब हुए हैं ठीक है, पर एटलीस्ट उनकी फैमिली मेंबर्स को तो पता होना चाहिए ना कि वो कहाँ पर हैं, इतना तो वो जानने का हक रखती है ना। अब ये बात सुनने के बाद चनौन कहता है कि उन फैमिली मेंबर्स को जिनमें से उनका हस्बैंड तो उन्हें अब्यूज करता था, उसी फैमिली की वजह से तो वो डिसअपियर हुई, वरना उन्होंने जाना ही क्यों था। मुझे पता है कि वी ने तो इस बारे में सोचा होगा। ये सारी बातें सुनकर मीरा कहने लगती है कि हमें इसके बारे में डिटेल से बाद में बात करनी चाहिए, अभी हम इसी मीटिंग को यहीं पर एंड करते हैं। ये बात सुनकर वो दोनों ही लड़के वहाँ से चले जाते हैं। अब उन दोनों के वहाँ से जाने के बाद भी चेनौन चुप नहीं हो रहा होता। वी कहता है कि तुम ऐसा कह रहे हो कि मेरी मॉम मेरी वजह से मुझे छोड़कर गई है, वो मुझसे पीछा छुड़वाना चाहती थी और छोड़ने के बाद किसी और से हेल्प चाहती थी। ये सुनकर चेनौन कहता है कि वी देखो यहाँ पर मीरन भी है, तो वी भी कह देता है कि मीरन को सब कुछ पता है, उसे पता है कि मेरे साथ क्या मसला है और मुझे लोगों के फेस भी नजर नहीं आते। अब जब वी चेनौन से ऊंची आवाज में बात कर रहा होता तो चेनौन भी कहता है कि मुझसे ऊंची आवाज में बात नहीं करो, तुम जो इस सीट पे बैठे हो ना वो सिर्फ ग्रैंडपा की वजह से है, वरना तुम्हारे पास तो कोई ऐसा स्किल भी नहीं है जो तुम इस सीट पर बैठ पाओ और अपनी पर्सनल लाइफ को बिजनेस लाइफ में बिल्कुल भी ना लेकर आओ। इन दोनों को मिक्स करने की आपस में जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अभी भी जब वी बोल रहा होता है तो चेनौन कहता है कि अगर तुम इसी तरह करते रहे तो तुम्हारी नेक्स्ट इनोवेशन जल्दी ही खत्म हो जाएगी। ये कहने के बाद चेनौन वहाँ से चला जाता है। अब उसके जाने के बाद मीरन सोचते हैं कि उसे वी को कंफर्ट करना चाहिए, इसलिए हाथ लगाते हैं, पर वी तो मीरन को उल्टा डांटने लगता है, जिससे मीरन काफी डर जाती है। कहने लगता है कि तुम मुझे कभी भी नहीं समझ पाओगी, अगर तुम्हारे साथ ऐसा कुछ होता है तो मैं तुम्हें समझ सकता हूँ, क्योंकि मैं कभी भी तुम्हें अपनी मॉम को मिस नहीं करने दूंगा और ना ही तुम्हें पागलों की तरह उन्हें ढूंढने दूंगा। पर तुम्हें क्या पता, तुम्हारे पास तो तुम्हारी मॉम और ग्रैंडमा दोनों है जो तुम्हें प्यार करती हो, तो मुझे कभी भी नहीं समझ सकती कि मेरे ऊपर क्या गुजरती है। मेरी मॉम मुझे छोड़कर चली गई और सभी लोग मुझे बर्डन समझते रहे, ये समझते रहे कि सब मुझे बिगाड़ रहे हैं, पर ऐसा कुछ भी नहीं था। मुझे बिगाड़ने वाली मेरी माँ ही नहीं थी तो मुझे कौन बिगाड़ सकता है। मीरन तो उसकी बातें सुनने के बाद रोने लगती है और भी उसके फेस को देख रहा होता है कि इसके एक्सप्रेशन क्या होंगे, पर मीरन तो ना अपने एक्सप्रेशन के बारे में बता रही होती है ना कुछ, बस चुप करके वहाँ से चली जाती है। अब वी को भी एहसास हो रहा होता है कि उसने बहुत गलत बोला है। मीरन तो बाहर आकर बहुत ही ज्यादा रो रही होती है, उसे पता होता है कि उसकी मॉम का तो मुझे पता है, पर मैं वी को बता भी नहीं सकती। और वी अपनी मॉम को बहुत ही ज्यादा याद करता है। इन्हीं बातों को सोच सोच कर वो बहुत रो रही होती है और वी भी वहाँ पर उसके पास आ जाता है और उसके सर पर हाथ लगाकर उसे सॉरी करने लगता है कि मैंने गलत किया, मुझे तुम पर इस तरह नहीं चिल्लाना चाहिए था। पर मीरन तो अभी तक रोई जा रही होती है। तो ये भी जब मीरन की चिक्स पर हाथ लगाते तो वो ठंडी हुई होती है, ये देखकर वो कहता है कि मैंने बोला ना तुम्हें कभी रोना नहीं चाहिए, तुम्हारी ठंडी चिक्स मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, तुम बहुत ही ज्यादा क्राई बेबी हो, जल्दी से चुप हो जाओ, मैं तुम पर ऐसे कभी भी नहीं बोलूंगा। तो मीरन कहती है कि आप अपने ऑफिस में जाए, मैं बस एक ही मिनट में आपके ऑफिस में आ रही हूँ। पर वी उसको कहाँ पर छोड़ने वाला था, वो मीरन से कहने लगता है कि मेरे साथ चलो, मैंने तुम्हें कहीं पर लेकर जाना है। अब ये जो दोनों वर्कर होते हैं ये दोनों आपस में बैठकर वी के बारे में बुराइयां वगैरह करने लगते हैं कि इसने पता नहीं अपने आप को क्या समझा हुआ है, ये तो बस यही सोचता है कि ये सब पर अपने हुक्म चला सकता है और कोई भी इसके आगे ना बोले, जैसे इसी ने ये कंपनी बनाई हो, पर इसको तो ये कंपनी वैसे मिली है ना, इसने कौन सी ये खुद बनाई। दूसरे वाला कहता है कि क्या हो गया, वो तो तुम्हारा बॉस है, तुम्हें अपने बॉस के बारे में इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। ये सुनकर कहता है कि मैं क्या करूं अगर वो मेरा बॉस है तो। और फिर उसके साथ खाने लगता है। अब इधर भी दिखाया जाता है जो मीरन को उसी अम्यूजमेंट पार्क में ले आता है जहाँ पर वो पहले भी मीरन के साथ आया था। अब मीरन को एक साइड पे बिठाकर उसके लिए आइसक्रीम लेने के लिए जाता है और आइसक्रीम लेकर जब आता है तो मीरन से कहता है कि मुझे नहीं पता तुम्हारे माइंड में क्या चल रहा है, तुम बिल्कुल चुप हो, पर मैं तुम्हें एज अ बॉस यही कहूंगा कि तुम्हें अभी किसी भी चीज के बारे में कुछ भी नहीं सोचना, बल्कि बस ये आइसक्रीम खाओ। ये बात सुनकर मीरन खुश होकर आइसक्रीम खाने लगती है और फिर भी कहता है कि आज के दिन को हमें ऐसे एंजॉय करना चाहिए जैसे कि ये आखिरी दिन हो। अब ये बात सुनकर मीरन भी कुछ चुप हो जाती है और थोड़ी परेशान भी होती है। ये देखकर भी उससे पूछ रहा होता है कि तुम्हारी क्या एक्सप्रेशन है, तुम क्या सोच रही हो, मुझे अपने एक्सप्रेशन के बारे में बताओ। अब ये बात सुनते ही मीरन जल्दी से अपने एक्सप्रेशन को स्माइल में चेंज करते हुए कहती है कि मैं आपकी तरफ बहुत ही ज्यादा खुश होकर देख रही हूँ और मैं भी आपके साथ इस दिन को लास्ट डे की तरह गुजारना चाहती हूँ। ये सुनकर तो वी भी स्माइल करने लगता है, खड़ा होकर उसके आगे अपना हाथ करता है कि मेरे हाथ को पकड़ो। अब मीरन भी खड़ी होती है और उसके हाथ को पकड़कर वी के साथ चली जाती है। अब दोनों बहुत ही ज्यादा साथ में एंजॉय करते हैं, बहुत सी राइड्स वगैरह भी लेती हैं और इसमें तो वी की हालत खराब हो गई थी, बट फिर भी नहीं रोकना होता। कहने लगता है कि हमें और भी राइड्स लेनी चाहिए, पर मीरन मना कर देती है कि तुम्हारी हालत ठीक नहीं है तो हमें किसी भी राइड पर नहीं बैठना चाहिए। अब ये भी दोनों हॉन्टेड हाउस में चले जाते हैं, जहाँ पर जाते ही उन्हें सबसे पहले एक भूत नजर आता है जिसको देखकर मीरन तो बहुत ही ज्यादा डर जाती है, पर वी को ना फेस नजर आने की वजह से वो तो उस भूत से डर ही नहीं रहा होता। यहाँ तक कि मीरन को भी कहता है कि मुझे पहले तो ये बताओ कि तुम इस भूत से क्यों डर रही हो, इस घोस्ट में ऐसा क्या है और इसके एक्सप्रेशन के बारे में भी बताओ। पर मीरन तो बेचारी बहुत ही ज्यादा डरी हुई थी, वो कहने लगती है कि इस बात को छोड़े, पर वी कहाँ पर छोड़ने वाला था, वो तो उसके फेस को देखने लगता है जो कि उसे नजर तो आ नहीं रहा होता, पर फिर भी देखने की ट्राई कर रहा होता है कि लोग भूतों से क्यों डरते हैं, मैं भी डरना चाहता हूँ, मुझे भी तो बताओ कि, कि कैसे दिखते होते हैं। बस मुझे तो ये नजर आ रहा है कि इनकी हालत क्या है, इनके कपड़े कितने गंदे हैं, इससे पता लगता है कि भूत कितने गंदे होते हैं, शक्ल तो ना ही देखो। अब भूत बेचारी की भी शक्ल उतर जाती है इसकी बातों को सुनकर और वो मीरन से कह रहा होता है कि बताओ ना इसके एक्सप्रेशन क्या है, और वो उसे भी कहता है कि तुम्हें अपनी शर्ट को चेंज कर लेना चाहिए, ये शर्ट बहुत ही बुरी है और जब तुम लोग मरते हो तब तो हम इतने अच्छे से साफ सफाई करके तुम लोगों को दफनाते हैं, पर ये बताओ तुम लोग इतने गंदे कैसे हो जाते हो, ऐसा भी क्या करते हो। अब मीरन से एक्सप्रेशन के बारे में पूछा होता है, क्यूरियस हो रहा होता है कि, कि लोग कैसे दिखते होंगे, तो मीरन बताती है कि उसको आप पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा है तो हमें यहाँ से जाना चाहिए। पर वी तो यही कहते हुए जा रहा होता है कि मैं इसके फेस को कभी देखना चाहता हूँ कि भूत कैसे दिखते होंगे, और मुझे तो लगता है कि अगर रियल भूत भी मेरे सामने आ जाता तो मैं तो उससे भी नहीं डर पाऊंगा, क्योंकि मुझे तो उसका फेस ही नहीं नजर आएगा या मुझे फेस उसका नजर आएगा, मैं तो यही बात सोचता रहता हूँ। और अपनी फेवरेट राइड पर भी बैठने के बाद भूतों के बारे में बातें कर रहा होता है। मीरन कहती है कि बस भी कर दे, जब से आए हैं बस फेस के बारे में पूछी जा रहे हैं। तो वो कहता है कि मुझे डर नहीं ना लगा, इसलिए मैं फेस के बारे में पूछ रहा हूँ कि तुम्हें डर क्यों लग रहा था। तो मीरन कहती है कि मुझे उसका हॉरर फेस नजर आ रहा था इसलिए मुझे उससे डर लग रहा था। तो आपको फेस कौन से नजर आते जो आपको डर लगे। ये सुनकर वी उसे कहने लगता है कि मीरन क्या तुम मुझे बुली कर रही हो। तो मीरन उसे सॉरी करने लगती है कि मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था। तो आगे से वी भी स्माइल करता है कि मैं तो मजाक कर रहा था। अब उसकी स्माइल को देखकर मीरन भी स्माइल करने लगता है, कहते हैं कि मैं अब आपकी तरफ देख रही हूँ फुल स्माइल के साथ। अब उस राइड के एंड होने के बाद उसी राइड में चलते हुए वी मीरन से बात कर रहा होता है, बता रहा होता है कि जब से तुम मुझे मिली हो मैं तब से बहुत ही ज्यादा स्माइल करने लगा हूँ और ये बात मैं ज्यादा फील करता हूँ कि मेरी चिक्स बहुत ही ज्यादा बड़ी हो रही है आजकल और मुझे लगता है कि हम दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं। जिसके पास भी गर्लफ्रेंड आ जाती है वही इंसान बेटर पर्सन बन जाता है और मैं भी बिल्कुल ऐसे ही सेम चाहता हूँ कि तुम भी मेरी गर्लफ्रेंड बन जाओ, क्या हम दोनों डेट कर सकते हैं। ये बात कहकर जैसे पीछे मुड़कर देखता है तो वहाँ पर तो मीरन होती ही नहीं। ये देखकर तो परेशान हो जाता है कि मीरन कहाँ पर गई। और वहाँ पर लोगों की इसको किसी के भी फेस नजर तो नहीं आ रहे होते, पर फिर भी ये मीरन को आवाजें देकर उसे ढूंढ रहा होता है। जैसे मीरन इसे नजर आती है तो उसे जल्दी से जाकर हक कर लेता है। अब हमें मीरन की साइड दिखाई जाती है कि किस तरह मीरन गुम हो गई थी। दिखाया जाता है कि जब वो वी की वीडियो बना रही होती है तो वही चूल्हे से लगकर गिर जाती है, जिसकी वजह से उसे उठा भी नहीं जा रहा होता। और वैसे ही वी उसको आवाजें देने लगता है तो ये भी वी को आवाजें दे रही होती है, पर ना तो वी इसकी आवाज सुन रहा होता ना ही ये वी को ढूंढ पा रही होती है। और जैसे ही वी को मीरन नजर आती है तो वो मीरन को हक कर लेता। मीरन भी उसको इस तरह हक किया देखकर उसको अच्छे से हक कर लेती है। और वी उसको हक करने के बाद बताने लगता है कि तुम मेरे क्लोज होने की इतने अच्छे से प्रमोट होने वाली थी, ये नहीं बताता कि मैं तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड बनाने वाला था और बस उसे हक करके रखता है। अब ये जब मीरन को घर तक वापस छोड़ने के लिए आता तो मीरन चुप करके अपने घर की तरफ जाने लगती है, पर वी उसे रोककर पूछने लगता है कि तुम्हें क्या हुआ है, तुम बिल्कुल चुप चुप रहती हो, बल्कि अब चुप करके आई हो, पहले तो चुप नहीं होती थी। तो यहाँ पर मीरन भी उसे कह देती है कि मैं थक गई थी ना इसलिए बिल्कुल चुप थी। ये सुनकर भी कहता है कि चलो ठीक है, कल काम पर लेट आ जाना, अच्छे से रेस्ट करना और रेस्ट करने के बाद ही काम पर आना। ये सुनकर मीरन खुश हो जाती है और कहने लगती है कि मैं आपकी तरफ स्माइल करके देख रही हूँ और आपको thanks भी कह रही हूँ क्योंकि आज आपके साथ मुझे बहुत ही अच्छा लगा और बहुत ही मजा आया और मैं अभी बहुत ही ज्यादा खुश होकर आपकी तरफ स्माइल कर रही हूँ। ये सुनकर तो वी भी स्माइल करने लगता है और मीरन उसको जाते हुए कहते हैं कि अच्छे से जाना, ड्राइव भी सेव करना और घर जाकर तीन टाइम का खाना भी खाना, खाना खाना बिल्कुल भी नहीं भूलना। ये कहकर वो वी को भेज रही होती है, पर वी आगे से कहता है कि मैं चाहे लोगों के फेसेस को नहीं देख सकता, पर मैं तुम्हें ये कह सकता हूँ कि तुम मेरे लिए परेशान नहीं हो, मैं अपना ख्याल रख लूंगा। ये कहकर वी वहाँ से चला जाता है। अब वी के वहाँ से जाने के बाद मीरन दोबारा से परेशान हो जाती है और नेक्स्ट डे ऑफिस में दिखाया जाता है कि वी मीरन को ढूंढ रहा होता है पूरे ऑफिस में, पर उसे मीरन कहीं पर भी नहीं मिल रही होती। ये देखकर वो परेशान हो जाता है और जैसे किचन में पहुंचते तो वहाँ पहुंचते साथ ही उसे हॉट चॉकलेट कॉफी की रेसिपी मिल जाती है जो मीरन इसके लिए छोड़कर चली गई थी, क्योंकि उसने बोला था कि वो जब यहाँ से जाएगी तब वो हॉट चॉकलेट की रेसिपी बताकर चली जाएगी। ये देखकर तो वी जल्दी से उसे कॉल्स वगैरह करने लगता है, पर वो कोई भी कॉल पिक नहीं कर रही होती, इसलिए वो जेनॉन के ऑफिस में पहुंच जाता है, उसे पूछने लगता है कि क्या तुमने मीरन को देखा? तो कहता है कि मैं मीरन को क्यों देखूंगा और वैसे भी वो तुम्हारी सेक्रेटरी है, मेरा उसे क्या वास्ता। पर वी को परेशान देखकर पूछने लगता है कि वी क्या हुआ, तो वो बताता है कि मैं मीरन को नहीं ढूंढ पा रहा, पता नहीं वो कहाँ पर गई है और ना ही वो कॉल्स वगैरह अटेंड कर रही है, मैं क्या करूँ, मैं उसको कहाँ पर ढूंढूं। तो चेनॉन उससे पूछता है कि उसने तुमसे लास्ट टाइम क्या बात की थी और क्या तुम्हारे लिए वो कोई चीज नहीं छोड़ के गई। तो वो बताता है कि जब मैं किचन में गया था तो उसने मेरे लिए हॉट चॉकलेट वाली रेसिपी लिखकर किचन में लगा दी थी और मैंने उसे बोला था कि कल काम पर लेट आना, पर इतना लेट आना ये नहीं बोला था और अभी तो दोपहर हो गई है तो वो कहाँ पर है। पर चेनॉन कहता है कि अगर उसे तुम्हारी एक दो कॉल्स नहीं पिकी तो इसमें इतना घबराने वाली क्या बात है, वो आ जाएगी, उसका वेट कर लो। पर वी कहता है कि नहीं, मैं उसका वेट नहीं कर सकता, मुझे उसको ढूंढना होगा। चेनॉन कहता है कि चलो ठीक है, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ, दो लोग अगर ढूंढते हैं तो वो जल्दी मिल जाएगी। अभी तो उसके आगे की कोई भी बात नहीं सुनता, वहाँ से जाने लगता तो चेनॉन को भी इसके पीछे जाना पड़ता है। एचआर डिपार्टमेंट से उन्हें पता लगता है कि मीरन ने तो अपना रेजिग्नेशन लेटर दो तीन दिन पहले ही दे दिया था। ये सुनकर तो वो परेशान हो जाता है और कहने लगता है कि क्या मतलब, और वो बताती है कि बस आपके सिग्नेचर की जरूरत है ताकि ये लेटर अप्रूव हो जाए। बाकी उसने मुझे ये बताया कि वो यहाँ से छोड़ने के बाद अपनी फैमिली के बिजनेस को संभालना चाहती है, इसलिए हमने ज्यादा क्वेश्चन वगैरह नहीं की।
अभी जो चनौन के साथ होता है एविस बताती है कि मैंने उनके घर पर कॉल की थी, पर पता लगता है कि वो तो सुबह सुबह काम के लिए निकली थी, उन्हें भी नहीं पता कि वो कहाँ पर है। ये सुनकर वी कहने लगता है कि चलो ठीक है, मैं हर जगह को चेक करता हूँ अच्छे से ताकि कहीं पर तो मीरन मिल जाए। चनौन कहता है कि मैं भी जाऊंगा, दो लोग साथ में हो तो अच्छा होता है। तो वी कहते हैं कि चलो ठीक है, मैं जगह को चेक कर लूंगा, तुम मीरन के घर पर चले जाना। ये कहकर वहाँ से चला जाता है। अब चनौन भी उसके पीछे आ जाता है और पूछने लगता है कि तुम्हें क्या यकीन है कि वो तुम्हारी वजह से तुम्हें छोड़कर नहीं गई। तो वी कहता है कि अब तुम यहाँ पर फाइट लेना चाहते हो, जो इंपॉर्टेंट काम है पहले वो करो, उसको ढूंढने का। पर चनौन कहता है कि मैं तो कंफर्म कर रहा हूँ कि अगर वो तुम्हारी वजह से छोड़कर गई है तो क्या पता वो नहीं चाहती कि उसे ढूंढा जाए। पर आगे से वी कहता है कि तुम्हारे बेवजह के क्वेश्चंस का मैं आंसर नहीं दूंगा। ये कहकर वहाँ से चला जाता है। अब मीरन को हर जगह पर ढूंढ रहा होता है, उसे आवाजें दे रहा होता है। जिन जिन जगहों का वी को पता था उन हर जगहों पर होकर आ गया था। इधर चनौन दिखाया जाता है जो मीरन के घर पर पहुंच जाता है। आगे से उसकी ग्रैंड माँ डोर ओपन करती है, पूछने लगती है कि क्या हुआ। तो वो मीरन के बारे में पूछ रहा होता है तो वो बताती है कि मीरन घर पर नहीं है, वो तो सुबह में काम के लिए निकली थी। मेरी मीरन ने क्या कोई गलती कर दिया? तो चनौन कहता है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, क्या मीरन ने आपको कुछ और कहा था? तो वो कहते हैं कि नहीं मुझे कुछ भी नहीं कहा उसने। फिर से पूछने लगते हैं कि मेरी मीरन ने क्या किया है। तो वो बता देता है कि आपकी मीरन ने रिजाइन दे दिया है कंपनी से, अपनी जॉब को छोड़ दिया। जब हमने उससे कांटेक्ट करने की ट्राई की तो आगे से उससे कांटेक्ट नहीं हो पाया। इतने पीछे से मीरन की मॉम आ जाती जिन्होंने रिजाइन का सुन लिया था, जल्दी से अपनी मॉम को काम के लिए वहां से भेज देती है और कहती है कि मैं इनसे बात खुद ही कर लेती हूँ। अपनी मॉम के जाने के बाद पूछी होती कि क्या हुआ मीरन का, तो वो बताता है कि मीरन ने जॉब से रिजाइन दे दिया है और हम उससे कांटेक्ट करने की ट्राई कर रहे हैं पर उससे बात नहीं हो पा रही। ये बात सुनकर मीरन की मॉम कहती है कि अगर उसने रिजाइन दिया तो मैं उसके डिसीजन की रिस्पेक्ट करती हूँ, बाकी अगर वो आती है तो मैं तुम्हें बता दूंगी ताकि आप लोग उससे बात करने के लिए आ जाना, पर अभी आप हमारे घर से चले जाओ। ये सुनकर चेनौन कहता है कि चलो ठीक है मैं चला जाता हूँ। अब चेनौन जो कार से जा तो रहा होता है पर रास्ते में मीरन को भी कॉल कर रहा होता है, पर मीरन तो किसी की भी कॉल अटेंड नहीं कर रही होती। इधर भी दिखाया जाता है जो म्यूजियम पार्क में भी पहुंच गया था, वहाँ पर भी मीरन को ढूंढता है पर मीरन वहाँ पर भी नहीं होती और कॉल्स भी कर रहा होता है। अब जब उसने एक मैसेज छोड़ना होता है तो उसे यही कहता है कि तुम कहाँ पर हो, मुझे एक बार मिल जाओ, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। और अच्छे से म्यूजियम पार्क को चेक कर रहा होता है, मीरन को आवाजें भी दे रहा होता है। अब भी जो आंट नोई के घर पर आ गया था उनके डोर को नॉक करता है और आंट नोई जैसी आती है तो उनसे मीरन के बारे में पूछा होता है, पर वो आगे से कहती है कि मुझे तो नहीं याद कि हमारी कोई अपॉइंटमेंट भी थी। तो वह कहता है कि सॉरी मुझे नहीं आना चाहिए था, मैं गलत टाइम पर आया हूँ और बगैर बताए भी, पर मीरन ने जॉब से रिजाइन दे दिया और अब पता भी नहीं है कि वो कहाँ पर है। इस पर आंट नोई कहती है कि तुमने क्या समझ रखा है कि मैं तुम्हारी सेक्रेटरी को तुमसे चुरा लूंगी। तो वे कहते हैं कि नहीं नहीं मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था, मैं तो बस आपसे ये पूछने के लिए आया हूँ कि मीरन कहाँ हो सकती है, आपको कोई आइडिया हो कि वो कहाँ पर मुझे मिलेगी। तब इग्नो इसकी बात को सुनकर कहती है कि तुम्हें उसकी बातों को याद करना होगा, उसकी बातों को याद करके वो वाली जगह ढूंढो जहाँ का उसने तुम्हें एक बार बताया होगा और देखना तुम्हें वो वहीं पर मिल जाएगी। अभी ये बात सुनकर सोचने लगता है कि मुझे कौन सी जगह का सोचना चाहिए, मीरन कौन कौन सी जगहों के नेम लेती थी। अब उसे एक जगह याद भी आ जाती है तो चेनौन दिखाया जाता है जिसको मीरन के छुपने की जगह याद आ जाती है कि वो टॉप फ्लोर पर चली गई होगी बिल्डिंग के। इधर से वी भी भाग रहा होता है और दूसरी तरफ से चेनौन भी भाग रहा होता है। अब चेनौन जो टॉप फ्लोर पर तो पहुंच जाता है पर पहुंचने के बाद वो देखता है कि यहाँ पर तो मीरन है ही नहीं। और इधर वी दिखाया जाता है जो उसी जगह पे पहुंच जाता है जहाँ पर मिरन सच में होती है। मिरन को देखकर मिरन को आवाज देता है। मिरन तो बिल्कुल शॉक हो जाती है और दोनों जब एक दूसरे को देख रहे होते हैं तो वी को मिरन की बात याद आती है जब उसने पूछा था कि अगर तुम डिसअपियर हो जाती हो या परेशान होती तो कहाँ पर जाती हो, तो उसने उसको बताया था कि मैं बस स्टॉप पर जाती हूँ, वो भी कौन से वाला, वहाँ पर मैं अपनी कॉलेज लाइफ से जाती हूँ, हमेशा बस वहीं पर जाकर बैठ जाती हूँ और कुछ टाइम बैठने के बाद मैं ठीक भी हो जाती हूँ। तो आगे से भी उसे कहता है कि मैं भी उस जगह पर होता था, कभी तुम मुझे नजर तो नहीं आई। तो यहाँ पर मिरन कहती है क्योंकि आपको फेस नहीं नजर आते, जबकि वी ने तब मिरन को देखा हुआ था पर मिरन को क्लासेस के साथ देखा था। प्रेजेंट में तो वी मिरन को डांट रहा होता, कहने लगता है कि तुम कहना क्या चाहती हो, तुम इस तरह डिसअपियर क्यों हो गई, तुम्हारा क्या मकसद है, अगर तुम मुझे कुछ टाइम ना मिलती तो मैं तुम्हारी रिपोर्ट करवाने वाला था मिसिंग, पर इससे पहले तो मुझे मिल गई और मैंने अभी तक रिपोर्ट भी नहीं करवाई थी। और तुम्हें तो इस बात का पता है ना कि मैं इसी जिंदगी से गुजरा हूँ और तुमने भी मेरे साथ ऐसा करने की क्यों ट्राई की, तुम्हें तो मेरे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था ना, तुम्हारा दिल के पत्थर का है जो तुम्हारा ये सब करने को मेरे साथ दिल किया। मिरन बुलाने की ट्राई कर रही होती है वी को, पर वी तो अपनी बातें सुनाई जा रहा होता है। कहने लगता है कि अगर तुम चली जाती तो तुम्हारे बगैर मैं स्माइल कैसे करता, और सॉरी वगैरह करने के बाद वी के गले लग जाते, उसे बहुत रोना आ रहा होता है वी की हालत को देखकर, तो वी भी उसको हक कर लेता है। और इधर हमें तनाया दिखाई जाती है जो चनोन को कॉल करती है और चनोन से कहती है कि तुम कहाँ पर हो, क्या तुम अपने घर पर हो, मैं तुम्हारे घर पर आ रही हूँ तुमसे बात करने के लिए इन्वेस्टमेंट की। वो तो आगे से कह रहा होता है कि क्या तुम कभी किसी और दिन नहीं आ सकती, तो वो कहती है कि नहीं मुझे आज ही आना है। ये कहकर कॉल भी कट कर देती है और चनोन के घर पर पहुंच जाती है, उसकी मॉम के साथ बैठी होती है तो वहाँ पर चनोन भी आ जाता है। तो चनोन की मॉम अपने साथ अपने बेटे को बिठाकर बात कर रही होती है। चनोन कहता है कि आप यहाँ पर क्यों तनाया, तुम क्यों आई हो इतनी जल्दी में? तो तनाया बताती है कि आपकी मॉम ने ही मुझे बुलाया है ताकि मैं आपके साथ एक चीज को देख पाऊँ। अब चनोन को तो समझ नहीं आ रहा होता है कि ऐसी क्या चीज है। और फिर चनोन की मॉम उसको पिक्स दिखाने लगते हैं कि ये देखो, तो वह कहता है कि ये तो मिरन है और ये दूसरी वाली कौन है। तो उसकी मॉम कहने लगती है कि पहचानो ना, तुम्हें पहचान आ जाएगी। अब चनोन कहता है कि देखी देखी तो लग रही है पर पता नहीं लग रहा कि, कि कौन है। यहाँ पर चनोन की मॉम बता देते हैं कि मिरन ने जिसका नेम यूज किया था वो नेम वाली रियल पर्सन यही है, उसने इसी का नेम यूज किया था। अब चनोन कहता है कि इस बात का तो मुझे पहले से पता है कि उसने किसी और का नेम यूज किया और मैंने इसीलिए उसको बुला लिया ताकि वो वी की अटेंशन ले पाए। बिल्कुल सेम वैसे ही हुआ। पर जैसे चनोन की मॉम बताते हैं कि ये औरत कोई और नहीं बल्कि वी की मॉम है, ये सुनकर तो वो शॉक हो जाता है कि क्या मतलब। और तनाया कह रही होती है कि क्या तुम्हें इस बात का नहीं पता था या कुछ भी नहीं पता इस बारे में। इस पर तो चनोन चुप हो जाता है। इधर वी दिखाया जाता है जो मिरन के साथ होता है, उससे पूछा होता है कि तुम्हारा मसला क्या है और तुम्हें क्या लग रहा था कि तुम यहाँ पर आने के बाद पकड़ी नहीं जाओगी, वो भी मेरे जैसे आईक्यू वाला पर्सन, और तुम्हें क्या लगा था कि तुम बगैर बताए जॉब छोड़कर चली जाओगी और मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, वो भी तुम्हारी हॉट चॉकलेट कॉफी की वजह से। ये बात मत भूलना कि मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ने वाला। और फिर पूछा होता है कि बताओ तुम क्यों छोड़ के गई थी, तो मीरन कहती है कि मुझे शर्म फील हो रही थी, मैं किसी बात पर बहुत ही ज्यादा शर्मिंदा हूँ। अब भी तो उसकी तरफ देख रहा होता है कि क्या मतलब। और इधर तनाया दिखाई जाती है जो मिरन के बारे में बात कर रही होती है कि एक लड़की ने अपना नेम भी चेंज किया और उसके बाद दूसरे का नेम यूज किया और ऊपर से वी की मॉम को भी जानती है, तो इसका मतलब वो किसी प्लान के साथ यहाँ पर आई है और हमें उसके ऊपर यकीन नहीं करना चाहिए, वो तो यकीन के काबिल ही नहीं है। चनोन की मॉम चनोन से कह रही होती है कि अब वी की मॉम ने उसको भेज दिया ना, अब उसका नेक्स्ट प्लान यही होगा कि वो नेक्स्ट इनोवेशन को भी ले लेगी। और तनाया कहती है कि जो बातें मुझे सामने नजर आ रही है उसने तो कभी वी की मॉम का बताया भी नहीं और वो अभी तक तुम लोगों से झूठ बोल रही है। और उसके बाद वो बिगनोई को भी जानती थी और हॉट चॉकलेट कॉफी को भी। ये कितनी अजीब बात है ना, ऐसा लगता है कि वो प्रोफेशनल कॉन आर्टिस्ट है। चनोन की मॉम कहने लगती है कि वो हमसे कुछ ना कुछ तो हाइड कर रही है, हमें हर चीज का पता लगवाना होगा कि उसके आगे क्या प्लान है और वो अब क्या करना चाहती है और वी की मॉम को कैसे जानती। उनके तो काफी ज्यादा क्वेश्चंस होते हैं। इधर वी दिखाया जाता है जो मीरन से कहता है कि तुमने मुझसे झूठ बोला, पर क्यों बोला ये तो बताओ, तुम मुझे इरिटेट क्यों कर रही हो इतना, और ये भी बताओ कि तुम किस तरह का फेस बना रही हो। ये सुनकर मीरन उसको बता देती है कि मैं शर्मिंदा फील कर रही हूँ, मैं तुम्हारी तरफ देख तो रही हूँ पर अपनी आंखों में बहुत ही ज्यादा गिल्ट फील कर रही हूँ। ये सुनकर वी कहने लगता है कि तुम्हारे कहने का मतलब क्या है, तुमने क्या झूठ बोला बताओ तो। अब मीरन वी की बात सुनकर उसे बताने वाली होती है, पर हमें एक पास का सीन दिखाया जाता है वी की मॉम का, जब वो वेडिंग के लिए तैयार वगैरह हो रही होती है तो वहीं पर चेनोन की मॉम भी आ जाती है, जो आकर कहने लगती है कि मुझे तुम बिल्कुल भी पसंद नहीं, ऊपर से मेरे छोटे भाई के साथ शादी कर रही हो। एक बात मैं तुम्हें बता दूं, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। मुझे चीजें बहुत बुरी लगती है जब भी कोई बाहर का पर्सन हमारे घर में आ जाता है और ये देखकर भी नफरत होती है कि एक चीप चीज को चाइना प्लेट में सर्व किया जाए। वो इनडायरेक्टली वी की मॉम को चीप कह रही थी और आगे से वी की मॉम कुछ बोल नहीं रही होती, बस उनकी बातों पर गुस्सा आ रहा होता है। और वह भी कहती है कि मुझे नहीं पता कि मेरी फैमिली में कितने लोग तुम्हें एक्सेप्ट करेंगे, पर मुझे क्या, वो लोग सभी एक्सेप्ट कर ले, पर मैं तुम्हें कभी एक्सेप्ट नहीं करूंगी और ना ही तुम्हें कभी जीने दूंगी। ये बातें करने के बाद वो वहाँ से चली जाती है और इसे उन पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है। वी मीरन से कह रहा होता है कि तुम इस तरह डिसअपियर क्यों हो गई, मुझे बहुत नफरत है जब लोग मेरी लाइफ से डिसअपियर हो जाते हैं और बाकी लोगों को भी तुम्हारी फिक्र हो रही थी, अब इस तरह दोबारा गायब होने की जरूरत नहीं है। मीरन आगे से सर पकड़ लेती क्योंकि वी उसकी बात ही नहीं सुन रहा होता और वी उसे कह रहा होता है कि जब से मेरी माँ मुझे छोड़कर गई है तब से तो मेरा दिल वैसे ही मिसिंग हो गया है। ये बात कहकर वी की आंखों से भी आंसू आने लगते हैं और मीरन भी रो रही होती है और उसको चुप करवा लेते हैं कि आगे कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है। और मीरन कहने लगती है कि जिस वजह से मैं डिसअपियर हुई थी वो मैं रीजन अभी नहीं बता सकती। ये सुनते साथ ही वी मीरन को फर्स्ट किस कर लेता है और किस करने के बाद कहता है कि मुझे हर चीज का पता है। तो वो कहती है कि क्या मतलब। मीरन को तो लग रहा होता है कि इसको अपनी मॉम का पता है, पर ऐसा नहीं होता। वी को तो ये पता होता है कि इसके दिल में भी मेरे लिए फीलिंग्स है और कहने लगता है कि तुम इसलिए मुझे अपनी फीलिंग्स के बारे में नहीं बता पा रही थी ना क्योंकि मैं एक कंपनी का सीईओ हूँ और तुम एक पुअर गर्ल हो, पर ऐसा कुछ भी नहीं, मैं तो ऐसा नहीं सोचता। अब मीरन को तो पहले समझ नहीं आ रहा होता कि इसके आगे से वो क्या बोले, उसने क्या समझा था और ये क्या निकला, और ना ही अभी उसने अपनी फीलिंग्स के बारे में बताया था, बल्कि वी से कहने लगती है कि आगे फ्यूचर में आपको मेरी गलती का पता लगेगा, उस गलती के बाद मुझे नहीं लगता है कि आप मुझे माफ करोगे। ये सुनते हुए उसको हग कर लेता है और कहने लगता है कि कुछ बड़ा ही होगा जिसकी वजह से तुमने डिसाइड किया कि तुम मेरी लाइफ से डिसअपियर हो जाओगी और मैं इसी वजह से सुनना नहीं चाहता और ना ही सुनना चाहूंगा। और हग करने के बाद मीरन को बताता है कि I love you. Miran तो आगे से कोई भी जवाब नहीं दे रही होती। इतने में बिग नॉय की कॉल आ जाती जो वी से पूछती है कि क्या तुम्हें मीरन मिल गया, तो वी बताता है कि जी मुझे मीरन मिल चुकी है। अब मीरन कॉल के बाद पूछती है कि किसकी कॉल थी, तो वो बताता है कि बिग नॉय की। ये बात सुनकर मीरन कहने लगती है कि क्या तुमने बिग नॉय को भी बता दिया, आठ नॉय तो मुझे इतनी बातें सुनाएगी कि मेरे कानों से भी खून आने लगेगा, तुमने ऐसा क्यों किया। तो आगे से वी कहता है कि तुम यही डिजर्व करती हो, अच्छी बात है कि वो तुम्हें बातें सुनाए ताकि तुम मेरी लाइफ से दोबारा डिसअपियर ना हो। अभी कहने लगता है कि तुम मुझसे क्या कहना चाहती थी, हम भी दूसरे कपल्स की तरह रहेंगे। ये बात सुनकर मीरन कहती है कि क्या मतलब दूसरे कपल्स, जिस पर वी कहता है कि तुम मुझे क्या बताना चाहती थी बताओ। तो मीरन आगे से उसे नहीं बताती बल्कि कहती कि क्या तुम संडे को फ्री हो। वी आगे से स्माइल करते हुए कहता है कि क्या तुम मुझे डेट के लिए पूछ रही हो, तुम मुझसे क्वेश्चन क्यों पूछ रही हो, बल्कि तुम तो मेरी सेक्रेटरी हो ना, तो तुम्हें तो मेरे शेड्यूल के बारे में पता होगा क्योंकि मैंने तुम्हारे रेजिग्नेशन लेटर को अप्रूव नहीं किया, इसका मतलब तुम कंपनी से नहीं गई हो। तो मीरन।
ये बात सुनकर कहती कि चलो ठीक है, मैं संडे को आपको सारी बात बता दूंगी जो भी मैंने बात कहनी थी। वी कहता है कि क्या तुम अभी नहीं बता सकते, इतना टाइम मुझे वेट करना होगा, तुम ऐसा करो वो बात अभी बता दो ना मेरी गर्लफ्रेंड। ये कहने के बाद खुद ही स्माइल कर रहा होता है। फिर मिरन से कहने लगता है कि आज से तुम्हारा निकनेम गर्लफ्रेंड होगा, जब भी मैं तुम्हें ये कहकर बुलाऊंगा तो तुमने मुझे आंसर भी देना है। ये सुनकर मिरन अपने सर को पकड़ लेती है और कहने लगती है कि मैं तुम्हारा क्या करूँ। तो आगे से भी कहता है कि बस तुम मुझे प्यार दो और कुछ भी नहीं चाहिए और मुझे कभी भी छोड़कर मत जाना। ये कहकर अपना हाथ आगे करके मिरन से पूछता है कि क्या मैं तुम्हारे हाथ को पकड़ सकता हूँ। उसके हाथ को देखकर मिरन से देखने लगती है और फिर अपने हाथ को वी के हाथ में दे देती है। वी तो काफी खुश हो रहा होता है, फिर उसके साथ जाने लगता है। इधर हमें तनाया दिखाई जाती है जो चेनॉन को वी के खिलाफ भड़का रही होती है और कह रही होती है कि अगर हम इस पिक्स का यूज करते हैं तो एक तीर से दो निशाने होंगे और देखना तुम वी से भी ऊपर हो जाओगे और वी कुछ भी नहीं कर पाएगा। और जो हर टाइम वो सेक्रेटरी को अपने पास रखता है ना, वो भी देखना झूठी होगी उसके सामने। पर चेनॉन कहता है कि मैं वी के साथ ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहता। तनाया कहती है कि वी को देखा है कि वो तुम्हारे साथ क्या करता है, ग्रैंडपा हमेशा उसी का साथ देते हैं और तुम्हारा साथ नहीं देते। यहाँ पर फैमिली वाली बात अंदर नहीं लेकर आओ, वी ने कभी भी तुम्हें फैमिली नहीं माना होगा। ये सारी बातें तनाया चेनॉन को जब सुना रही होती तो चेनॉन कहता है कि प्लीज मुझे सोचने का टाइम दो। तो वो कहती है कि इसमें सोचने वाली क्या बात है, मुझे तो पहले ये बताओ कभी उसने रिस्पेक्ट किया तुम्हारी, कभी भी रिस्पेक्ट शो करवाई? मुझे फर्क नहीं पड़ता, तुम टाइम लो जितना मर्जी टाइम लो सोचने का, इस चीज से मुझे जरा फर्क नहीं पड़ता, ये सब तुम्हारे लिए है, अपने बारे में सोचोगे अगर सोचोगे और ज्यादा टाइम नहीं लेना। ये कहकर तनाया वहाँ से चली जाती है। इधर मिरन की माम दिखाई जाती है जो मिरन के आने का वेट कर रही होती है। जैसे मिरन घर पर आती है तो उसकी माम पूछती है कि तुम इस तरह गायब क्यों हो गई बगैर कुछ बताए, तुम्हें कुछ तो बताना चाहिए था ना, और तुम्हारी कंपनी ने तो ये भी बताया कि तुमने रिजाइन दे दिया है और क्या तुमने उसको सच बता दिया? तो वह कहती है कि मैंने रेजिग्नेशन सबमिट भी करवा दिया तो मैं सच भी बताना चाहती थी, लेकिन उसने आगे से उसकी मॉम पूछी होती कि क्या उसने, तो मैंने बताती कि उसने अपना लव कन्फेस कर दिया जहाँ पर मैं आगे कुछ भी नहीं बोल पाई। तो उसकी मॉम कहती है कि फिर तुमने उसको क्या बताया? तो मीरन रोते हुए कहने लगती है कि मैं उसे कुछ भी नहीं बता पाई, बल्कि मैं तो उसे लाइक करती हूँ। ये देखकर मीरन की मॉम उसको हग कर लेती है, कहने लगती है कि रोने की जरूरत नहीं है, क्या हो गया है क्राई बेबी। तो अपनी मॉम के गले लगकर वो कहने लगती है कि मॉम मैं उसे सच बताना चाहती हूँ और मैं इसकी पूरी कोशिश करूंगी कि मैं उसे सारा सच बता दूं, बस मुझे थोड़ा और टाइम दे ताकि मैं उसे सच बता पाऊँ। तो उसकी मॉम कहती है कि ठीक है तुम टाइम लो, पर दो लवर्स के दरमियान कोई भी सीक्रेट नहीं होता, इसलिए तुम्हें उसे बात बतानी होगी, इससे पहले कोई भी ट्रबल वगैरह क्रिएट हो जाए। तुमने ये बात एक झूठ से स्टार्ट की थी, अब तुम्हें झूठी लाइफ में नहीं रहना बल्कि रियल लाइफ में आ जाओ और उसे सारा सच बताने के बाद झूठ वाली बात से ही दूर हो जाओ। तो मेरा कहते हैं कि जी मॉम मैं उसे सब कुछ बता दूंगी, चाहे वो मुझे हेट करे या प्यार करे, मैं सब कुछ सहने के लिए तैयार हूँ। ये सुनकर मिरन की मॉम उसको खुश होकर हग कर लेती है। इधर चेनॉन जो अभी तक उन्हीं पिक्स के बारे में सोचा होता है और साथ में तनाया की बातों के बारे में भी कि तनाया ठीक तो कह रही थी कि कभी भी उसने तुम्हारे काम की रिस्पेक्ट नहीं की और ना ही तुम्हारी कभी तारीफ की है। ये सब बातें सोच सोच के उसे गुस्सा तो आ रहा होता है पर उसे समझ नहीं आ रहा होता है कि उसे अब क्या करना चाहिए। और इधर हमें नेक्स्ट डे मिरन दिखाई जाती है जो कंपनी में जाने के लिए रेडी होती है, तभी देखते हैं कि वी तो बाहर आकर खड़ा हुआ है, उसे जल्दी से देखने के लिए जाती है। तो आकर वीर से पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो वो कहता है कि मैं तुम्हें पिक करने के लिए आया हूँ गर्लफ्रेंड। ये सुनकर वो वी को चुप करवाने लगती है कि इतना ऊंची नहीं बोलो। तो वी कहते हैं कि अच्छा अच्छा ठीक है चलो चलते हैं ना, हम लेट हो जाएंगे काम से। पर वैसे उसे याद आता है कि मुझे भी मिरन की मामा ग्रैंडमा से हेलो हाई करके आनी चाहिए, आखिर हम फैमिली बनने वाले हैं। पर मीरन उसे रोक लेते और कहने लगते कि अभी जाने की जरूरत नहीं है। ये सुनकर भी रुक जाता है और फिर उसको भी कार में बिठाता है, खुद भी उसके घर का डोर बंद करने के बाद उसे वहाँ से ले जाता है। अब कंपनी के बाहर जैसे पहुँचता है तो मीरन से कहने लगता है कि काम में हम गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं हुआ करेंगे, बल्कि मैं बॉस होऊंगा और तुम मेरी सेक्रेटरी होगी और कुछ भी नहीं, और बाहर हम एक कपल होंगे, ज्यादा हमें लवी डवी बनने की जरूरत नहीं है। ये बात सुनकर मीरन भी समझ आती है और वे भी कहता है कि तुम्हें मेरी बात समझ में आ गई है ना? तो वह कहती है कि हाँ हाँ मुझे समझ आ गई है। और फिर उसके सर पर प्यार करने के बाद काम कर रहा होता है, पर काम में तो मीरन को ही देख रहा होता है। मीरन जो काम बता रही होती है और कुछ ज्यादा ही मीरन के क्लोज हो रहा होता है तो मीरन वी से कहने लगती है कि मुझे लगता है कि मुझे अपने डेस्क पर जाना चाहिए ताकि मैं अपने काम को अच्छे से कर पाऊँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर रही तो लोगों ने देख लेना है और सबको पता लग जाएगा कि हमारे दरमियान क्या चल रहा है। वी आगे से कहता है कि इन बातों को मैं संभाल लूंगा, पर मीरन कहती है कि आपको याद हो कि मैंने अभी तक ये नहीं कहा कि मैं आपकी गर्लफ्रेंड हूँ। ये बात सुनकर तो वी का दिल ही टूट जाता है, कहने लगता है कि तुमने जो अभी बात की है ना उससे मैं हर्ट हुआ हूँ। तो मैं कहती है कि अच्छा हर्ट हुए हो, तो ये कहते हैं कि चलो ठीक है, अगर तुम अभी मेरी गर्लफ्रेंड नहीं बनी हो तो जाकर प्रिंटर से डॉक्यूमेंट्स लेकर आओ, अभी हम ऑफिशियली बन जाते हैं। ये बात सुनकर मीरन कहने लगती है कि क्या मतलब, तो फिर भी, भी उसे ऑर्डर दे देता है कि जाओ लेकर आओ। अब मीरन जब प्रिंटर के पास जाती तो वहाँ पर पहले से एक पेज पर लिखा हुआ था कि क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी। ये पढ़ने के बाद वो जैसे मुड़कर देखती तो पीछे भी आया हुआ था। वे उसे कहने लगता है कि मैं तुम्हें अपना सारा यूनिवर्स दे दूंगा जो मेरे इर्द गिर्द घूमता है। ये बात सुनकर मीरन कहती है कि मिस्टर वी, तो वी भी उसके पास आकर कहता है कि तुम्हारी हाँ है ना, क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन गई हो। अब मीरन तो आगे से कुछ भी नहीं बोल रही होती, जिसे देखकर वी कहते हैं कि चलो ठीक है, इसे मैं हाँ ही समझूंगा, और खुद ही उसे हग भी कर लेता है। अब वहाँ पर चनौन भी आकर इन दोनों को देख लेता और देखने के बाद चुप करके वहाँ से वापस चला जाता है। इसको तो ये देखने के बाद काफी गुस्सा आ रहा होता है कि ये दोनों अब साथ में हो गए हैं। और मीरन भी जब हॉट चॉकलेट कॉफी बना रही होती है तो वहाँ पर चनौन आ जाता है और पूछने लगता है कि तुम इस वीक कहाँ पर थी। मीरन आगे से चुप हो जाती है कि ये पता नहीं ऐसा क्यों पूछा है। तो चनौन कहता है कि क्या तुम चर्च में गई थी। ये बात सुनकर तो मीरन चुप हो जाती है और आगे से चनौन कहने लगता है कि अगर तुम सांस लेने के लिए गई थी तो मुझे तो बता देती, हमें इतनी फिक्र ना करनी पड़ती तुम्हारी कि तुम पता नहीं कहाँ पर चली गई हो। तो मीरन आगे से उसे सॉरी करने लगता है, पर चनौन भी किसी से काम नहीं था। वो कहने लगता है कि मुझे भी सेम ऐसी ही हॉट चॉकलेट कॉफी बनाकर पिला दोगी। पर मीरन उसे बताते हैं कि ये हॉट वाले तो खत्म हो गए हैं, अगर मैं आपको सिंपल वाले से बना देती हूँ तो क्या आप पी लोगे। तो चनौन उस पर भी हाँ कर देता है। तो मीरन भी जल्दी से बनाने पर लग जाती है। अब चनौन जिसने उसकी कॉफी सामने रखी हुई थी और खुद तनाया से बात कर रहा होता, तनाया से कहने लगता है कि मैं उस पिक के बारे में बात करना चाहता हूँ और बताओ कि हम इस पिक का कैसे यूज करें और क्या करना है। तो तनाया कहती है कि पहले तुम अपना माइंड बना लो, जैसे तुम अपना माइंड बना लोगे मैं भी तुम्हें सब कुछ बता दूंगी कि हमें क्या करना चाहिए। तो चनौन कहता है कि चलो ठीक है, मैं भी बेस्ट टाइमिंग का वेट करूंगा और हम दोनों मिलकर ये एक साथ काम करेंगे। इधर भी दिखाया जाता है जो मीरन के साथ बाहर आया होता है और मीरन उसको बता देती है कि चनौन ने मुझे आपके वाली कॉफी बनाने को बोला था, मैंने भी उन्हें बनाकर पिला दी, क्या मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो भी कहता है कि वैसे तो मुझे बुरा लगता है कि तुम उसके लिए बनाओ, पर जैसे मीरन बताती है कि वो ज्यादा स्ट्रेस में आने के बाद खुली हवा में जाकर सांस लेता है, तो वी भी कहता है कि हाँ उसकी मॉम देखिए ना कितना प्रेशर डालती है उस पर, तो उसे भी अपनी मॉम का कहा बर्दाश्त करना पड़ता है, इसलिए तुम भी उसके लिए कॉफी बना सकते हो, कोई मसला नहीं। मीरन जो कॉफी वाली बात से वी को थैंक्स कह रही होती है आगे से, जब वी भी उसको कहता है कि गर्लफ्रेंड, वो भी उसको आगे से बॉयफ्रेंड कहती है। ये सुनते साथ ही वी तो हमारा शर्माने लगता है और स्माइल भी कर रहा होता है। ये देखकर मीरन उसको तंग कर रही होती है कि तुम स्माइल कर रहे हो, तुम स्माइल कर रहे हो। इसी में दोनों की एक्सीडेंटली किस हो जाती है, जिसके बाद तो मीरन भी शौक होती है और वी भी शौक होता है। वी तो मीरन को फिर अच्छे से किस कर लेता है। रात में सोने के टाइम पर भी मीरन को वही किस याद आ रही होती है और वी को भी वही किस याद आ रही होती है। दोनों ही उस सीन को सोच सोच कर बिल्कुल पागल हुए होते हैं। और हमें नेक्स्ट दिखाया जाता है कि नेक्स्ट इनोवेशन के लिए मीटिंग चल रही होती है। वी भी अपनी एप्लीकेशन के बारे में उन्हें बता रहा होता है। अब ग्रैंडपा भी उसके एप्लीकेशन के बारे में सुनने के बाद कहते हैं कि तुमने काफी अच्छे से बताया और बिग नॉय ने भी इन्वेस्टमेंट कर दिया इसमें। वी तो काफी खुश हो रहा होता है। ग्रैंडपा सभी को बताने लगते हैं कि मैं एक पार्टी अरेंज करवा रहा हूँ जहाँ पर सभी इन्वेस्टर्स और काफी लोग आएंगे और उसकी जिम्मेदारी मैं आपको दे रहा हूँ, मतलब चेनॉन की माम को। वो तो खुश हो जाती है और कहने लगती है कि जी जी मैं कर लूंगी। अब सभी लोग मीटिंग से चले जाते हैं और मीरन भी वी के लिए खुश हो रही होती है और चेनॉन भी एवी से कह रहा होता है कि मुझे सारी इन्फॉर्मेशन चीजें वगैरह चाहिए। ये सब बातें सुनने के बाद चेनॉन की माम कहने लगती है कि मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ अगर तुम्हें मेरी हेल्प की जरूरत हो, क्योंकि आखिर तुम वी के साथ मुकाबला कर रहे हो। ये बात सुनकर वी कहने लगता है कि मुझे चेनॉन पर पूरा यकीन है, देखना वो बहुत अच्छा काम करेगा क्योंकि मैंने मीरन को कॉफी बनाने की परमिशन जो दे दी है चेनॉन के लिए। ये बात सुनकर चेनॉन की मॉम कहने लगती है कि तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे तुम्हारी किसी चीज को ऑन कर लिया हो, ये सिर्फ तुम्हारी सेक्रेटरी तो है, ये तो इसका काम है ना। ये बात सुनकर वी कहने लगता है कि ये सिर्फ सेक्रेटरी नहीं है। ये कहकर मीरन का हाथ पकड़कर वहाँ से लेकर चला जाता है। उसके जाने के बाद चेनॉन की मॉम तो पागलों की तरह हंसने लगती है कि इन दोनों का क्या चल रहा है, क्या ये दोनों डेट कर रहे हैं? मुझे नहीं पता था कि वी ऐसा हो सकता है, वो खुद ही अपने आप को ऊंचाई से गिराने पर लगा हुआ है और कुछ भी काम ठीक से नहीं कर रहा। ये सुनकर चेनॉन कहता है कि मॉम जब से वी मीरन के साथ हुआ है वो बहुत ही ज्यादा खुश रहता और काम भी बहुत अच्छे से कर रहा है। ये कहने के बाद चेनॉन वहाँ से चला जाता है क्योंकि उसे तो मीरन की वजह से गुस्सा आ रहा था कि मीरन वी के साथ क्यों है, आखिर वो भी तो मीरन को लाइक करता था। अब उनके जाने के बाद चेनॉन की मॉम कहने लगती है कि इसका मतलब मुझे यहाँ से मीरन को जल्दी से जल्दी निकलवाना होगा। और चेनॉन भी रूफटॉप पर आने के बाद अपने आप को रिलैक्स कर रहा होता है और फिर से तनाया को कॉल करके बैठ जाता। तनाया कहती है क्या मुझे पता लग गया कि हमने पिक्स को कैसे यूज करना है, चलो तुम भी मुझे अपना प्लान बता दो, हम दोनों प्लान पर काम करेंगे, क्या पता तुम्हारा प्लान ज्यादा अच्छा हो मेरा प्लान ना हो। इधर भी दिखाया जाता है जो मीरन के साथ अपने एप्लीकेशन का काम कर रहा होता है। दोनों बैठकर काम तो कर रहे होते, दोनों ही थक जाते हैं और वीवी कहता है कि आप काम को यहीं पर खत्म करते हैं और बस हो गई है, तुम्हें भी जाना चाहिए। मीरन भी कहती है कि हाँ ठीक है। तभी उसको देखने लगता है तो मीरन जब उसको देखती है तो पूछती है कि क्या हुआ, तो कहता है कि तुम ज्यादा थक गए ना, मैंने ज्यादा काम करवाया ना। तो कहती है कि नहीं नहीं मैं तो बिल्कुल भी नहीं थकी। ये सुनकर भी कहता है कि चलो ठीक है मैं तो थक गया हूँ, चलो आकर मुझे चार्ज कर दो। ये कहकर उसको हग करने के लिए पकड़ने के लिए तैयार होता है, पर मीरन कहने लगती है कि मेरा एक्सप्रेशन अभी ऐसे है कि मैं आपके पास नहीं आना चाहती। ये सुनकर वे कहने लगता है कि मुझे तुम्हारा फेस नहीं नजर आता इसलिए मुझे इस बात से फर्क नहीं पड़ता। ये सुनकर मीरन हंसने लगती है और उसके पास जाती है तो बैठ नहीं रही होती, वे उसको खींच कर अपने पास बिठा लेता है और फिर कहने लगता है कि मेरी गर्लफ्रेंड बहुत ही ज्यादा पोलाइट है, मैं कभी भी किसी को हर्ट नहीं करने दूंगा तुम्हें। ये सुनकर मीरन भी कहने लगती है कि मैं अपने बॉयफ्रेंड कभी कभी किसी को हर्ट नहीं करने दूंगी और उसके फोरहेड पर किस करने के बाद उसे हग कर लेती है। तो मीरन पूछती है कि चार्ज हो गए, तो वो कहता है कि चार्ज का तो पता नहीं पर मुझे नींद आ रही है। नेक्स्ट डे भी मीरन को वी लेने के लिए आता और रोज इसी तरह नेक्स्ट इनोवेशन पर काम चलता रहता है। और इधर चेनॉन दिखाया जाता है जो अपना काम कर रहा होता है उसके साथ एविस भी काम करवा रही होती है और मीरन भी जब काम करते करते सो जाती है तो वी भी अपनी जैकेट उतार के उसके ऊपर दे देता है और चेनॉन भी काफी हार्ड वर्क कर रहा होता है। इधर चेनॉन की मॉम दिखाई जाती है जो सारे इवेंट का काम करवा रही होती है और खाने का भी देख रही होती है। साथ में ये भी कहती है कि जो वी की सीट हो वो तनाया के साथ हो, ये बात अच्छे से देख लेना। वी जो मैंने से काम पूछने के लिए बुलाता तो मैनित भी कह देता है कि मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैंने काम नहीं किया। अब ये सुनकर भी कहता है कि मैं कंपनी का सीईओ हूँ, मेरे पास तुमसे ज्यादा टाइम होता है पर तुम एक मैकेनिक होकर तुम्हारे पास टाइम नहीं है। तो वो कहता है कि अगर आपको किसी और चीज में हेल्प चाहिए तो आप मुझे बता सकते हो। जिस पर वह कहता है कि नहीं मुझे अभी हेल्प नहीं चाहिए। ये सुनकर मैनित वहाँ से जाने लगता है, कहता है कि ओके सीईओ। वी को तो काफी अजीब लग रहा होता है कि, कि किस तरह से बात करके क्या है। और मैनित भी आकर चेनॉन के पास बैठ जाता है, कहने लगता है कि मैं वी के पास काम नहीं करना चाहता बल्कि आपके प्रोजेक्ट में काम करना चाहता हूँ। ये बात सुनकर चेनॉन उसकी तरफ देखने लगता है, कहने लगता है कि thank you so much मैनित। इससे पता लगता है कि मैनित भी वी से हटकर चेनॉन के पास आ गया था। और उसके वहाँ से जाने के बाद एविस कहती है कि एक एक करके सभी लोग आपकी तरफ आ रहे हैं। तो चेनॉन कहता है कि ऐसी बात नहीं है बल्कि उसे भी अच्छा नहीं लगता था इसलिए वो मेरे पास आ गया और कोई बात नहीं है। एविस कहते हैं कि मैं तो आपके साथ हूँ ना, हमेशा आपका ही साथ दूंगी। इधर हमें चेनॉन के माम दिखाई जाती जो तनाया को बता देती है कि दोनों डेट कर रहे हैं। ये सुनकर तो तनाया भी कुछ शौक में होती है कि क्या मतलब वो डेट कर रहे हैं, ये वी को मेरे नहीं पसंद आनी थी और ये आपको बात कब पता चली। तो वो बताती है कि मुझे भी अभी पिछले दिन ही पता चली जब वो दोनों मीटिंग रूम से हाथ में हाथ डालकर जा रहे थे। ये सुनकर तनाया कहने लगती है कि इसी वजह से चेनॉन मान गया था। तो उसकी माँ पूछती है कि क्या मतलब, तो वो बता देते हैं कि उसने बोला है कि हम पिक्स का यूज करेंगे वी को हराने के लिए। सुनकर तो चेनॉन की माँ खुश हो जाती है। पर तनाया कहने लगती है कि अभी भी मुझे यकीन नहीं आ रहा कि वी को अपनी सेक्रेटरी पसंद आ गई। तो चेनॉन की माँ भी कहती है कि देखना उसने पता नहीं कितनी डर्टी ट्रिक्स का यूज किया होगा ताकि वी उसे प्यार करने लगे। तो तनाया कहती है कि इसका मतलब उसको पीछे भी हटाया जा सकता है और देखना मैं पूरी कोशिश करूंगी कि वी उसे लाइक नहीं करेगा बल्कि मुझे लाइक करेगा। अमीरन जो हॉट चॉकलेट कॉफी बना रही होती है तभी वहाँ पर तनाया आकर उसे बातें सुनाने लगते कहने लगते है कि तुमने ऐसा क्या किया जो भी तुम्हें लाइक करने लगा, कौन सी वाली डर्टी ट्रिक्स का यूज किया है। ये बातें सुन रही होती है चुप करके मिरन जब, तो वो भी उसके आगे क्लैप करके कहते हैं कि शौक से बाहर आ जाओ, मुझे तुम्हारी सारी करतूतों का पता है, तुमने उसको सीड्यूस किया होगा ना ताकि वो तुम्हें प्यार करने लगे। आखिर उसकी इतनी अच्छी प्रोफाइल जो है और तुम्हारी भी अच्छी प्रोफाइल बन जाएगी और एक हेल्पलेस बनकर उसके सामने एक्ट करते हो। ये सुनकर मिरन कहती है कि तनाया तो कहती है कि हाँ तो तुमने ऐसा नहीं किया, तुमने किया और जाकर बताओ ना वी को तुमने कैसे उसको मनाया है। ये सुनकर मिरन कहने लगती है कि सॉरी तुम्हें हर्ट हुआ, पर जैसा तुम मेरे बारे में सोच हो वैसा मैंने कुछ भी नहीं किया। इतने में पीछे से वी आ जाता है और कहने लगता है कि वो मेरी चॉइस है और तुम्हें उस पर बोलने का बिल्कुल भी हक नहीं है। तनाया कहने लगती है कि ये तुम्हारी चॉइस कैसे हो सकती है। तो वो तनाया से कहता है कि तुम्हें ये बात हर्ट करेगी पर मैं तुम्हें आज ये बात क्लियर करना चाहता हूँ कि मुझे तुम्हारी परफ्यूम और तुम्हारी ड्रेसिंग सेंस बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती और तुम बिल्कुल भी प्यारी नहीं हो। ये सुनकर तनाया कहती है कि वी, तो वी भी आगे से कहता है अगर तुमने मुझे कुछ कहना तो कह सकती हो, अगर नहीं कहना तो हमें जगह दो, हम यहाँ से चलते हैं। ये कहकर वी मीरन को भी वहाँ से ले जाता है और उन दोनों के वहाँ से जाने के बाद तनाया को तो उन पर काफी गुस्सा आ रहा होता है और ये भी मीरा को ऑफिस लेकर आने के बाद उसे पूछने लगता है कि क्या हुआ, तुम्हें उसने ज्यादा तो नहीं कुछ बोला, तुम ठीक तो हो। तो आगे से मीरा कहते हैं कि अगर मैं तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में हूँ तो मुझे ये चीजों का सामना करना होगा और इस चीज के लिए मैं रेडी भी हूँ, कुछ नहीं होता। पर आगे से भी कहता है कि मैं हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा, लोगों से बचाऊंगा क्योंकि मेरी मॉम के साथ बहुत गलत होता रहा है। ये सुनकर मीरा पूछने लगती है कि क्या मतलब, तो भी उसे बता देता है कि जब मेरी मॉम की शादी हुई थी तो मेरे डैड उनका साथ नहीं देते तो फैमिली वालों ने भी उन्हें एक्सेप्ट नहीं किया था। डैड को हमेशा यही होता था कि कहीं कोई फैमिली ना हर्ट हो जाए, पर मुझे इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि कौन हर्ट होता है कौन नहीं होता, मैं बस तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। मेरी मॉम तो बहुत ही ज्यादा प्रेशर लेती थी और उन्हें क्रिटिसाइज भी किया जाता था और ये मैं तुम्हारे साथ कभी भी नहीं होने दूंगा। ये सुनकर मीरा कहने लगती है कि आज थर्सडे है और मैंने तुम्हें संडे को बाहर लेकर जाना, बाहर जाने के बाद मैंने तुम्हें सारी बात बता देनी जो मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ, और thanks तुमने मुझे आज इतना अच्छा ट्रीट किया, और जो बात मैं उस दिन तुम्हें बताऊंगी उसके बाद में मुझे यही सब बातें कहना, और अभी मुझे काम पर जाना होगा तो मैं चलती हूँ। ये कहकर अपने हाथ छुड़वा कर वहाँ से चली जाती है। अभी भी उसके जाने के बाद परेशान होता है कि इसने ऐसा क्यों बोला। ये तो चेनॉन दिखाया जाता है जो ऑफिस में बैठकर काम कर रहा होता है, उसे लगता है कि मेरी असिस्टेंट एविस आई है, पर पता लगता है कि वो तो तनाया है। और तनाया काफी गुस्से में चेनॉन के पास आई तो कहने लगती है कि तुम्हें जब पता था कि ये दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन चुके हैं तो तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई, और देखो हमें उसे पीछा छुड़वाना होगा, तुम उसे लाइक करते थे ना, तो मुझे लगा कि तुम उसको ले लोगे और मुझे भी, भी मिल जाएगा, तुमने अपना लव कन्फेस क्यों नहीं किया? उस लड़की को सिर्फ पैसा चाहिए था और पैसा तुम्हारे पास और फेम भी बहुत है और उसने तुम्हें जल्दी से एक्सेप्ट कर लेना था। पर आगे से चेनॉन कहने लगता है कि ऐसी बात नहीं है, उसे बिल्कुल भी पैसे की परवाह नहीं है। तो तनाया कहती है कि उस वक्त को याद करो, उन दोनों के आपस में लाइक करने से पहले हम दोनों उन लोगों से प्यार करते हैं, तो इसलिए हमें कुछ करना होगा, तुम्हें कोई ना कोई रास्ता ढूंढना है। मुझे वो मीरन वी के साथ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। उसकी बातों को सुनने के बाद वो भी सोचने लगता है कि कब कब इसने इन दोनों को साथ में देखा, तब तब चेनॉन को उन पर गुस्सा आया है और इसीलिए वो अब डिसाइड कर लेता है कि वो पिक्स का अब यूज करेगा। तनाया को भी ये बात बताता है और वैसे ही पार्टी वाला डे आ जाता है जहाँ पर सभी लोग आए होते हैं और मीरन भी वी का वेट कर रही होती है और एवी से पूछने लगती है कि वी कहाँ पर है, तो वो कहती है कि वो तैयार है। जैसे ही वी का नेम स्टेज पर लिया जाता है तो आगे से पता लगता है कि वी नहीं आया बल्कि चेनॉन आया है और चेनॉन आकर बताता है कि वी को एक अर्जेंट काम आ गया था जिसकी वजह से वो नहीं आ पाया। अब ये सुनते मीरन जल्दी से उसके ऑफिस की तरफ भागती तो पता लगता है कि वी के पास वो वाली पिक्स आ चुकी थी जिन्हें वो देख रहा था और उसको अपनी मॉम का भी पता होता है बगैर फेस देखे कि ये मेरी मॉम है और साथ में मीरन का भी। और मीरन के ऊपर वो सारी पिक्स फेंकता, मीरन को भी पता लग गया था कि वी को सारी बात का पता है। वो शौक भी होती है और परेशान भी होती है कि अब वो यहाँ पर क्या करेगी। और वी उसे कहता है कि मुझे बताओ ये तुम हो ना, और तुम्हारे साथ जो बैठी है वो मेरी मॉम है ना, मुझे अपनी मॉम की पहचान है। मीरन बात करना चाह रही होती है पर वी तो उस पर गुस्सा किया जा रहा होता है। और हमें वैसे फ्लैशबैक का एक सीन दिखाया जाता है जहाँ से वी को अपनी मॉम की रिंग की पहचान थी। उसकी मॉम ने बताया था कि ये तुम्हारे डैड ने मुझे दी थी और मुझे इसे पहनने के बाद ऐसा लगता है कि तुम्हारे डैड हमेशा मेरे साथ हैं और ये बात हमेशा याद रखना कि मैं इस रिंग को कभी नहीं उतारूंगी। और मे बी वी ने उसी रिंग को इस पिक में देखा था मॉम के हाथ में। वी की जगह पर चेनॉन जो स्टेज पर आता है तो उसको देखते साथ ही मीरन की तो हालत खराब हो जाती है कि वी कहाँ पर है, उसके साथ ऐसा क्या हुआ जो अपनी नेक्स्ट इनोवेशन की पार्टी में नहीं आया जो उसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। अब ग्रैंडपा भी देख रहे होते हैं कि ये चेनॉन क्यों आया है, वी कहाँ पर है। और इधर से मीरन भी वी को ढूंढने के लिए जाती है और यहाँ चेनॉन जो सभी लोगों से कह रहा होता है कि मैं वी की जगह पर आया, उसे एक इंपॉर्टेंट काम आ गया था। और मीरन भी वी के ऑफिस में पहुंच जाती जहाँ पर वी ने हर जगह पर वही वाली पिक्स फैलाई हुई थी। ये देखने के बाद मीरन को समझ आ चुका था कि इसको इसकी माम के बारे में पता लग चुका है, अब ये इस पर गुस्सा भी करेगा। और सेम भी उस पर गुस्सा कर रहा होता है कि मुझे पता है कि इस पिक में तुम हो क्योंकि मुझे तुम्हारे इयरिंग्स, बैग्स और हेयर्स का पता है कि तुम किस तरह की दिखती हो, जो तुम्हारे साथ बैठी क्या वो मेरी मॉम है। अब ये बात सुनने के बाद तो मीरन रोने लगते है और वी के दोबारा पूछे पर उसे बता देती है कि हाँ ये तुम्हारी मॉम है। जिसके बाद तो वी और भी चीजें उठा उठा कर मारा होता, कहने लगता है कि तुम पर सबसे ज्यादा मैंने यकीन किया और तुमने मुझे स्टूपिड बना दिया। और यहाँ चेनॉन भी सभी लोगों को नेक्स्ट इनोवेशन के बारे में बता रहा होता है और सभी लोग उसकी बातों से सेटिस्फाई भी हो रहे थे। और मीरन भी वी से डांट खाने के बाद रोते हुए वापस जा रही होती है। उसे याद आ रहा होता है कि वी ने उसे क्या क्या बातें बोली हैं। ये भी कहा कि तुमने अपने नेम को चेंज कर दिया मेरी मॉम के नेम से ताकि मैं तुम्हें यहाँ पर हाई कर लूँ। तुमने मुझे इतना स्टूपिड क्यों समझा था, मुझे स्टूपिड क्यों बनाती रही? मेरी मॉम के बाद तुम ही एक इंसान थी जिस पर मैं सबसे ज्यादा यकीन करता था। मीरन रो रो कर उसे कहने लगते हैं कि मुझे एक्सप्लेन करने का मौका दो, तो पर वी उसे कोई भी मौका नहीं दे रहा होता और कहता है कि तुम तो मेरी नजरों के सामने से दफा ही हो जाओ। यहाँ तक कि मीरन तो उसको रोकने की ट्राई भी कर रही होती है पर वो मीरन को इस साइड पर गिरा देता है। और इधर चेनॉन की भी बातें शातें चल रही होती है। वो जैसे ही नेक्स्ट इनोवेशन के बारे में सब कुछ बता देता है तो लोग चेनॉन के पास आने लगते हैं उसमें इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि उन्हें वो ऐप काफी अच्छी लगी थी। एक एक करके सभी लोगों को चेनॉन एक्सेप्ट कर रहा होता है, एविस को पकड़ाई जा रहा होता है चीजें। अब एविस जो जा रही होती है तो उसको रास्ते में ही ग्रैंडपा रोक लेते हैं और पूछने लगते हैं कि मीरन और वी का पता है कि वो कहाँ पर है। तो यहाँ पर एविस को समझ नहीं आता कि वो क्या बोले और कह देती है कि मुझे नहीं पता। और उसके बाद कहती है कि मैंने कुछ टाइम पहले यहाँ पर उन लोगों को देखा था पर शायद उन लोगों में लड़ाई होगी, जिसके बाद वो दोनों यहाँ से चले गए। ये सुनकर ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि लड़ाई क्या मतलब, लड़ाई कैसी हो सकती है एक सेक्रेटरी और बॉस में। पर वहाँ पर चेनॉन की मॉम आ जाती जो एविस को तो वहाँ से भेज देती है और उसके जाने के बाद वी के बारे में बताने लगती है कि ऐसा लग रहा है कि वो अपनी सेक्रेटरी को डेट कर रहा है, उन दोनों में एक लड़ाई झगड़ा हुआ होगा, इसी वजह से वो दोनों यहाँ से चले गए। ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि मुझे उसके डेट करने से कोई इशू नहीं है, पर डेट करने की वजह से या प्यार की वजह से वो अपने काम का नुकसान ना करे, उसको यहाँ पर होना चाहिए था। तो ये सुनकर चेनॉन की मॉम कहते हैं कि वो सोने का चम्मच लेकर तो पैदा हुआ है और ना तो मेरी बात सुनता है, तो आप खुद ही उसे समझा लीजिएगा कि उसे काम पर फोकस करना होगा। ये बात सुनकर ग्रैंडपा उसे देखने लगते हैं तो ये भी एक्सक्यूज करने के बाद वहाँ से एविस के पास आ जाते हैं और उसे आकर कहते हैं कि इस बारे में ग्रैंडपा को पता नहीं लगना चाहिए कि वी की माँ मिल चुकी है। तो कहती कि जी जी नहीं पता लगेगा। ये कहने के बाद एविस वहाँ से चली जाती है। इधर हमें मीरन दिखाई जाती है जो घर पर तो आ जाती है पर घर आते साथ ही जमीन पर गिर जाती है। देखकर उसकी मॉम जल्दी से आकर उसके पास बैठ जाती है कि मीरन क्या हुआ। मीरन तो बस रोई जा रही होती है और उसके लिए उसकी ग्रैंडमा भी परेशान हो रही होती है। पर यहाँ पर मीरन के रोने से उसकी मॉम को पता लग जाता है कि वी को उसकी मॉम के बारे में पता लग चुका है और ये बात वो मीरन से भी पूछते तो मीरन कहती है कि जी उन्हें पता लग गया है और मैं तो उन्हें संडे को बताना चाहती थी पर उसको इस बात का पहले से पता लग गया। के बात सुनकर ग्रैंडमा कहने लगती है कि क्या मतलब, किसकी बात हो रही है। तो मीरन की मॉम उन्हें भी बता देती है कि जिस औरत को हम इतने सालों से जानते हैं जो चर्च में रह रही है वो असल में वी की मॉम थी। ये सुनकर तो वो भी थोड़ा शौक होती है और कहने लगती है कि तो क्या हुआ अगर उसको अपनी मॉम का पता लग गया। तो यहाँ पर मीरन की मॉम बताती है कि मीरन ने उसकी नेम को यूज किया था और जॉब पर भी गई। तो ग्रैंडमा इस बात पर कहते हैं कि तो क्या हुआ, उसके नेम को यूज किया ना और अपने आप को प्रूफ करके भी दिखाया कि ये कितनी अच्छी सेक्रेटरी है, इसने अपनी जॉब बहुत ही अच्छे तरीके से की है। तो मीरन की माँ बताते हैं कि बात सिर्फ इतनी नहीं है, ये दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। अब मीरन इसी वजह से रो रही है कि उसका क्या होगा और मीरन को उसकी मॉम समझाने लगते हैं कि इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है, उसकी मॉम ने ही मना किया था हमें उसे सच बताने को, इसीलिए हमने नहीं बताया वरना तो हम कब से बता देते। तो मीरन कहती है कि मॉम ऐसी बात नहीं है, वो पागल बना है, उसका फर्क नहीं पड़ता जो भी रीजन हो। अब ये जो अभी तक अकेला अपने ऑफिस में बैठा होता है तो उसके पास तनाया आती है। तनाया को देखकर वो कहने वाला होता है कि मैं अभी मूड में नहीं हूँ तुमसे बात करने के, पर इससे पहले तनाया कह देती है कि मैं तो यहाँ पर बस तुम्हारे पास बैठने के लिए आई हूँ। उसे पानी की बोतल भी देती है और फिर पूछती है कि मीरन कहाँ पर है। तो भी उसकी बात सुनकर उसे देखने लगता है। इधर चेनॉन दिखाया जाता है जो काफी खुश होकर अपने ऑफिस में बैठा होता है क्योंकि वो जो हो गया जो वो चाहता था। तभी वहाँ पर ग्रैंडपा आ जाते तो ये काफी इज्जत वगैरह कर रहा होता है ग्रैंडपा की, उन्हें खुद ही चेयर निकाल कर देता है और बिठाता भी है, पास में खुद भी बैठ जाता है। पहले तो ग्रैंडपा यही कहते हैं कि तुमने एक न्यू एंगल दिखाया है नेक्स्ट इनोवेशन का। ग्रैंडपा की ये बात सुनने के बाद तो चेनॉन काफी खुश हो रहा होता है। इधर वी जो तनाया के पास से उठकर जा रहा होता है तो तनाया उसे रोक लेती है कि तुम कहाँ पर जा रहे हो, जब भी मैं तुम्हारे पास आकर बैठती हूँ तो तुम्हें भागने की पड़ी होती है और अब तो तुम्हारी सेक्रेटरी ने भी तुम्हें धोखा दे दिया, वो तो तुम्हारी मॉम को पहले से जानती थी ना, तुम्हें तो वो अच्छे से पागल बनाकर चली गई और तुम तो एक सेकंड के लिए भी मेरे साथ एक ही रूम में नहीं खड़े होते जैसे मैं तुम्हें खा जाऊंगी। तो भी उसे कहने लगता है कि तुम्हें कैसे पता कि मीरन और मेरी मॉम के बारे में। तो कहती है कि हर जगह पर तो उन्हीं की पिक्स फैली हुई है, तो इसी बात से पता लग गया और तुम्हारी मॉम को मैंने पहले से देखा हुआ था। और देखो वी, ये तो आम सी बात है कि उन लोगों में कनेक्शन होगा ना जब मीरन तुम्हारी मॉम के पास बैठी हुई थी और उसने तो तुम्हारी मॉम का नेम भी यूज किया। ये बात सुनने के बाद वी कहने लगता है कि हाँ मुझे पता है कि तुम बहुत ही टैलेंटेड लड़की हो, पर मैं तुम्हें एक बात बता दूं कि मीरन ने जो भी मेरे साथ किया मुझे डंप करके चली गई, पर मैं तुम्हें कभी भी लाइक नहीं करूंगा, ना ही तुमसे कभी प्यार करूंगा। अब यहाँ से दफा हो जाओ और मुझे अकेले छोड़ दो। अब ये सुनने के बाद तो तनाया बस उसके मुंह की तरफ देख रही होती है और फिर चुप करके वहाँ से चली जाती है। और यहाँ ग्रैंडपा जो चेनॉन के पास आए होते हैं तो उसे कहने लगते हैं कि मैंने नेक्स्ट इनोवेशन की हर साइड को देख लिया, पर मुझे ऐसा लगता है कि विकेट के बगैर नेक्स्ट इनोवेशन नहीं चल सकती, तो तुम्हें तो उसका ख्याल रखना चाहिए, तुम अकेले क्यों आ गए, तुम्हें तो अपने कजन को साथ लेकर आना चाहिए था, वो तुम्हारे छोटे भाइयों जैसा है। आखिर नेक्स्ट इनोवेशन दोनों के बगैर नहीं चल सकती, दोनों की जरूरत है वी और चेनॉन दोनों की। ये सारी बातें सुनने के बाद चेनॉन को तो अपने ग्रैंडपा पर गुस्सा आ रहा होता है और ग्रैंडपा तो अभी भी यही बात कह रहे होते हैं कि तुम्हें वी को साथ लेकर आना चाहिए था और ढूंढना चाहिए था कि वो कहाँ पर है, कौन सा काम कर रहा है जो उसकी प्रेजेंटेशन से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर चेनॉन तो अपने ग्रैंडपा को सुनाने लग जाता है बातें कि वो दस साल का बच्चा नहीं जो मुझे उसका ख्याल रखना होगा, और मैं भी बड़ा हो चुका, मुझे भी हक है कि मैं अपने हिसाब से कुछ भी कर सकता हूँ, मुझे भी अपने विंग्स को ओपन करने का राइट है, पर आपको तो कभी उसकी गलती नजर ही नहीं आई, वो जो भी गलती करता था आप तो उसकी गलतियों को भी नजरअंदाज करते आए। जिस पर ग्रैंडपा कहते हैं कि चेनॉन, चेनॉन कहता है कि क्यों ग्रैंडपा मैंने कुछ गलत कहा, मैंने जो देखा मैंने वही कहा है, बस उसकी फेस ब्लाइंडनेस वाली कंडीशन की वजह से आप हमेशा से उसको सपोर्ट करते आए हो और मुझे तो कभी देखा भी नहीं, ना मुझे कोई राइट दिया कभी, वो तो इस कंपनी का सीईओ है और मुझे देखें, और मुझे तो लगता है कि ग्रैंडपा आपको भी अपना चेकअप करवा लेना चाहिए, कहीं आपको भी फेस ब्लाइंडनेस की तरह कोई डिजीज तो नहीं है, क्योंकि आपने कभी मुझे देखा भी नहीं कि मैं क्या क्या कर सकता हूँ, क्या क्या कर चुका हूँ। और विकेट तो मेरे बाद पैदा हुआ ना, पर उससे पहले कभी आपने मुझे देखा, मुझसे प्यार किया, आप बस उसके ग्रैंड डैड थे और मेरे ग्रैंडपा नहीं थे। और मुझे लगता है कि आपको तो कभी रियलाइज भी नहीं हुई ये बात कि आप क्या क्या करते आए हैं मेरे साथ। ये बातें सारी सुनाने के बाद चेनॉन तो वहाँ से चला जाता, ग्रैंडपा भी परेशान हो जाता है अपने दोनों ही ग्रैंड चाइल्ड के हाथों। और यहाँ हमें मीरन दिखाई जाती है जो घर पर उदास बैठी होती है, तो उसकी माँ उसके पास आती है और पूछने लगती है कि वो पिक्स उसको किसने दी, तो वो कहती है कि मुझे नहीं पता कि उन लोगों ने पिक्स कब बनाई और मुझे यही लगता है कि चेनॉन और उसकी मॉम ने ये काम किया है और मुझे नहीं पता कि उन्हें आंटी के बारे में कैसे पता लगा। यह सुनकर मीरन की मॉम कहती है कि तुम्हें तो उन्हें बताना चाहिए कि उसकी फैमिली को उनके बारे में पता लग चुका है। ये सुनते ही जल्दी से वो एक जगह पर कॉल करती है और दूसरी तरफ हमें तनाया दिखाई जाती है जो बाहर में आकर बैठी हुई थी, तो उसके पास आकर चेनॉन भी बैठ जाता है। दोनों बैठकर बातें कर रहे होते हैं और तनाया कहती है कि क्या मैं तुम्हें कॉन्ग्रेचुलेशन कहूँ, आखिर तुम अपना काम कर चुके हो और बस थोड़ा ही काम बाकी रह गया है। तो चेनॉन कहने लगता है कि अब इस चीज की जरूरत नहीं है क्योंकि अब तो मेरे पास ग्रैंडपा होकर चले गए हैं और उन लोगों को लगता है कि नेक्स्ट इनोवेशन मैं और वी दोनों संभाल सकते हैं, वरना कोई भी काम इस पर अकेले नहीं कर सकता।
अब तनाया भी उसे बताने लगती है कि वी ने उसे क्या कहा कि मीरन ने उसके साथ जो भी किया पर मैं तुमसे कभी भी प्यार नहीं करूंगा और ना मैं तुम्हें लाइक करता हूँ। अब चेनॉन को तो और भी गुस्सा आ रहा होता है, कहने लगता है कि मुझे अभी तक ये बात नहीं पता कि मीरन को उसकी मॉम का पहले से पता था या नहीं पता था, क्या पता उसे तो उसकी मॉम का पता भी ना हो कि वो जिसके साथ बात करती है वो वी की मॉम है। तो तनाया कहती है कि ऐसी बात नहीं है, देखना उसे सब कुछ पता होगा। पर चेनॉन कहता है कि, कि सारी चीजें बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। तो तनाया कहती है कि बताओ अब हमें क्या करना चाहिए। तो चेनॉन कहता है कि मुझे लगता है कि हमें मीरन का यूज करना चाहिए वी के लिए। मैं इन सब लोगों की बातों से तंग आ चुका, हर कोई मुझे अपने हिसाब से चलाना चाहता है। अब मैं भी वी को उसकी औकात दिखाऊंगा कि वो क्या चीज है, वो भी मीरन का यूज करके। अब तनाया को भी उसका आइडिया काफी अच्छा लगता है जो चेनॉन ने थोड़ा सा उसे बताया था। मीरन दिखाई जाती है जो बस बैठकर वी के बारे में सोची होती है, उसकी कई बातों को याद करी होती है और उसी को याद करते करते उसकी आंखों में आंसू भी आ जाते हैं क्योंकि वी ने उसे बहुत बुरा भला भी बोला था और वी भी काफी हर्ट हुआ था। यही सब बातें उसे तंग कर रही होती है कि मैंने वी के साथ ऐसा क्यों किया, मुझे सब कुछ पहले ही बता देना चाहिए था, ना बताने की वजह से मुझसे मेरा प्यार भी चला गया। अभी सोचते कि मुझे वी को मैसेज करना चाहिए कि मुझे एक चांस तो दो एक्सप्लेन करने का कि मैंने ऐसा क्यों किया, मैं तुम्हारी मॉम के बारे में भी तुम्हें बता सकती हूँ कि वो कहाँ पर है। मीरन तो ये मैसेज करने के बाद हो जाते हैं कि वी उसका कोई भी रिप्लाई नहीं देगा, पर वी का रिप्लाई आगे से आ जाता है कि मुझे बताओ मेरी मॉम कहाँ पर है। तो ये भी आगे से उसकी मॉम की लोकेशन उसको भेज देती है कि यहाँ पर चले जाना तुम्हें मिल जाएंगी। और उसके बाद मीरन उसको कॉल भी करती है पर वी उसकी कॉल अटेंड नहीं करता क्योंकि वो अभी भी नाराज था मीरन से। ये देखकर तो मीरन काफी सैड सी हो जाती है और हमें चेनॉन की मॉम दिखाई जाती है जो उसी पर्सन को ऑर्डर दे देती है कि तुमने चर्च से जाकर वी की मॉम को लेकर आना है और एड्रेस के बारे में मैं बता देती हूँ कि तुमने आगे कहाँ रखना है, मैं तो बस उससे बात करना चाहती हूँ। अब चेनॉन की मॉम का भेजा हुआ पर्सन भी वी की मॉम के लिए निकल जाता उधर से वी भी अपनी मॉम के लिए जा रहा होता है। अब वी का तो पता नहीं होता कि वो चर्च वाली लोकेशन पर जा रहा है या कहीं और जा रहा है। और वो लड़का तो चर्च में पहुंच जाता है, जाते साथ सबसे पहले वी की मॉम को देख रहा होता है पर वो उसे कहीं पर भी नजर नहीं आती। तो वो भी वहाँ के प्रीस्ट से पूछता है कि यहाँ पर मैं एक औरत को ढूंढने के लिए आया हूँ, पर वो आगे से बताता है कि आज के लिए आवाम के लिए ये चर्च बंद है। पर उसके क्वेश्चन पूछे पर वो बताता है कि मुझे नहीं पता कि वो कहाँ पर है। और बाहर आने के बाद वो चेनॉन की मॉम को भी बताता है कि वो तो यहाँ से काफी टाइम पहले निकल चुकी है। तो कहते है कि ऐसा नहीं हो सकता, उसने तुमसे झूठ बोला होगा। पर वो आगे से बताता है कि क्या चर्च का पर्सन भी झूठ बोल सकता है, मुझे तो नहीं ऐसा लगता। अब उन्हें तो गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि वी की मॉम हाथ से निकल चुकी थी। और इधर वी दिखाया जाता है जो चर्च के हॉस्पिटल में पहुंच जाता है जहाँ पर उसकी मॉम एडमिट हुई हुई थी। वो अपनी मॉम को तो देखता है पर उसको अपनी मॉम का भी फेस नजर नहीं आता, पर वो अपनी मॉम का पहचान भी लेता है और नर्स से पूछा होता है कि मेरी मॉम स्माइल कर रही है या नहीं। ये सुनकर उसकी मॉम आंसर देती है कि तुम क्या यहाँ पर अपनी मॉम को ढूंढने के लिए आए हो, मैं तो तुम्हारी मॉम नहीं हूँ क्योंकि मेरा बेटा इतना बड़ा नहीं हो सकता, वो तो बिल्कुल छोटा सा था दस साल का। अब यहाँ से वी को पता लग जाता है कि उसकी मॉम सब कुछ भूल चुकी है और वो उसी टाइम पर रुकी हुई है जब उन्होंने मुझे खोया था। अब बाहर से आकर अपनी मॉम को देख रहा होता है, नर्स भी इसकी मॉम के बारे में इसे बता रही होती है और कहती है कि हमें फादर ने बोला था कि यहाँ पर इन्हें छुपा कर रखें और ये बात उन्हें मीरन ने कही थी, इसी वजह से हम उन्हें यहाँ पर ले आए ताकि कोई भी यहाँ पर आने के बाद उन्हें ढूंढ ना पाए। पहली बात यहाँ पर कोई आता ही नहीं है इतना। वी तो बिल्कुल शौक हो जाता है कि क्या आपको ये मीरन ने कहा, तो वो बताते हैं कि मीरन की फैमिली ने ही उनका इतना ख्याल रखा है, उनको कभी भी अकेला नहीं छोड़ा, हमेशा उनके पास आती रही है। और मीरन ने तो उनको काफी बार कहा था कि मैं आपके बेटे को आपके बारे में बताना चाहती हूँ, पर नुरम्पन ने मना कर दिया कि मेरे बेटे को मेरे बारे में नहीं बताना। मीरन ने तो काफी जिद भी की थी पर वो नहीं मानी। जब भी वो बताना चाहती थी तब भी वो मीरन को मना कर देती थी, क्योंकि वो तुम्हें ये बात नहीं बताना चाहती थी कि उनके डिसअपेयर होने की वजह उनकी डिजीज है, क्योंकि उन्हें हर एक पर्सन भूल जाता है और वो तुम पर बर्डन नहीं बनना चाहती थी। तो नर्स पूछती है कि उनका ख्याल को रखेगा, तो भी कहता है कि क्या मतलब उनका ख्याल को रखेगा, मैं रखूंगा ना। और इधर हमें चेनॉन की सेक्रेटरी एविस दिखाई जाती है जो अपना काम कर रही होती है। तो एक दूसरा वर्कर भी उसके पास आकर थोड़ी बहुत बातें कर रहा होता है, कह रहा होता है कि तुम इतना काम करती हो, तो वह कहते हैं कि तभी तो मुझे इतनी अच्छी असिस्टेंट का अवार्ड मिला हुआ है, सभी मुझे बहुत अच्छा समझते हैं, अगर मैं अपना काम खुद से नहीं करूंगी तो लोग मुझे इस नाम से कैसे जानेंगे। इस बात से तो वो भी हो जाता है कि हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। और यहाँ चेनॉन जो कंपनी में आता है तो उसकी काफी अच्छी एंट्री होती है और वो भी खुश होकर अंदर जा रहा होता है अपने ऑफिस की तरफ। तभी रास्ते में एविस मिल जाती है जो उन्हें उनकी मीटिंग्स के बारे में बता रही होती है कि आपकी मीटिंग कब कब है और किन के साथ है। तो ये सुनने के बाद चेनॉन जाने लगता है तो वो उसे रोक कर खाने के लिए एक स्नैक भी देती है, जिसे चेनॉन तो बड़ी जल्दी से एक्सेप्ट करने के बाद वहाँ से चला जाता है। अब चेनॉन की सभी लोगों के साथ मीटिंग चल रही होती है, उन्हीं लोगों के साथ जो लोग इसके काम में इन्वेस्ट करना चाहते थे। वो अपनी एप्लीकेशन के बारे में काफी अच्छे से समझा रहा होता है, जिसकी वजह से लोग अभी भी इन्वेस्ट करने के लिए तैयार थे। अब मीटिंग के बाद रिलैक्स होकर जब चेनॉन बैठा होता है तभी वहाँ पर ग्रैंडपा आ जाते हैं और पूछते हैं कि बिग नॉय का क्या हुआ। तो चेनॉन बताता है कि बिग नॉय के बारे में अभी कुछ भी नहीं पता, क्योंकि बिग नॉय ने इनकी कॉल भी अटेंड करना बंद कर दिया था। अब ग्रैंडपा उसे बताते हैं कि मैं सारी जिम्मेदारियां वगैरह तुम्हें देना चाहता हूँ, क्योंकि मैं अभी यहाँ से जा रहा हूँ। ये सुनकर चेनॉन कहता है कि क्या आप अब्रॉड जा रहे हैं? तो वो बताते हैं कि नहीं, मैं अब्रॉड नहीं जा रहा, बल्कि वी को ढूंढने के लिए जा रहा हूँ कि वो कहाँ पर गया है। और लास्ट में ग्रैंडपा ये भी बात कह देते हैं कि मुझे बिग नॉय की इन्वेस्टमेंट चाहिए, वरना ये काम नहीं होगा अगर बिग नॉय इस एप्लीकेशन में इन्वेस्ट नहीं करेगी। ये बात कहने के बाद ग्रैंडपा तो वहाँ से चले जाते हैं, पर चेनॉन को तो उन पर काफी गुस्सा आ रहा था। और इधर वी का ऑफिस दिखाया जाता है जिसके रूम की सफाई वगैरह हो रही होती है, तो चेनॉन भी आकर देखता है और आकर एवी से कहते हैं कि इसे मना कर दो, अब वी यहाँ पर नहीं आएगा और ना ही उसके रूम की सफाई की जाएगी अब के बाद से। ये सुनकर तो एविस थोड़ा शौक होती है और पूछती है कि क्या मतलब। तो चेनॉन कहता है कि क्या तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आई? तो कहती कि हाँ हाँ मैंने सुन लिया है। अब ये बात कहकर चेनॉन तो वहाँ से चला जाता है, पर अभी भी एविस इसी बात में होते हैं कि क्या उसे ऐसा करना चाहिए, वी क्या कभी भी वापस नहीं आएगा। और इधर हमें मीरन दिखाई जाती है जो बिग नॉय के घर पर पेस्ट्री का ऑर्डर देने के लिए आई थी, पर रास्ते में ही बिग नॉय ने उसे पकड़ लिया। जैसी रखकर भागने वाली थी तो वो भी उसे पूछ ही लेते हैं कि तुम्हारा कब तक मुझसे भागने का प्लान है। मीरन आगे कुछ कहती पर इससे पहले बिग नॉय कहती है कि जो मैंने पैसे इन्वेस्ट किए थे काम में उनका क्या बना, काम अभी तक स्टार्ट हुआ या नहीं हुआ, क्योंकि मैं तो चेनॉन के साथ काम नहीं करना चाहती, मैंने वी की वजह से उसके साथ इन्वेस्टमेंट की थी और मुझे वी ही एप्लीकेशन में भी चाहिए। ये सुनकर तो मीरन हो जाती कि क्या वी काम पर नहीं जा रहा? तो वो बताते हैं कि नहीं, क्या तुम्हें नहीं पता, वो तो तुम्हारा बॉस है। तो यहाँ पर मीरन बता देती है कि मैंने जॉब से रिजाइन दे दिया है। अब ये सुनकर तो आंट नोई को उस पर और भी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और कहने लगती है कि तुम ऐसा कैसे कर सकती हो, मुझे नहीं पता तुमने रिजाइन दिया या नहीं दिया, पर तुम दोबारा से अपनी जॉब पर जाओगी और वी को ढूंढ कर लाओगी, मुझे बस उसी के साथ काम करना है वरना मैं अपनी इन्वेस्टमेंट वापस ले लूंगी। और तुम दोनों ने तो मेरा दिमाग खराब करके रखा हुआ है, तुम जल्दी से जल्दी वी से कांटेक्ट करो, मुझे तुम दोनों ही चाहिए, चाहे जैसे भी करो ये काम तुम। अब ये सब बातें कहने के बाद बिग नॉय अपने घर पर तो जा रही होती है, पर साथ में ब्राउनी को भी नहीं छोड़ती, वो भी अपने साथ ही ले जाती हैं। अब मीरन तो उनके जाने के बाद सोच रही होती है कि मुझे क्या करना चाहिए, इसीलिए वो चेनॉन से बात करने के लिए पहुंच जाती है उसके ऑफिस में। चेनॉन तो उसको देखकर काफी खुश हो जाता है।
है। पर मीरन तो आते साथ यही पूछती है कि क्या वी काम पर नहीं आ रहा। ये सुनने के बाद तो चनौन की स्माइल उसके फेस से चली जाती है, क्योंकि चनौन को लग रहा होता है कि मीरन भी उसके जैसी हो गई है इतना बड़ा धोखा देने के बाद। और फिर उसे कहने लगता है कि हर कोई आकर मुझसे वी के बारे में क्यों पूछ रहा है, वो भी एक बार नहीं बल्कि दस दस बार। और मैं तुम्हें भी बता दूं कि वी काम पर नहीं आ रहा और शायद कभी काम पर वापस भी ना आए। और फिर बता रहा होता है कि सभी वर्कर्स वगैरह मेरे पास आ गए काम करने के लिए, अगर तुम भी मेरे साथ काम करना चाहते हो तो मैं तुम्हें रख सकता हूँ, अपने बॉस की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तुमने उसे रिजाइन तो दे दिया पर उसे तुम्हारी रेजिग्नेशन को एक्सेप्ट नहीं किया, बट फिर भी मैं तुम्हें रखूंगा। पर आगे से मीरन तो पूछी होती कि क्या वी को कोई ढूंढ रहा है, जिस पर चनौन उसे बताता है कि हाँ काफी लोग उसे ढूंढ रहे जिनमें से ग्रैंडपा भी हैं। ये सुनने के बाद मीरन थोड़ी रिलैक्स होती है और भी पूछने लगती है कि क्या तुमने वही वाली पिक वी को दी थी। तो चनौन भी इस बात को मान लेता और मीरन कहने लगती है कि तुम्हारी टाइमिंग बहुत ही ज्यादा गलत थी, तुम उसको बस अपने से नीचे करना चाहते थे ऐसी चीजों को दिखाकर। इस बात पर तो चनौन को गुस्सा आ जाता, कहने लगता है कि मैं सभी को एक्सप्लेनेशन दे देकर थक चुका हूँ और मैं तुमसे भी इस मैटर पर कोई भी बात नहीं करना चाहता और मैं अभी वैसे बहुत ही ज्यादा खुश हूँ, तो इसलिए मैं अपना मूड भी खराब नहीं करना चाहता। और हाँ, जहाँ तक रही तुम्हारी बात, अगर तुम यहाँ पर वापस आना चाहते हो तो मैं तुम्हें welcome करता, अगर तुम अपने बॉस के साथ ही चिपकी रहना चाहते हो तो वो तुम्हारी मर्जी है। अब मीरन को तो उस पर गुस्सा आ रहा होता है पर वहाँ पर कुछ भी नहीं बोलती है, चुप करके वहाँ से चली जाती है। और इधर चनौन की मॉम दिखाई जाती है जो उसी आदमी पर गुस्सा कर रही होती है जो वी की मॉम को ढूंढने के लिए गया था पर उसे नहीं मिली और कह रही होती है कि तुम्हें मैं पैसे किस चीज के देती हूँ, तुम एक चीज को ना ढूंढ पाए, कोई इतने बुरे तरीके से क्या फेल हो सकता है। वो तो बेचारा बस आगे से सॉरी सॉरी कर रहा होता है। पर चनौन की मॉम कहती है कि मुझे नहीं पता तुमने जहाँ से भी उसको ढूंढना है पर ढूंढ कर मेरे सामने उन्हें लेकर आओ। ये बात सुनकर वो तो हाँ करने के बाद वहाँ से चला जाता है। और हमें वी की मॉम दिखाई जाती है जो बाहर आई होती है, तो वी भी उनके साथ ही बाहर आया हुआ था। तो वहीं पर वी के पास नर्स आकर उससे बात करने लगती है कि डॉक्टर इनके बारे में क्या कह रहे हैं। उन्होंने बोला है कि वो इनको डिस्चार्ज नहीं करेंगे क्योंकि जब तक ये खुद नहीं कह देती कि मुझे वी के साथ जाना है तब तक हम इसको आपके साथ नहीं भेज सकते, बस इनकी मैं भी वापस आने का वेट करें। वी पूछने लगता है कि इनकी कंडीशन कैसे, तो वो बताते हैं कि इनकी कंडीशन खराब से खराब होती जा रही है, हर चीज को भूलती जा रही है। तो वी ये सुनकर कहता है कि मैं इनका अच्छे से ख्याल रखूंगा ताकि इनकी वापस मेमोरीज आ जाए जो भी मेरे साथ इन्होंने टाइम स्पेंड किया है। और नर्स की बातों को सोचते हुए जा रहा होता है कि मुझे कैसे अपनी मॉम की मेमोरीज को वापस लेकर आना है। उन्होंने एक ही बात बोली थी कि कुछ ऐसा खाना बनाओ या ऐसी जगह पर लेकर जाओ या ऐसा व्यू दिखाओ जिसको देखते ही इन्हें सब कुछ याद आ जाए। अब वी भी मीरन के घर के बाहर पहुंच जाता है। मीरन भी जब आती है तो वी को बुलाते हैं कि वी आप यहाँ पर। मीरन को देखकर वो उसके पास आकर कार्ड से इंग्रेडिएंट्स वगैरह निकाल कर देता है, वो भी हॉट चॉकलेट कॉफी के, और कहता है कि क्या तुम मुझे बनाना सिखाओगी। ये सुनकर मीरन कहती है कि हाँ हाँ जरूर। मीरन जो वी की लाई हुई चीजों को देख रही होती है कि मुझे कॉफी के लिए क्या क्या चीजें चाहिए, एक एक चीज को निकाल कर देख रही होती है और कह रही होती है कि ये चाहिए ये नहीं चाहिए। और अंदर से एक और खाने वाली जब चीज निकलती है तो उसे देखकर वो कहने लगती है कि वी क्या हम सच में कॉफी बना रहे हैं ना, चॉकलेट कॉफी। तो कहता है कि हाँ इस चीज की क्या जरूरत नहीं है, मुझे लगा कि इस चीज की भी जरूरत हो सकती है, जो जो मुझे लगा मैं सब कुछ लेकर आ गया हूँ। अब मीरन देखती है कि मिल्क तो है ही नहीं, ये देखकर और कहती है कि तुम मिल्क लाना तो भूल ही गए, चलो कोई बात नहीं मेरे घर पर है। चीजें वगैरह निकाल कर चॉकलेट कॉफी के लिए बनाना स्टार्ट कर देती है, जो हर चीज वो साथ साथ वी को सिखा रही होती है और वी से कहती है कि आप चॉकलेट डालो और चॉकलेट के मेल्ट होने तक इसको इसी तरह देखते रहना है और चॉकलेट के मेल्ट होने के बाद टू टेबल स्पून आइसक्रीम डालनी है। अब।
अभी को समझ नहीं आ रहा होता कि टेबल स्पून कौन से वाला है। उससे पूछने लगता है कि क्या टेबल स्पून एक ही साइज के होते हैं, जिसमें मीरन कहती है कि हाँ सेम ही साइज के होते हैं, क्यों तुम्हारे घर पर डिफरेंट होते हैं? तो वो कहता है कि नहीं ऐसी बात नहीं है, मेरे सूप के लिए और टी के लिए डिफरेंट डिफरेंट स्पून होते हैं, इसलिए मैं पूछ रहा था। अब वो गलत वाला स्पून जब पकड़ लेता है तो मीरन उसको ठीक वाला पकड़ाती है कि ये वाला पकड़ना है। अब उसी का यूज करके ये आइसक्रीम अपने चॉकलेट मिल्क में डालने लगता है। अब कॉफी भी बन चुकी थी और मैशमेलो भी उसके ऊपर डल चुकी थी। अब वी की ट्राई करने की बारी थी कि उसने कैसी कॉफी बनाई है। वो भी मीरन के सिखाने पर जैसी वो कॉफी को टेस्ट करता है तो वो कॉफी तो बिल्कुल सेम टू सेम वैसी होती है और बहुत ही अच्छी होती है। वो तो खुश होकर मीरन की तरफ देख रहा होता है, पर याद आता है कि मैं तो इससे नाराज हूँ, मुझे इसे नहीं देखना चाहिए, और दोबारा से अपना सैड सा फेस बना लेता है। अब मीरन की मामा ग्रैंडमा भी आकर देख रहे होते हैं कि इन दोनों का क्या चल रहा है। ग्रैंडमा पूछने लगते हैं कि ये यहाँ पर क्या हो रहा है, पर मीरन की मॉम कहती है कि जो भी हो रहा है मुझे बस यही उम्मीद है कि लास्ट में सब अच्छा हो। पर ग्रैंडमा तो कहने लगती है कि लास्ट किससे अच्छा हो सकता है, वी ने उसके साथ बहुत बुरा किया, उसको इतना रुलाया है। तो मीरन की मॉम कहती है कि मीरन ने कौन सा काम किया उसके साथ, लड़ाई झगड़ों के बाद ही तो अच्छा रिलेशन बनता है ना, मुझे लगता है कि इनकी लड़ाइयों के बाद इनका लास्ट बहुत ही अच्छा होगा। तो ग्रैंडमा कहने लगती है कि अगर उसको मीरन इतनी बुरी लगती है तो उसको मीरन को छोड़ देना चाहिए, हमेशा मीरन के पास क्यों आ जाता है उसको फिर से हर्ट करने के लिए। इधर मीरन भी वी से बात कर रही होती है कि सॉरी मैंने तुम्हारी मॉम के बारे में तुम्हें नहीं बताया। तो वी ये बात सुनकर कहने लगता है कि तुम्हें पता है मैं कितना हर्ट हुआ था। तो वो उसे कहती है कि मैं समझ सकती हूँ, पर आगे से वी कह देता है कि मैं इस बारे में कोई भी बात नहीं करना चाहता, मैं बस अपनी मॉम पर फोकस करना चाहता हूँ। तो मीरन भी पास के बारे में कोई बात नहीं करती, बल्कि कहती है कि हॉट चॉकलेट के जो भी स्टेप्स वगैरह हैं वो हम दोबारा से पढ़ लेते हैं ताकि तुम्हें अच्छे से याद रहे। तो वी भी इस बात के लिए मान जाता है, उठकर वहाँ से चला जाता है। और इधर चनौन की मॉम दिखाई जाती है जो बहुत ही ज्यादा परेशान हो रही थी और चनौन के आने का वेट कर रही होती है। जैसे चनौन आता है तो उसको भी अपनी परेशानी बताने लगती है कि वी की मॉम नहीं मिल रही, वो तो पता नहीं कहाँ पर डिसअपियर हो चुकी है। ये सुनकर चनौन भी थोड़ा होता है कि वी की मॉम क्या गुम गई, मुझे लगता है कि वी को उसकी मॉम मिल जाएंगी और ग्रैंडपा को भी ये बात पता लग जाएगी, फिर वी और भी ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। हमें वी को कंपनी में आने से रोकना है, अगर वो कंपनी में दोबारा आया तो वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल होकर आएगा। आपको पता है ना वो जब भी गायब होता है तभी वो और अच्छा मेच्योर बनकर वापस कंपनी में आता है। तो चनौन की मॉम कहते हैं कि उसे पता लग गया होगा कि हम उसे ढूंढ रहे हैं और हमें उसके बारे में पता लग चुका है, पर अभी तो विकेट यहाँ पर नहीं है ना, और ग्रैंडपा को तुम ही नजर आ रहे हो, ग्रैंडपा सारी जिम्मेदारियां वगैरह तुम्हें देकर चले गए हैं, तो अब तुम इनका अच्छे से यूज कर सकते हो। अब चनौन के माइंड में भी यही कोई चालाकी वगैरह चल रही होती है और कहता है कि हाँ ठीक है। इस पर तो उसकी मॉम खुश हो जाती है कि अच्छी बात है कि तुम अपने बारे में भी सोच रहे हो। तो चनौन कहता है कि मैं सारी दुनिया को दिखा दूंगा कि मैं कितना ज्यादा टैलेंटेड हूँ, वी से भी ज्यादा, वी तो मेरे आगे कुछ भी नहीं है। और उसकी आंखों में वी के लिए काफी गुस्सा भी होता है। मीरन जो वी के पास आते और वी भी कॉपी पर हॉट चॉकलेट की रेसिपी लिखते लिखते ही सो गया था। उसे इस तरह देखकर वो पहले तो उसकी नोटबुक को पकड़ती है, उसके हाथ से चीजों को पकड़ने के बाद उसे वहीं पर सोफे पर लिटा देती है, उसकी टांगों को भी उठाकर ऊपर रख देती है। अब मीरन जब उसकी नोटबुक को ओपन करके देखने लगती है, पहले तो उसने हॉट चॉकलेट की रेसिपी लिखी हुई थी और जैसे ही नेक्स्ट पेज पर जाती है तो वहाँ पर वी ने भी वो वाली डेट लिखी होती है जब ये दोनों कपल बने थे। ये पढ़ने के बाद तो वो वी की तरफ देखने लगती है और फिर नेक्स्ट पेज करती है तो उसने लिखा हुआ था कि मीरन के साथ मैंने पहली बार आइसक्रीम कब खाई थी। अब मीरन को भी आइसक्रीम वाला सीन याद आ रहा होता है। दोनों एक दूसरे के काफी ज्यादा क्लोज भी आ गए थे। और फिर वी ने नेक्स्ट पेज पर लिखा होता है कि आज मेरी गर्लफ्रेंड की स्मेल बहुत ही ज्यादा स्वीट है और मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद जब वो मुझे उल्टा बातें सुना देती है। मैं आखिर उसका बॉस हूँ, सीईओ हूँ, उसको इस तरह मुझे बातें तो नहीं सुनानी चाहिए। इन्हीं बातों को पढ़ पढ़ कर वो स्माइल कर रही होती है और वी ने वो वाली जगह भी बनाई हुई थी जहाँ पर मीरन जाकर अपने स्ट्रेस को दूर करती थी और वी ने उसी जगह पर मीरन को ढूंढ भी लिया था। और सबसे लास्ट पेज पर ये लिखा होता है कि मुझे यकीन नहीं आता कि मैं उस लड़की से प्यार करता हूँ जिसका मैंने आज तक फेस भी नहीं देखा। मीरन तो ये सब पढ़ने के बाद खुश हो जाती है और फिर नेक्स्ट पेज करके उसकी डायरी पर अपनी तरफ से कुछ लिखने लगती है जो हमें नहीं दिखाया जाता और वो चीज लिखने के बाद वो काफी खुश थी। अब ये जो सुबह में उठता है तो उठकर जाने लगता है, पर आगे से मीरन की मॉम रोक लेती है कि रुक जाओ खाना खा कर जाना, पर वो मना कर देता है कि मुझे खाना नहीं खाना। पर वो भी उसके सामने ऐसी बातें कर रही होती जिसकी वजह से वी को रुकना पड़ता उनके साथ बैठ के खाने वाला होता है। पर मीरन की मॉम भी उसके पास में बैठ के उससे पूछने लगते हैं कि तुम्हारी मॉम कैसी है, तो वो बताता है कि मॉम की अभी मेमोरीज वापस नहीं आई और डॉक्टर ने ये भी बोला है कि मैं तभी वापस लेकर जा सकता हूँ जब उनकी मेमोरीज वापस आ जाएंगी और मैं हर ट्राई कर रहा हूँ उनकी मेमोरीज को वापस लाने के लिए। तो मीरन की मॉम बताती है कि हर बार हम उनसे डिस्कस वगैरह करते थे कि आपके बेटे को हम आपके बारे में बता देते हैं, पर वो हमेशा हमें मना कर दिया करती थी। वी को तो इस बात पर गुस्सा आ रहा होता है कि कोई भी बच्चा क्या अपनी मॉम के लिए परेशान नहीं होता, मेरी मॉम ने मुझे बताने से क्यों मना किया। तो मीरन की मॉम उसे समझाती कि बच्चे भी परेशान होते हैं और माएँ भी परेशान होती हैं और वो तुम्हें और परेशान नहीं करना चाहती तो तुम्हारी लाइफ में रहकर, क्योंकि वो तुमसे बहुत प्यार करती हैं और उन्हें तुम्हारी एक्टिविटी हर चीज के बारे में अच्छे से पता था, नेक्स्ट इनोवेशन के बारे में भी। इसीलिए तो वो हमेशा से हमें मना करती आई कि मेरे बेटे के काम पर कोई भी असर ना पड़े, क्योंकि उसके लिए नेक्स्ट इनोवेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वो तुम पर बर्डन नहीं बनना चाहती थी क्योंकि वो तुमसे बहुत प्यार करती हैं। तुम्हारे बारे में जो भी पिक या मैगजीन वगैरह आती थी वो हर चीज को अच्छे से पढ़ा करती थी ताकि तुम्हारे बारे में और अच्छे से जान सके और सब चीजों को कलेक्ट करके भी रखती थी। तो भी ये सब सुनने के बाद कहने लगता है कि उन्हें तो मेरे बारे में पता था, मेरी हर एक अपडेट के बारे में, पर मुझे उनके बारे में नहीं पता था और मुझे वो क्यों छोड़ कर गई कि मुझसे वो प्यार करती हैं। इस बात पर कौन यकीन करेगा कि मॉम मुझसे प्यार करने की वजह से मुझे छोड़कर चली गई। अभी खाना नहीं खाता और खड़ा हो जाता, कहने लगता है कि thanks आपने उनका ख्याल रखा, मैं आप लोगों का ये एहसान नहीं भूलूंगा, पर अब मुझे जाना होगा। एक्सक्यूज करने के बाद वहाँ से जाने लगता है, पर मीरन की मॉम कहती है कि मीरन तो बिग नॉय को बुलाने के लिए गई है क्योंकि वो तुमसे बात भी करना चाहती है और हमारे साथ खाना भी खा लेंगे, इसलिए तुम्हें भी यहीं पर रुकना होगा। अब वी भी बैठ जाता है, मीरन भी बिग नॉय के साथ आ जाती है। बिग नॉय तो बातों बातों में वी को लगा लगा कर बातें कर रही होती है। वी भी उनसे बात करना चाहता था पर वो वी की एक भी बात नहीं सुनती और थोड़ा बहुत खाने के बाद वी से कहती है कि मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहती हूँ। ये कहकर वी को वहाँ से ले जाती है। मीरन भी जाने लगते हैं पर मीरन की मामू से रोक लेती है कि उन दोनों को अकेले में बात करने तो बिजनेस और पैसों की बातें हैं, तुम यहीं पर बैठो। तो मीरन भी रुक जाती, इधर वी जो बिग नॉय के साथ होता है और बिग नॉय से पहली बात यही करती है कि तुम्हारी लाइफ में बहुत कुछ चल रहा है, इसी वजह से मैं तुम्हें थोड़ा टाइम दे रही हूँ, पर ये मत भूलना कि इन्वेस्टमेंट मैंने तुम्हारे साथ की थी ना कि चेनॉन के साथ, और कुछ चीजें तुम चेंज कर सकते हो, कुछ चीजों को तुम चेंज नहीं कर सकते। तो वे कहते हैं कि क्या मतलब? तो कहती है कि तुम्हारी मॉम तुम्हें मिल चुकी है ना, और तुम उनका ट्रीटमेंट वगैरह करवा रहे हो, उन्हीं के पास रहते हो, और तुम्हें रिजल्ट का भी पता लग चुका है कि मीरा ने तुमसे झूठ बोला और वो तो सीरी लड़की तुमसे झूठ तो बोल बैठी है, पर अब तो तुम्हारी माफी का वेट कर रही है कि कब तुम उसे माफ करो। और तुम मुझे बताओ तुम काम पर वापस जाओगे या नहीं जाओगे, और अपनी रिलेशनशिप को भी ठीक करो। मुझे नहीं पता तुम्हारे क्या प्लान है, पर तुम्हारी लाइफ में बहुत से इश्यूज चल रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो चेनोन ही तुम्हारे खिलाफ हो गया है, और अगर तुम सीईओ की पोजीशन से हट जाओगे तो तुम किसी का भी ख्याल नहीं रख पाओगे, यहाँ तक कि अपनी मॉम को भी प्रोटेक्ट नहीं कर पाओगे। इसीलिए तुम्हें काम पर वापस जाना होगा ताकि कोई भी तुम्हें ना हटा सके। मैं भी ऐसी लाइफ से गुजरी हुई हूँ और तुम्हें इसीलिए समझा रही हूँ कि तुम्हें ऐसी लाइफ से नहीं गुजरना चाहिए। पर एक चीज तुम चेंज नहीं कर सकते, चेनोन का अपने अगेंस्ट ना होना। वो अब तुम्हारे अगेंस्ट हो गया तो इसका मतलब हो गया है। मैं ये सब तुम्हें इसीलिए समझा रही हूँ क्योंकि तुम मेरी नीस के बॉयफ्रेंड हो। ये सुनकर तो मीरन बिल्कुल शॉक हो जाती है और मीरन को भी वो आवाज दे देती है कि कान लगाकर बातें नहीं सुनो बल्कि यहाँ पर आओ। अब मीरन भी चुप करके आ जाती है, कहने लगती है कि वो तो मैं बस आगे से भी इग्नोर कहती है कि तुम मेरे लिए अब काम करोगी और वी के साथ उसके काम में हेल्प भी करवाओगी। अब तुम दोनों ने साथ में काम करना है और मीरन को मैंने रखा है ना कि तुमने रखा है, मैं बस तुम में इन्वेस्ट करना चाहती हूँ, ये बात याद रखना। ये कहकर वो भी वहाँ से चली जाती है और आंट नॉय के पीछे मीरन भी भाग जाती है। और बाहर आने के बाद बिग नॉय मीरन को समझाने लगते हैं कि अगर तुमने वी को चूज किया तो तुम्हें हमेशा उसकी साइड में रहना होगा, और अगर तुम्हें बिजनेस की बातें समझ में नहीं आती और ये भी समझ में नहीं आता कि तुमने किस तरह जीतना है तो जाकर Korean ड्रामे देखो ना, जिसमें तुम्हें बिजनेस की लड़ाइयाँ समझ में आ जाएंगी। तो आगे से कहती है कि जी जी मैं समझ गई हूँ, और लास्ट में ये भी कह के जाती है कि ज्यादा चिपको वाला रिलेशनशिप नहीं करना, इससे काम को ही नुकसान होगा और काम को ना नुकसान हो, इसी वजह से मैं सिंगल हूँ। ये कहकर बिग नॉय वहाँ से चली जाती है। मीरन भी उनकी बातों के बाद काफी स्माइल कर रही होती है। इतने वहाँ पर वी आ जाता है। वी से वो पूछती है कि हर चीज कैसी है, तो वो कहता है कि कौन सी चीज है, तो वो उससे पूछती है कि चनौन के साथ और तुम्हारा काम, तो वही कहता है कि बस तुम इन्हीं के बारे में पूछ रहे हो या हमारे रिलेशनशिप के बारे में भी। ये सुनकर तो मीरन चुप हो जाती है और कहने लगती है कि मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ, तुम तो मुझसे नाराज हो और मुझे माफ भी नहीं करोगे। पर वीर ने तो उसे माफ कर दिया था, इसीलिए उसका हाथ पकड़ लेता और उसे लेकर जा रहा होता है। मीरन भी, भी पूछती है कि क्या तुमने मुझे माफ कर दिया, तो वह कहता है कि हाँ, पर मेरा दिल कह रहा था कि तुम्हारा हाथ पकड़कर तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊं। मीरन भी खुश हो जाती है इस बात से, उसके साथ जाने लगती है। चनौन जिसे तनाया को बुलाया हुआ था, तनाया उससे आकर पूछते कि तुमने मुझे इतनी जल्दी में क्यों बुलाया, ऐसी भी क्या बात करनी थी। तो सबसे पहले चनौन उसे यही कहता है कि तुम जैसा बनना चाहती थी तुम वैसी बनी हो और तुम्हारी फैमिली भी बहुत अच्छी है और तुम बहुत ही अच्छी फैमिली में बड़ी हुई हो, तो मैं तुमसे ये पूछना चाहता हूँ कि तुम्हारा गोल क्या है। अब तनाया चनौन की ये बात सुनकर उसे कहने लगती है कि तुम मेरे डैड की तरह एक्टिंग क्यों कर रहे हो। तो चनौन कहता है कि मैं तो बस पूछ रहा हूँ, अब तुम्हारा गोल वी को पाना तो नहीं है क्योंकि तुम्हारा उसमें इंटरेस्ट खत्म हो चुका है। अब क्या तुम नेक्स्ट इनोवेशन की डेप्यूटी सीईओ बनना चाहती हो? वैसे मैं तुम्हारी अच्छी भली जिंदगी को तबाह नहीं करना चाहता, मैं तो बस तुम्हारी लाइफ का एक गोल बना रहा हूँ। ये बात सुनने के बाद तनाया कहती है कि मुझे तुम्हारी ऑफर तो काफी इंटरेस्टिंग लग रही है, पर मुझे तुम्हारी कंपनी का सीईओ कौन बनाएगा? जिस पर चनौन उसे प्लान बताता है कि यहाँ पर ना तो ग्रैंडपा ना ही वी, तो मैं उनके शेयर्स को सेल करूंगा, उनके शेयर्स को तुम खरीद लेना और उसके बाद कोई भी तुम्हें नहीं रोक पाएगा क्योंकि कंपनी के सबसे ज्यादा शेयर्स तुम्हारे पास होंगे और आगे तो तुम्हें पता है जिसके पास ज्यादा शेयर्स हो वो क्या क्या कर सकता है। तो तनाया कहती है कि मेरे पास ज्यादा शेयर्स होंगे तो इसका मतलब मैं तुम्हें वोट करूंगी। तो वो कहता है कि हाँ तुम मुझे वोट करना और मैं तुम्हारे लिए सबसे बात करूंगा और कोई भी मेरी बात के आगे बोल नहीं पाएगा। इस पर तो तनाया खुश हो जाते हैं, कहते हैं कि हाँ ठीक है, मैं तुम्हारे साथ काम करने के लिए तैयार हूँ नेक्स्ट इनोवेशन में। अब इनमें तो ये डील हो चुकी थी। इधर वी जो मिरन के साथ होता है, मिरन से कह रहा होता है कि चनौन तो मेरे खिलाफ हो गया है और मैं ऐसा नहीं चाहता कि मेरा भाई मेरे अगेंस्ट हो जाए और मैं उसका मुकाबला करूं, क्योंकि मैं कभी भी चनौन का मुकाबला नहीं करना चाहता। तो मिरन कहती है कि आप तो ऐसी कंडीशन में फंस चुके हो जहाँ पर चनौन का साथ भी आप नहीं दे सकते और चनौन का मुकाबला करने पर ही आपको सब कुछ वापस मिल सकता है, वरना चनौन आपसे सब कुछ ले भी सकता है। और सबसे पहली बात तो आपको अपनी मॉम का ख्याल रखना है, वो सबसे जरूरी है कंपनी और हर चीज से ज्यादा। तो भी कहता है कि चनौन चाहता क्या है? तो मीरन कहती है कि वो यही चाहता है कि ग्रैंडपा उसे एक्सेप्ट कर ले क्योंकि वो तुमसे ज्यादा प्यार करते हैं। वी कहता है कि ग्रैंडपा मुझसे ज्यादा प्यार नहीं करते, बस मेरे फेस ब्लाइंडनेस होने की वजह से थोड़ा प्यार ज्यादा दे देते हैं, वरना उन्होंने कभी भी हम दोनों में फर्क नहीं समझा। और चनौन को तो मैं अपना भाई मानता हूँ, वो हमेशा से मेरे भाइयों की तरह रहा है, मैं उससे कैसे कम्पीट करूंगा। मीरन उसकी सारी बातों को सुनने के बाद कहती है कि तुम्हें एक ही चीज पर फोकस करना है, वो भी अपनी मॉम की हेल्थ पर। अब वी हॉस्पिटल आने के बाद अपनी मॉम के लिए कॉफी बनाता है, उसको स्मेल करने के बाद काफी खुश होता है क्योंकि उसने सेम टू सेम वैसी कॉफी बना ली थी जैसी मीरन ने उसे सिखाई थी और उसकी मॉम बनाती थी। अब ये मॉम को टेस्ट करवाने के लिए लेकर जाता है कि इससे मॉम की मेमोरीज वापस आ जाएंगी। अब मॉम भी कॉफी देखकर उसे जब टेस्ट करती है तो वो बहुत ही मजे की होती, इसलिए वी को देखने लगती है। वी को लग रहा होता है कि उसकी मॉम उसको पहचान लेंगी, पर आगे से वो कहती है कि जेंटलमैन तुमने तो बहुत ही अच्छी कॉफी बनाई है, क्या तुम कुछ टाइम में मुझे भी इसके बारे में बता दोगे कि तुमने ये कैसे बनाई, क्योंकि मैं भी ये सीखना चाहती हूँ। अब सभी लोग हो चाहते हैं कि वी की मॉम को कुछ भी याद नहीं आया। वी तो और भी ज्यादा उदास हो जाता है, वो तो भागकर उस रूम से बाहर चला जाता है, उसके पीछे पीछे मिरन भी चली जाती है। अब मिरन के वहाँ से जाने के बाद नर्स वी की मॉम से पूछने लगती है कि क्या आपको आपका बेटा याद आ रहा है, पर पता लगता है कि उनको तो अपना बेटा भी भूल चुका था। कहने लगती है कि कौन सा बेटा, कैसा बेटा। अब यहाँ पर तो नर्स भी ये बात सुनने के बाद हो जाती है कि इनकी कंडीशन तो और भी खराब होती जा रही है। और इधर वी जो बाहर जाने के बाद रो रहा होता है तो मिरन भी उसके पास आती है और वी उसे कहने लगता है कि हर चीज में मैं लेट क्यों हो जाता हूँ, अगर मैं अपनी मॉम को पहले ढूंढ लेता तो मेरी मॉम की इतनी बुरी कंडीशन ना होती, और अब तो मैं और भी लोगों को खोता जा रहा हूँ जैसे कि चनौन और बाकी सब। मुझे लगता है कि मैं खोने के लिए पैदा हूँ, मैं हमेशा हर जगह से लेट हो जाता हूँ, मैं बस हर किसी से हार रहा हूँ और कुछ भी नहीं। मीरन उसकी ये बात सुनकर कहती है कि मुझे नहीं पता तुम मुझसे प्यार करते हो या हेट करते हो, पर मैं हमेशा तुम्हारी साइड पर रहूंगी। ये बात कहकर पीछे से एक छोटा सा टेबल उठाकर ले आती जिसके ऊपर खड़े होकर वो वी के इक्वल हो गई थी। अब वी को बुलाती तो वी जैसे उसकी तरफ देखता है तो वो बिल्कुल वी के इक्वल थी और उसको हग करने को भी बोरी होती है। वी भी उसे हग कर लेता है और उसको हग करने के बाद काफी रो रहा होता है। मीरा कहती है कि मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी हेल्प करूंगी तुम्हारी मॉम की मेमोरीज को वापस लाने में, देखना वो जल्दी ठीक हो जाएंगे और हमारे साथ वापस चलेंगी। तुम्हें और भी किसी चीज में हेल्प चाहिए हो तो मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। और इधर हमें चनौन दिखाया जाता है जो कंपनी में आता है उसके बारे में न्यूज भी चल रही होती है कि चनौन कंपनी के शेयर्स को सेल कर रहा है, वो भी वी और अपने ग्रैंडपा के, क्योंकि उनका कुछ भी आता पता नहीं है कि वो कहाँ पर गए हैं। ये न्यूज तो वी भी सुन रहा होता है। वी भी इस न्यूज को सुनने के बाद थोड़ा सैड हो जाता है। इतने में वहाँ पर नर्स आती है जो आकर बताती है कि आपकी मॉम गुम हो गई है, पता नहीं कहाँ पर गई। ये सुनकर तो वी भी परेशान हो जाता है और भागकर अपनी मॉम को ढूंढने लगता है। उधर से मीरन भी वी की मॉम को ढूंढ रही होती है। अब वी जब उसी जगह पे ढूंढ रहा होता है जहाँ पर उसकी मॉम अक्सर खुली हवा में आया करती थी, वहीं पर उसकी मॉम एक बच्चे के पास होती है, जिस बच्चे से वो बातें वगैरह कर रही होती है कि मेरा बेटा भी तुम्हारी एज का था और मुझे पता है कि अब मेरा बेटा लंबा और बहुत प्यारा हो गया है। ये सारी बातें बीवी खड़े होकर सुन रहा होता है, उसे पता लग जाता है कि उसकी मॉम को शायद मैं याद आ चुका हूँ। छोटे बच्चे की मॉम भी पीछे से आ जाती है तो बच्चा भी अपनी मॉम के पास भाग के चला जाता है और अपनी मॉम के पास जाने के बाद उन्हें भी thanks कहने लगता है। अब बच्चे के जाने के बाद वो जैसे पीछे मुड़कर देखती है तो वहाँ पर वी खड़ा हुआ था, जो अपनी मॉम को देख रहा होता है कि उसकी मॉम उसको पहचान लेगी। और सच में वी की मॉम अपने बेटे वी को पहचान लेती है और पूछती है कि क्या तुम सच में वी हो। वी भी ये सुनकर बहुत ज्यादा खुश हो जाता है, खुशी से रोने लगता है। और वही वाला सीन भी दिखाया जाता है जब वी की मॉम ने अपने बेटे को लास्ट टाइम देखा था, जब बिल्कुल छोटा हुआ करता था। अब वो भागकर अपने बेटे को मिलने के लिए जाती है और एक छोटा भी दिखाया जाता है कि किस तरह उसने अपनी मॉम को हक करना था और फिर बड़ा भी दिखाया जाता है जैसे वो अपनी मॉम को हक करने के बाद बस रोने लगता है। उसकी मॉम उसको सॉरी करने लगती है कि बेटा मुझसे नाराज नहीं होना, पर आगे से भी अपनी मॉम से सॉरी कर रहा होता है कि सॉरी आपको नहीं मुझे करनी चाहिए, मैंने आपको ढूंढने में टाइम लगा दिया। पीछे से मीरन भी आकर इन दोनों को देख रही होती है कि माँ बेटे ने एक दूसरे से आखिर मिल ही लिया। पर वी की मॉम तो अभी भी सॉरी किए जा रही थी, पर वी अपनी मॉम के लिए बहुत खुश था और उन्हें मना करने लगता है कि आप मुझसे सॉरी नहीं करें। और हक करने के बाद अपने बेटे को अच्छे से देखकर कहने लगती है कि तुम तो पिक से भी बहुत ज्यादा प्यारे हो। तो वी भी अपनी मॉम से कहता है कि अभी भी कुछ चेंज नहीं हुई, पर पता लगता है कि अभी तक वी को अपनी मॉम का फेस ही नजर आया था, पर जैसे अपनी मॉम को देख रहा होता है तो उसे अपनी मॉम का फेस नजर आ जाता है। उसकी मॉम भी पूछती है कि क्या तुम्हें मेरा फेस नजर आ रहा है, क्योंकि मुझे मीरन ने बताया था कि तुम्हें फेस ब्लाइंडनेस है। ये सुनकर वी उनसे कहने लगता है कि मुझे तो अब सब कुछ नजर आ रहा है, मुझे तो आपका फेस भी नजर आ रहा है और ये भी पता लग रहा है कि आप मेरे लिए परेशान हो रही थी और अभी भी आप मेरे लिए परेशान है। उसकी मॉम तो अपने बेटे की खुशी में इतना खुश हो रही होती है कि मेरे बेटे को सब कुछ नजर आने लग गया और दोबारा से भी अपनी मॉम को हक कर लेता है। और जैसे ही पीछे मीरन की तरफ देखता है तो मीरन का भी फेस उसे नजर तो आ गया था और अपनी मॉम को छोड़कर मीरन की तरफ जाने लगता है। उसकी मॉम भी उसको जाते हुए देखकर खुश हो रही होती है। अब ये भी मीरन के पास तो जाता है उसे कहता है कि तुम मीरन हो, तो कहती है कि हाँ। तो भी कह देता है कि तुम तो बहुत ज्यादा क्यूट हो। तो मीरन भी उसके लिए खुश हो रही होती है तो वी उसको जल्दी से हक कर लेता है। ये सब खड़े होकर वी की मॉम भी देख रही होती है, पीछे से नर्स आकर वी और मीरन को साथ में देखकर और वी की मॉम को देखकर समझ आती है कि वी की मॉम की मेमोरीज आ चुकी हैं। वो भी उनके लिए बहुत ज्यादा खुश होती है और पूछती है कि आपकी मेमोरीज आ चुकी हैं तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, बहुत सी चीजें हैं जो आपको दिखानी होगी। वी भी अपनी मॉम के पास नर्स को देखकर उन्हें देखने लगता है और मीरन भी देखकर खुश हो रही होती है। अब वी अपनी मॉम को लेकर जाने के लिए तैयार हो गया था और उनके लिए पेपर्स भी आ चुके थे जहाँ पर वी की मॉम ने साइन करने थे कि मैं इसके साथ इसके घर पर जाना चाहती हूँ, पर वो तो पेपर्स को देखकर परेशान हो जाती है कि लोगों को मेरे बारे में पता लग जाएगा जिनसे मैं इतने सालों से छुपती आई हूँ। पर भी उन्हें तसल्ली देता है कि मैं आपके बारे में किसी को भी नहीं बताऊंगा, आप मेरे घर पर रहेंगी और वहाँ पर कोई भी आता जाता नहीं है तो इसका मतलब किसी को भी आपके बारे में पता नहीं लगेगा। ये सब सुनने के बाद उसकी मॉम रिलैक्स हो जाती है और साइन भी कर देती है और वी अपनी मॉम के साथ सेल्फी बनाने लगता है कि जब भी आपको मैं भूल जाऊंगा तब मैं आपको ये वाली पिक दिखाया करूंगा कि मैं आपका बेटा हूँ। तो उसकी मॉम भी बहुत मजे से उसके साथ पिक्स वगैरह बनवा रही होती है कि हाँ ठीक है मुझे दिखाना, और मीरन को भी बुला लेती है कि तुम भी आओ ना साथ में। तो मीरन भी उनके साथ बैठ कर पिक बनवा लेती है। अब मीरन जो बाइक खड़ी हुई थी तो वी भी उसके पास आता है और मीरन जैसे उसकी तरफ देखते हैं तो वी जैसे डर सा जाता है, कहने लगता है कि इस तरह अचानक नहीं देखा करो, मुझे अभी इस चीज की आदत नहीं हुई और अभी तक मीरन की तरफ फेस नहीं करा होता, जबकि मीरन ने भी दूसरी तरफ फेस कर लिया था कि मुझे ये बात पहले बताते। और वी को देखकर पूछने लगती है कि क्या इतनी मैं बुरी दिखती हो जो तुम मुझे देख भी नहीं रहे हो। तो आगे से भी उसे कहने लगता है कि ऐसी बात नहीं है, तुम बहुत अच्छी हो, पर तुम बहुत ज्यादा क्यूट हो जितना मैंने सोचा भी नहीं था। तो वो कहती है कि क्या मतलब जितना, वी हमारा शर्मीला बच्चा अभी भी शर्मा रहा होता है। तो मीरन भी उसके फेस को पकड़ के कहती है कि अब तो तुम्हें इसकी आदत डालनी होगी। तो फिर भी, भी उसके क्लोज जाते हुए उसके फीचर्स को देखते हुए कहने लगता है कि तुम्हारे फीचर्स तो इतने छोटे हैं जैसे कि पिज्जा पर टॉपिंग की होती है। यह सुनकर तो मीरन इतना हंसने लगते है और वी भी उसको देखते हुए कहने लगता है कि अगर तुम क्यूट हो तो इसका मतलब मैं भी क्यूट होऊंगा ना, तो मैं अभी जाकर अपना मिरर में फेस देखकर आता हूँ। ये कहकर भागते हुए फेस देखने के लिए चला जाता है। मीरन भी उसको जाते हुए देखकर हंसने लगते हैं कि देखो इसको क्या हो गया है। और इधर हमें तनाया दिखाई जाती है जिसने सारे शेयर्स को ले लिया था जितने भी चनौन ने बोले थे, और चनौन ने भी जो उससे प्रॉमिस किया था उसे वो बना दिया था। पर वहाँ पर मीटिंग में बैठे कुछ लोग अभी भी खुश नहीं होते तनाया के आने पर, और तनाया भी सबसे कह रही होती कि जो मैं कर सकती हूँ वो मैं आप लोगों के लिए करूंगी, वो भी चनौन के साथ उसकी नेक्स्ट रिनोवेशन में काम करके। अब सभी लोग जब मीटिंग रूम से चले जाते हैं तो लास्ट में चनौन और चनौन की मॉम रह जाती है जो तनाया को देखकर बहुत खुश हो रही होती है। और फिर चनौन कहता है कि एविस हमारी कल की मीटिंग जल्दी रखवाओ, जितना काम जल्दी होगा अच्छी बात है, हम तनाया को वो वाली पोजीशन देना चाहते हैं जो ये डिजर्व करती है। इस तरह की बातें सुनकर चनौन की मॉम भी खुश हो रही होती है कि कॉन्ग्रेचुलेशन my सन। और यहाँ वी की मॉम भी वी के साथ जा रही होती है, मीरन भी जा रही होती है। और नर्स कह रही होती है कि हमसे मिलने के लिए आते रहना और मुझसे कांटेक्ट भी रखना। वो कहती है कि thanks, तुम लोगों ने मेरा इतने साल ख्याल रखा, और फादर को भी thanks कह देना, मैं उनसे मिलने के लिए जाऊंगी। तो नर्स कहती है कि मैं उनको कह दूंगी, पर आप जब तक ठीक नहीं होती तब तक आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है। और मीरन से भी कहती है कि तुम भी यहाँ पर आती रहना वरना हम तुम्हारी बेकरी की चीजों को मिस करेंगे। तो वो कहती है कि मैं यहाँ पर और भी ज्यादा चीजें बनाकर लेकर आऊंगी आप सबके लिए। और फिर भी सभी को वहाँ से लेकर चला जाता है। और इधर चनौन की मॉम जो अभी तक वी की मॉम को ढूंढ रही होती है और जिसको उसके पीछे लगाया हुआ था उसे भी काफी डांटे होती है। वो बताता है कि मैंने कैमराज में देखा वो तो काफी दिन वहाँ पर नजर भी नहीं आई, पता नहीं वो कहाँ पर गई और ना ही वहाँ पर मीरन आई थी, समझ नहीं आ रही कि वो क्यों भाग गई, क्या वो सब लोगों से इतना डर गई थी। तो चनौन की मॉम कहती है कि वो उसका मसला है, मेरा मसला ये है कि उसे ढूंढ कर लाना जहाँ पर भी है वो मरी है या जिंदा है। और वी जो अपनी मॉम को घर पर तो ले आता है और अपने बेस्ट फ्रेंड को भी ले आता है जो एक डॉक्टर होता है, और अपनी मॉम की सारी कंडीशन के बारे में उसने अपने दोस्त को भी बता दिया था और पूछता है कि मुझे क्या करना चाहिए। तो वो कहता है कि बस आपको इनकी मेमोरीज को याद दिलवाते रहना है ताकि ये ज्यादा अपनी मेमोरीज को ना भूले। तो वी की मॉम कहती है कि चलो ठीक है मैं ट्राई करती रहूंगी। और वी अपने फ्रेंड से कहता है कि तुम्हें क्या कहा था कि तुमने ये बात राज रखनी, किसी को भी नहीं बतानी। तो वो कहता है कि हाँ मुझे पता है। और फिर वो मीरन के बारे में पूछता है कि क्या तुम वी की सेक्रेटरी हो? तो वो कहती है कि हाँ। तो ये भी उसे कह देता है कि तुम मुझे अपना नंबर दे दो ताकि मुझे जो भी कुछ बताना हो वो मैं तुम्हें बता दूंगा। पर वी तो इस बात से जेलस हो जाता है, कहने लगता है कि इसका नंबर लेने की जरूरत नहीं है, तुम मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो जो भी तुमने मुझे बताना हो। वो कहते हैं कि क्यों? अब मीरन को भी समझ आ जाता है कि, कि जेलस हो रहा है इसी वजह से ऐसा कर रहा है, और उसकी बातों से हंसने लगती है और उसके फ्रेंड को भी समझ आ जाता है और वो भी उससे कहता है कि चलो ठीक है। अब डॉक्टर सीन के वहां से जाने के बाद उसकी मॉम भी उस जगह को देखने लगती है। तो मीरन भी वी के पास होकर उसे कहने लगती है कि क्यों ना अपनी तुम चाइल्डहुड की पिक्स को ड्राइव करवा कर अपने घर पर लगा लो ताकि तुम्हारी मॉम को तुम याद रहो, और चाइल्डहुड से लेकर अब तक की सारी पिक्स को ऐसे रख लो ताकि तुम्हारी मॉम अगर तुम्हें भूलना भी जाए तभी ना तुम्हें भूल पाए। ये सुनकर वी कहते हैं कि तुम्हारा आइडिया तो काफी अच्छा है, तुम तो स्मार्ट भी हो, इंटेलिजेंट भी हो और प्यारी भी हो।
ये बात सुनकर मीरन जो एक्सप्रेशन देती है उस एक्सप्रेशन को अब भी देख सकता तो कहने लगता है कि मैंने सब कुछ देख लिया, जिस पर मीरन हंसने लगता है। फिर जब खाना बना रही होती है तो वी कहता है कि मैं तुमसे एक हेल्प लेना चाहता हूँ, क्या तुम मेरी मॉम का ख्याल रख सकती हो? तो वो कहती है कि हाँ, तुम्हें किसी और चीज में भी हेल्प चाहिए हो तो मैं वो भी कर सकती हूँ। तो वी उसे यही कहता है कि क्या तुम मेरी दोबारा से गर्लफ्रेंड बनोगी? तो मीरा कहती है कि सुनाई नहीं दिया। तो वी दोबारा से कह देता है कि क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी? अब की बार भी मीरा सुन नहीं रही होती। अब भी, भी उसकी तरफ देखते हुए उसका फेस अपनी तरफ करने के बाद मीरन को किस कर लेता है। मीरन जिसने बिग नॉय को कॉल की हुई थी उन्हें बता रही होती है कि वी कंपनी में वापस जाने वाला है। वो भी ये सुनकर खुश होती है और कहने लगती है कि मुझे तो लगा था कि मेरी इन्वेस्टमेंट वेस्ट में जाने वाली है, पर यह तो अच्छा है कि वी वापस चला जाएगा और मेरी इन्वेस्टमेंट भी वेस्ट में नहीं जाएगी। और मेरी तरफ से वी को ये भी कह देना कि अगर उसे मॉम या बिजनेस में कोई हेल्प चाहिए तो वो मुझसे हेल्प ले सकता है, मैं उसकी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। ये सुनकर तो मीरन भी खुश हो जाती है। और इधर हमें चनौन की मॉम दिखाई जाती है जिन्होंने डिफरेंट डिफरेंट इन्वेस्टर्स और उनकी वाइफ्स को बुलाया हुआ था, उन्हें चीजें वगैरह देकर अपनी तरफ लेकर आ रही होती है कि तुम लोगों ने वोट मुझे करना है। दो तो बहुत इजीली मान जाती है, पर तीसरी वाली कहती है कि मैं तुम्हारी गिफ्ट के लिए तुम्हें वोट क्यों दूं, मेरा दिल जिसे चाहेगा मैं उसे वोट करूंगी। अब ये सुनने के बाद तो चनौन की मॉम को गुस्सा आ रहा होता है, उन्हें देखकर कहने लगती है कि मुझे पता है कि तुम्हारी फैमिली में कितने मेंबर्स और तुम्हारी बेटी कहाँ पर पढ़ रही है, तो अब तुम खुद ही सोच लो कि मैं क्या कर सकती हूँ। ये सुनते साथ ही वो फौरन से हाँ कर देती है कि चलो ठीक है, मैं तुम्हें वोट कर दूंगी। आखिर वो उन्हें धमकी जो दे रही थी। और हमें इधर चनौन दिखाया जाता है जिसने सभी इन्वेस्टर्स को बुलाया हुआ था, एक एक करके उनसे बात कर रहा होता है, उनको अपनी तरफ कर रहा होता है और वो सभी चनौन को वोट करने के लिए तैयार थे। और वी जो अपने घर पर मीरन का वेट कर रहा होता है, कह रहा होता है कि मीरन तुमने बोला था कि तुम अभी यहीं पर होगी, पर अभी तक तुम आई क्यों नहीं हो, कहाँ पर रह गई हो? और बैठ कर खाने लगता है, कहने लगता है कि अगर तुम अभी यहाँ ना पहुंची तो मैं ये सारा खा जाऊंगा, मुझे तुम पर गुस्सा आ रहा है, मैं सच में तुमसे गुस्सा हो जाऊंगा। ये कहकर साथ में खाई भी जा रहा होता है। इतने में मीरन की आवाज आती जिसकी आवाज को सुनते वो फौरन से जाकर उसे हग कर लेता है। हग करके कह रहा होता है कि तुम लेट हो गई, पर मीरन उसे कहने लगती है कि मुझे सांस नहीं आ रहा जितनी जोर से तुमने मुझे हग किया हुआ है। ये सुनकर भी उससे जल्दी से साइड पर हो जाता है, कहने लगता है कि मैंने तुम्हें बोला है ना तुम्हें मैं ही पिक करूंगा और ड्रॉप भी मैं ही करूंगा, तुम मेरी बात क्यों नहीं मानती हो, इस तरह तुम किसी भी मुसीबत में नहीं पड़ोगी। पर मीरा कहती है कि नहीं मैं खुद आ जाया करूंगी और बताने लगती है कि मैंने बिग नॉय को कॉल करके बता दिया था कि तुम अब वापस आने लगे हो। तो आगे से भी पूछता है कि उन्होंने क्या बोला, तो मैंने बताती कि सबसे पहले तो उन्होंने बोला कि फाइनली, और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि तुम्हें किसी भी चीज में हेल्प चाहिए हो तो मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, चाहे वो तुम्हारे बिजनेस में हो या तुम्हारी मॉम की। तो वी ये सुनकर कहता है कि अच्छा मैं काम पर वापस चलूंगा, पर एक हग करो। अब मीरन को हग करने के बाद उसके फेस को देखने लगता है कि मुझे कुछ टाइम अपने फेस को देखने दो, मैं देखना चाहता हूँ कि मेरी गर्लफ्रेंड कैसी है, उसका फेस कैसा है, ताकि मैं लोगों के सामने तुम्हारी तारीफें कर पाऊँ। अब कुछ टाइम देखने के बाद कहता है कि अब मैं लोगों को बता सकता हूँ कि मेरी गर्लफ्रेंड कितनी प्यारी है। फिर से उसे हग करने का बोलता है तो मीरन कहती है कि वी बस कर दो, अब हमें अंदर जाना चाहिए कहकर वो अपने साथ वी को भी अंदर ले जाते हैं, काम करने लगते हैं दोनों बैठकर। अब दोनों जब एप्लीकेशन पर दिल लगाकर काम ही कर रहे होते हैं तो वी की मॉम भी आकर उनसे पूछती है कि क्या तुम लोगों को कुछ चाहिए तो नहीं, तो वो मना कर देते हैं कि नहीं हमें कुछ भी नहीं चाहिए। आप काम वगैरह करने के बाद मीरन वी से कहते हैं कि क्या मैं तुमसे एक क्वेश्चन कर सकती हूँ, तो कहता है कि हाँ पूछो। तो मैं कहती कि तुमने क्या सोचा हुआ है, तुम्हारा प्लान क्या है, अगर तुम चनौन के अगेंस्ट चले भी जाते हो तो इसका लास्ट क्या होगा, और फिर खुद ही कहती है कि तुम्हें इसके बारे में नहीं सोचना चाहिए क्योंकि हमें पता भी नहीं है चेनॉन क्या सोचा और उसने अभी तक नेक्स्ट इनोवेशन में क्या क्या कर दिया है। और मुझे जहाँ तक लगता है बहुत से एम्प्लॉयज उसके साथ है क्योंकि चेनॉन सभी के साथ अच्छा रहता था। अब वी तो उसकी बातों को सुनने के बाद कहने लगता है कि मुझे तो ये सुनकर अच्छा लग रहा है कि तुम मेरी साइड पर हो, पर आगे से मेरा कहने लगता है कि इसके बारे में सोचो कि बहुत ही ज्यादा मुश्किल काम होने वाला है। तो वी कहता है कि जैसा तुम कहो कि मैं वैसा कर लूंगा, तुम्हारी सजेस्ट को मैं आगे रख के चलता हूँ। तो मीरा कहते हैं कि मैं तो इसलिए तुमसे पूछी थी क्योंकि मुझे तुम्हारी फिक्र हो रही थी, क्योंकि तुम अपने कजन के अगेंस्ट जाने वाले हो और पता नहीं इसका एंड क्या होगा। ये बात सुनकर वी उसके पास से उठकर जाने लगता है, कहने लगता है कि जो एंडिंग मैं चाहता हूँ वो एंडिंग यही है कि चेनॉन को पता लग जाए कि वो इस टाइम पर मेरे साथ क्या कर रहा है और उसको इस तरह नहीं करना चाहिए। मैं तो बस उसे रोकना चाहता हूँ, अगर वो ना रुके तो वो उसकी मर्जी। और मुझे तो पहले वाला चेनॉन वापस चाहिए जैसे वो पहले था मेरे साथ। अगर वो पहले जैसा बन जाते तो मैं तो कंपनी से भी गिव अप करने के लिए तैयार हूँ, मुझे कोई इशू नहीं है। बस वो ऐसा कुछ ना करे कि मेरी मॉम को हर्ट करे और तुम्हें हर्ट करे या मुझे हर्ट करे, उसको किसी को भी हर्ट करने की जरूरत नहीं है। मैं कोई ऐसा नहीं बनना चाहता जो किसी को प्रोटेक्ट ना कर पाए, बल्कि मुझे प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ भी करने की जरूरत पड़े मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। और मुझे उसकी मॉम का भी पता है कि वो अपने आप को कभी भी नीचे नहीं गिरने देंगी, वो फिर भी मेरे पीछे पड़ी रहेंगी। अगर चेनॉन ठीक हो जाता है तो उसकी मॉम भी ठीक हो जाएंगी। वो बस जीतना चाहती है पर मैं उन्हें जीतने नहीं दूंगा। अगर मैंने उन्हें जीतने दे दिया तो वो कभी भी मुझे हर्ट करने से नहीं रुकेंगी। उसकी सारी बातें सुनने के बाद मीरन उसके हाथ को पकड़ के कहने लगती है कि मुझे तुम पर प्राउड है कि तुम किस तरह की बातें सोचते हो। ये बात कहने के बाद वी को किस भी कर लेती है। अब स्माइल करते हुए जब वी की तरफ देख रही होती तो वी भी इसके क्लोज आता है, पर ये भी अपना फेस दूसरी तरफ करते है, पर वी दोबारा से इसका फेस अपनी तरफ करने के बाद इसे किस कर लेता है। अब वी जो अपनी माम को लेकर बाहर आया होता है, बाहर लेकर आने के बाद अपनी माम को बताने लगता है कि ये जगह आपकी फेवरेट थी, यहाँ पर जब आप मुझे लेकर आई थी तो मैं भाग रहा था और आपने मुझे रोक कर कहा था कि अगर तुम इसी तरह मुझसे भागते रहे तो मैं तुमसे दूर हो जाऊंगी या तुम मुझसे खो जाओगे। तब से हमेशा मैं आपके साथ रहा करता था। और मॉम मैं आपको भी एक बात कहना चाहता हूँ कि आप भी मुझसे इस तरह भागिएगा मत, वरना हम एक दूसरे से फिर से दूर हो जाएंगे। बस आप मेरे साथ रहना मॉम। पर उसकी मॉम तो बस उसकी बातों को सुन रही होती, कोई भी रिएक्शन वगैरह या कुछ भी नहीं कर रही होती। और वी भी अपनी मॉम को हग कर लेता है। इधर चेनॉन जिसको ग्रैंडपा की बातों से गुस्सा आ रहा होता है कि तुम और वे एक साथ ही काम कर सकते हो वरना तुम लोगों का काम नहीं हो सकता। इसी बात पर वो गुस्से में बस एक्सरसाइज किया जा रहा होता है और फिर सोच लेता है कि मीटिंग तो मैं आज ही रखूंगा। और ये बात वो ग्रैंडपा को भी बताने वाला होता है, पर ग्रैंडपा उसके कॉल नहीं अटेंड करते तो ये भी एक वॉइस मैसेज छोड़ देता है कि आज आपको ग्यारह बजे मीटिंग में आना है, वो भी शेयर होल्डर्स की है। मुझे पता है कि आप काफी बिजी हैं, पर अगर आप आ सके तो आ जाना क्योंकि ये मीटिंग आपके लिए भी इम्पोर्टेंट होगी। और ये मैसेज करने के बाद वो Ewes को भी कॉल करता है और उसे कहता है कि मेरे लिए मीटिंग रखवाओ। इतने में चेनॉन की मॉम आ जाती है जो आकर उसे जूस देती है और चेनॉन अपनी मॉम को बताने लगता है कि हर चीज ठीक जा रही है, पर अब ये देखना है कि वी वापिस आता है या नहीं आता नेक्स्ट इनोवेशन के लिए। पर आगे से तो चेनॉन की मॉम गुस्सा करने लगती है कि वी कभी भी वापस नहीं आएगा और तुमने सोच भी कैसे लिया कि वी वापस आएगा, उसके लिए हर दरवाजा बंद कर दिया है। ये बात सुनकर चेनॉन चुप हो जाता है। इधर हमें मिरन दिखाई जाती है जो अपने घर से वी के पास जा रही होती है, पर एक आदमी उसका पीछा कर रहा होता है। मिरन को तो ये बात नहीं पता होती, पर आगे जाने के बाद पता लगता है कि मिरन को पता लग गया था कि कोई उसका पीछा कर रहा है, इसलिए उसने वहीं के दो आदमियों को अपने साथ मिला लिया था और उस आदमी की वीडियो भी बनाने लगती है और डराने लगती है कि तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे थे मुझे ये बताओ। पर वो भी आगे से कहने लगता है कि मुझे लगा कि आप कोई और हैं, मैंने आपका पीछा नहीं करना था। ये कहकर अपना मुंह छुपाते हुए वहाँ से भाग जाता है। अब उसके जाने के बाद मीरन पीछे से देख रही होती है और उसके बाद उन दो आदमियों से thanks कहने लगती है जिन्होंने इसकी मदद की। वो भी कहते हैं कि अगर तुम्हें हमारी आगे भी हेल्प चाहिए हो तो, तो हमसे हेल्प ले सकती हो, और पूछते हैं कि वो आदमी कौन था। तो मीरन कहती कि मुझे नहीं पता कि वो आदमी कौन था, मैं उसको नहीं जानती, पर मैंने उसकी पिक और वीडियो बना ली है तो पता लगवा लूंगी कि वो आदमी कौन है। और दोबारा से उन्हें thanks कहने लगते हो। जैसे ही वी के घर पर आती है तो वी को ये बात पता लगते ही वो तो उसे काफी डांटने लगता है, उसकी एक भी नहीं सुन रहा होता और कह रहा होता है कि जब मैंने तुम्हें एक बार बोला था कि मैं तुम्हें लेने के लिए आ जाऊंगा, पिक एंड ड्रॉप मैं ही तुम्हें दूंगा, पर तुम तो मेरी बात सुनती ही नहीं हो। अब ये बताओ कि वो तुम्हारे पीछे कौन था, उसकी कोई पिक या कुछ है तुम्हारे पास? तो मीरन दिखाती है तो वो आगे से कहता है कि तब से मैं जब बोल रहा था तब नहीं मुझे दिखा सकती थी। तो मीरन कहती है कि तुमने मुझे मौका भी दिया कुछ दिखाने का या कुछ बोलने का। अब जब मीरन गुस्सा कर रही होती तो वे कहने लगता है कि तुम गुस्सा करते हुए बिल्कुल भी प्यारी नहीं लगती, बहुत ही अगली लगती हो। ये कहकर मीरन को हक कर लेता और उसके बाद मीरन से बात करने लगता है कि अगर वो लोग तुम्हारे पीछे थे तो इसका मतलब उन्हें ये भी पता लग जाना था कि मॉम कहाँ पर है, और अगर उन्हें मॉम का पता लग गया तो वो बहुत ही बड़ी मुसीबत में डल सकती हैं। अब ये लोग हमें जब हर्ट करने के पीछे लगी गया तो मुझे भी कंपनी में वापस जाना चाहिए। पर मीरा कह रही होती कि हमारी तो अभी तैयारी भी नहीं है, हम वहाँ पर जाकर क्या करेंगे। तो भी कहता है कि देखा जाएगा। और इधर हमें चेनौन दिखाया जाता है जो सभी इन्वेस्टर्स को welcome कर रहा होता है, उनसे हैंडशेक करने के बाद उन्हें आगे भेजा होता है। और जैसे सब चले जाते हो तो पीछे से तनाया आती है जो आकर पूछने लगती है कि क्या बन रहा है, कितने लोग हमारे साथ है। चेनौन बताता है कि नाइन्टी परसेंट लोग हमारे पास और टेन परसेंट है जो वो सोच रहे हैं कि हमें किसको वोट करना चाहिए, तो वो लोग भी हमें वोट कर देंगे। तो चेनौन कहता है कि क्या तुम अभी भी इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो, क्योंकि इन्वेस्टमेंट पहले से भी ज्यादा हो सकती है। तो वह कहते हैं कि हाँ मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ, बस वी से पीछे हटना चाहिए। ये कहकर पूछते हैं कि क्या हम भी अंदर जाएं, तो चेनौन कहता है कि हाँ तुम्हारे बाद। तो वो अभी मीटिंग रूम में आ जाते हैं जहाँ पे चेनौन अभी एप्लीकेशन के बारे में बता ही रहा होता है। इतने में वहाँ पर ग्रैंडपा भी आ जाते हैं जो आकर चेनौन को गुस्से से देख रहे होते हैं और फिर बैठ जाते हैं उसकी बात सुनने के लिए। अब सब लोगों से चेनौन पूछा होता है कि क्या किसी को कोई मसला तो नहीं है कि हम वी को इस सीट से हटा रहे हैं। तो सभी लोग अभी सोच ही रहे होते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। इतने वहाँ पर वी आ जाता है जो आकर कहता है कि मुझे इस बात से मसला है, और वी तो यही सोच कर आया था कि मैं सबके फेसेस देखना चाहता हूँ कि वो किस तरह मुझे देख कर रिएक्ट करते हैं और उनके फेस एक्सप्रेशन क्या होंगे। और वो चेनौन के फेस को भी देख रहा होता है। चेनौन को तो वी के आने पर काफी गुस्सा होता है। वो उसे कहने लगता है कि तुम जैसी इमेच्योर पर्सन के हाथ हम कैसे कंपनी को छोड़ सकते हैं, जिसका जब दिल करता है कंपनी को छोड़कर चला जाता है, चाहे जैसी भी हालत हो कंपनी की। अब इस बात पर ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि तुम हर चीज को इग्नोर करते हुए बस वी के पीछे लग गए हो, जबकि जो भी उसने कंपनी के लिए किया है उससे कंपनी को ही फायदा हुआ है, पर तुम तो इस बात को इग्नोर करते जा रहे हो। पर चेनौन कहता है कि वो मेरी वजह से होता रहा है, क्योंकि मैं देखता था कि किस चीज से हमें कितना नुकसान हो सकता है और किस चीज से नहीं हो सकता, और वही बात मैं वी को बताया करता था और वी मेरी बातों को सुनने के बाद ही उस बात पर चला करता था। अब चेनौन तो ये बात कहने के बाद सभी लोगों से कहने लगते हैं कि क्या कोई रीजन वी के बारे में ग्रैंडपा को देना चाहता है। अब एक एक पर्सन वी के बारे में बातें बताने लगता है कि वी को बस अपनी पड़ी होती थी, वो किसी की कभी भी बात नहीं सुनता था, जो बात हमें अच्छी नहीं लगती थी वो भी वी किया करता था, चाहे हम उसे मना ही करते थे। और दूसरे वाला इन्वेस्टर कहता है कि अगर यहाँ पर चेनौन ना होता तो मैंने तो कब से यहाँ से अपनी इन्वेस्टमेंट वापस ले लेनी थी और कभी भी दोबारा इन्वेस्ट नहीं करना था अगर यहाँ पर वी होता। और तीसरा भी कहता है कि मिस्टर चेनौन आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, जबकि दूसरे लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते थे पर वी किसी की बात नहीं सुनता।
अब इन सारी बातों को सुनते हुए तनाया कहती है कि अगर यहाँ पर भी इस तरह की हरकतें करता था तो मुझे तो कभी भी इसके साथ इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, और मुझे नहीं लगता कि किसी सीईओ का इस तरह का बिहेव होना चाहिए अपने इन्वेस्टर्स के साथ। मेरी इन्वेस्टमेंट चाहे छोटी क्यों ना हो, पर वी जैसा बच्चा जब आसपास घूमेगा तो ये इन्वेस्टमेंट को भी बेकार कर देगा। पर अभी के लिए मेरी सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट होने के साथ मैं यही कहूंगी कि वी को उसके ऑफिस से निकाल दिया जाए और चेनॉन को न्यू सीईओ बनाया जाए। अब यहाँ पर चेनॉन की मॉम खड़े होकर कहने लगती कि डैड आप इस बात पर क्या कहेंगे, पर वी उन सबके सामने कहता है कि मैं खुद चेनॉन का वोट दूंगा। ये सुनकर तो सभी बिल्कुल शौक में आ जाते हैं कि ये खुद ही अपने आप को निकालने का वोट क्यों दे रहा है। तो भी कहता है कि मुझे यहाँ से इस बात का पता चला है कि मैं कितना गंदा सीईओ था, किसी की बात नहीं मानता था, और मुझे ये भी पता है कि चेनॉन बहुत अच्छे से काम करेगा और अभी तक वैसे भी ऐप कंप्लीट नहीं हुई और चेनॉन मुझे पता है कि ऐप भी बना लेगा और बहुत अच्छे से काम करेगा और अभी भी इस ऐप को बहुत सी अपडेट्स वगैरह की जरूरत है और मैं चाहता हूँ कि उस एप्लीकेशन को और भी अच्छा बनाया जाए ताकि किसी को भी इस एप्लीकेशन से कोई भी इशू ना हो। अब यहाँ पर चेनॉन कहने लगता है कि तुम अभी तैयार नहीं हो, पर आगे से भी कहता है कि तुम लोगों को मुझ पर यकीन रखना होगा। अब सभी लोग वी की साइड पर आ चुके थे। अब यहाँ पर ग्रैंडपा भी कहते हैं कि मैं आप सबसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आप लोग वी को एक दूसरा चांस भी देना चाहते हो, क्योंकि वी अपने आप को चेंज करना चाहता है। ये कहकर ग्रैंडपा तो हाथ खड़ा कर देते हैं कि मैं तो उसको चांस देना चाहता हूँ। अब यहाँ पर बाकी सब भी ग्रैंडपा को देखते हुए वी को चांस देने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब यहाँ पर चेनॉन की मॉम तो गुस्सा हो जाती है बाकी सब पर कि ये क्या हो रहा है, तुम लोग तो हमें वोट देने वाले थे, अब वी की साइड पर क्यों चले गए हो। चेनॉन तो दस सालों से इसी कंपनी के लिए काम कर रहा है और वो हमेशा इसी कंपनी का अच्छा सोचता है और कुछ भी नहीं। मैं डैड आपको ये बात अलाउ नहीं करती कि आप मेरे बेटे के साथ ऐसा करें। आपने कभी भी उसको नहीं देखा, उसके काम को नहीं देखा, बल्कि बस आपको भी नजर आता है कि वो कितना अच्छा काम करता है, जबकि उसके पीछे चेनॉन होता था। अब यहाँ पर एविस भी बोल पड़ती है कि मैं हमेशा मिस्टर चेनॉन के साथ होती हूँ और वो कभी भी अपने आप के लिए टाइम नहीं निकाल पाते। पर यहाँ पर चेनॉन सबके सामने कहता है कि पर हमें ग्रैंडपा की एडवाइस के मुताबिक चलना चाहिए, जैसा वो कहेंगे हमें वैसे ही करना चाहिए और थैंक्स आप लोगों ने मेरा साथ दिया, क्योंकि यहाँ पर कोई और तो मेरा साथ नहीं देना चाहता। ये कहने के बाद चेनॉन भी वहाँ से चला जाता और उसके पीछे पीछे बाकी सब भी चले जाते जो उसके साथ होते हैं। तो ग्रैंडपा उनके जाने के बाद कहने लगता है कि सब लोग आप ये बात याद रखें कि ये वी के पास लास्ट चांस है, इसके बाद वी को कोई भी चांस नहीं दिया जाएगा। अब सभी को ग्रैंडपा वहाँ से जाने को बोलते हैं तो सभी वहाँ से उठकर चले जाते हैं। अब ग्रैंडपा वी से कहते हैं कि मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहता हूँ। मीरन को बाहर भेज देते हैं। मीरन के जाने के बाद ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि मैं इस मीटिंग रूम से तंग आ चुका हूँ, तीस साल हो गए मैं यहीं पर काम कर रहा हूँ, अब मैं थक चुका हूँ, थोड़ी रेस्ट करना चाहता हूँ। तो वी कहता है कि जी मुझे इस बात का पता। तो ग्रैंडपा कहते हैं कि चलो बाहर चलते हैं, थोड़ी बहुत बात करते हैं, वॉक भी करते हैं। अब बाहर जाने के बाद वी से ग्रैंडपा पूछने लगते हैं कि तुम कहाँ पर गायब हो गए थे। वी उनसे सॉरी करने लगता है, पर ग्रैंडपा कहते हैं कि क्या तुम्हें तुम्हारी मॉम मिल गई। ये सुनकर वी शौक हो जाता है, कहने लगता है कि क्या आपको पता है। तो ग्रैंडपा कहते हैं तुम उन पिक्स के साथ गायब हो गए थे तो मुझे पता है कि तुम्हें तुम्हारी मॉम मिल चुकी होगी, क्योंकि तुम्हारी मॉम की पिक थी और साथ में इससे पहले वो उसकी मॉम का मिल नेम बोलते मिरन की जगह, तो वो बताता है कि उसका नेम मिरन है, उसी ने मॉम का ख्याल रखा और सारा टाइम वही ख्याल रखते हैं। मॉम ने मना किया हुआ था कि मुझे उनके बारे में ना बताया जाए। ग्रैंडपा तो उसकी बातें सुन सुनकर खुश हो रहे होते हैं और पूछते हैं कि वो ठीक है या नहीं, तो वे उनकी कंडीशन के बारे में उन्हें बता देता है कि उनकी हालत कैसी है। तो ग्रैंडपा कहते हैं कि तुम सारे मसलों को सॉल्व कर दो, उनका भी अच्छे से ख्याल रखो, जब सब कुछ ठीक हो जाएगा तो मैं तुम्हारी मॉम से मिलने के लिए आऊंगा और उम्मीद है कि उन्हें मैं नहीं भूला हूँ। तो भी बताता है कि मैं उन्हें हर चीज याद करवाने की ट्राई तो कर रहा हूँ। तो वो कहता है कि आप हमेशा से मेरा ख्याल रखते आए क्योंकि ना तो मेरी मोम थी ना ही मेरे डैड थे। तो ग्रैंडपा कहते हैं कि हाँ मैं तुम्हारा तो ख्याल रखता आया, पर चनौन इस बात को अच्छा नहीं समझता और उसे मैं बुरा लगता हूँ और मुझे भी पता है कि मैंने कई कई जगहों पर उसके साथ अच्छा नहीं किया, पर मुझे तो तुम दोनों ही बहुत प्यारे हो। यहाँ तक कि उसकी माम को भी लगता है कि मैं उनसे प्यार नहीं करता। तो भी उन्हें यकीन करवाता है कि मैं आपके लिए और नेक्स्ट इनोवेशन के लिए सब कुछ करूंगा, मुझे जो भी करना पड़े। ग्रैंडपा भी उसके लिए खुश होते हैं और फिर उसके क्लोज आते हुए कहने लगते हैं कि क्या तुम्हें सब कुछ नजर आने लगा है। ये कहकर उसे गले लगा लेता है, कहने लगता है कि मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ क्योंकि पहले कभी भी, भी उन्हें इस तरह नहीं देखा करता था क्योंकि उसे फेस नहीं नजर आता था। अब तनाया जो वॉशरूम में होती है वहीं पर मीरन भी जब आती है तो तनाया को तो उसको देखकर ही गुस्सा आ रहा होता है, उसके ऊपर पानी भी गिराती है। तो मीरन भी कहती है कि जो तुम्हारी औकात है वहीं तक रहो ना, जितने प्यारे तुमने ड्रेस पहने उनकी कदर तो कर लो। जब तनाया भी उसके ऊपर पानी फेंकती है तो मीरन उसको कुछ भी नहीं कहती और वहाँ से जाने लगती है, पर वो दोबारा से मीरन को रोक लेती है और थप्पड़ भी मारने वाली होती है। इससे पहले मीरन उसका हाथ पकड़ लेती है और उसको बातें सुनाने के बाद वहाँ से चली जाती है और तनाया को तो उस पर काफी गुस्सा आ रहा होता है। अभी भी ग्रैंडपा बैठकर वी के साथ बातें कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि चनौन पहले ऐसा नहीं था, वो अभी ऐसा बन गया है और उसको हमें बताना होगा कि वो पहले क्या था और अब क्या बनता जा रहा है और तुमने बहुत अच्छे से काम करना है, हर चीज का ख्याल रखना अपनी माम का, अपने भाई चनौन का और काम का भी। मुझे उम्मीद है कि तुम सब कुछ ठीक कर लोगे। अब चनौन के ऑफिस में आकर उसकी मामा तनाया यही सब सोचे होते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। चनौन को तो समझ नहीं आ रहा होता है कि उसे अब क्या करना है और ना ही उसकी माम को। पर तनाया कहते हैं कि मुझे बताओ वो जो तुम्हारा प्रोग्रामर है। तो चनौन कहता है कि क्या तुम मैनित की बात कर रही हो? तो तनाया कहती है कि हाँ, उसे कहना कि मुझसे मिलने के लिए आए। तो चनौन उससे पूछता है कि तुम्हारा प्लान क्या है, पर तनाया उसको प्लान के बारे में नहीं बताते और कहते हैं कि तुम्हें वी को रास्ते से हटाना ना, तुम ये सब मुझ पर छोड़ दो और मैनित को बता देना कि मैं उसे मिलना चाहती हूँ। ये कहकर तनाया तो वहाँ चली जाती है। पर उसके जाने के बाद चनौन की माम उसे कहने लगती है कि हमें अब वी और उसकी माम को देखना होगा कि वो लोग क्या कर रहे हैं और मीरन को भी मैं देख लूंगी। मीरन का नाम सुनते चनौन कहने लगता है कि आप उसके साथ कुछ भी नहीं करेंगे। तो उसकी माम गुस्सा होने लगते हैं कि तुम उसका साथ क्यों दे रहे हो, उसकी साइड क्यों ले रहे हो, क्या तुम उसे लाइक करते हो? पर मैं तुम्हें बता दूं मैं उसको नहीं छोड़ूंगी। पर चनौन कहता है कि आपको मेरे काम में आने की जरूरत नहीं है। तो उसकी मॉम भी कहती है कि तुम्हें मेरे काम में आने की जरूरत नहीं है, ये मेरी और वी की मॉम की लड़ाई है और मैं उसको ढूंढ कर रहूंगी कि वो कहाँ पर छुपी है। पर चनौन भी कहता है कि ये मेरा और वी का मसला है, आपको इसमें आने की जरूरत नहीं है। पर वो कह रही होती है कि अगर वी की माँ वापस आ जाती तो वी को हर चीज मिल जाएगी जो भी उसके डैड का है और मैं ऐसा होने नहीं देना चाहती। पर लास्ट में ये भी याद करवा देती है कि तनाया ने कहा है ना वो मैंने इससे मिलना चाहती है तो उसे बता देना। इधर दोनों प्रोग्रामर दिखाए जाते हैं जो बैठ कर साथ में खाना खा रहे होते हैं, पर एक मैनेजर जो अपने ख्यालों में होता है तो दूसरा से पूछने लगता है कि तुम्हें क्या हुआ। तो वो कहता है कि मैं तो ये सोचूं कि क्या हमें इसी तरह रहना होगा, हमें कोई भी नेक्स्ट पोजीशन नहीं मिलेगी इससे अच्छी। अब इनकी ये बातें चली रही होती तो इतने में मैनित को कॉल आ जाती जिससे उसे पता लगता है कि तनाया उसे मिलने के लिए बुला रही है। अब ये भी तनाया से मिलने के लिए पहुंच जाता है जहाँ पर तनाया ने उसे बुलाया हुआ था। अब तनाया से पूछी होती है कि क्या तुम्हारे पास सारे यूजर्स का डाटा है जो भी एप्लीकेशन में जिन लोगों ने भी रजिस्टर किया। तो वो बताता है कि हाँ मेरे पास सभी लोगों का डाटा है। तो तनाया भी उसे बोल देते हैं कि मैं इन सब लोगों के डाटा को लीक करना चाहती हूँ यहाँ पर। तो मैंने बिल्कुल चुप हो जाता है क्योंकि ये सीधा सीधा केस था। पर तनाया कहती है कि as a major share holder मैं तुम्हें यह बात कह रही हूँ, तुम्हें डाटा को लीक करना होगा, पर वो वाले डाटा को जो वी से रिलेटेड है ना कि चनोन से, क्योंकि वी का नाम आना चाहिए, चनोन का नाम नहीं आना चाहिए। अब ये सुनने के बाद तो वो चुप हो जाता है। इधर चनोन दिखाया जाता है जो वापस जाने के लिए लिफ्ट की तरफ आता है तो आगे से वी भी आ रहा होता है। अब दोनों एक दूसरे को गुस्से से देख रहे होते हैं। लिफ्ट आने पर पहले चनोन अंदर चला जाता है फिर वी भी। अब लिफ्ट के बंद होते साथ ही दोनों में आपस में फाइट स्टार्ट हो जाती। दोनों एक दूसरे को अच्छा खासा मारते हैं और लिफ्ट के ओपन होने पर पता लगता है कि दोनों ने एक दूसरे को काफी मारा हुआ था। और वी उसे कहता है कि तुम कंपनी के लिए क्या कर रहे हो, ये सिर्फ एक कंपनी तो है। तो चनोन कहता है कि तुम्हारे लिए सिर्फ कंपनी है, मेरे लिए मेरी ये सारी जिंदगी की मेहनत है और तुम इस बात को समझते नहीं हो, मैंने इसके लिए काफी हार्ड वर्क किया है। तो वी कहता है कि अगर ऐसी बात है तो तुम्हें किसी और को हर्ट करने की जरूरत नहीं, ना कि मुझे और ना ही मेरी मॉम को और ना मुझसे प्यार करने वाले लोगों को। अगर तुम कंपनी में लेना चाहते हो तो मैं तुम्हें कंपनी देने के लिए भी तैयार हूँ, मुझे कोई मसला नहीं है, पर मुझे वही वाला चैनल वापस चाहिए जो पहले था और प्लीज मेरे लोगों को इस चीज से दूर रखो। ये कहने के बाद वी तो वहाँ से चला जाता है। अब मैंने तो वापस आने के बाद डाटा के बारे में सोचा होता है कि हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए ऐसा। तो दूसरा कहता है कि आखिर हमें सीईओ की इतनी क्लोज पार्टनर ने बोला तो हमें ये काम करना चाहिए कहकर वो इंटर कर देता है डाटा लीक करने के लिए। वी जो न्यूज को देख रहा होता है जहाँ उसको न्यूज से पता लगता है कि यूजर्स का डाटा लीक हो चुका है जो सिर्फ वी के पास था और किसी के पास नहीं था और ना वो अपने डाटा को किसी को दिखाना चाहते थे। ये देखकर तो वी परेशान हो जाते है, इधर चैनल भी परेशान हो जाता है और उसे पता लग जाता है कि ये किसी और का काम नहीं बल्कि तनाया का काम है। अब उसे समझ नहीं आ रहा होता कि वो क्या करे, पर उसकी मॉम तो पास में बैठकर काफी खुश हो रही होती न्यूज को सुनते हुए। चेनॉन तो वहाँ से उठकर जाने लगता है और इधर हमें वी दिखाया जाता है जिसको न्यूज वालों ने पकड़ लिया था। वो तो बस उसे क्वेश्चन पर क्वेश्चन किए जा रहे होते थे ग्रैंडपा, जिनको जब इस बात का पता लगता है तो वो भी परेशान हो जाते हैं। अब वी जो परेशान होता है तो Mirin उसको समझाने लगती है कि इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है, तुमने कुछ भी गलत नहीं किया, तो तुम्हें खुद पर ब्लेम लेने की जरूरत नहीं है। और चेनॉन जो उठकर बाहर आया था वो आकर तनाया को कॉल करता है कि मुझे तुमसे अभी बात करनी है। पीछे से उसकी माम आकर चेनॉन को रोक लेती है और इधर वी से पूछा जा रहा होता है कि आप ही नजर रखकर बैठे थे, आपकी निगरानी में ये सब कुछ हुआ है तो आप इस पर क्या कहना पसंद करेंगे। ये सब कुछ बैठकर तनाया भी देख रही होती है और वी उन सबसे कहता है कि अगर ये सब मेरी वजह से हुआ है तो मैं इसकी फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए तैयार हूँ, इसके खिलाफ जल्दी से जल्दी एक्शन लूंगा कि ये कैसे और किस तरह हो गया। चेनॉन जो तनाया को डांट रहा होता है, कह रहा होता है कि एटलीस्ट तुम्हें मुझे बता तो देना चाहिए था कि तुम ऐसा कुछ करने वाली, तुमने तो मुझे बताया भी नहीं। तो तनाया उसे समझाने लगती है कि तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो भी डाटा लीक हुआ है वो वी का हुआ है, तुम्हारे पास जितने भी यूजर्स थे उनका डाटा लीक नहीं हुआ। अब ये सारा मसला वी पर आता है, तुम पर नहीं, और वी को ही ये जॉब छोड़नी पड़ेगी। देखना वो खुद ही सीईओ से हट जाएगा और नेक्स्ट जनरेशन के शेयर्स भी तुम्हारे पास आ जाएंगे। इस सब प्लान को सुनने के बाद चेनॉन की मॉम तो उसके लिए खुश हो रही होती है, कह रही होती है कि तुमने तो बहुत ही अच्छा प्लान किया है, मुझे तो ये प्लान बहुत ही अच्छा लगा। तो तनाया कहती है कि असल में मैं इस प्लान के बारे में आप लोगों को पहले ही बताना चाहती थी क्योंकि मैंने आप लोगों को इस बात का सरप्राइज देना था। पर चेनॉन की मॉम कह रही होती है कि मुझे तो तुम्हारा प्लान बहुत अच्छा लगा और मैं तुम्हारा साथ दूंगी। पर चेनॉन ये सारी बातें सुनने के बाद कहने लगता है कि आपको पता है कि ये कितना सीरियस मैटर है, इससे हमारी कंपनी को नुकसान होगा और जिससे आप लोगों ने ये काम करवाया है, मैंने तो उसका दूसरा दोस्त वो भी इतने ट्रबल में आ चुके हैं, उन्हें भी पुलिस पकड़ सकती है अगर उनका नाम आ जाता है तो। चेनॉन तो इन बातों को करने के बाद अपना सर पकड़ कर बैठ जाता है। तनाया कहने लगती है कि अगर हम अपने प्लान पर इसी तरह रहे तो कुछ भी गलत नहीं होगा देखना। और as a majority share holder मैंने तो चेक भी तैयार कर लिया क्योंकि तुम्हें बहुत से पैसों की जरूरत पड़ेगी। वी के जाने के बाद तुम्हें सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी पड़ेगी, तो तुम्हें मेरे शेयर्स की भी ज्यादा जरूरत होगी क्योंकि बाकी शेयर होल्डर्स तो पीछे हट जाएंगे। और देखना विकेट की जगह पर तुम न्यू सीईओ बन जाओगे। तुमने उस दिन सोचा था जब तुमने वी को वो वाली पिक्स दी थी तभी तो तुम मेरे प्लान पर चल रहे थे, अभी भी तुम्हें मेरे प्लान पर चलना चाहिए। तो चेनॉन कहने लगते कि पहले मुझे ग्रैंडपा से बात करने दो। ये कहने के बाद वहाँ से चला जाता उनकी एक भी बात नहीं सुनता। अब ग्रैंडपा के पास चेनॉन और वी दोनों आ चुके थे। ग्रैंडपा चेनॉन से कहने लगते हैं कि तुम लेट क्यों हो गए, और पहली तो बात ये बताओ कि तुम लोगों से ये डाटा लीक कैसे हुआ, और वो भी सिर्फ वी का डाटा, चेनॉन तुम्हारा डाटा लीक क्यों नहीं हुआ। अब ये बात सुनकर तो चेनॉन अपने ग्रैंडपा को देखने लगता है कि मुझ पर ही शक क्यों आ रहा है इनका, और ये बात वो बोल भी देता तो ग्रैंडपा कहते हैं कि मेरा तुम पर शक क्यों ना आए, जब वी का डाटा लीक हो सकता है तो तुम्हारा डाटा क्यों नहीं लीक हुआ, क्योंकि या तो ये काम तुम्हारी तरफ से आया होगा, और मुझे तो पता लगा है कि एक दिन पहले तुम दोनों में लड़ाई भी हुई थी क्योंकि सिक्योरिटी और कुछ एम्प्लॉयज ने देखा था तुम दोनों को लड़ते हुए। तो चेनॉन कहने लगता है कि आपको लगता है कि मैं इस बात के पीछे हूँ, आपको क्या न्यूज से नहीं पता लग रहा कि वी का डाटा उससे ही लीक हो गया है, पर नहीं आपको तो वी की कभी गलती नजर ही नहीं आई। और चेनॉन तो ग्रैंडपा को ये भी कह देता है कि अब वी को जल्दी से जल्दी रिजाइन देना होगा क्योंकि कोई भी अब इसे रखने के लिए तैयार नहीं है, आखिर इसने इतनी बड़ी गलती जो कर दी। पर ग्रैंडपा तो सभी को वहाँ से निकलने को बोलते हैं कि चले जाओ यहाँ से मेरी नजरों के सामने से। पर वी कहने लगता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया और ना ही मेरे पास कोई एविडेंस है अपने आप को प्रूव करने का, पर अगर फिर भी कहा जाता है तो मैं ये रिजाइन देने के लिए तैयार हूँ क्योंकि मुझे पता है कि चेनॉन बहुत अच्छे से काम करेगा। पर चेनॉन मेरी तुमसे एक फेवर है कि मेरे जाने के बाद भी इस बात पर अच्छे से इन्वेस्टिगेशन करना कि ये किसने किया था। ये कहने के बाद वी वहाँ से चला जाता है। अब फिर से वी के लिए मीडिया वाले वहाँ पर आए होते हैं तो मिरर में उनमें से गुजरने के बाद वी के पास पहुंच जाती है और उसे कहने लगते हैं कि तुमने क्या सच में सोच लिया है कि तुम रिजाइन देने वाले? तो कहता है कि हाँ मैंने सोच लिया है, पर मैं कहती है कि तुम जो भी करो मैं तुम्हारे साथ हूँ, हमेशा तुम्हारे साथ ही रहूंगी। ये सुनते साथ ही वी तो उसे हक कर लेता, कहने लगता है कि तुम कितनी अच्छी हो, हमेशा मेरे साथ रहती हो और मुझे माफ करना कि मैंने तुम्हें इतना परेशान किया, और मुझे अब ये भी ढूंढना होगा कि किन लोगों ने ये काम किया है, मैं ऐसे तो उन्हें छोड़ने नहीं वाला और रिपोर्टर्स मेरा वेट करे तो मुझे जाना होगा। इतने वहाँ पर चेनॉन आ जाता है जो आकर कहने लगता है कि तुमने उन लोगों से छोटी सी बात करनी है, बस यही बता देना कि हम इस चीज को संभाल लेंगे। तो कहते हैं कि क्या मतलब हम? तो चेनॉन बताता है कि मैंने इस बारे में तनाया से बात की थी और वो ज्यादा इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है। ये सुनते साथ ही वी को तो गुस्सा आ रहा होता है तनाया के नाम पर ही, और मिरन भी गुस्से से चेनॉन को देखने लगती। चेनॉन कहता है कि ये मेरी जॉब है। अब वी भी मिरन के साथ बाहर आ जाता है मीडिया लोगों के सामने। वहीं पर मैंने पे आकर देख रहा होता है ये सब कुछ, और चेनॉन के साथ तनाया भी आई हुई थी। अब वी तो आने के बाद सबसे पहले सब लोगों से सॉरी कर रहा होता है, फिर सॉरी करने के बाद बता देता है कि मैं रिजाइन दे रहा हूँ, मेरी जगह पर चेनॉन आने वाला है। चेनॉन का कहकर उस स्टेज पर वेलकम भी करता है, पर चेनॉन आने वाला होता है इससे पहले ही तनाया चेनॉन की जगह पर आ जाती है और आने के बाद अपने बारे में बताने लगती है। चेनॉन की सेक्रेटरी पीछे से आने के बाद उन्हें कहने लगती है कि आपको जाना चाहिए, तनाया को साइड में हटाएं। अब चेनॉन स्टेज पर जाता तो है पर तनाया खुद ही साइड पर नहीं हटी और कह देती है कि हम साथ में इस मसले को हल करने वाले हैं। ये देखकर तो ग्रैंडपा को गुस्सा आ जाता है कि तनाया कहाँ से आ गई और चेनॉन तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, तनाया को इतना अंदर क्यों लेकर आ रहे हो।
अब तो ये कंपनी पक्का बर्बाद हो जाएगी। अब ग्रैंडपा की तो तबीयत खराब होने लगती है, वो जल्दी से अपनी मेडिसिन लेने लगते हैं। अब सभी लोग पूछे होते हैं कि आप लोग यूजर्स का कंपनसेट कैसे करोगे। पता ना इस बात पर कोई भी आंसर नहीं देती, बल्कि बस स्माइल कर रही होती है खड़े होकर। और इधर वी भी अपने ऑफिस में आने के बाद सारी चीजों को ले रहा होता है जो भी उसकी फाइल्स वगैरह होती, और मीरन भी उसकी फाइल्स को देख रही होती है और कह रही होती कि क्या ये सारी एप्लीकेशन तुमने ही बनाई है। तो वो बताता है कि हाँ ये सभी एप्लीकेशन मैंने बनाई है, कुछ इनमें से अच्छी थी और कुछ अच्छी नहीं थी, कुछ को तो लॉन्च कर दिया गया पर कुछ को लॉन्च नहीं किया गया क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि अभी भी इनमें कोई ना कोई कमी है। पर मीरन को तो देखते देखते काफी मजा आ रहा होता है और वी जो अपनी चीजों को इकट्ठी कर ही रहा होता है तभी वहाँ पर तनाया आ जाती जो आकर कहने लगती है कि क्या मैं तुम लोगों की हेल्प कर सकती हूँ। वी भी आगे से पूछने लगते है कि तुम किस चीज में हेल्प करना चाहती हो, तो कहती है कि किसी भी चीज में नहीं, क्योंकि जो मैं चाहती थी मुझे तो वो मिल गया। तो वी कहने लगता है कि क्या तुम मुझे अकेले नहीं छोड़ सकती। ये कहने के बाद तनाया की थोड़ी सी बेइज्जती भी करता है, जिससे सुनते ही मीरन तो हंसने लगते है, तनाया को भी उस पर गुस्सा आ रहा होता है और आगे से वी को सुनाने लगते है कि मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे लिए कोई जगह भी बची होगी। तो वो कहता है कि मेरे लिए जो भी जगह हो मैं उसी पर ठीक हूँ। ये बात कहकर मीरन से कहता है कि गर्लफ्रेंड चले। गर्लफ्रेंड के सुनते तनाया को गुस्सा आ रहा होता है और वी तो मीरन को अपने साथ लेकर चला जाता है और उसके जाने के बाद तनाया अपना गुस्सा निकाली होती है। बाहर पहुंचकर वी मीरन से कहता है कि मैं कार लेकर आता हूँ, यहीं पर मेरा वेट करो। ये कहकर वी तो कार लेने के लिए चला जाता है, पर उसके जाने के बाद चनौन मीरन के पास आ जाता है और उसके पास आकर कहने लगता है कि सबसे पहली चीज तुमने मेरे बारे में कही थी कि मैं अच्छा हूँ। तो मीरन कहती है कि हाँ तुम अच्छे हो, पर लोगों के लिए, अपने लिए तुम बिल्कुल भी अच्छे नहीं हो, अपने बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचते, तुम वो हर चीज करने के लिए तैयार हो जो लोग चाहते हैं, अपने लिए कुछ भी नहीं करते हो और लोग तुम्हारे सामने कुछ भी करते रहते हो और तुम उसे करने देते हो, और यही रीजन है जिसकी वजह से वे तुम्हारी बातों से और तुम्हारी चीजों से हर्ट होता है। तो चनौन कहता है कि तुम्हारी नजर में ऐसा है कि मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ वो ठीक नहीं है और जो कुछ भी मेरे साथ हो रहा है वो बिल्कुल ठीक हो रहा है। ये सुनकर मीरन कहती है कि हाँ बिल्कुल। इतने में वी भी कार लेकर आ जाता है। वी जब कार लेकर आता तो मीरन के पास चनौन को खड़े देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए कार से निकलकर मीरन से कहता है कि तुम जाकर कार में बैठो। मीरन कहती है कि एक सेकंड पर, वी कहता है कि एक सेकंड में बाहर नहीं रुकना, जाकर कार में बैठो। ये कहकर उसे भेज देता तो खुद भी अपना सामान कार में रखने के बाद चनौन से बस यही कहता है कि गुड लक ब्रदर। ये कहकर कार में बैठकर वहाँ से चला जाता है। अब ये जो मीरन को घर तक छोड़ता है उसे घर पर ड्रॉप करने के बाद उससे बातें वगैरह करने लगता है, कहता है कि तुम हमेशा मेरे साथ रहना और मेरी साइड पर मेरी गर्लफ्रेंड बनकर जो भी मैं न्यू काम स्टार्ट करूँ। तो मीरन आगे से कहने लगती है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ नहीं बल्कि तुम्हारे साथ काम में चलूंगी भी। तो उसकी बातों को सुनने के बाद भी कहने लगता है कि इतना भी आसान नहीं होता न्यू बिजनेस को बनाना। तो मीरा भी आगे से स्माइल करते हुए कहने लगती है कि चलो ट्राई करते हैं, क्या पता इजी हो। ये सुनकर भी उसे कहने लगता है कि सिरी लड़की, और उसके बालों को सेट करने लगता है और उसको भेज देता है। अब नेक्स्ट दिखाया जाता है कि वी उठने के बाद सबसे पहले न्यू काम के बारे में सोचता और कहता है कि चलो करके देखते हैं। और इधर मीरन भी जो खाने के लिए आती है और काफी खुश होती है। सबसे पहले अपनी मॉम और ग्रैंडमा को हाई करती है तो ग्रैंडमा भी आगे से कहने लगती है कि ये वो बच्चे ना जो कभी भी हमें घर पर नजर नहीं आती। तो मीरन कहती है कि ग्रैंडमा मैं बिजी होती हूँ। तो ग्रैंडमा उसे आगे से कहने लगती है कि मुझे पता है कि तुम ऑफिशियली अनएम्प्लॉय हो चुकी हो, तुम्हारे पास अब कोई भी काम नहीं है। अब ग्रैंडमा की ये बात सुनने के बाद तो मीरन हंसने लगती है क्योंकि ये बात तो सच थी। मीरन की मॉम उसे खुश नहीं होती और कहने लगती है कि चाहे तुम न्यू बिजनेस भी स्टार्ट करने वाले हो पर तुम्हें उससे पहले न्यू जॉब के लिए भी अप्लाई करना स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि तुम न्यू बिजनेस का काम भी साथ में स्टार्ट कर पाओगी, क्योंकि तुम्हें स्टार्ट करना बिल्कुल भी नहीं आता। इससे तुम्हारे लिए अच्छी बात यही होगी कि तुम पहले से ही कोई जॉब ढूंढ कर रख लो ताकि तुम्हें आगे जाकर कोई मुश्किल ना हो।
तो मीरन अपनी मॉम की बात सुनने के बाद कहती कि अच्छा मुझे जॉब ढूंढनी चाहिए। तो उसकी मॉम कहती है कि हाँ अच्छी बात है। ये कहकर उसको डिलीवरी करने का भी बोल देती कि जाकर स्वीट्स देकर आओ। अब मीरन भी हर घर का ऑर्डर पकड़ने के बाद जाने लगती है और उसके जाने के बाद उसकी मॉम और ग्रैंडमा कहने लगती है कि क्या वो ठीक होगी, पर आगे से उसकी मॉम कहती है कि वो मेरी बेटी और आपकी ग्रैंड डॉटर है, तो इसका मतलब वो बिल्कुल ठीक होगी। यही सोचकर वो दोनों साथ में खुश हो जाती है। इधर मीरन जिसने हर एक घर में डिलीवरी दे दी थी और बिग नॉय के घर की तरफ जा रही होती तभी वहाँ पर देखते हैं कि बिग नॉय के साथ वी भी होता है और वी को आवाज देने के बाद पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। वी भी जल्दी से इसके पास जाता है, इसके साइकिल को ठीक से खड़ा करने लगता है और प्यार भी चल रहा होता है, काफी लवी डबी वाला इन्वायरमेंट बन जाता है। ये सब देखकर बिग नॉय कहने लगती है कि मैं तो तुम लोगों के ये लवी डबी से तंग आई हुई हूँ, ये कहीं भी किसी भी टाइम पर स्टार्ट हो जाता है। ये कहकर उन पर अभी गुस्सा करने वाली होती है, इससे पहले मीरन आकर उनकी ब्राउनी उन्हें देने लगती है। अब उन्हें साइड में ले आती बिजनेस के बारे में बातें करने के लिए और कहने लगते हैं कि न्यू बिजनेस स्टार्ट करना बिल्कुल भी आसान नहीं होता और जैसी तुम लोगों की अभी रेपुटेशन चल रही है उसके हिसाब से तो मुझे नहीं लगता कि, कि आसान काम होगा, क्योंकि कोई भी तुम लोगों पर यकीन नहीं करेगा कि तुम लोगों की चीज अच्छी होगी। तो वे कहने लगता है कि मैं तो इन्वेस्टर्स के साथ कम्पीट करना चाहता हूँ ताकि उन लोगों को मुझ पर यकीन आ जाए। अब ये बात सुनकर बिग नॉय कहने लगते हैं कि तुम लोग तो ऐसे काम स्टार्ट करने वाले हो जैसे कि एक बच्चा न्यू न्यू चलना सीखता है, पर वी कहता है कि मैं सबको प्रूफ करके दिखाना चाहता हूँ कि मैं क्या क्या कर सकता हूँ और कॉन्टेस्ट में ज्वाइन करना ही सबसे ईजी वे है, सबको प्रूफ करके दिखाने का कि मैं एप्लीकेशन बना सकता हूँ, इन्वेस्ट भी कर सकता हूँ और मुझे भी अच्छे अच्छे इन्वेस्टर्स मिल सकते हैं। तो बिग नॉय उन्हें बताने लगते हैं कि मैं चनौन के पास जा रही हूँ इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करने के लिए और फिर आकर तुम लोगों को बताऊंगी कि इन्वेस्टमेंट का काम कैसा रहा और चनौन ने मुझे क्या बोला। और मिलन से कहती है कि तुम मेरे साथ चलोगी, जब मैंने इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करने के लिए जाना, मिरन भी हाँ कर देती कि ठीक है मैं आपके साथ जाऊंगी क्योंकि अब तो मैं न्यू कंपनी के सीईओ से मिलने के लिए जा रही हूँ। और चनौन दिखाया जाता है जो शॉवर तो ले रहा होता है पर तनाया के साथ की हुई बातों के बारे में सोचा होता है कि मैंने गलती की थी तनाया को पहले अपने साथ मिलाने के लिए, अपनी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए, ताकि वो वी से पीछा चढ़वा पाए और मेरा भी वी से पीछा छूट जाए। और उसने भी इन्वेस्टमेंट करने के लिए हाँ कर दी थी। और फिर मुझे उन लोगों के खिलाफ ही चलाती रही जो मेरे अपने लोग थे और ग्रैंडपा के बारे में यही बातें करती रही कि वो कभी भी तुम्हारी तारीफ नहीं करते, ना ही तुम्हारे काम को देखते हैं, उन्हें हमेशा वही नजर आता है, तो तुम्हें दिखाना चाहिए कि तुम क्या क्या कर सकते हो, तुम्हारा कजन ही नहीं बल्कि तुम भी बहुत कुछ कर सकते हो। और तनाया को इतना आगे कर दिया था कि वो मेरी जगह पर लोगों को बताती है कि हम दोनों साथ में इस मसले को सॉल्व करने वाले हैं। इन सब बातों को सोच सोच कर गुस्सा हो रहा होता है। अपनी मॉम के साथ जब खाना खा रहा होता है तो बताता है कि आज तो मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर अच्छे से रिव्यू करने वाला हूँ क्योंकि देखना चाहता हूँ कि लोगों का हमने कितना कंपनसेट उन्हें पे करना है। पर उसकी मामा आगे से कहते हैं कि तुमने यही बात याद रखनी है कि उन्हें कम से कम पे करना, ज्यादा पे करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर हम कम पे करते तो तनाया के पैसे बच जाएंगे, उन्हीं पैसों से हम कुछ भी कर पाएंगे, वरना हम कुछ भी करने के काबिल नहीं होंगे क्योंकि वो लोग इतने भी अच्छे नहीं हैं और ना ही कोई इतने आला लोग हैं कि तुम उन पर अपना टाइम भी वेस्ट करो और पैसे भी वेस्ट करो। हमें बहुत से इंपॉर्टेंट काम करने हैं तो उसी के लिए पैसे बचा कर रखने होंगे। तो ये बातें सुनने के बाद आगे से चनौन कहने लगता है कि आपके लिए वो आम से मामूली से लोग होंगे, पर मेरे लिए ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि मेरे लिए वो ऐसा कस्टमर है और कस्टमर को जैसा डील किया जाता है मैं वैसे ही डील करूंगा। ये कहकर चनौन तो कंपनी में आ जाता है, जहाँ पर वो लिस्ट वगैरह को देख रहा होता है और उसकी एवी सेक्रेटरी आकर उसे खाने पीने के लिए कुछ देरी होती है और कहती है कि पहले आप खाएं फिर कोई और काम करेंगी, तो ये भी जल्दी से खाने लगता है। अब चनौन की कोई और मीटिंग होती है, पर उस मीटिंग को कैंसिल करवाने के बाद वो एवी से यही कहता है कि तुम मेरी मैनेजर के साथ एक मीटिंग रखवा दो उसके फ्रेंड के साथ, क्योंकि मैं उनसे बात करना चाहता हूँ। अब वी जो घर पर आता है तो उसको अपनी मॉम नहीं नजर आ रही होती, वो हर जगह पर अपनी मॉम को आवाजें दे देकर ढूंढ रहा होता है और ऊपर जाने पर उसको एक रूम में अपनी मॉम ही मिल जाती, जहाँ पर वो देखता है कि उसकी मॉम तो उसी की पिक्स को देख रही होती है। अब ये देखकर वो जैसे अपनी मॉम को बुलाता है तो वो आगे से पूछने लगती कि तुम कौन हो, तुम्हारे रूम में मेरे बेटे की पिक्स क्या कर रही है, क्या तुम आंट सी के लिए काम कर रहे हो? तो भी उन्हें कहने लगता है कि नहीं नहीं मैं तो विकेट हूँ, आपका बेटा, आप मेरे घर पर हो। और उसकी मॉम तो उसी से काफी डरी होती है कि तुम उस औरत के लिए काम कर रहे हो जिससे मैं हमेशा से अपना पीछा छुड़वाना चाहती हूँ। और वी को अपने पास भी नहीं आने दे रही होती। वी भी उन्हें कहते हैं कि ठीक है ठीक है मैं आपके पास नहीं आऊंगा, आप डरो नहीं। और उन्हें काम डाउन होने को बोलता है और वहाँ से चुप करके चला भी जाता उन्हें वहीं पर उसी रूम में छोड़कर। और इधर चनौन जो आंट नॉय का ही वेट कर रहा होता है, बिग नॉय जैसे ही आती है तो वो उन्हें अपने पास बिठाता है, इन्वेस्टमेंट के बारे में बात कर रहा होता है। पर चनौन ने तो पहले से सोच लिया था कि वो इनकी इन्वेस्टमेंट को रिटर्न कर देगा, क्योंकि तनाया ने काफी इन्वेस्ट कर दिया था। अब बिग नॉय तो उससे इन्वेस्टमेंट के बारे में पूछ होती है कि तुमने क्या करना है। वो तो असल में खुद अपनी इन्वेस्टमेंट वापस लेने के लिए आई थी और सोची होती है कि चनौन उन्हें मना कर दे, और सच में ऐसा होता है। चनौन उन्हें बता देता है कि मुझे आपकी इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं, मैं आपको सारे पैसे रिटर्न कर दूंगा, क्योंकि मैं ना खुद का टाइम वेस्ट करना चाहता हूँ ना आपका टाइम वेस्ट करना चाहता हूँ। तो बिग नॉय कहती है कि ये तो बहुत अच्छी बात है, तुमने मेरे टाइम को वेस्ट नहीं किया, मुझे जल्दी बता दिया। और उन्हें फाइल वगैरह देने लगता है कि जो आपने पैसे वी को दिए थे एज ए इन्वेस्टमेंट वही सब कुछ आपको रिटर्न होगा, क्योंकि मुझे पता है कि आपको मनी मैनेजमेंट का स्टाइल बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और मैं भी उसी के साथ काम नहीं करना चाहता जो मुझ पर बिलीव नहीं करते और ना ही मेरे काम पर। और मुझे पता है कि आप अनकंफर्टेबल फील करेंगे अगर आप मेरे साथ काम करती हैं, तो इसलिए मैं आपको कुछ भी नहीं कहूंगा। अगर आप मेरे साथ काम को कैंसिल कर देती तो वो कहती है कि हाँ मुझे कोई मसला नहीं है। और फिर एविस को भी चनौन कह देता है कि क्या तुम मेरे लिए पेपर तैयार कर दोगी, तो कहते हैं कि बिग नॉय मैं आपको पेपर बाद में भेज दूंगी। तो बिग नॉय भी बात सुनकर कहते हैं कि तुम मुझसे नहीं बल्कि मिरन से कांटेक्ट करना मेरे लिए और उस सारी सिचुएशन के बारे में बता देना, वो खुद ही मुझसे बात कर लेगी। जाते जाते बिग नॉय चनौन से यही कह के जाती है कि काम को खुशी से करना तो वो काम अच्छा होगा, काम को किसी से भी डर कर करने की जरूरत नहीं है। ये कहकर वो तो वहाँ चली जाती है, पर मीरन उनके जाने के बाद कहने लगती है कि बिग नॉय को पेपर्स इस हफ्ते के अंदर अंदर जल्दी चाहिए। ये कहकर वो भी वहाँ से चली जाती हैं। अब जब बिग नॉय जा रही होती है तो मीरन उनसे कहने लगती है कि आप तो बहुत ही ज्यादा कूल लग रही थी, आपको पता है। तो बिग नॉय ये सुनकर खुश हो जाती है और कहने लगती है कि वी से कह दो कि वो अपनी प्रेजेंटेशन को इंग्लिश में तैयार करे, क्योंकि मैं वही प्रेजेंटेशन ओवरसीज के इन्वेस्टर्स को दिखाना चाहती हूँ। ये सुनकर तो मीरन और भी ज्यादा खुश हो जाती है। अब मीरन की कॉल वी को आई होती है, उससे पूछ होती कि क्या तुमने लंच किया, तो वो बताता है कि नहीं अभी मैंने लंच नहीं किया। तो वो कहती है कि जल्दी से जल्दी लंच करो। अब ये भी देखने लगता है कि मुझे क्या लंच करना चाहिए, उसे नूडल्स नजर आते हैं तो नूडल्स निकाल कर बनाने लगता है। और मीरन भी उसे कॉल पर कह रही होती है कि अगर तुमने मुझे खाने की पिक ना भेजी तो तुम बहुत बड़ी मुसीबत में आ जाओगे। अब ये भी सबसे पहले बनाने के बाद उसको पिक ही सेंड करता है, उसके बाद खाने के लिए वहाँ से ले जाता है। अब वी ने अपने फ्रेंड डॉक्टर को बुलाया हुआ था जो आकर उसकी मॉम से बात कर रहे होते हैं और पूछता है कि क्या आपको ये जगह याद है, और फिर उन्हें कुछ भी जब याद नहीं होता तो वो बताते हैं कि, कि आपका ही घर है, पर वो आगे से कहने लगती कि नहीं नहीं ये मेरा घर नहीं है। तो वो बताने लगता है कि जो आपकी मेमोरीज में घर है ना वो काफी साल पहले रहा करती थी, अब वहाँ पर नहीं रहती, आप काफी टाइम से इसी घर में रह रही हैं क्योंकि यहाँ पर आप अपने बेटे के साथ इस घर में आई हैं। तो वो बताने लगता है कि यही आपका बेटा जो वहाँ पर खड़ा है। तो वी की मॉम भी उसे देखने लगती है और देखकर कुछ भी नहीं बोलती। तो वो पूछता है कि क्या ये आपको अपने हस्बैंड जैसा लग रहा है ना, इसके फादर जैसा, क्योंकि ये काफी बड़ा हो गई, वो छोटे वाला वी नहीं रहा। तो दोबारा से वी को देखकर कहने लगती है कि हाँ, और उन्हें वो वाली पिक भी दिखाने लगता है जो वी ने अपनी मॉम के साथ बनाई थी और दिखाता है कि ये देखिए आपकी पिक आपके बेटे के साथ। तो बाहर आने के बाद वी का फ्रेंड उसे बताने लगता है कि मुझे नहीं पता तुम्हारी मॉम की मेमोरीज कब वापस आएंगी, पर उनकी मेमोरीज के वापस आने के बाद तुम्हें एक वीडियो बनानी होगी जिसमें वो अपने बारे में और हर चीज के बारे में बता रही होंगी और इसी से उन्हें फायदा होगा जब भी उनकी मेमोरीज जाएंगी। और तुम्हें हर चीज के लिए अपने आप को तैयार रखना होगा क्योंकि कभी भी इस डिजीज का अटैक हो सकता है और तुम तो पेशेंट का ख्याल भी रखते हो, तो तुम्हें भी अपने आप का चेकअप करवाते रहना चाहिए कि कहीं तुम तो बीमार नहीं होने लगे या तुम्हें भी ज्यादा रेस्ट की जरूरत है। तो भी कहते हैं कि चलो ठीक है, और फिर वो भी वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद अब ये भी अपनी मॉम के पास आकर बैठ जाता है, पूछने लगता है कि क्या आपको कुछ याद आया। तो वो बताते हैं कि हाँ मुझे याद आया कि तुम्हारी आंट सोई मेरे साथ बहुत बुरी थी, बहुत ही ज्यादा मीन थी। तो फिर पूछने लगता है कि उन्होंने आपके साथ क्या किया। आगे से वी की मॉम कुछ भी नहीं बोल पाती और हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जब वी के डैड की डेथ हो चुकी थी। तो ये उनकी पिक को पकड़कर रो रही होती है कि आप मुझे ऐसे क्यों छोड़कर चले गए। तभी वहाँ पर सरोई आ जाती है और आकर उसे कहने लगती है कि जब तुम एक आसान रास्ता अपनाओगे कंफर्टेबल लाइफ का तो यही होगा ना। प्यार करते करते उसके बालों को पकड़ के कहती है कि अब तुम भी इस घर से दफा हो जाओ, तुम्हें भी यहाँ पर रहने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे बेटे वी को मैं पाल लूंगी और अगर तुम यहाँ से ना गई तो मैं तुम्हें और तुम्हारे बेटे को दोनों को साथ में मार दूंगी। ये कहने के बाद वो वहाँ से चली जाती है और वी की मॉम तो काफी रोने लगती है। मिरन जो वी के पास आती है और उससे आते साथ आंट के बारे में पूछने लगती है कि तुम्हारी मॉम की मेमोरीज वापस आई या नहीं आई। तो यहाँ पर वी मिरन को बताता है कि नहीं उनकी मेमोरीज वापस नहीं आई। ये सुनकर तो मिरन भी परेशान हो जाती है और वी भी उसको हक करके बैठ जाता है और बताने लगता है कि मैंने मॉम से पूछा कि आपको क्या याद है, पर उन्हें कुछ भी याद नहीं था, बस ये याद था कि उनके साथ आंट कितनी मीन थी, मतलब चैनॉन की माँ। ये सुनकर तो मीरा भी पूछने लगती है कि क्या मतलब वो कैसे मीन थी। वी बताने लगता है कि मॉम ने जैसी बातें मुझे बताई हैं उन बातों से तो ऐसा लग रहा है कि उन्हीं की वजह से मॉम की ये कंडीशन हुई और इसी तरह का ट्रॉमा है जिनसे वो गुजर रही है। और ये भी कहते हैं कि जैसे उनकी मेमोरीज वापस आ जाएंगी तब मैं उनसे इस बारे में दोबारा से पूछूंगा, क्या पता इनसे उनके ट्रीटमेंट की हेल्प हो जाए। और फिर वी को याद आता है कि आज तो मीरन नेक्स्ट इनोवेशन के काम के लिए गई थी और पूछने लगता है कि तुम्हें कहीं पर चोट तो नहीं लगी, तुम बिल्कुल ठीक हो ना। मीरन तो उसको चेक करते देखकर हंसने लगते और कहने लगते हैं कि कोई भी मुझे कैसे हाथ लगा सकता है, मैं तो एक फाइटर हूँ ना। अब उसके हाथों को देखकर वी भी कह देता है कि तुम्हारे हाथ तो छोटे से हैं, तुम क्या ही कर लोगी। और अपने पेट का नेम भी उसे जो दिया हुआ था वो भी मीरन को कह देता है, जिसकी वजह से मीरन तो उससे गुस्सा हो जाती है। तो वी भी उसे सॉरी करने के बाद उससे नेक्स्ट इनोवेशन के बारे में पूछने लगता है, पूछता है कि बिग नॉय ने वहाँ पर जाकर क्या किया और चनौन ने क्या बात की। तो वो बताती है चनौन ने उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया है, उसे अब बिग नॉय की इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है। सुनकर तो वी परेशान हो जाता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, उसे बिग नॉय की इन्वेस्टमेंट की जरूरत क्यों नहीं है। और मीरा बताती है कि चनौन ने ये सब कुछ खुद कहा और उसने ये भी बोला कि कंपनी का सीईओ होने के नाते उसने ये सब कुछ कहा है क्योंकि बिग नॉय ने उनसे पूछा था कि तुम्हारे ग्रैंडपा से इस बारे में बात करूं, पर चनौन ने मना कर दिया कि अगर मैं कह रहा हूँ तो इसका मतलब कोई भी इस डिसीजन को चेंज नहीं कर सकता। तो बिग नॉय ने भी आगे से उसे कुछ भी नहीं बोला। पर यह सुनने के बाद वी तो काफी परेशान होता है और कहने लगता है कि इसका मतलब तनाया उसके लिए बिल्कुल ठीक है, क्योंकि तनाया अकेली ही उतने पैसे लगा रही है जितने कंपनी को जरूरत है, इसलिए तो उसने बिगनोई की इन्वेस्टमेंट को मना कर दिया। और अगर पैसों की बात की जाए तो मुझे लगता है कि बिगनोई से भी ज्यादा तनाया अमीर है पैसे के मामले में। और अगर काबिलियत की बात की जाए तो दोनों कुछ भी नहीं कर सकते बिगनोई के आगे, बिगनोई जैसा काबिल कोई भी नहीं है। चेनॉन और तनाया दोनों ही यंग है तो वो क्या ही कर लेंगे। पर मीरन वी की बातों को सुनने के बाद कहने लगती है कि चेनॉन की मॉम खुद चाहती थी कि तनाया उनके साथ काम करे, पर वी कहने लगता है कि मैं तो बस यही चाहता हूँ कि अभी भी कोई ऐसा रास्ता हो जिसकी वजह से इस गेम को ही बदल दिया जाए और तनाया के हाथ में कुछ भी ना रहे और बाकी सब कुछ वापस से हमारे पास आ जाए, क्योंकि मुझे तनाया पे बिल्कुल भी यकीन नहीं है। जिस तरह वो चेनॉन की जगह पर आई थी कॉन्फ्रेंस वाले दिन, और कॉन्फ्रेंस का वही डे दिखाया जाता है जब वी देखते का देखता रह जाता और चेनॉन की जगह पर तनाया आकर सबसे बात करने लगती है। और इसी वजह से वी को तनाया पर बिल्कुल भी यकीन नहीं था कि वो कुछ भी कर सकती है। और इधर हमें मैंने दिखाया जाता है जिसको एविस की कॉल आती है जो चेनॉन का ऑर्डर उसे दे रही होती है कि चेनॉन सर तुमसे मीटिंग करना चाहते हैं। तो वो पूछता है कि ठीक है किस टाइम पर आना है, मैं ऑफिस में आ जाऊंगा, बल्कि मैं वहीं पर होता हूँ तो मीटिंग रूम में भी आ जाऊंगा। पर एविस बताती है कि अब ऑफिस में मीटिंग नहीं है बल्कि कहीं और है। तो वो पूछता है कि मीटिंग बाहर क्यों हो रही है। तो एविस बताती है कि इस बात का तो मुझे भी पता नहीं है, पर उन्होंने तुम्हें और दूसरे तुम्हारे फ्रेंड को भी बाहर मिलने को बुलाया है, तो उसे भी साथ में ले जाना, मैं तुम्हें टाइम और लोकेशन बता देती हूँ। तो मैंने भी जाने के लिए मान जाता। इधर भी दिखाया जाता है जो अपनी मॉम के लिए खाना बना रहा होता है, तभी उसकी मॉम अंदर से आ जाती है। अपनी मॉम को देखकर जब ये मॉम कहता तो आगे से इसकी मॉम भी इसको वी कहती है। ये सुनते साथ ही वी को समझ आ गया था कि मेरी मॉम की मेमोरी वापस आ चुकी है। तो वो पूछ भी लेता है कि मॉम क्या मैं आपको याद हूँ। तो उसकी मॉम हाँ में सर हिलाती, तो ये भी जल्दी से बिठाने के बाद इनके लिए खाने के लिए कुछ लेने के लिए चला जाता है और खाना सामने रखकर इनके पास ही बैठ जाता है। और उसकी मॉम उससे पूछने लगती है कि क्या मैंने इस बार ज्यादा टाइम लगा दिया मेमोरीज वापस लाने में और मैंने क्या तुम्हारे लिए मुसीबत खड़ी कर दी। तो वी अपनी मॉम की बात सुनकर कहता है कि नहीं मॉम ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है, बल्कि मॉम मैंने आपसे कुछ पूछना है। तो वो अपनी मॉम से वही वाला क्वेश्चन पूछ लेता है जो उसकी मॉम ने बात की थी कि चेनॉन की मॉम उसके साथ कितनी मीन थी। ये सुनकर वो बिल्कुल चुप हो जाती है और वी अपनी मॉम से कहने लगता है कि मॉम आप मुझे कुछ भी बता सकती हैं, ईमानदारी के साथ मुझे बताएं। तो वो सारी बात बताने लगते हैं कि तुम्हारे डैड ने मुझे एक दफा बताया था कि तुम्हारी आंट सरोई को मैं बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हूँ, इसीलिए वो मुझे टफ टाइम देना चाहती थी और हमेशा से यही कहती आई कि तुम मेरे भाई के साथ शादी करके इसलिए क्योंकि तुम्हें उसका पैसा नजर आ रहा था और उन्हें ये भी लगता था कि कंपनी में सारी मेहनत मैंने की और कंपनी सीधा नाम हो गई मेरे भाई के और भाई के बाद इसको मिल जाएगी, इसी वजह से वो मुझे पसंद नहीं करती थी। जबकि मैंने तुम्हारे डैड के पैसों के बारे में कभी भी नहीं सोचा था। पहले तो उनका एक बेटा था, पर जैसे तुम पैदा हुए तो वे कहने लगता है कि उन्होंने ये सोच लिया कि डायरेक्ट जायदाद सारी वी को मिल जाएगी उसके डैड के बाद। और उसकी मॉम बताती है कि फिर तुम्हारे डैड की डेथ हो गई, पर ग्रैंडपा तो हमेशा चेनॉन को पसंद करते थे क्योंकि वो उनकी फैमिली का पहला बेटा था और जब तुम पैदा हुए तुम्हें भी प्यार करने लगे थे, बस तुम्हारे डैड के जाने के बाद तुम्हें ज्यादा प्यार करते थे क्योंकि तुम्हारा कोई डैड नहीं था। और तुम्हारे डैड की डेथ के बाद तो मैं और भी ज्यादा डरने लगी कि मेरे साथ क्या होगा, ये मेरे साथ क्या करेगी। ये बातें करने के बाद उसकी मॉम तो रोने लगते है। वी भी अपनी मॉम को रोते देखकर कहने लगता है कि मॉम आप क्या मुझे भूल जाए, पर मैं आपको कभी भी नहीं भूलूंगा कि आप मेरी मॉम हो। ये बात कहकर उन्हें हग कर लेता तो उसकी मॉम भी उसे प्यार करने लगती है। और इधर चेनॉन दिखाया जाता है जो उन दोनों के आने का वेट कर रहा होता है। जैसे ही दोनों आकर बैठते हैं तो चेनॉन उनसे सबसे पहली बात यही करता है कि तुम लोगों ने तनाया का ऑर्डर क्यों माना, मुझसे आकर क्यों नहीं पूछा। तो वो कहता है कि हमें तो लगा था कि वो ऑर्डर आपने ही दिया होगा क्योंकि आप दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हो। पर चेनॉन उसकी बात सुनने के बाद कहता है कि अब तुमने डायरेक्ट आकर मुझसे ही ऑर्डर लेना है, मुझसे ही तुम्हें ऑर्डर मिलेगा, उसके अलावा किसी की बात नहीं सुननी। पर वो तो उसे कह देता है कि मैंने तनाया की बात तो सुनी, उन्होंने मुझे अच्छा खासा बोनस भी दिया है और आपने मुझे क्या दिया, बल्कि मुझे यहाँ पर लाकर ये पूछे कि मैंने ऐसा क्यों किया, और आप खुद भी तो तनाया की वजह से सीईओ बने हैं ना, अगर वो ऐसा कुछ ना करती तो आप क्या सीईओ बनते। तो दूसरे वाला चेनॉन से कहने लगता है कि प्रॉमिस हमें नहीं पता था कि वो सब तनाया करवा रही, अगर हमें पता होता कि आपने उन्हें कहा ही नहीं तो हम ऐसा ना करते। पर दूसरे वाला तो यहाँ पर अपना सारा गुस्सा निकालने के लिए आया हुआ था। वो कहने लगता है कि आप चाहोगे कि मैं ऐसा कहूँ कि मुझे ये सब करने को तनाया ने बोला था, पर मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूंगा क्योंकि तनाया मुझे बहुत अच्छा बोनस दे रही है, तो उस बोनस को मैं कभी भी अपने हाथ से नहीं जाने दूंगा, और अगर आप मुझे कुछ अच्छा बोनस देने के लिए तैयार हो तो मैं आपकी साइड में भी आ सकता हूँ। ये बात कहकर वो तो चला जाता है और उसके जाने के बाद चेनॉन तो अपना सर पकड़ के बैठ जाता है और उसके पीछे से जो उसका दूसरा साथी आ रहा होता है वो कहने लगता है कि तुमने बॉस के साथ ऐसे बात क्यों की। तो वो कहता है कि अगर मैं ऐसे बात ना करता तो ये लोग हमेशा गरीबों के बारे में बुरा सोचते हैं, इसने तो सारे इल्जाम मुझ पर डाल देना था ना, इसी वजह से मैंने ऐसी बात की ताकि ये मुझ पर बात ना डाल पाए, और तुम्हें भी इनके साथ ऐसा ही करना होगा वरना ये अमीर लोग किसी गरीब को नहीं छोड़ते। अब इसके बाद दिखाया जाता है कि मैनी ने तनाया को बुला लिया था और तनाया भी गुस्से से आती है कि इतनी जल्दी में मुझे क्यों बुलाया, ऐसी भी क्या बात थी। तो वो बता देता है कि चेनॉन ने मुझे बुलाया था बात करने के लिए और कहा कि तुमने तनाया को ऑर्डर क्यों मान लिया मुझसे बात किए बगैर, और मिस तनाया आप मुझे बताएं कि आपका आगे का क्या प्लान है। अब ये सुनकर तनाया कहने लगती है कि आप ये मत कहना कि तुम लोग और पैसे लेने के लिए आए हो। तो मैंने भी सीधा मुंह पर कह देता है कि मुझे तो लगता है कि हम एक दूसरे को डिजर्व करते हैं, अगर तुम मुझे चेनॉन के अगेंस्ट करना चाहती हो तो तुम्हें मेरे पैसे ज्यादा करने होंगे, मेरा बोनस भी, और उसके बाद मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुमने क्या करना है, क्योंकि चेनॉन की हालत से देखकर लग रहा था कि वो ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहता था जैसा कि तुमने किया है, तो वो तुम्हें कभी भी किसी टाइम पर भी धोखा दे सकता है, और हाँ मेरी कभी जरूरत पड़े तो मुझे बता देना। ये कहने के बाद वहाँ से चला जाता है। अब मैंने जब जा रहा होता है तो उसको जाते हुए उसका फ्रेंड स्नैक्स देता है कि तुम ये खाओ, तुम्हारी सैनिटी ज्यादा हो क्योंकि तुम बहुत से लोगों का मुकाबला कर रहे हो। तो वो कहता है कि अगर तुम यही बातें करने के लिए आए हो तो यहीं पर चुप हो जाओ। ये कहकर उसे चुप करवाने के लिए स्नैक्स भी खिला देता है। और इधर चेनॉन ऑफिस में दिखाया जाता है जो किसी से लड़ रहा होता है क्योंकि उसका ऑर्डर टाइम पर नहीं पहुंचा था। वो उसे बातें सुना रहा होता है, पर वो भी आगे से कहते हैं कि हम तो वी के लिए काम करते थे। अब चेनॉन कहता है कि तुम लोग अब मेरे लिए काम करते हो तो मेरे हिसाब से चलना होगा, मेरी आदत डालनी होगी। इतने में एविस आती है तो वो कॉल कट करके एविस से बात करने लगता है। एविस भी बताती है कि ग्रैंडपा आपसे मिलना चाहते हो, तो ये सुनकर चेनॉन भी एविस को काफी काम दे देता है और इसी में गलती से वो तनाया का नेम भी बोल देता है, जिससे एविस को पता लग जाता है कि ये सारे काम के पीछे तनाया थी। और कहने लगती है कि मुझे तो लगा था कि वी का डाटा उससे लीक हुआ है, पर ये नहीं पता था कि ये सब तनाया ने किया है। तो चेनॉन कहता है कि हाँ मुझे भी नहीं इस बात का पता था, पर अब इस कचरे को समेटना होगा जो तनाया ने फैलाया है। हमें कुछ ना कुछ अपनी कंपनी के लिए करना होगा ताकि हमारी कंपनी नुकसान में ना जाए। अब तनाया भी उसकी बात समझकर स्माइल करने लगती है कि ठीक है मैं सब कुछ कर लूंगी। अब वो उसे काम देने के बाद जैसे वहाँ से चला जाता है तो तनाया की स्माइल तो उसके फेस से चली जाती है क्योंकि वो परेशान हो रही थी कि ये सब क्या हो रहा है। अब चेनॉन जो ग्रैंडपा के पास आते हैं और बताते हैं कि मेरी बिगनॉय से बात हुई थी और बिगनॉय ने बताया कि तुमने उनके साथ कॉपरेशन कैंसिल कर दी है। तो वो बताता है कि जी मैंने कैंसिल कर दी। तो ग्रैंडपा कहते हैं कि तुमने तो मुझसे भी बात नहीं की, तुम इतना बड़ा फैसला अकेले कैसे कर सकते हो और बिगनॉय ही नेक्स्ट इनोवेशन के लिए बेस्ट रहेंगी। पर चनोन आगे से ग्रैंडपा से कहने लगता है कि वो पहले अपनी इन्वेस्टमेंट वी के साथ कर रही थी, इसलिए वो मेरे साथ कंफर्टेबल फील नहीं करती थी, तभी मैंने उनकी कॉपरेशन को खत्म कर दिया। पर ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि तुम्हें उनकी काबिलियत पर यकीन नहीं है क्या? तो चनोन भी कह देता है कि मुझे अपने आप पर यकीन है। पर ग्रैंडपा कहते हैं कि तुम्हें तो तनाया पे है ना, और तनाया पे इतना यकीन नहीं करो, जिस तरह का उसने एटीट्यूड प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाया था मुझे नहीं लगता कि वो अच्छी पार्टनर रहेगी। और इधर एविस दिखाई जाती है जो मीरन के साथ सारे काम कर रही होती है क्योंकि मीरन बिग नॉय की जगह पर आई थी। और जैसे काम कंप्लीट हो जाता है तो मीरन उसे कहती है कि तुम लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो कि डाटा किसने लीक किया। अब यहाँ पर तो एविस बिल्कुल चुप हो जाती है और कुछ सोचने लगती है। ये देखकर मीरन कहती है कि तुम ठीक तो हो, क्या हुआ है? तो आगे से एविस उसे कुछ भी नहीं बताती बल्कि कहने लगती है कि मैं सोच रही थी कि मैं सर के शेड्यूल में वी से मिलने के लिए कैसे जगह बनाऊंगी क्योंकि उनका शेड्यूल काफी टाइट है। ये बात कहने के बाद एविस वहाँ से चली जाती है और मीरन भी जब वापस आ रही होती है तो उसको रास्ते में वी मिल जाता है जो बस स्टॉप पर उसका वेट कर रहा था। वी को देखकर ये काफी खुश होती है, पूछती है कि तुम यहाँ पर कैसे? तो वी कहता है कि मैं अपनी छोटी सी गर्लफ्रेंड को लेने के लिए आया हूँ। ये कहकर उसे हग करने को भी बोलता है और मीरन भी उसको हग कर लेती है। और हग करने के बाद मीरन से कहता है कि मेरी गर्लफ्रेंड क्या तुम मेरे साथ डेट पर चलोगी? अब डेट का सुनकर वो कहती है कि क्या मतलब डेट? तो वी कहता है कि हम साथ में अच्छा टाइम स्पेंड नहीं कर पाते ना, इसीलिए मैंने तुम्हें डेट के लिए पूछा क्योंकि हमें काम से निकल कर टाइम भी स्पेंड करना चाहिए साथ में। आखिर तुम मेरी इतनी बड़ी हेल्प जो करते हो तो मैं तुम्हें थैंक्स कहना चाहता हूँ। थैंक्स कहते हुए उसे मना लेता और एक और अपने पेट का नेम रख देता है मीरन का। मीरन कहती है कि क्या मतलब तुमने मेरा एक और नेम रख दिया? तो कहता है कि क्यों तुम्हें अपना पिछले वाला नेम ज्यादा अच्छा लगता था? तो वो कहने लगती है कि वी। तो वी भी उसे पूछता है कि अच्छा तुम मेरे साथ डेट के लिए कहाँ पर जाना चाहोगी? तो मीरन भी कह देती है कि मैं उस जगह पर लेकर जाना चाहती हूँ जहाँ पर तुम्हें जाने की ना तो आदत है ना ही तुम कभी गए हो। तो वी भी उसके साथ जाने के लिए मान जाता है। वी जो डेट के लिए मीरन के साथ बाहर आ जाता है। मीरन भी उसको अपनी पसंद की जगह पर घुमाने के लिए लेकर जाती है जहाँ पर रिच लोग नहीं जाया करते और वी को भी वो उन्हीं जगहों पर लेकर आई थी जो वी ने पहले नहीं देखी होती। वी को भी काफी मजा आ रहा होता और मीरन भी काफी इंजॉय कर रही होती है। दोनों साथ में खाते पीते और घूमते और यहाँ तक कि रिक्शे में भी बैठते हैं और बहुत सी नई नई चीजें भी मीरन वी को सिखा रही होती है। वी उससे सीख रहा होता है कि किस तरह उसको टेम्पल्स बनाने के बाद प्रे करनी होती है। अब वी किसी सोच में होता है तो मीरन उसे पूछती है कि तुम क्या सोच रहे हो? तो वो भी कह देता है कि मैं सोच रहा हूँ कि हमारे कितने बच्चे होंगे। ये सुनने के बाद तो मीरन भी कुछ शौक हो जाती है कि वी कैसी बात कर रहा है। तो वे उससे पूछने लगता है कि तुम इतनी शौक और सरप्राइज क्यों हो रही हो, क्या तुम्हें बच्चे नहीं चाहिए या तुम्हारे बच्चे नहीं हो सकते? तो वो कहने लगती है कि नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं भी बस यही सोच रही थी कि हमारे कितने बच्चे होंगे। तो वे कहता है कि जैसा तुम चाहोगे वैसा होगा, मैं तुम्हारे साथ रहते हुए हर चीज को एक्सेप्ट करूंगा जो भी तुम चाहोगी, और जैसे सारे मसले सॉल्व हो जाएंगे तो हम भी शादी कर लेंगे। अब ये सुनकर मीरन फिर से शौक होती है तो वो कहता है कि क्या तुम शादी नहीं करना चाहती? तो वो कहती है कि हाँ ऑफ कोर्स मैं शादी करना चाहती हूँ। और फिर उसको याद आता है कि मुझे इतनी जल्दी हाँ नहीं करनी चाहिए। तो कहने लगती है कि तुम्हारे लिए मुझे हाँ करवाना कितना इजी हो गया है ना। और फिर उसे कहती है कि क्यों ना हम हॉर्न पोज साथ में बनाएं। ये कहकर मीरन तो वो पोज बना भी लेती है और वी भी उसके साथ वही वाला सेम पोज बनाकर उसके पीछे लग जाते हैं। दोनों साथ में काफी मजे करते हैं और इसी पोज की वजह से दोनों में काफी मस्ती वगैरह भी हो जाती है। और वैसे हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि ग्रैंडपा ने सभी को इमरजेंसी मीटिंग के लिए बुलाया होता है, इसीलिए पहले तो चेनोन आता है और आकर पूछता है कि अभी सब कुछ रेडी है, तो वो कहती है कि जी सब कुछ रेडी है, पर सभी लोग थोड़े कंफ्यूज हैं कि हमें इमरजेंसी मीटिंग में क्यों बुला लिया। इतने में वहाँ पर चेनोन की मॉम भी आ जाती है जो यही बोलते हुए आ रही होती है कि क्या कोई इंसान बिजी भी नहीं हो सकता, उन्हें इतनी जल्दी इमरजेंसी मीटिंग बुलाने की क्या पड़ी हुई थी, ऐसी भी क्या बात हो गई। और पीछे से तनाया भी आ जाती है जो यही कहते हुए आ रही होती है कि एक तो इमरजेंसी मीटिंग में बुला ले जिसकी वजह से मुझे योगा क्लास को कैंसिल करना पड़ा, और वो भी गुस्से में आकर बैठ गई थी। एविस बता रही होती है कि शायद उन्होंने बिग नॉय और वी के बारे में कोई बात करनी हो और नेक्स्ट ईयर के बजट के बारे में भी। अब ये बात सुनकर चेनोन सोचने लगता है कि कैसा बजट। इतने वहाँ पर ग्रैंडपा भी आ जाते जो आकर अपनी जगह पर बैठ जाते हैं और बाकी इन्वेस्टर्स भी आ रहे होते हैं एक एक करके। जैसे सब लोग आ जाते तो सबसे ग्रैंडपा सॉरी करने लगते हैं कि मैंने आप लोगों को इतना शॉर्ट नोटिस दिया और मैंने सबको ये बताना था कि मैंने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करवा दी है, जो भी हमारे इंटरनल अफेयर है उन्हीं के बारे में पता करवाने के लिए कि वी का डाटा कैसे लीक हो गया। अब तनाया और चेनोन तो परेशान हो जाते हैं कि अगर इन्होंने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दी तो तनाया का सच तो सामने आ जाएगा, इसीलिए तनाया तो शुरू हो जाते हैं और कहने लगते हैं कि मैं क्या यहाँ की बड़ी इन्वेस्टर नहीं हूँ, क्या मुझसे नहीं पूछा जाएगा, क्या चेनोन से पूछा नहीं जाएगा, आपने खुद ही सारे काम करवा लिए और मुझे ये बताएं कि वो पर्सन कौन है जो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, क्या वो हमारी कंपनी का है या वो बाहर का है, अगर बाहर का है तो आपने उसे कैसे रख लिया, उस पर कैसे यकीन कर लिया कि वो हमारी चीजों को लीक नहीं करेगा, आप किसी के भी हाथ इस तरह चीजें कैसे दे सकते हैं। आप चेनोन तो तनाया को चुप करवा रहा होता है, पता ना कहाँ चुप होने वाली थी। ग्रैंडपा से कहने लगते हैं कि आपका इस कंपनी में क्या रोल है, बस ये रोल है कि आपने ये कंपनी बनाई और तो कुछ नहीं ना, आप तो बस इसके फाउंडर हैं। चेनोन और उसकी मामा से चुप होने को बोलते हैं पर वो कहाँ चुप होने वाली, तो कहने लगते हैं कि चेनोन इस कंपनी का सीईओ है और उसे ही इस कंपनी को मैनेज करना है, तो आप इस कंपनी की चीजों में क्यों पड़ रहे हैं, और सबसे मेजर शेयर होल्डर तो मैं हूँ, और वी के मसले को तो साइड में रखे, वो तो अब इस कंपनी का कुछ भी नहीं लगता। और कहते हैं कि वैसे भी तुम्हारे ग्रैंडपा तो काफी बूढ़े हो चुके हैं तो इन्हें तो रिटायर हो जाना चाहिए। अब इस बात पर तो चेनोन और उसकी मम दोनों को गुस्सा आ जाता है। तो तनाया कहती है कि आप कब तक इस तरह इमोशनल होते रहेंगे, इन्हें बिजनेस और बिजनेस की चीजों से दूर रहना चाहिए। यहाँ ग्रैंडपा की तो बातें सुन सुनकर तबीयत खराब हो रही होती है। और तनाया कहने लगती है कि नेक्स्ट जनरेशन को आगे मैं चलाऊंगी, सबसे मेजर शेयर होल्डर तो मैं, इसका मतलब तुम्हारे से भी ज्यादा शेयर्स मैंने लिए हुए हैं, तो कभी भी तुम्हें फायर भी कर सकती हो, तो तुम्हारी जगह पर तो मैं भी सीईओ बनकर बैठ सकती हूँ ना। अब ये सुनकर तो चेनोन भी शौक हो जाता है और उसकी मॉम भी शौक हो जाती है कि तनाया कैसी बात कर रही है। ग्रैंडपा कहते हैं कि चुप हो जाओ और ग्रैंडपा की ज्यादा तबीयत खराब हो जाती है, वो तो वहीं पर गिर जाते। चेनोन भी जल्दी से भागकर ग्रैंडपा के पास जाता है और एविस भी एम्बुलेंस के लिए कॉल कर देती है। और इधर तनाया जिसे किसी की भी कोई फिक्र नहीं होती, वो तो बस अपना मस्त चेनोन की चेयर पर बैठकर खुद को सीईओ समझ लेती है। अब ग्रैंडपा तो हॉस्पिटल में पहुंच चुके थे और इतने में वहाँ पर वी भी आ जाता है। वी आकर पूछने लगता है कि क्या हुआ है ग्रैंडपा को, तो चेनोन बताता है कि उन्हें तो वो अंदर ले गया, मुझे भी नहीं पता उनकी हालत कैसी है। और साथ में वी से सॉरी किए जा रहा होता है क्योंकि तनाया ने सब कुछ उससे ले लिया था। अब चेनोन को ये बात पता लग चुकी थी कि जिस तनाया को वो अच्छा समझता था उसी तनाया ने उनसे उनकी कंपनी भी ले ली है। चुप करके जाकर बैठ जाता तो वी भी उसके साथ जाकर बैठ जाता है। अभी तक चेनोन ने वी को कुछ भी नहीं बताया, तो इधर तनाया दिखाई जाती है जो मीटिंग रूम में बैठी होती है और सारे पेपर्स को फेंक देती है। और चेनोन जो वी को कह रहा होता है कि मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं चाहता था जैसा सब कुछ हो गया है। और फिर से वी से सॉरी कर रहा होता है। वी को तो समझ नहीं आता वो क्यों सॉरी कर रहा है, पर वो उसे समझाने लगता है कि तुम्हारे ग्रैंडपा और मेरे ग्रैंड डैड बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और इधर तनाया जो चेनॉन के ऑफिस में बैठकर शेयर परचेज एग्रीमेंट के लिए कॉल करती है क्योंकि उसे दोबारा से अपनी वो फाइल चाहिए थी जिस पर इसने साइन किए थे। वो एक न्यू खेल की और न्यू प्लानिंग के लिए ये सब कुछ कर रही थी और काफी खुश होती है। अभी भी सभी लोग वेट कर रहे होते हैं ग्रैंडपा के बाहर आने का और उनके ठीक होने का। चेनॉन की मॉम जो अकेली बैठी होती है और ना उन्होंने कुछ खाया होता है ना पिया होता है, इसीलिए मिरन उनके लिए पानी लेकर आते हैं, कहती है कि अगर आप पानी पियेंगी तो आप बीमार नहीं होंगी, वरना आप ही बीमार पड़ जाएंगी। मैं आपको खाने के लिए फोर्स नहीं करूंगी और ना दोबारा खाने के लिए कहने के लिए आऊंगी। ये कहकर जाने लगते काफी देर वेट करने के बाद, क्योंकि उन्होंने इसके हाथ से वाटर बॉटल नहीं पकड़ी थी, तो वो भी इसके रोकने के बाद इसके हाथ से वाटर बॉटल भी पकड़ लेती है और थोड़ा सा पानी पी भी लेती है। देखकर मिरन जाने लगता है, पर वो मिरन को दोबारा से रोककर उसे अपने पास बैठने को बोलती है। मिरन थोड़ी शौक तो होती है और उनके साथ ही आकर बैठ जाती, तो वो भी मिरन से बातें करने लगती है और कहने लगती है कि अगर मैं तुम्हें कुछ कहती हूँ तो मेरे पास तो किसी को ब्लेम करने को भी कोई नहीं है, मैं किससे तुम्हारी बातें ब्लेम करूंगी कि मैंने ऐसा नहीं किया। आगे से मिरन कुछ बोलने लगती है तो वो मिरन को दोबारा से चुप करवा लेती है कि तुम ना बोलो, बस मुझे बोलने दो। और सारी दिल की बातें कर रही होती क्योंकि चेनॉन की मॉम अब ठीक हो चुकी थी, उन्हें भी अपने किए का पता लग चुका था। अभी तक तो उनकी बातों से ऐसे ही लग रहा था, आगे क्या पता वो दोबारा से चेंज हो जाए। अभी जो चेनॉन के पास खड़ा था और चेनॉन को जब देख रहा होता है तो चेनॉन कहने लगता है कि मुझे ऐसे नहीं देखो, क्या तुम मुझसे इतनी नफरत करते हो? तो आगे से भी कहता है कि मैं तुमसे नफरत नहीं करता, बल्कि मुझे तुम पर गुस्सा आ रहा है कि जिसको आप बड़ा भाई मानते आओ वही आपके साथ ऐसा करे तब आपको कैसा लगता है। तो चेनॉन उसे सॉरी करता तो भी अपनी मॉम की बात उसे बताने लगता है कि मॉम ने बताया कि ग्रैंडपा तुमसे सबसे ज्यादा प्यार करते हैं क्योंकि फैमिली के तुम सबसे बड़े बेटे हो, और उसके बाद मैं आया तो ग्रैंडपा मुझसे तो प्यार करने लगे क्योंकि मेरे ना तो डैड थे और उसके बाद मेरी मॉम भी गायब हो गई, उनका भी कुछ पता नहीं था कि मेरी मॉम कहाँ पर गई और मुझे किसी चीज की कोई परवाह नहीं थी कि मेरे ग्रैंडपा मुझसे कितना प्यार करते हैं। मैं तो बस तुमसे प्यार करता था, तुम मेरे बड़े भाई थे और मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि ग्रैंडपा मुझे ज्यादा अच्छा ट्रीट करते हैं तुमसे भी ज्यादा। हाँ तब तक तो नहीं जब तक मुझे फेस नहीं नजर आते थे, और ग्रैंडपा तो मुझे हर जगह पर भेज दिया करते थे क्योंकि वो ऐसा नहीं चाहते थे कि मैं किसी पर बर्डन बनूं। और जब मुझे कंपनी से निकाल भी दिया गया, मैं तो इस बात से खुश था कि तुम कंपनी को संभाल रहे हो, मैं कभी भी तुम पर गुस्सा या नाराज नहीं हुआ और मैं तो हमेशा तुम्हारी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, बस उस काम में तनाया ना हो। अभी चेनॉन कुछ बोलता है, इतने में आवाज आती है कि इस पेशेंट की फैमिली कहाँ पर है। ये सुनते साथ ही वो फौरन वहाँ से भागता है। डॉक्टर जो चेनॉन की मॉम को बता रहे होते हैं कि उनकी हालत ठीक है, वो बस परेशान और स्ट्रेस लेने की वजह से बेहोश हो गए थे क्योंकि उन्हें हार्ट डिजीज है। ये सुनकर वो पूछने लगती है कि क्या मतलब उन्हें हार्ट डिजीज है, तो डॉक्टर बताते हैं कि उन्हें तो काफी सालों से है ये हार्ट डिजीज, क्या उन्होंने आपको नहीं बताया? शायद वो आप लोगों को परेशान नहीं करना चाहते थे और उनकी हालत तो अब ज्यादा ही खराब होती जा रही है, तो आप लोगों ने उन्हें स्ट्रेस नहीं देना और उन्हें दूसरे रूम में भी शिफ्ट कर दिया गया है, आप लोग जाकर मिल सकते हो और उनका अच्छे से अच्छा ख्याल रखना, उनको फैमिली की सबसे ज्यादा जरूरत है। अब ये लोग डॉक्टर की बात सुनने के बाद ग्रैंडपा के पास पहुंच जाते हैं और ग्रैंडपा इन्हें देखते साथ ही कहने लगता है कि मैंने चनौन के साथ बहुत बुरा किया, मुझे चनौन के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे सभी को इक्वल प्यार करना चाहिए था। मैं समझता रहा कि चनौन को ऐसा नहीं लगता, पर अब मुझे भी इस बात का एहसास हो रहा है कि मैं चनौन के साथ बुरा कर रहा था और वी को भी अपनी आंट का प्यार नहीं मिला और मेरी ही गलती है कि दोनों कजिन आपस में लड़ने पर आ गए और दो भाइयों की मेरी वजह से लड़ाई हो गई, हर कोई सेपरेट हो गया, जिसकी वजह से एक स्ट्रेंजर हमारी कंपनी लेकर जा रही है। ये कहते हुए ग्रैंडपा रोने लगते हैं और कहते हैं कि उसने तो मुझे मेरी कंपनी से निकाल दिया। तो वी कहने लगता है कि ग्रैंडपा आपको इतना स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ किसी को भी इस कंपनी को लेकर जाने नहीं दूंगा, मैं और चेनॉन साथ में मिलकर कोई ना कोई हल निकाल लेंगे, आपको इस चीज के लिए बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। और चेनॉन भी ग्रैंडपा से यही कहता है कि आपको अपने आप पर फोकस करना, आपने जल्दी से जल्दी ठीक होना है। तो ये सब बातें सुनने के बाद चेनॉन की मॉम भी यही कहती है कि यहाँ पर ग्रैंडफादर के पास मैं रुकूंगी, तुम दोनों यहाँ से चले जाओ, अपना काम करो जो तुम लोगों को कंपनी में जाकर करने की जरूरत है, कंपनी को वापस लेकर आओ। अब दोनों यहाँ से जाने के लिए मान जाते हो। जैसे ही ग्रैंडपा के रूम से बाहर आते हैं तो मीरन आकर जल्दी से पूछी होती है कि ग्रैंडपा की तबीयत कैसी है, तो वो बताते हैं कि बस उन्हें रेस्ट की जरूरत है, ना उनकी तबीयत ठीक है ना उनकी तबीयत खराब है। चनौन वी से कहता है कि मैंने तुम्हें कुछ बताना है। अब ये दोनों साथ में तो जाने लगते हैं, पर इससे पहले मीरन वी को अपनी कार की कीज दे देता और कहता है कि मैं चनौन की कार में उसके साथ जाऊंगा। अब मीरन को इस बात से ये तो पता लग चुका था कि दोनों भाई एक साथ दोबारा से हो गए हैं और ये देखकर वो खुश होती है और उन्हें जाते हुए रोककर कहने लगती है कि तुम दोनों साथ में बहुत कूल लग रहे हो, ऐसा लग रहा है कि दो भाई सुपर हीरो साथ में जा रहे और बुरे लोगों को मार देंगे। उन्हें ऑल द बेस्ट कहती है और कहती है कि किसी भी चीज में जरूरत हो तो मैं तुम लोगों की हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। और वी को सेपरेट से मेरी जान ऑल द बेस्ट कहती है। ये कहकर खुशी से जा रही होती है और वी भी काफी शाय फील कर रहा होता है। और उसके जाने के बाद चनौन से कहने लगता है कि ग्रैंडडैड चाहे हम दोनों से इक्वल प्यार करें, पर मैं तुम्हें ये बता दूं कि मीरन के दिल में कोई और नहीं है और ना ही उसके दिल में किसी और के लिए जगह बनेगी, क्योंकि उसके दिल में मैं रहता हूँ। वी तो काफी पोजेसिव और सैवेज रिप्लाई देकर चनौन को जा रहा होता है। चनौन भी उसकी बात पर स्माइल कर रहा होता है। अब जब दोनों साथ में जा रहे होते तो चनौन उसको जाते हुए बता देता है कि तनाया ने ये सब कुछ किया था, उसने तुम्हारा डाटा लीक किया। तो वी कहता है कि क्या तुमने करने दिया? तो कहता है कि मुझे भी इस बात का नहीं पता था, ये सब होने के बाद ही मुझे इस बात का पता चला और मैं तो ऐसा कभी भी नहीं चाहता था। उसके साथ मैंने तो दूसरा लड़का मिला हुआ है, मैंने जब उनसे बात की तो उन लोगों ने मुझे भी धमकी दे दी कि वो लोग तनाया का ही साथ देंगे क्योंकि तनाया उन्हें पैसे दे रही है, अगर उन्हें चनौन का साथ देना हुआ तो चनौन उन्हें ज्यादा पैसे देगा। अब यह सुनकर तो वे परेशान हो जाता और कहने लगता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तनाया रुकी होगी, देखना तनाया कोई ना कोई और प्लान कर रही होगी हमारी कंपनी को और भी गिराने का। और वैसे ही हमें तनाया दिखाई जाती है जो अपने फ्रेंड जर्नलिस्ट को कॉल करके उसे काम करने को बोल रही होती है और वो उसकी बेस्ट फ्रेंड होती है और कहती है कि तुमने बस उनके बारे में बताना है कि वो लोग कंपनसेट नहीं कर रहे लीक हुए लोगों के डाटा का, और जैसे तुम ये काम कर दोगी तो उनके ऑफिस के बाहर कुछ मीडिया वाले आ जाएंगे और कोई भी तुम्हें सू नहीं करेगा, मुझ पर यकीन करो। और जैसे ही काम हो जाएगा तो मैं तुम्हें तुम्हारा रिवॉर्ड भी दे दूंगी। और कॉल कट होने के बाद एग्रीमेंट पेपर को देख रही होती है जो उसने शेयर्स को परचेज किया था और काफी खुश भी होती है। चेनॉन और वी दिखाए जाते जो दोनों साथ में सोए हुए थे। जैसे ही डोर पर कोई आता तो दोनों की आंख खुल गई थी और डोर पर देखते कोई और नहीं होता बल्कि एविस और मीरन दोनों साथ में होती हैं। उन दोनों को इस तरह इतनी सुबह में साथ में देखकर पूछने लगते हैं कि तुम दोनों यहाँ कैसे आई। तो एविस बताती है कि मीरन ने मुझे नेक्स्ट इनोवेशन के बारे में बताया और ये भी कहा कि हमारे साथ हेल्प करवाओ काम करने में, तो इसलिए मैं इसके साथ हेल्प करवाने के लिए आप लोगों के घर पर आ गई। मीरन तो साथ में हॉट कॉफी भी लेकर आई थी जो उसकी फैमिली ने ही इनके लिए दी थी ताकि इन्हें एनर्जी मिल जाए, सुबह सुबह तो उठे हैं। अब वो लोग भी मान गए थे साथ में काम करने के लिए। और जैसे ही वो दोनों लड़के अंदर चली जाते तो उसके जाने के बाद भी कहने लगता है कि मेरी गर्लफ्रेंड कितनी स्वीट है ना। ये कहकर वो भी उसके पीछे अंदर चला जाता है। उसके जाने के बाद चनौन भी कहने लगता है कि काश मेरे पास भी एक होती। अब ये चारों साथ में बैठकर काम कर रहे होते हैं और काफी फोकस से अच्छे से काम कर रहे होते हैं, किसी भी पॉइंट को नहीं छोड़े होते। काम करते करते अगर थोड़ा थक जाते हैं तो एक दूसरे के कंधे भी दबा रहे होते हैं और उसके बाद दोबारा से काम करने के लिए बैठ जाते हैं। अब इन लोगों ने जितना काम करना था उतना काम तो कर लिया था और कहने लगते हैं कि अब हमें बस तनाया का वेट है कि कब वो अपनी अगली चाल चलेगी और उसके ऊपर ही उसका प्लान रिवर्स कर देंगे। और चनौन तो मीरन और एविस को भी thanks कह रहा होता है कि तुम हमारे साथ काम करने के लिए और हमारी हेल्प करवाने के लिए आई और मुझे लगता है कि जो हमने प्लान बनाया वो भी काफी अच्छा है। अब वीवी सब बातें सुनने के बाद मीरन को स्पेशल से thanks करने लगता है सेपरेट से और उसे कहने लगता है कि अगर तुम ना मेरे साथ होती तो ये चीजें बहुत ज्यादा मुश्किल होती। मीरन भी कहती है कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो, मैं तुम्हारे साथ कैसे ना होती, तुम्हें जब भी मेरी हेल्प की जरूरत होगी मैं तभी हेल्प करने के लिए आ जाऊंगी। दोनों एक दूसरे को जैसे thanks कर रहे होते हैं ये सब चनौन और एविस भी देख रही होती है। ये देखकर अब वो भी इसको मिमिक करने लगते हैं और वैसे सेम टू सेम एक्ट कर रहे होते हैं जैसे कि वी और मीरन साथ में कर रहे थे। ये देखकर वी कहता है कि तुम लोग मेरी नकल उतारे हो, पर आगे से वो स्माइल करने लगता है। तो वी दोबारा से जैसे मीरन को thanks कहता है वैसे सेम चैनॉन भी एविस को thanks कहता है और एविस भी उसके हाथ को मांगते हैं जिस तरह मीरन ने वी के साथ किया था। ये देख देख कर मीरन और वी को काफी मजा आ रहा होता है। और इधर हमें ग्रैंडपा दिखाए जाते जो उठ जाते तो जल्दी से आंट रॉय उनकी बेटी उन्हें जल्दी से पूछने लगती है कि डैड आपको कुछ चाहिए तो नहीं, मैं नर्स को बुलाती हूँ, पर वो मना कर देते हैं कि नहीं मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, बस पानी दे दो। तो वो उन्हें जल्दी से लाकर पानी देती है और फिर कहने लगती है कि डैड मेरी गलती थी, ये सब मेरी वजह से हुआ है। पर ग्रैंडपा उन्हें कहने लगते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम्हारी वजह से कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि गलती मेरी भी है, मुझे तुम लोगों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। क्योंकि अभी तो ग्रैंडपा को चनौन और वी की फिक्र हो रही होती है कि वो दोनों साथ में मिलकर इस मसले को सॉल्व कर लेंगे या नहीं। अब बाप बेटी जब ऐसी बातें कर रही होते हैं तो इमोशनल भी हो जाते हैं, यहाँ तक कि आंट सोए तो रोने भी लगी थी पैते में। जैसे वी और चनौन आते हैं तो वो जल्दी से अपने आंसू को साफ कर लेती हैं और आकर ग्रैंडपा से पूछने लगते हैं कि आप ठीक हैं या नहीं, तो वो कहते हैं कि हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो चनौन कहता है कि आपको नेक्स्ट टाइम कोई भी मसला हो तो आपने हमें बताना है। पर ग्रैंडपा कहते हैं कि मैं तुम लोगों को अपने मसलों के बारे में कैसे बता सकता हूँ जब तुम लोग खुद इतने बड़ी मुसीबत में फंसे हुए हो। मैं अपने मसले बताने के बाद तुम लोगों को और परेशान नहीं करना चाहता। तो चनौन ग्रैंडपा को बताता है कि हमने एक प्लान ढूंढ लिया है जिससे ये सब मसले सॉल्व हो जाएंगे और हमारी कंपनी भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी और हम इस कंपनी को बहुत ही ऊपर तक लेकर जाएंगे। ग्रैंडपा उसकी बातों को सुनकर कहते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यह है कि तुम दोनों साथ में मिलकर काम कर रहे हो। और ग्रैंडपा ये भी बताते हैं कि मैं कंपनी के लिए परेशान क्यों होता हूँ, क्योंकि ये मेरी फैमिली की कंपनी है और मैं हमेशा तुम लोगों को इसी तरह साथ में खुश देखना चाहता हूँ और यही कंपनी तो है जो मैं तुम लोगों के लिए छोड़ कर जाऊंगा, मेरे पास तो और कुछ भी नहीं है, यही तो मैं अपनी जिंदगी में बना पाया हूँ। तो वी कहने लगता है कि आप अभी हमें छोड़कर नहीं जा रहे। और चनौन भी ग्रैंडपा को बताता है कि कल आपको हम प्राउड फील करवाने वाले हैं। वैसे हमें नेक्स्ट डे पता लगता है कि तनाया की कही हुई न्यूज हर जगह पर फैल चुकी थी, इसी वजह से लोग इनके ऑफिस और इनकी कंपनी के बाहर आ चुके थे और अपना कंपनसेट का बोरे होते हैं। इसी चीज का तो वी को वेट था और न्यूज को देखने के बाद वो चनौन से कहता है कि जो हम चाहते थे वैसा हो गया, अब हमें भी अपने प्लान पर काम करना चाहिए। चनौन भी ये सुनकर खुश हो जाता है और निकल जाता है कंपनी की तरफ। और इधर हमें तनाया दिखाई जाती है जिसने सबको मीटिंग के लिए बुलाया हुआ था वहाँ पर, और वो बैठकर उसी न्यूज को सबके सामने देख रही होती है और स्माइल भी कर रही होती है। बाकी सब तो परेशान होते हैं कि कंपनी का क्या होगा, तो वह कहती है कि मैं यहाँ की सीईओ नहीं हूँ और ना ही अभी तक यहाँ पर चेनॉन आया जो इस कंपनी का सीईओ है। अगर वो कुछ नहीं कर पाता तो आप लोग मुझे वोट करके अभी भी सीईओ बना सकते हो, मैं सारे मसलों को सॉल्व कर दूंगी और कंपनी को भी बचा लूंगी। अब यही सोचकर सभी लोग इसको वोट करने लगते हैं एक एक करके, पर तभी वहाँ पर एक पर्सन सभी को रोक लेता और स्क्रीन पर यह भी लगा देता है कि चेनॉन और वी आ चुके हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, जहाँ पर उनसे क्वेश्चन वगैरह किए जा रहे हैं। ये देखकर तो तनाया शौक होते है और वी और चेनॉन जो सभी लोगों से सॉरी कर रहे होते हैं कि हमने इस प्रोसेस को करने में काफी देर कर दी, पर आप लोगों को मैसेज आ गए होंगे, हमने इस प्रोसेस को कंप्लीट कर दिया है। और यहाँ पर वी और चेनॉन ये भी बता देते हैं कि हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे और हमें इन्वेस्टिगेशन करने में पता लगा है कि किसी एरर की वजह से डाटा लीक नहीं हुआ बल्कि किसी और की वजह से और किसी ने लीक करवाया है। और वो तनाया का नेम भी बता देते हैं, जहाँ पर तनाया शौक हो जाती है और पर बाकी लोग पूछने लगते हैं कि एविडेंस दिखाएं अगर तनाया ने ऐसा किया है। अब उन लोगों ने एविडेंस को भी ईमेल कर दिया था सब लोगों को और एविडेंस में पता लग रहा था कि उनके प्रोग्रामर्स ने ही तनाया के साथ मिलकर ये काम किया था, जिनको ऑर्डर किसी और ने नहीं बल्कि तनाया ने दिया था। अब ये सब देखने के बाद तो लोगों को यकीन आ चुका था और तनाया दोबारा से बर्बाद हो चुकी थी। अब वो देख रही होती है कि सभी मीटिंग के लोग मुझे देख रहे हैं, ये देखकर वो उनके सामने क्लैप करने लगती है कि दोनों भाई फिर से साथ हो गए, पर वो लोग तो इसकी सच्चाई के सामने आते ही वहाँ से चले जाते हैं। अब तनाया उनके जाने के बाद भी हंस रही होती अपनी नाकामी पर। और इधर चनौन और वी जो सभी को बता रहे होते हैं कि दोबारा से सीईओ वी ही बनेगा, मुझे सीईओ नहीं रहना और ये सब तनाया ने मुझे सीईओ बनाने के लिए किया था क्योंकि वो मेरी फ्रेंड थे, उसने इतना घटिया काम किया। आगे का जो भी डिसीजन होगा वो ग्रैंडपा करेंगे, हमें नहीं पता ग्रैंडपा क्या डिसाइड करेंगे। और इधर ग्रैंडपा भी बैठकर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को देख रहे होते, इतना खुश होकर अपनी बेटी से कह रहे होते कि मुझे पता था कि मेरे दोनों ग्रैंडसन मेरी कंपनी को बचा लेंगे और बहुत ही अच्छा काम करेंगे। और आंट रॉय भी कह रही होती है कि हाँ अब ये देखना है कि ये कंपनी को कितना ऊपर लेकर जाते हैं। और बिग नो भी बैठकर इन्हीं की कॉन्फ्रेंस को देख रही होती है और काफी खुश हो रही होती है, कह रही होती है कि तुम दोनों बहुत ही ज्यादा कूल लग रहे हो। उन्हें तो काफी मजा आ रहा था। इधर तनाया जो अपने डैड को कॉल करती है उन्हें कहती है कि डैड मेरी हेल्प करे, पर उसके डैड तो उसे चुप करवा देते और कहते हैं कि चुप करके उधर से निकल आओ, इससे पहले तो मैं वहाँ पर मीडिया देखे और तुमसे क्वेश्चन वगैरह करे। वो अपने डैड से कह रही होती कि डैड मेरी हेल्प तो करें, पर उसके डैड कहते हैं कि मीडिया के सामने नहीं आना और अगर आना है तो तुम्हें अपना सच मानना होगा क्योंकि अब तुम इस सच से नहीं छुप सकती हो और कोई भी अब तुम्हारे साथ काम नहीं करेगा। ये कहकर उसकी कॉल कट कर देते हैं उसके डैड। अब इसे तो गुस्सा आ जाता है, रोना भी आ रहा होता है कि ये मैंने क्या कर दिया। और हमें वन मंथ के बाद का सीन दिखाया जाता है जब वी की एंट्री होती है कंपनी में और उसके बाद चेनॉन की भी कंपनी में एंट्री होती है। दोनों काफी खुश होकर कंपनी में आ रहे होते हैं क्योंकि आज ग्रैंडपा मीटिंग के लिए भी आ रहे थे क्योंकि ग्रैंडपा की हालत अब ठीक थी और वो हॉस्पिटल से भी डिस्चार्ज हो गए थे, इसलिए वो पहले दिन काम पर आएंगे। चनौन भी उसे पूछता है कि क्या तुम तैयार हो, तो वो कहता है कि हाँ ऑफ कोर्स मैं तैयार हूँ। लिफ्ट जैसी आती है तो दोनों लिफ्ट में चले जाते हैं और इधर हमें मिरन और एविस दिखाई जाती है जो दोनों साथ में कुछ प्रिपेयर कर रही होती है। जैसे ही वी और चनौन आ जाते तो वो जल्दी से अपने सरप्राइज के आगे खड़ी हो जाती क्योंकि वो अभी दिखाना नहीं चाहती थी। और मीरन वी से कहने लगती है कि आपने तो बोला था कि जब आप कंपनी में आओगे तो मुझे बताओगे। एविस भी यही सेम बात कह रही होती है कि आपने क्यों नहीं बताया, तो वी उसे सॉरी करने लगता है कि मैं भूल गया। और चनौन कह रहा होता है कि तुम लोगों ने पीछे क्या छुपाया हुआ है, पहले ये तो दिखाओ। पर वो दोनों आगे खड़ी होती है, कुछ भी नहीं दिखा रही होती। और मीरन कहने लगती है कि अभी वो रेडी नहीं हुआ और एविस को रेडी करने को बोलती है। एविस भी जैसी रेडी कर लेती है तो दोनों साइड पर हो जाती हैं। चनौन तो केक को देखने के बाद भी कुछ शौक हो गया था क्योंकि वो काफी प्यारा लग रहा था और वो इस केक से वन मंथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रही थी क्योंकि उन्हें कंपनी में वापस आए हुए वन मंथ हो गया था। वी तो मीरन से पूछने लगता है कि क्या ये केक तुमने बनाया, तो वो कहती है कि हाँ मैंने तो बनाया, पर एविस ने तो मुझे आइडिया दिया है कि किस तरह का हमें केक बनाना चाहिए और उसी के आइडिया की वजह से हम ये केक बना पाई हैं। और मीरन कहती है कि मैं आप लोगों के लिए पीस कट करती हूँ। वी तो जल्दी से मीरन को कह रहा होता है कि सबसे पहला पीस मेरा होगा जो तुम कट करोगी। तो वो जैसे उसको पीस दे रही होती इतने वहाँ पर चनौन की मॉम आ जाती जो पूछने लगती है कि यहाँ पर क्या हो रहा है। अब सभी उन्हें देखकर शौक हो जाती है कि इन्हें क्या बोला जाए। तो मीरन भी कह देती है कि ये केक है, तो वो कहती है कि हाँ मुझे पता है कि ये केक है, पाइनएप्पल तो नहीं मैंने बोला। तो मीरन बताती है कि ये मेरी स्पेशल रेसिपी है और ये केक थोड़ा खट्टा भी होगा थोड़ा मीठा भी होगा। तो कहती है कि अच्छा ऐसी बात है, मुझे भी टेस्ट करवाओ, मेरा पीस कहाँ पर है। तो भी उन्हें जल्दी से अपना पीस देने लगता है कि आप ये टेस्ट करें, ये मेरे वाला पीस है। तो वो जैसे टेस्ट करती है तो उन्हें काफी अच्छा भी लगता है, पर कहने लगते हैं कि ये और भी अच्छा होता अगर इसमें मीठा थोड़ा कम होता। और फिर ये भी कहते हैं कि मीरन तुम्हें ये इस मीटिंग में सभी को देना चाहिए ताकि इस केक को और मीठी चीज को खाने के बाद सबका गुस्सा चला जाए। तो मीरन भी कहती है कि हाँ मैंने प्यार से बनाया तो ये मैं सबको दूंगी। अब आंट रॉय तो अपने वाला पीस लेकर वहाँ से अपनी जगह पर जाकर बैठ जाती हैं। अब मीटिंग में सभी लोग आ गए थे और सबके सामने केक का पीस रखा गया था। अब यहाँ पर ग्रैंडपा सभी से बात कर रहे होते हैं कि मैं सोच रहा हूँ कि मुझे किसको सीईओ बनाना चाहिए और आज मैं वो पर्सन का नेम बता भी दूंगा। अब सभी सोच रहे होते हैं कि कौन सीईओ बनेगा, पर ग्रैंडपा सबसे पहले ये पूछते हैं कि मैं अपने ग्रैंडसन से ये पूछना चाहता हूँ कि किसको सीईओ बनाना चाहिए। वो दोनों एक दूसरे की तरफ इशारा करते हैं क्योंकि दोनों चाहते थे कि मैं ना बनूं ये बने और दूसरा ये चाहता था कि मैं ना बनूं ये बने। ग्रैंडपा भी हंसने लगते हैं, वहाँ पे बैठे बाकी सब लोग भी इन दोनों को देखकर हंसने लगते हैं। अब ग्रैंडपा यहाँ पर सीईओ का नेम बताने वाले होते हैं, वी और चनौन वेट में होते हैं, पर पता लगता है कि उनका नेम नहीं लिया जाता बल्कि चनौन की मॉम आर्ट्स रॉय का नेम लिया जाता है। वो भी ये सुनकर शौक हो जाती है कि क्या मतलब मुझे सीईओ बनाया जा रहा है। वी तो उनके लिए बहुत ही खुश हो गया था, यहाँ तक कि खड़े होकर उनके लिए क्लैप करने लगता है। चनौन भी अपनी मॉम के लिए खड़े होकर क्लैप करने लगता है। अब चनौन की मॉम भी अपने डैड के पास जाकर उन्हें हग करती है, काफी खुश थी वो भी। और अपने ऑफिस में आती है तो पीछे से ग्रैंडपा भी आ जाते जो आकर कहने लगते हैं कि इस जगह की आदत डालो, अब ये जगह तुम्हारी है। और बताने लगते हैं कि जब मैं ठीक नहीं था तब मैंने ये बात रियलाइज किया है कि मुझे बहुत से लोगों को thanks कहना और बहुत सी चीजें करनी है और कुछ लोगों से तो मैंने माफी भी मांगनी है। अब ये बात सुनने के बाद उन्हें पता लग जाता है कि ये किसी और की नहीं बल्कि वी की मॉम की बात कर रहे हैं। और उनका नेम जैसे ही बोलते हैं तो वो कहने लगते हैं कि हाँ ये बात तुम्हें उदास कर सकती है, पर मैं तुम्हें ये बता दूं कि वो भी फैमिली का एक पार्ट है और उन्हें भी हमें वापस से फैमिली में लेकर आना चाहिए। अब आंट रॉय भी अपने डैड के हैंड पकड़ के कहने लगते हैं कि मैं भी ऐसे।
ऐसा ही चाहती हूँ क्योंकि मैं भी उनसे मिलने के बाद सॉरी करना चाहती हूँ, इसलिए मैं वी से बात करूंगी, अपनी मॉम को लेकर आए। इधर मीरन और वी दिखाए जाते जो दोनों साथ में बैठकर कॉफी पी रहे होते हैं। तभी मीरन की लिप्स पर चॉकलेट लग जाती है। ये देखकर पहले तो वी हंसने लगता है और उसके बाद उसे कहता है कि यहीं पर है ना, यहाँ से हिलना नहीं। और उसके पास बैठकर उसके लिप्स से चॉकलेट को साफ करने के बाद मीरन को किस कर लेता है। जैसे मीरन को किस करने के बाद साइड पर हटता है तो मीरन दोबारा से वी को किस कर लेती है। इतने में वहाँ पर आंट रॉय आ जाती हैं, जिसकी आवाज को सुनते ही दोनों जल्दी से जगह ढूंढने लगते हैं कि हम कहाँ पर जाएं। और वो भी आने के बाद वी से कहती है कि मैंने तुमसे कुछ बात करनी है, पर मीरन तुम भी यहाँ पर रुक सकते हो। पर मीरन कहती है कि मैं कुछ डॉक्यूमेंट्स लेने के लिए जा रही थी, इसलिए आप लोग बात करें, मैं चलती हूँ। ये कहकर मीरन तो वहाँ से चली जाती है और वी की आंट उसके पास बैठकर उससे बातें वगैरह करने लगती है और कहती है कि मैं तुमसे माफी मांगना चाहती हूँ जो भी मैंने तुम्हारे साथ किया, और मैं तुमसे माफी इसलिए नहीं मांग रही क्योंकि तुमने मुझे बोर्ड मीटिंग में सपोर्ट किया था, बल्कि मैं तो सोच रही थी कि अगर मैं अच्छी पर्सन बन जाती हूँ, तुम लोगों के साथ भी अच्छा करती हूँ तो कितना अच्छा होगा ना, हर चीज कितनी अच्छी हो जाएगी। और वी की मॉम वाली बात भी कर देती है कि तुम्हारे ग्रैंडपा चाहते हैं कि तुम्हारी मॉम भी हमारी फैमिली का एक पार्ट है, वो भी हमारी फैमिली में आए, हमसे मिले। ये सुनकर तो वी खुश हो जाता है और आंट सोय भी कहने लगती है कि क्या तुम मुझे सेकंड चांस देना चाहते हो, क्योंकि मैं भी तुम्हारी मॉम से सॉरी करना चाहती हूँ। पर वी उन्हें बताता है कि मॉम की मेमोरी चली गई है तो उन्हें कुछ चीजें याद नहीं है और मुझे लगता है कि ये अच्छी बात है, हमें हर चीज को दोबारा से स्टार्ट करना चाहिए। ये सुनकर तो उसकी आंट उसे thanks कहने लगती है और कहने लगती है कि ये सुनने के बाद तो तुम्हारे ग्रैंडपा भी बहुत खुश होंगे। और दूसरी तरफ हमें मीरन की मॉम दिखाई जाती है, उसकी ग्रैंडमा और बिग नॉय दिखाई जाती है, जो तीनों साथ में बातें कर रही होती है और एक्सरसाइज भी कर रही होती है। और ग्रैंडमा तो ये भी कह रही होती है कि सब कुछ ठीक हो चुका है तो इसका मतलब हम वी की मॉम से भी मिल सकते हैं। और बिग नॉय भी पूछने लगती है कि वी की मॉम कैसी है, तो मीरन की मॉम बताते हैं कि उसकी मॉम फिजिकली तो बिल्कुल ठीक है, पर जो उन्हें डिजीज है वो कभी भी ठीक नहीं हो सकती, इसलिए बस उनकी मेमोरीज चली गई है जिसकी वजह से वो किसी को भी नहीं पहचानती, यहाँ तक कि वो आपको भी नहीं पहचानती होंगी। पर ग्रैंडमा कहती है कि हर इंसान भूलता है, अगर वो भी मुझे भूल जाए तो मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं तो उनसे मिलूंगी और मुझे तो उनसे मिलकर खुशी होगी। इतने वहाँ पर वी भी मीरन को छोड़ने के लिए आ जाता है। अब मीरन भी सभी को साथ में देखकर खुश होती है और कहती है कि आप लोग यहीं पर हो। और मीरन की मॉम भी वी से कहती है कि अगर तुमने खाना नहीं खाया तो हम साथ में खाना खाते हैं। अब वी भी उनके इन्विटेशन को एक्सेप्ट कर लेता, उनके इन्विटेशन को ना नहीं कर पाता। और बिग नॉय भी वी को अपने पास बुलाकर कंपनी के बारे में और प्रेजेंटेशन के बारे में पूछे होती तो वो बताता है कि जी मैंने हर चीज तैयार कर लिया और बहुत ही अच्छा आइडिया होने वाला है बिग नॉय। तो ये सुनकर खुश हो जाती है और वी भी उनके साथ उन्हीं की एक्सरसाइज करने लगता है जिस तरह वो हाथ को हिला रही होती है। ये देखकर तो मीरन भी खुश होती है। सभी साथ में बैठकर जब खाना खा रहे होते हैं तो मीरन वी को खाने के लिए चीज देती है कि ये काफी अच्छा है, तुम भी खाओ। अब ये देखकर ग्रैंडमा भी उसको खाने के लिए चीज देती है और उसकी मॉम भी। अब वी भी ये सब लेने के बाद बिग नॉय की तरफ देखने लगता है। बिग नॉय आगे से कहने लगते हैं कि अब ये ना समझना कि मैं भी तुम्हें इसी तरह खाना दूंगी, मैं बिल्कुल भी नहीं देने वाली। तो ये सुनकर सभी लोग हंसने लगते हैं और वी भी खाते हुए मीरन को देख रहा होता है। तभी बिग नॉय बात कर देती कि तुम दोनों कब शादी करने वाले। ये सुनते ही वी के तो मुंह से खाना ही बाहर आ जाता है और मीरन भी मना करने लगती है कि बिग नॉय आप कैसी बात कर रही हो, यहाँ तक कि मीरन की मम्मी मना कर रही होती है। पर वो कहती है कि बातों बातों में मैंने ऐसे पूछा क्या तुम दोनों को शादी नहीं करनी चाहिए, देखो ये अभी परफेक्ट टाइम है, हर चीज बिल्कुल ठीक हो चुकी है तो तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए। अब वी भी आगे से कुछ नहीं बोल पा रहा होता, वो तो बस देख रहा होता है। बिग नॉय कहती है कि एक और बात, चनौन से कह देना कि मैं अभी भी उसके काम इन्वेस्ट करना चाहती हूँ अगर वो चाहे। ये सुनकर वी कहता है कि अगर चनौन को मैंने ये बताया तो वो भी ये सुनकर बहुत खुश होगा। तो मीरन की मॉम कहने लगती है कि हम खाने के लिए साथ में बैठे तो काम की बातों को साइड में रखो।
और सब चुप करके खाना खाओ। अब ये सुनकर सभी खाना खाने लगते हैं। अब मीरन जो वी को छोड़ने के लिए बाहर आ रही होती है तो वी कहता है कि तुम्हें बिग नोई की बात याद है ना? तो वह कहती है कि कैसी बात, वही इन्वेस्टमेंट वाली बात। तो वह कहता है कि नहीं नहीं वो वाली बात नहीं बल्कि शादी वाली बात, मैं भी उस बारे में तुमसे बात करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे भी तुमसे जल्दी से जल्दी शादी करनी है। तो ये सुनकर तो मीरन भी थोड़ा शर्मा रही होती है, यहाँ तक कि अपना फेस ही दूसरी तरफ कर लेती है। ये देखकर वी भी उसकी चिक पर किस करने के बाद उसे पूछा होता है कि क्या तुम शर्मा रही हो, पर मीरन तो उसको वहाँ से भेज देती है, उसको उसकी कार में बिठा कर भी जाने को बोलती है और कहती है कि मैं बिल्कुल भी शर्म फील नहीं कर रही। अब वी के जाने के बाद जैसे मीरन अंदर आती है तो उसकी ग्रैंडमा तो उसे देखकर कहने लगती है कि अब तो मीरन की शादी होने वाली है। तो मीरन कहती है कि ग्रैंडमा ऐसी कोई बात नहीं है और मुझे अभी अपने करियर पर फोकस करना है, शादी की इतनी भी जल्दी नहीं है। और देखिए मुझे अच्छा खासा कमाने के बाद आप लोगों को वेकेशन पर भेजना है क्योंकि आप दोनों हमेशा काम करती रहती हैं तो आपको भी तो छुट्टियों की जरूरत होती है ना। पर मीरन की माँ मीरन को प्यार करते हुए कहने लगती है कि मेरी बेटी जहाँ पर खुश होगी मैं तो वहीं पर खुश हूँ। और मीरन की ग्रैंडमा कहने लगती है कि तुमने वही वाला ड्रेस पहना था ना जो मैंने तुम्हें दिया था, इसीलिए तुम इतनी लकी हो, तुम्हें इतनी अच्छी जॉब भी मिल गई और इतना अच्छा लड़का भी मिल गया। अब मीरन तो उन्हें रोकने लगती है कि ग्रैंडमा क्या हो गया है और ग्रैंडमा और अपनी मॉम को हग भी कर लेती है। वी दिखाया जाता है जो घर पर आता है तो अपनी मॉम के पास जाकर बैठता है। उसकी मॉम भी वी को देखने के बाद कहते हैं कि वी तुम वापस आ गए। ये सुनकर तो वी खुश होता है क्योंकि जब भी उसकी मॉम उसको वी कहती है जिसका मतलब उनकी मेमोरीज कहीं पर भी नहीं गई और उन्हें मैं भी याद हूँ। और पूछने लगता है कि मॉम पूरा दिन आपने क्या किया, तो वह कहते हैं कि आज मैंने बहुत खाया। ये सुनकर वी कहता है कि ग्रेट, बहुत अच्छी बात है। और फिर अपनी मॉम से कहता है कि मॉम मैं आपको कहीं पर लेकर जाना चाहता हूँ। उसकी मॉम ये सुनकर चुप हो जाती है तो भी कहता है कि आपको डरने की जरूरत नहीं, मैं भी आपके साथ जाऊंगा जहाँ पर मैंने आपको लेकर जाना है। तो वो फौरन से जाने के लिए मान जाती है। और वैसे ही नेक्स्ट डे दिखाया जाता है कि वी अपनी मॉम के साथ चनौन के घर पर आ जाता है, जहाँ पर आते साथ उन्हें सबसे पहले आंट रॉय मिलती है जो आकर ग्रीट करती है और उसके बाद वी की मॉम को देख रही होती है कि ये मुझे पहचानेंगे या नहीं, पर उन्होंने नहीं पहचाना था। तो वो फिर उसे खुद ही कहते हैं कि डैड अंदर वेट करे होंगे तो हमें अंदर जाना चाहिए। ये कहकर अपने साथ उन दोनों को ले जाती है और उन्हें बिठाने के बाद कहती है कि डैड आते होंगे इसलिए मैं आपके लिए कुछ पीने के लिए ले आती हूँ। ये कहकर आंट रॉय तो चली गई थी। उनके जाने के बाद वी भी अपनी मॉम से कहता है कि मॉम आप यहीं पर रुके, मैं चनौन से मिलकर आता हूँ। ये कहकर वी भी वहाँ से भाग कर चला गया था। अब चुप करके जब वी की मॉम बैठी होती इतने पीछे से आंट रॉय आ रही होती है जो आते हुए गिर जाती है। उन्हें देखकर जल्दी से ये भागकर उनके पास जाती और उठाने लगती है। पर वो कहती कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, जबकि उनके ऊपर इतना पानी गिर गया था। वो ग्लास ला कर रखती है और अपने आप को साफ कर रही होती है। ये देखकर वी की मॉम भी उन्हें साफ करने लगती है और रमपम को thanks करने के बाद उसे सॉरी भी कर रही होती है। पर वो कहते हैं कि पानी तो गिरा, इसमें सॉरी करने वाली क्या बात है। तो वो कहती है कि मैं इस वजह से सॉरी नहीं कर रही, मैंने जो भी तुम्हारे साथ किया उसकी वजह से मैं तुमसे सॉरी कर रही हूँ। अब ये सुनकर वी की मॉम कहती है कि मुझे कुछ भी याद नहीं है तो तुम्हें सॉरी करने की जरूरत नहीं है और अगर तुम कर भी रही हो तो मैंने तुम्हें माफ कर दिया, तो अब इन बातों को भूल जाओ। ये सुनकर तो वो खुश हो जाती है और वी की मॉम उसके नेकलेस को देखकर कहती है कि तुम्हारा नेकलेस तो बहुत प्यारा है। अब इनकी ये बातें चली रही होती है तो इतने में वहाँ पर ग्रैंडपा आ जाते हैं जो आकर वी की मॉम से ग्रीट करते हैं और खुद ही बताते हैं कि मैं तुम्हारे हस्बैंड का डैड हूँ। और आंट रॉय भी बताते हैं कि ये वी के ग्रैंडपा है। तो वो खुद ही कहते हैं कि तुम्हें भूख लगी होगी ना, तो चलो साथ में खाना खाते हैं। ये कहकर उन्हें साथ में ले जाते। अब इनके वापस जाने का टाइम हो गया था। वी भी अपनी मॉम को लेकर जा रहा होता है, चनौन भी अपनी मॉम के साथ आ रहा होता है। वी की मॉम तो बार बार उनसे ग्रीट किए जा रही थी। ये देखकर चनौन की मॉम कहती है कि तुम्हें इतनी बार करने की जरूरत नहीं है, ये तुम पांचवी या छठवीं बार कर रही होगी। और फिर उनके हाथ में उसके डैड की दी हुई रिंग को देखकर वो उसे बताते हैं कि मेरे पास ये पिन है जो तुम्हारी ग्रैंडमा ने तुम्हारे डैड को दी थी, तो मैं दोबारा से ये पिन इन्हें देना चाहती हूँ, ये लड़ाई में मेरे पास रह गई थी और मैंने देखा है कि इन्होंने कभी भी इस रिंग को नहीं उतारा। ये कहकर उन्हें वो पिन लगा देती है। वी की मॉम को तो वो काफी अच्छी लगी थी। तो वी भी ये सब देखने के बाद अपनी मॉम से कहता है कि मॉम मुझे आपकी एक फेवर चाहिए, क्या मैं आपसे कह सकता हूँ? और वैसे यहीं पर सीन कट हो जाता है और हमें वी मीरन के साथ दिखाया जाता है जो उसको उसी अम्यूजमेंट पार्क में लेकर आता है जहाँ पर उसकी माँ पहली बार खो गई थी और उसके बाद यहीं से वो फेस ब्लाइंडनेस भी हुआ था और यहीं पर उसे मीरन से भी प्यार हुआ था और यहीं पर वो मीरन से भी मिला था, इसलिए उसको ये जगह बहुत इंपॉर्टेंट लगती है। वी जो मीरन से कह रहा होता है कि तुम्हारी वजह से ये सब कुछ पॉसिबल हो पाया, तुम्हारी वजह से मैं देख पाया हूँ। इसकी बातों को सुनकर मीरन कहने लगती है कि मैं शायद फील कर रही हूँ। तो वी कहता है कि मैं यही होप करता हूँ कि यहाँ पर इस जगह पर मैं दोबारा से हर्ट ना हो। तो मीरन कहती है कि ऐसी बातें नहीं करो, तुम्हें कौन हर्ट करेगा, अब तुम्हारे पास सब कुछ है। तो वो कहता है कि नहीं मेरे पास सब कुछ नहीं है। ये कहकर मीरन को उसी राइड के सामने ले जाता और मैरीगो को एक चुटकी के इशारे पर ऑन भी करवा देता है। ये देखकर तो मीरन खुश होती है और भी उसको अंदर लेकर जाने के बाद कहता है कि तुम कौन से वाले घोड़े को सिलेक्ट करोगी, कौन से वाला तुम्हें अच्छा लग रहा है। तो वो एक पास वाले को ही कहते है कि ये वाला ठीक रहेगा। तो वो उस हॉर्स को देखते हुए कहता है कि ये बहुत ही ज्यादा अगली है, तो तुम्हें इस पर राइड नहीं करनी चाहिए। तो वो कहती है कि मैं तो इसी पर करूंगी। तो वे भी अपनी मॉम की वही वाली रिंग निकालते हुए मीरन को प्रपोज करने लगता है क्योंकि उसने अपनी मॉम से इसी फेवर का बोला था। और मीरन से कहता है कि अगर तुम इस रिंग को एक्सेप्ट करती हो तो मैं हर वो काम करूंगा जो तुम मुझे करने को बोलोगी। अब मीरन भी कहती है कि अगर मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करती तो तुम क्या करोगे? तो वो कहता है कि अगर तुम मुझे मना करती हो तो इसका मतलब तुम्हें मेरी बात माननी होगी, जो भी मैं तुम्हें करने को बोलूंगा तुम्हें वो करना होगा। अब ये सुनकर मीरन हंसने लगता है, कहती है कि इसका मतलब ना कहीं पर भी नहीं है। तो मीरन उससे पूछते है कि क्या ये इंगेजमेंट रिंग है? तो वो उसे हाँ में जवाब देता है। तो ये सुनकर मीरन भी हॉर्स पर बैठकर कहती है कि तुम्हें ऊंची आवाज में मुझे प्रपोज करना होगा। तो भी कहता है कि क्या मुझे ऐसा करना होगा? वो पहली बार जब उसे शादी के लिए बोलता है तो ज्यादा अच्छे से नहीं बोल पाता, इसी वजह से मीरन उसका कोई भी आंसर नहीं देती। और दूसरी बार भी उससे पूछता है कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तो ये भी हॉर्स से नीचे उतर कर वी को खड़ा करती है और उसको चिक पर किस करने के बाद कहती है कि अगर ये काम पहले कर देते तो तुम्हें इतना टाइम वेट ना करना पड़ता। पर आगे से भी उसे पूछता है कि तुम्हारा इस पर आंसर क्या होगा? तो वो कहती है कि अगर तुम्हें मेरा आंसर चाहिए तो तुम्हें उसी डायरी को पढ़ना होगा जो तुम हमेशा अपने साथ रखते हो, जहाँ पर तुमने हॉट कॉफी की रेसिपी भी लिखी थी। उसी के नेक्स्ट पेज पर मैंने भी कुछ लिखा है। अब ये सुनकर जल्दी से भी उस नोटबुक को निकाल कर देखते जहाँ पर मीरन ने एक उसके लिए पैराग्राफ लिखा हुआ था और ये वही पैराग्राफ होता है जो हमें पहले नहीं बताया गया था कि मीरन ने इसमें क्या लिखा है। अब ये पढ़ने लगता है जिसमें मीरन ने लिखा हुआ था कि तुम्हें जब भी मेरी हेल्प की जरूरत होगी मैं हमेशा तुम्हारे साथ होंगी और दुनिया की कोई भी चीज हमें सेपरेट नहीं कर सकती। मुझे पता है कि तुम मुझे प्यार करते हो और मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ, हमेशा हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते रहेंगे। इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि तुम मुझसे कितना दूर हो, पर जितना भी दूर हो तुम हमेशा मेरे रहोगे। और लास्ट में मीरन ने लिखा था कि रिच मैन और पुअर वुमेन, वो असल में वी और अपनी बात कर रही थी। और इसके बाद मीरन भी कह देती है कि हाँ मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। वी तो ये सुनकर और भी खुश हो जाता है और उसको रिंग भी पहना देता है और ये भी बताता है कि ये मेरी मॉम की रिंग है जो मैं मॉम से तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ। और मीरन उससे यही एक रिक्वेस्ट करती है कि क्या हम शादी भी इसी मैरी गो राइड पर कर सकते हैं। वी पहले तो उसकी बात सुनने के बाद राइड को देखते हुए हंसने लगता है, फिर कहता है कि हाँ श्योर कर सकते हैं। इसके बाद दोनों एक दूसरे को किस कर लेते हैं और फिर हमें दिखाया जाता है कि वी मीरन और चनौन साथ में मिलकर काम कर रहे होते हैं। तभी मीरन कहते हैं कि हम तीनों साथ में बिग नॉय के घर डिनर करने के लिए क्यों नहीं चलते। पर यहाँ पर चनौन मना कर देता है कि मुझे अपनी सेक्रेटरी को ढूंढना है क्योंकि Ewes को तो प्रमोशन मिल चुका है तो मुझे अब अपने लिए कोई न्यू ढूंढनी होगी। तो वे कहते हैं कि अभी तक तुम्हें क्या कोई भी नहीं मिली। इतने में वहाँ पर एक लड़की की एंट्री होती है जो आते साथ इन्हें बताती है कि मुझे Ewes ने बोला कि तुम अंदर जा सकती, इसलिए मैं आ गई हूँ। तो तीनों उसे अंदर आने का बोल देते हैं। अब ये भी आकर अपना इंट्रोडक्शन करवाते हैं जिसमें वो अपना नेम बताती है। उसका नेम कुछ और नहीं बल्कि चेनॉन की मॉम का ही नेम होता है। ये नेम सुनने के बाद तो वो शौक हो जाते हैं कि क्या मतलब इसका ये नेम कैसे हो सकता है। चेनॉन तो वी से पूछने लगता है कि क्या तुम तो नहीं इसे लेकर आए? तो वो कहता है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मैं नहीं लेकर आया, बल्कि वी तो खुद कंफर्म कर रहा होता है कि क्या ये तुम्हारा रियल नेम है। तो वो बताती कि जी सोयफेती मेरा रियल नेम है, मेरी मॉम का नेम स्रोय और मेरे डैड का नेम वेथ है, तभी उन दोनों का नेम मिलाकर मेरा ये नेम बना। मिरन तो ये सुनने के बाद उसे जाकर कहते हैं कि इसका मतलब तुम्हारे चांसेस ज्यादा हो गए हैं तुम्हें जॉब मिलने के। और वी भी चनोन के पास जाकर कहता है कि फिर सोच लो। और यहीं पर हमारे इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। और आप लोग बताओ आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लगा और नेक्स्ट ड्रामा मुझे कौन सा करना चाहिए ये भी जरूर बताना। अगर ड्रामा अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक भी करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Okay bye bye.